जय हिंद दोस्तों। तो आज हम देखेंगे Computer Network की महामैराथन क्लास। इस महामैराथन के क्लास के अंदर आपके ऑलमोस्ट सारे के सारे जो टॉपिक्स है वो कवर हो जाएंगे। आपको क्या करना है कि इसको ध्यान से देखना है और इसको ध्यान से सुनना है, ठीक है। तो बिल्कुल शुरू से स्टार्ट करूंगा, बेसिक से स्टार्ट करूंगा। जैसे आपने रिस्पॉन्स दिया DBMS महामैराथन के ऊपर, उसी के रिस्पॉन्स के अंदर मैं लेके आया हूँ यहाँ पे Computer Network की महामैराथन क्लास। तो बिल्कुल शुरू करते हैं शुरुआत से। देखिए सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे आईपी एड्रेसेस से, ताकि आपको बिल्कुल लॉजिक है आपका शुरू से ही क्लियर रहे। तो देखिए सबसे पहले मैं शुरू कराऊंगी आपकी, आपके जितने भी आईपी एड्रेस हैं वो टोटल पूरी दुनिया के अंदर कितने रीजन के अंदर डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो जितने भी आईपी एड्रेस हैं वो पांच रीजन के अंदर डिवाइड किया गया है, लेक्निक, एरिन, अफ्रीनिक, रिप, एनसीसी और एपनिक। आपको क्या ध्यान रखना है, इसके नाम आपको ध्यान रखना है और इंडिया कौन से रीजन के अंदर है वो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। फिर ये बात करता हूं मैं, देखिए आपकी जो आईपी एड्रेस अलोकेटेड होते हैं उसकी जो हाईएस्ट अथॉरिटी है वो है आपके ICANN। ICANN से फिर नीचे उसके अंडर कौन डील करता है, ये INA। INA के बाद आईपी एड्रेस अलोटेड होते हैं RIR। IRR मतलब ये आपके रीजन्स हो गए। फिर आपके LIR, NIR मतलब जो आपके ISP, और फिर आपको जाके आपके मोबाइल के अंदर या आपके लैपटॉप के अंदर आईपी एड्रेस अलॉट होता है। ये पूरी की पूरी आपकी गणित होगी किसकी, आईपी एड्रेस एलोकेशन की। फिर अगर हम बात करें यहाँ पे, तो यहाँ से आपके क्वेश्चन बनता है कि sir ICANN full form पूछी जाती है, internet corporation for assign name and number. ध्यान रखना है इंटरनेट है, इंटरनेशनल कंसोर्टियम नहीं है, internet corporation for assign name और नंबर। INA की फुल फॉर्म क्या है, internet assign number and authority. क्या है बच्चों, internet assign number and authority, ठीक है। फिर RIR की क्या है, रीजनल इंटरनेट रजिस्टर, जिसके अंदर आपकी रीजन से पांच, LIR, NIR और लास्ट में आपको मिलेगा एंड यूजर। अब बात आती है यहाँ पे कि सर आईपी हमारे पास पहुंचता कैसे है। तो देखिए जैसे आपका रीजन है एपनिक, एपनिक से आईपी अलॉट होता है आपके ISP के बाद। अब ISP क्या होता है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, जो आपके घरों के अंदर आपके पास आपके मोबाइल के पास इंटरनेट लेके आता है, जो ऑथराइज्ड डीलर होते हैं। वो कौन से हो गए, जैसे आपका जियो हो गया, जैसे आपका एयरटेल हो गया, जैसे आपका VI हो गया। अब क्या करते हो आप, उनकी सिम लेते हो और उनसे कनेक्शन लेते हो, तो वो सारे क्या हो गए आपके ISP। ये सारा का सारा प्रोसेस किसका रहता है, आईपी एड्रेस एलोकेशन का, ठीक है। बिल्कुल ध्यान से सुनिए, शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, एक एक चीज मैं आपकी रिवाइज करा दूंगा Computer Network के अंदर। फिर देखिए आईपी एड्रेस को मैनेज और अलोकेट कौन करता है, आपके INA हमने देख लिया। इंटरनेट नेम एंड नंबर को असाइन कौन करता है, ICNN, इसके ऊपर हेड के ऊपर होता है, किसके, IANA के, ठीक है बच्चों।
अब देखिए I R I R आपके पांच प्रकार के रीजन्स होते हैं। जैसे मैंने बात की एपनिक, इसकी फुल फॉर्म देखिए Asia Pacific network information centre. क्या है? Asia Pacific network information centre, जो हमारी किसके अंदर आती है? इंडिया और जो भी दूसरी कंट्री है। तो आपको ध्यान रखना है कि हमें जो आईपी एड्रेस अलॉट होते हैं वो आर आई आर रीजन से होते हैं या R I R region, APNIC region के अंदर हम आते हैं। फिर अफ्रीनिक का क्या है? African network information centre. ARIN का क्या है? American registry for internet numbers. LACNIC का क्या है? The Latin American and Caribbean internet address registry network information centre. और देखिए यहाँ पे राइपनिक का क्या है? ये क्या है? रेसस IP European network corporation centre. ठीक है, तो आपको मेनली इसका ध्यान रखना एपनिक का। हमारे पास जो नेट आ रहा है वो एपनिक के थ्रू आ रहा है। ठीक है बच्चों, चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पे आगे पे। यहाँ से ये थोड़ी सी हम आईपी एड्रेस के अंदर जंप करें उससे पहले थोड़ी सी आपको मैथ्स पता होनी चाहिए। बिट के ऊपर आप बहुत ज़्यादा एक्यूरेट होने चाहिए। बिट का मामला अगर आपका गड़बड़ है तो Computer Network का मामला पूरा आपका गड़बड़ ही चलेगा। ठीक है, जो भी स्टूडेंट्स मेरे से पढ़ते हैं वो जानते हैं कि इसके मामले में आपको बहुत ज़्यादा स्मार्ट रहना है। एक बिट का मतलब क्या होगा, आपके पास कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे? जीरो और वन, दो कॉम्बिनेशन बनेंगे। दो बिट से आपके पास कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे? चार, zero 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 one one zero one one. तीन बिट से कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे? Zero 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 one, ये तो आठ बनेंगे। एक बिट से कितना बनेगा? दो। दो बिट से कितने बनेंगे? चार। तीन बिट से कितने बनेंगे? आठ। और एन बिट से कितने बनेंगे? टू की पावर एन कॉम्बिनेशन बनेंगे या टू की पावर एन पार्ट्स बनेंगे। अब देखिए हम जब सबनेटिंग वाला पार्ट पढ़ेंगे, जब आपको आपने सबनेटिंग पढ़ रखा होगा तो वहां देखोगे वहां पे हम होस्ट आईडी से एक बिट सेलेक्ट करेंगे तो वहां पे आप देखोगे कि पूरा नेटवर्क दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? तो यहाँ देखिए एक जीरो वाला पार्ट रहेगा, वहां पे एक वन वाला पार्ट रहेगा। अगर वहां पे आप दो बिट सेलेक्ट करते हो तो पूरा नेटवर्क चार पार्ट के अंदर डिवाइड हो जाता है। समझ में आ रहा है बिल्कुल, क्योंकि वो एक रीजन रहता है आपका जीरो जीरो, फिर zero one, one zero one one, इस तरीके से आपके पार्टीशन होते रहते हैं। और चीज आपको क्या ध्यान रखनी है, यहाँ पे टू की पावर वन टू होता है, टू की पावर टू फोर, टू की पावर थ्री एट, टू की पावर फोर सिक्सटीन, टू की power thirty two, sixty four, one twenty eight, दो सौ छप्पन, पाँच सौ बारह, one zero two four, one के लिखते हैं हम इसको। दो की घात बीस क्या होती है? वन मेगा। दो की घात तीस क्या होती है? वन गीगा। और दो की घात चालीस क्या होती है? वन टेरा। इस प्रकार से आपको ये सारे के सारे नंबर्स पता होने चाहिए। ठीक है बच्चों, अब देखिए यहाँ पे शुरू से लेके लास्ट तक आपको वीडियो को देखना है और यकीन मानिए एक एक चीज आपकी रिवाइज होने वाली है। मुझे पता आपने बहुत सारा पढ़ लिया है अलग अलग जगह से, पर अगर आप चाहते हो कि एक ही जगह आपको पूरा पूरा बंडल पैकेज मिल जाए तो वो जगह ये है, बिल्कुल आप सही जगह आए हो।
अब हम बात करें यहाँ पे क्लासफुल आईपी एड्रेस की, तो देखिए हमें आईपी एड्रेस की जरूरत कब पड़ती है, जब भी हमें एक होस्ट से एक होस्ट से दूसरे होस्ट के पास कोई मैसेज पहुंचाना होता है तो हमें रास्ते के अंदर किसकी जरूरत पड़ेगी, आईपी एड्रेस की जरूरत पड़ेगी। ओके, किसकी, आईपी एड्रेस की जरूरत पड़ेगी। अब हम बात करें कि हम आईपी एड्रेस हमारा दो पार्ट में डिवाइड होता है। कितने पार्ट में बच्चों, दो पार्ट के अंदर। कौन कौन सा, नेटवर्क आईडी पार्ट और होस्ट आईडी पार्ट। कौन कौन सा पार्ट है, नेटवर्क आईडी पार्ट और host ID part. Network ID part हमें क्या बताता है, किस नेटवर्क के अंदर आपका आईपी है। होस्ट आईडी पार्ट क्या बताता है, उस पर्टिकुलर नेटवर्क के अंदर किस होस्ट के पास ये मैसेज पहुंचाना है। ठीक है, देखो रास्ते के अंदर बहुत सारे नेटवर्क हो गए, तो सबसे पहले नेटवर्क फाइंड आउट करना। ये उसी प्रकार है जैसे आपको कोई मैसेज भेजना है, आपको मान लीजिए आपको निमंत्रण पत्रिका भेजनी है, किसी गांव के अंदर भेजनी है, एक्स वाई जेड जो भी हो, ठीक है। तो बहुत सारे गांव में, मान लीजिए ए से जे लेके जेड तक बहुत सारे गांव है। ओके, तो सबसे पहले क्या ढूंढोगे आप, गाँव को ढूंढोगे। मान लीजिए उस गाँव का नाम है एक्स नाम है। अब एक्स के अंदर आप क्या ढूंढोगे कि किस व्यक्ति को भेजनी है, तो आपको क्या चाहिएगा, उस व्यक्ति का नाम चाहिएगा। तो एक्स आपका हो गया नेटवर्क आईडी, और एक्स के अंदर मान लीजिए व्यक्ति का नाम है चार पाँच, नंबरिंग से बोल रहा हूँ, तो चार या पांच क्या हो गया उस नंबर, उस व्यक्ति की क्या हो गया, होस्ट आईडी होगी। ठीक है बच्चों, अब देखते हैं हम आईपी एड्रेस को रिप्रेजेंट कैसे करेंगे। तो दो तरीके से आपके आईपी एड्रेस रिप्रेजेंट किए जाते हैं, एक किया जाता है बाइनरी रिप्रेजेंटेशन के अंदर और दूसरा किया जाता है आपका डोटेड डेसिमल के अंदर। ठीक है, तो अब हम पढ़ने वाले हैं आईपीवी4 के बारे में। देखिए IPv4 जो आपका आईपी एड्रेस है कितने बिट का है, बत्तीस बिट का। IPv6 कितने बिट का है, एक सौ अट्ठाईस बिट का। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अब बत्तीस बिट को देखिए बच्चों, एक साथ अगर हम पढ़ते हैं ना तो हमें बहुत ज्यादा आईपी एड्रेस नहीं मिलते हैं। तो जो उस समय जो सोचा होगा साइंटिस्ट ने, उन्होंने क्या कर दिया, इनको आठ आठ बिट के ऑक्टेट के अंदर डिवाइड कर दिए। यहाँ पे देखिए आठ आठ बिट के ऑक्टेट है, ये आठ बिट का ऑक्टेट है, ये ऑक्टेट है, ऑक्टेट है, ऑक्टेट है। इसे हम फर्स्ट ऑक्टेट बोलेंगे, इसे हम सेकंड ऑक्टेट बोलेंगे, इसे थर्ड ऑक्टेट बोलेंगे और इसे हम फोर्थ ऑक्टेट बोलेंगे। ठीक है, चलिए अब देखिए यहाँ पे फर्स्ट ऑक्टेट की अगर मैं बात करूं तो अगर यहाँ पे मैं सभी जगह जीरो रखता हूं तो इसकी वैल्यू कितनी आती है, जीरो। और अगर यहाँ पे सारे बिट वन रखता हूँ तो वैल्यू क्या आती है, दो सौ पचपन। तो यहाँ से एक बात तो हमें समझ में आ गई कि इसकी मिनिमम वैल्यू जीरो रहेगी, इससे कम नहीं रह पाएगी। और इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या रह सकती है, दो सौ पचपन। तो इसकी रेंज क्या रहेगी हमेशा जीरो से लेके दो सौ पचपन के बीच में। तो फर्स्ट ऑक्टेट की रेंज जीरो से लेके दो सौ पचपन के बीच में, दूसरा भी ऑक्टेट इसकी भी रेंज हमेशा जीरो से लेके दो सौ पचपन के बीच में रहेगी। थर्ड ऑक्टेट इसकी भी रेंज हमेशा किस में रहेगी, जीरो से लेके दो सौ पचपन में। और फोर्थ की भी किस में रहेगी, जीरो से लेके दो सौ पचपन के बीच में। ठीक है, अब आप बोलोगे कि सर ये दो सौ पचपन आया कहाँ से, तो आप जितने भी बिट है उसके ऊपर उनके वेट रखोगे तो ये होती है आपकी लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट, ये होती है आपकी मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट। ठीक है, तो लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट की वैल्यू रहती है वन, उसके बाद two, four, eight, sixteen, thirty two, sixty four और वन ट्वेंटी एट, ऐसे करके आप ऐड करते जाओगे तो आपको हाईएस्ट नंबर मिलेंगे वो बच्चों दो सौ पचपन मिलेंगे। ठीक है, एग्जाम्पल देखो यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल लिख रखा है।
दो सौ डॉट एक डॉट दो डॉट तीन, ये क्या आपका एक आईपी एड्रेस है। सबसे पहले आप रेंज चेक करो कि ये वैलिड आईपी एड्रेस है कि नहीं। तो देखिए दो सौ जीरो से दो सौ पचपन के बीच में आ रहा है, वैलिड है, वैलिड है, वैलिड है, वैलिड है। तो ये आईपी एड्रेस सबसे पहली बात है ये वैलिड है, ठीक है। एग्जाम के अंदर यहाँ से क्वेश्चन आता है कि जो गिवन आईपी एड्रेस है वो वैलिड है या नहीं, तो आपको क्या ध्यान रखना है, उसकी डेसिमल रेंज। फिर ये जो रिप्रेजेंटेशन है आपका डोटेड डेसिमल रिप्रेजेंटेशन है। क्यों बोल रहा हूँ ऐसे मैं डोटेड, क्योंकि यहाँ पे देखिए यहाँ पे डॉट है, एक डॉट दो डॉट तीन डॉट, ठीक है, इसलिए हम ऐसे रिप्रेजेंटेशन को क्या बोलते हैं, डोटेड। और डेसिमल क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये जो नंबर है वो किस फॉर्म के अंदर है, आपके डेसिमल फॉर्म के अंदर है, ठीक है। यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अब इसको अगर मैं बाइनरी में कन्वर्ट करता हूँ तो बाइनरी में कन्वर्ट करोगे तो 200 को आप यहाँ से लेके इस तरीके से लिख पाओगे, ठीक है। और ये कैसे आया, तो यहाँ पे ये वेट है, ये वैल्यू अगर आप रखोगे तो यहाँ पे 200 आ जाएगा। एक को ऐसे रखोगे, दो को ये, तीन को ये, ठीक है। ये है आपके बाइनरी नंबर रिप्रेजेंटेशन। अब हम बात करते हैं देखिए बच्चों कि भाई आपका जो आईपी एड्रेस है उसको क्लासफुल आईपी एड्रेस के हिसाब से कुछ क्लासेस के अंदर डिवाइड किया गया है। किसके अंदर, क्लासेस के अंदर, ठीक है, रेंज के अंदर। तो क्लासफुल आईपी एड्रेस का क्लासिफिकेशन जब आप मोटे तौर पे देखोगे, आप एक लॉजिकल व्यू में देखोगे, तो ये पूरा मान लीजिए कि आईपी एड्रेस का पूल है, मतलब सारे के सारे आईपी एड्रेस आगे दुनिया के जितने भी आईपी एड्रेस है उनको पाँच क्लास के अंदर डिवाइड किया गया है। फर्स्ट क्लास है आपकी क्लास है, जिसको सभी आईपी एड्रेस में से 50% आईपी एड्रेस अलॉट किए गए हैं और उसकी जो रिजर्व बिट है कौन सी है बच्चों, जीरो। फिर है आपकी क्लास बी आईपी एड्रेस, जिसको आईपी एड्रेस दिए गए हैं 25%। ये किसमें से दिए है, टोटल में से बात कर रहा हूँ। ये 50% किसमें से दिए, टोटल में से। ये 25% किसमें से दिए, टोटल में से, ठीक है। और इसकी रिजर्व बिट है 10। क्लास सी को 12.5% दिया गया है, इसकी रिजर्व बिट है 110। क्लास डी को 6.25%, इसकी रिजर्व बिट है 1110 और क्लास ई की है 1111 6.25%, ठीक है। अब यहाँ से सर क्वेश्चन कैसे आता है, एक तो आपको ये परसेंटेज ध्यान रखना है क्लास वाइज 50, 25, 12, 6 और 6, ठीक है। और दूसरा आपको रिजर्व बिट ध्यान रखना है कि क्वेश्चन आता है एग्जाम के अंदर क्लास बी की रिजर्व बिट क्या है, 10, क्लास ई की क्या है, वन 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 वन, ठीक है। यहाँ एक बिट, दो बिट, तीन बिट, चार बिट और चार बिट, ये आपको ध्यान रखना है। बिल्कुल दिमाग के अंदर आपके छप जाना चाहिए एक ही बार के अंदर कि सर क्या पढ़ा रहे हैं और सर बहुत मजा आ रहा है, आप पढ़ाते रहो बस और हम सुन रहे हैं और हमें सब कुछ याद हो रहा है और डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट आपको सारी चीजें याद होने वाली है, ठीक है। क्लास ए की अगर हम बात करें तो जैसे कि हम जानते हैं कि आईपी एड्रेस दो पार्ट में डिवाइड होता है, नेटवर्क आईडी और होस्ट आईडी। तो ये नेटवर्क आईडी बिट है, होस्ट आईडी। क्लास ए के अंदर नेटवर्क आईडी बिट आपकी आठ बिट की होती है और क्लास हाँ और होस्ट आईडी क्या होती है आपकी चौबीस बिट की। आठ बिट की नेटवर्क आईडी, चौबीस बिट की आपकी होस्ट आईडी होती है, ठीक है। अब नेटवर्क आईडी की हम बात करें तो वहां पे एक रिजर्व बिट रहती है जिसको हम क्या नाम देते हैं, जीरो। सॉरी नाम क्या, उसको नेटवर्क बिट क्या है आपकी जीरो। जैसे हमने यहाँ देखा था ना रिजर्व बिट, देखिए क्लास ए के अंदर जीरो रिजर्व है, वही बता रहा हूँ मैं ना। चलिए देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या बनता है कि क्लास ए के अंदर कितने नेटवर्क बन सकते हैं। तो देखिए आपको जब भी नेटवर्क कैलकुलेट करना होगा तो आप नेटवर्क आईडी बिट की ओर देखोगे, जिसके अंदर आप रिजर्व बिट काउंट नहीं करोगे। तो अगर रिजर्व बिट को मैं छोड़ दूं तो कितने बिट बचे बच्चों बताओ मेरे को, सात बिट सर। तो टू की पावर सेवन, ये हो गया आपके टोटल नेटवर्क पॉसिबल। पर यहाँ पे हम माइनस टू करते हैं, सिर्फ ध्यान रखना क्लास ए के अंदर माइनस टू करते हैं, इसके अलावा किसी भी क्लास के अंदर हम नेटवर्क काउंट करते हैं तो माइनस दो नहीं करते हैं, ठीक है। अभी बता रहा हूँ आगे चल के माइनस दो क्यों करते हैं। तो टोटल नेटवर्क पॉसिबल कितने हो गए ध्यान रखना 126। एग्जाम में क्वेश्चन आए कि क्लास ए के अंदर कितने नेटवर्क पॉसिबल है, 126, 127, 128, 129। तो वहाँ 128 लगा के मत आ जाना, ठीक है। कितने पॉसिबल है वहां पे 126। होस्ट पॉसिबल पर नेटवर्क, अब आपके हर एक नेटवर्क के अंदर कितने होस्ट पॉसिबल है, तो होस्ट आईडी बिट कितनी है चौबीस, तो टू की पावर ट्वेंटी फोर माइनस टू करेंगे। यहाँ भी कितने पॉसिबल है एक पॉइंट सड़सठ करोड़। मतलब अगर आपने क्लास ए का एक नेटवर्क लिया है ना बच्चों, तो आपको एक पॉइंट सड़सठ करोड़ आपको होस्ट मिलने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पे माइनस दो क्यों किया, क्योंकि कोई भी आप नेटवर्क लोगे उसको आइडेंटिफाई करने के लिए उसकी नेटवर्क आईडी बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। वो मान लीजिए उसका नाम है, और दूसरी एक आईपी उसको चाहिए होती है, वो होती है उसकी ब्रॉडकास्ट एड्रेस, ताकि जो आपका नेटवर्क के अंदर मैसेज है अगर सभी के पास पहुंचाना है तो वो ब्रॉडकास्ट एड्रेस की तरह काम करे। तो ये दो नेटवर्क आईपी हमेशा रिजर्व रहती है, इसलिए ये किसी भी होस्ट को नहीं दी जाती है, इसलिए इसको माइनस दो किया जाता है, ठीक है बच्चों। अब रेंज की बात करें तो इसकी रेंज कहाँ से कहाँ तक होती है, देखिए जीरो से लेके एक सौ सत्ताईस तक, ठीक है, जीरो से लेके एक सौ सत्ताईस तक। पर अगर आपको पूछे कि वैलिड आईपी रेंज क्या है, तो वैलिड आईपी रेंज है आपकी एक से लेके एक सौ छब्बीस तक, एक से लेके एक सौ छब्बीस तक। अब ये जीरो वाली आईपी किसी को नहीं दी जाती है और एक सौ सत्ताईस वाली आईपी है वो लूप बैक टेस्टिंग के काम आती है, ठीक है। किसके लिए, लूप बैक टेस्टिंग के लिए अभी हम आगे चल के देखने वाले हैं। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि जो मैंने यहाँ माइनस दो किया था वो क्यों किया था। एक तो ये जीरो वाली आईपी यूज नहीं लेते हैं और दूसरी एक सौ सत्ताईस वाली आईपी हम नेटवर्क को अलाउ नहीं करते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये माइनस दो का समझ में आ गया क्यों किया, ये माइनस दो क्यों किया समझ में आ गया, क्योंकि फर्स्ट वाला नेटवर्क आईडी होती है और लास्ट वाली ब्रॉडकास्ट एड्रेस होती है।
यहाँ तक कोई डाउट नहीं है सर, आप चलिए पढ़ाइए। अब देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल समझिए, आपको एग्जाम्पल दे दिया कि दो डॉट पाँच डॉट तीन डॉट जीरो और आपसे पूछा जाए ये किस क्लास की आईपी है, तो हमेशा आपको क्या देखना है, फर्स्ट ऑक्टेट। हमेशा आपको सिर्फ फर्स्ट ऑक्टेट देखना है। अब ये किस रेंज में आ रही है, देखिए दो, दो किस रेंज में आ रही है, एक से लेके एक सौ छब्बीस या जीरो से लेके एक सौ सत्ताईस, इसका मतलब ये क्लास एक ही है। नेक्स्ट दी हुई है आपको एक सौ पच्चीस डॉट दो सौ पचपन डॉट एक डॉट दो सौ दस। अब आपको क्या देखना है, फर्स्ट ऑक्टेट, सिर्फ हमेशा फर्स्ट ऑक्टेट ही देखना है, है ना। तो अभी देखिए किस रेंज में आ रही है क्लास ए की, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका क्लास ए। ओके, अब देखिए मैंने आपको एक चीज बताई थी अभी कि इसके कितने नेटवर्क पॉसिबल है, एक से लेके एक सौ छब्बीस नेटवर्क। देखिए यहाँ पे टोटल नेटवर्क कितने पॉसिबल है, एक सौ छब्बीस, और हर एक के अंदर कितने होस्ट पॉसिबल है, एक पॉइंट सतसठ करोड़। तो देखिए अगर आपने एक नेटवर्क लिया तो इसके अंदर आपके एक पॉइंट सतसठ करोड़ होस्ट पॉसिबल है। दूसरा नेटवर्क लिया तो एक सौ पॉइंट सतसठ से मिलेंगे, फिर इस नेटवर्क के अंदर एक पॉइंट सतसठ करोड़ मिलेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये है आपकी क्लास ए की खासियत। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे क्लास बी। क्लास बी, अब क्लास बी के अंदर नेटवर्क आईडी और होस्ट आईडी दोनों को सोलह सोलह बिट दिए गए हैं। कितने बिट दिए गए बच्चों, सोलह सोलह बिट। अब यहाँ पे देखिए क्लास बी कैसे पहचानेंगे, इसकी जो दो बिट है वो रिजर्व रहती है और उस वो बिट क्या है आपके वन जीरो। तो अगर आपको ऐसे पूछा जाए कि कितने नेटवर्क पॉसिबल है, आपको ऐसे पूछा जाए कि टोटल कितने नेटवर्क पॉसिबल है, तो अब आप क्या बोलोगे, टू की पावर फोर्टीन। चौदह क्यों लगाया, क्योंकि भाई दो बिट तो यहाँ पे रिजर्व है, तो ये हो गए आपके चौदह। टोटल कितने हो गए सोलह हजार आठ सौ चौंतीस, जो अप्रोक्सीमेट है आपके सोलह हजार के बराबर। ठीक है, होस्ट आईडी बिट कितनी है, होस्ट पॉसिबल पर नेटवर्क दो की घात सोलह माइनस दो, ये क्या हो जाएगा आपके पास पैंसठ हजार पाँच सौ चौंतीस, जो अप्रोक्स आपके पैंसठ हजार के बराबर है। माइनस दो क्यों लगाया, क्यों लगाया, क्योंकि फर्स्ट होती है आपकी नेटवर्क आईडी और लास्ट होगी आपकी ब्रॉडकास्ट एड्रेस। ठीक है, बिल्कुल अच्छे से ध्यान से सुनिए, पूरा का पूरा मैं आपको Computer Network रिवाइज करा दूंगा। ओके, अब रेंज क्या रहेगी, देखिए इसको, देखिए एक सौ अट्ठाईस से लेके एक सौ इक्यानवे क्या रहने वाली है, एक सौ अट्ठाईस से लेके एक सौ इक्यानवे इसकी रेंज वाली है, ये आपको याद करना है। ठीक है, अब देखिए आपको एग्जांपल दिया हुआ है एक सौ उनपचास डॉट एक डॉट दो डॉट तीन, आपको पूछा गया भाई किस क्लास से बिलोंग कर दी, तो मैंने क्या बोला आपको फर्स्ट ऑक्टेट देखना है। ये रेंज किस में आ रही है, इसके अंदर आ रही है, तो ये क्लास बी। ये भी देखिए इसके अंदर आ रही है तो ये क्लास बी है। ठीक है, और इसके टोटल नेटवर्क पॉसिबल कितने हैं, एक दो से लेके सोलह हजार आठ सौ चौंतीस। इसके अंदर हर एक नेटवर्क के अंदर आपको पैंसठ हजार होस्ट मिलने वाले हैं, किसके अंदर, क्लास बी के अंदर। ठीक है बच्चों, चलिए अब हम किसकी बात करते हैं, क्लास सी की बात करते हैं। क्लास सी के अंदर नेटवर्क आईडी के अंदर ध्यान रखना चौबीस बिट रिजर्व रहते हैं। कितने रहते हैं, चौबीस बिट। और होस्ट आईडी के अंदर आठ बिट रिजर्व रहते हैं, जिसके अंदर क्लास सी के अंदर शुरू के तीन बिट आपके रिजर्व रहते हैं, वो है आपके वन वन जीरो। बच्चे कितने, इक्कीस। तो अब नेटवर्क पॉसिबल अगर आपको पूछा जाता है तो आप क्या बोलोगे, दो की घात इक्कीस नेटवर्क पॉसिबल है, जो कितने होते हैं, अराउंड बीस लाख। कितने होते हैं, मतलब क्लास सी की आईडी से बीस लाख लोग अपने खुद के नेटवर्क बना सकते हैं। होस्ट पॉसिबल दो की घात आठ माइनस दो मतलब दो सौ चौवन, मतलब हर एक नेटवर्क अगर आज आप क्लास सी लेते हो, मतलब जब क्लास सी अलॉट होता था तो आप क्या, अगर क्लास सी आप लेते हो तो आपको हर एक क्लास के अंदर आप दो सौ चौवन कंप्यूटर आप कनेक्ट कर सकते हो। आई बात समझ में? रेंज की बात करें तो रेंज कहाँ से कहाँ तक है, एक सौ बानवे से लेके दो सौ तेईस तक। ओके, अब देखिए ये फिर से एग्जांपल दे रखा है मैंने, ये क्लास सी है और ये क्लास सी की आईपी है। ओके, और हर एक के अंदर कितने होस्ट पॉसिबल है, दो सौ छप्पन। चलिए नेक्स्ट की बात करें बच्चों हम, तो अब हम बात करें क्लास डी की। क्लास डी की देखिए यहाँ पे आ, क्लास डी और क्लास ई के आईपी को हम फर्दर सब पार्ट के अंदर डिवाइड नहीं करते हैं। ये सारी की सारी आपकी क्या रहती है, होस्ट आईडी बिट ही रहती है। ठीक है, पर आपको रिजर्व बिट का ध्यान रखना है कि क्लास डी के अंदर कितनी रिजर्व बिट है, क्लास डी के अंदर चार, वन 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 जीरो। ठीक है, बाकी कितनी बची, अट्ठाईस बिट। इसकी रेंज रहती है दो सौ चौबीस से लेके दो सौ चालीस तक। ये यूज का आती है, यहाँ से क्वेश्चन आता है आपका यूज फॉर मल्टीकास्टिंग। किसके लिए बच्चों यूज आती है, मल्टीकास्टिंग, जिसके अंदर एक ग्रुप ईमेलिंग और ग्रुप ब्रॉडकास्टिंग के लिए यूज आती है। कौन सी, क्लास डी। चलिए हम क्लास ई के पास चलते हैं। क्लास ई भी बत्तीस बिट के है, इसकी रिजर्व बिट रहती है एक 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 और इसकी रेंज रहती है दो सौ चालीस से दो सौ पचपन। काम क्या आती है, use for experiment and research और मिलिट्री पर्पस। देखिए आपको ये ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई क्लास डी क्या यूज आती है और क्लास ई क्या यूज आती है, क्योंकि इनके अंदर बाकी चीजें तो आपको याद रखने की है नहीं कुछ काम की। फिर इसके अंदर आपको ध्यान रखना है रिजर्व बिट। तो देखिए हमने क्लासेस सारी पढ़ ली है, एक बार क्विक रिवाइज कर लेते हैं यहाँ पे क्लासेस के बारे में क्या ध्यान रखना है। क्लास ए के अंदर आपको स्पेशली ध्यान रखना है कि वैलिड बिट क्या है, ध्यान रखना वैलिड रेंज एक से एक सौ छब्बीस है, बस इसमें यही चीज ध्यान रखनी है। ओके, और रेंज ध्यान रखनी है। फिर इसके अंदर देखिए क्लास बी के अंदर रेंज एक सौ अट्ठाईस से एक सौ इक्यानवे और वन जीरो रिजर्व बिट है। ओके, क्लास सी के अंदर आपकी जो रेंज रहेगी एक सौ बानवे से एक सौ दो सौ तेईस और रिजर्व बिट है एक एक जीरो। फिर देखिए अंदर क्लास डी के अंदर आपकी जो रेंज रहेगी दो सौ चौबीस से दो सौ उनचालीस और यहाँ पर रिजर्व बिट है एक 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 जीरो और काम क्या आती है, ये काम आती है आपके। सेम क्लास सी के अंदर देखिए आप वन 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 और दो सौ चालीस से दो सौ पचपन और क्या काम आती है यहाँ पे एक्सपेरिमेंट एंड रिसर्च और मिलिट्री पर्पस। ठीक है, तो क्विक व्यू देख लेते हैं हम यहाँ पे, ये डायग्राम के थ्रू मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे बत्तीस बिट का आपका I P V four address है ना बच्चों, I P V four कितने हैं आपका, बत्तीस बिट का, ठीक है। तो अगर मैं इसको बाइट में कन्वर्ट करूंगा तो कितने बाइट का हो जाएगा, चार बाइट का। तो ये भी ध्यान रखना है, बत्तीस बिट बोले या बाइट बोले एक ही बात है, ठीक है, बत्तीस बिट बोले या बाइट बोले एक ही बात है। अब देखिए यहाँ पे class A, class B, class C, class D, class E, byte one, byte two, byte three, byte four. तो यहाँ पे एट बिट नेटवर्क आईडी होती है क्लास ए के अंदर तो बाइट वन, क्लास बी के अंदर सोलह बिट होती है तो बाइट वन और बाइट टू, क्लास सी के अंदर network ID byte one, byte two, byte three, मतलब चौबीस बिट की, ठीक है। और बाकी बची आपकी होस्ट आईडी, ये मल्टीकास्ट के लिए काम आती है और ये आपकी रिजर्व रहती है, कौन सी क्लास सी। ओके बच्चों, चलिए अब देखिए यहाँ पे एक ही टेबल है, आप एक बार क्विक व्यू के तौर पे देख लीजिए ताकि आप अगर कोई भी डाउट अभी भी आपके मन में बच गया हो तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे क्लास देखिए A B C D E, ये इस तरीके से आपको क्लासेस दे रखी है और इधर तक आपको इनके फीचर्स दे रखे हैं। लीडिंग बिट्स क्लास ए के अंदर जीरो, ठीक है, लीडिंग मतलब मतलब वो रिजर्व बिट की बात करूँ जीरो, यहाँ पे वन जीरो रिजर्व रहता है, वन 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 जीरो रहता है, वन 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 जीरो रहता है, वन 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 रहता है, ठीक है। नेटवर्क आईडी बिट कितनी उसकी, एट, सोलह, चौबीस, इनमें कुछ भी नहीं रहती है। होस्ट आईडी बिट कितनी रहेगी, चौबीस, सोलह और आठ। अब जब आपको पूछा जाता है कि भाई नंबर ऑफ नेटवर्क्स, कितने नेटवर्क बन सकते हैं, तो देखिए यहाँ पे क्लास ए के अंदर टू की पावर सेवन माइनस टू मतलब एक सौ छब्बीस, कितने बन जाएंगे, एक सौ छब्बीस नेटवर्क बनेंगे। क्लास बी के अंदर दो की घात चौदह, क्यों, तो देखिए यहाँ पे सोलह में से दो गए तो चौदह बचा, यहाँ पे भी आठ में से एक गया तो कितना बचा, सात, यहाँ पे दो की घात इक्कीस, ठीक है, चौबीस में से तीन गए तो इक्कीस बचा। तो ये आपको ध्यान रखना है, कई बार एग्जाम के अंदर ये भी आ जाता है ना, इक्कीस दही सैकड़ा, हजार दस हजार, लाख दस लाख, बीस लाख सत्तानवे हजार एक सौ बावन नेटवर्क पॉसिबल है। होस्ट की बात करें, होस्ट एड्रेस पर नेटवर्क, तो दो की घात चौबीस और दो की घात सोलह और दो की घात आठ, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक चीज आप देखिए बच्चों, यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये आपको पूछा गया है एड्रेसेस, क्या पूछा गया है यहाँ पे, एड्रेस पूछा गया कि एक नेटवर्क के अंदर कितने आईपी एड्रेस हो सकते हैं। तो आईपी एड्रेस दो की घात चौबीस हो सकते हैं, दो की घात सोलह हो सकते हैं, दो की घात आठ हो सकते हैं। पर यहाँ पे पूछा जाए कि होस्ट, अगर यहाँ पे ऐसा दिया होता है ना होस्ट, तो होस्ट लिखा होता था, आप यहाँ पे क्या लिखते हैं बताओ मेरे को, दो की घात चौबीस माइनस दो, क्योंकि फर्स्ट और लास्ट आईपी तो हम एलोकेट कर ही नहीं सकते। ये क्या हो जाता आपका, दो की घात सोलह माइनस दो, ये क्या हो जाता, दो की घात आठ माइनस दो, ठीक है। ये दोनों में समझ में आया भाई, आपको आईपी एड्रेस पूछा है तो फर्स्ट और लास्ट आईपी एड्रेस तो है ही, अगर आपको होस्ट पूछा, होस्ट मतलब कितने कंप्यूटर को आप अलॉट कर सकते हो, तो उस केस के अंदर माइनस दो आएगा। ओके, स्टार्ट एड्रेस देखिए यहाँ पे क्लास ए का zero dot zero dot zero से एन एड्रेस एक सौ सत्ताईस डॉट दो सौ पचपन दो सौ पचपन दो सौ पचपन। क्लास बी का एक सौ अट्ठाईस से एक सौ इक्यावन डॉट दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन। फिर ये देखिए क्लास सी का, ये क्लास डी का और क्लास ई का। ठीक है, तो मेरे ख्याल से यहाँ आईपी एड्रेस के अंदर आपके कोई भी डाउट यहाँ पे मेरे ख्याल से आपको नहीं बचा होगा। ओके, और चूंकि हम क्विक रिवीजन कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा। आपको क्या करना है, शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है और जितने भी आपके दोस्त हो उनको फटाफट से शेयर कर दीजिए। आपको आपके सर को बिल्कुल सपोर्ट करना है। ओके, अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट कास्टिंग। कास्टिंग क्या होता है? कास्टिंग हमारे पास बच्चों दो तरह की होती है, यूनिकास्टिंग और ब्रॉडकास्टिंग। ठीक है, ब्रॉडकास्टिंग फिर से दो तरह की होती है, लिमिटेड ब्रॉडकास्टिंग और डायरेक्ट ब्रॉडकास्टिंग। ठीक है, तो वन बाय वन करके हम इनके बारे में समझते हैं। देखिए यूनिकास्टिंग क्या होती है, मान लीजिए कि आप यहाँ पे रहते हैं और आपके नियर बाय गांव के अंदर आप किसी आपके जो दोस्त है उसको कुछ मैसेज भेजना चाहते हैं। ठीक है, तो उसको मैं क्या बोलूँगा, यूनिकास्टिंग बोलूँगा। यूनिकास्टिंग के अंदर क्या करूँगा, एक तो आपका खुद का एड्रेस लिखोगे सोर्स एड्रेस फ्रॉम, और एक टू जिसको भेजना है उसका डेस्टिनेशन एड्रेस लिखोगे। देखिए यहाँ पे ये मान लीजिए एक नेटवर्क है जिसका नेटवर्क आईडी है बारह dot zero dot zero dot zero और ये एक दूसरा नेटवर्क है जिसका आईडी है पंद्रह dot zero dot zero dot zero. ठीक है, और यहाँ पे एक होस्ट है बारह एक डॉट एक डॉट दो डॉट तीन, ऑब्वियसली बात है इसका होस्ट होगा। और दूसरे गांव के अंदर, दूसरे नेटवर्क के अंदर होस्ट है पंद्रह डॉट एक डॉट दो डॉट तीन। तो ये होस्ट इसको मैसेज भेजना चाहता है, ऑब्वियसली बात है। तो देखिए पैकेट कैसे बनेगा, ये पूरा पैकेट का फ्रेम फ्रेम है और यहाँ पे आपका डेटा रहेगा, मतलब जो मैसेज जो भी वो बोलना चाहता है। और यहाँ पे रहेगा सोर्स एड्रेस, मतलब ये वाला सोर्स एड्रेस कहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा। और ये रहेगा डेस्टिनेशन एड्रेस, मतलब इस डेस्टिनेशन का एड्रेस यहाँ आ जाएगा और ये पैकेट क्या हो जाएगा, फॉरवर्ड हो जाएगा। तो अगर इस तरीके से हम पैकेट फॉरवर्ड करते हैं उसे मैं बोलता हूँ यूनिकास्टिंग। ओके, अब हम बात करते हैं यहाँ पे ब्रॉडकास्टिंग की। ब्रॉडकास्टिंग का मतलब क्या है, एक पैकेट एक से ज्यादा होस्ट को सेंड करना। यहाँ पे होस्ट कोई भी हो सकता है, एक पैकेट एक से ज्यादा होस्ट को सेंड करना। अब यहाँ पे दो केस बनते हैं, लिमिटेड मतलब मान लीजिए कि आपका ब्याह है, <laughs> ठीक है, और आपने आपके गांव के अंदर जीमन रखा है, तो आपको क्या करना है, सबको बताना है कि भाई मेरी शादी है और इस तारीख को जिमने आना है। तो आप क्या करोगे, बेसिकली आप <laughs> सॉरी ये मच्छर कब से परेशान कर रहा है, तो बेसिकली आप क्या करोगे यहाँ पे कि आप वो जो गांव के जो भी होते हैं ना ढोल बजाने वाले उनको बोल दोगे, तो वो क्या ढोल बजाएगा डम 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 कि फलाना के यहाँ पे इस तारीख को शादी है, सभी को खाने पे आना है। तो उसे हम बोलेंगे लिमिटेड ब्रॉडकास्टिंग। दूसरा केस हो गया कि आपको पड़ोसी के गांव के अंदर बताना है और पड़ोसी के गांव वाले सभी को बताना है कि आपके यहाँ पे शादी है। तो क्या करेगा, आपके यहाँ का जो भी ढोल बजाने वाला वो दूसरे गांव के अंदर जाएगा और वहां चौराहे पे जाके खड़ा हो जाएगा, ढोल बजाएगा डम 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 कि भाई इस फलाना राजेश के यहाँ शादी है और आप सबको जीमने बताना है। तो उसे हम बोलेंगे डायरेक्ट ब्रॉडकास्टिंग। अब दोनों में डिफरेंस समझो आप।
Limited broadcasting, a host want to send a message to all other host in the same network. Same network मतलब सेम गांव में। तो ये इसका नेटवर्क आईपी एड्रेस है और ये मान लीजिए होस्ट का आईपी एड्रेस है। तो पैकेट कैसे बनेगा, डेटा, सोर्स एड्रेस और डेस्टिनेशन एड्रेस के अंदर यहाँ पे ऑल वंस हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रखना। अगर डेस्टिनेशन एड्रेस के अंदर सभी आप वन कर दोगे तो ये क्या हो जाएगा, 255, 255, 255, 255। तो इसे हम क्या बोलेंगे, लिमिटेड ब्रॉडकास्टिंग। तो सर इसका मतलब जब भी हमें लिमिटेड ब्रॉडकास्टिंग करनी होगी तो हम यही रखेंगे आईपी, हाँ हमेशा यही रखोगे। अगर आपको डायरेक्ट ब्रॉडकास्टिंग करनी है तो देखिए यहाँ पे a host want to send a message to all host in other network, दूसरे नेटवर्क के अंदर भेजना है। तो देखिए यहाँ पे बारह डॉट एक डॉट दो डॉट तीन और ये क्या करेगा, यहाँ जाएगा और यहाँ पे देखिए सोर्स एड्रेस, तो सोर्स का एड्रेस ये रहा और डेस्टिनेशन का जो आईपी है वो देखिए यहाँ पे आ गया। और बाकी जो बचे जो भी होस्ट आईडी पार्ट है वहाँ पे क्या रखोगे आप, 255, 255, 255। ये समझ में आया? देखिए नेटवर्क आईडी पार्ट तो एज it is रहेगा, तभी तो ये इस नेटवर्क के अंदर पहुंच पाएगा। और बाकी जो होस्ट आईडी पार्ट है वहां पे क्या कर देगा, ऑल वंस, यहाँ पे सभी जगह एक एक रख देगा। तो यहाँ पे क्या आ गया देखिए 255, 255, 255। तो इस तरह के अगर हम मैसेज भेजते हैं उसे हम क्या बोलेंगे, डायरेक्ट ब्रॉडकास्ट एड्रेस। ठीक है, तो तीनों के अंदर डिफरेंस समझ में आ गया आपको यहाँ पे। चलिए अब नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे सबनेटिंग की। किसकी बात करेंगे, सबनेटिंग की बात करें यहाँ पे। तो देखिए सबनेटिंग की जरूरत कहाँ है, क्यों है। जब भी मान लीजिए ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ पे एक बड़ा नेटवर्क है, उसको हमें छोटा नेटवर्क के अंदर डिवाइड करना है। क्यों करना है कि देखिए अगर एक ही नेटवर्क है तो कोई भी किसी भी रिसोर्स को एक्सेस कर सकता है, शेयर कर सकता है। मान लीजिए कुछ किसी के अंदर फाइनेंस से संबंधित इंपॉर्टेंट फाइलें पड़ी है तो किसी कंप्यूटर के अंदर वो एक्सेस कर पाएगा, ऑब्वियसली सेम नेटवर्क के अंदर है। दूसरा है कि मान लीजिए कोई कोड नेटवर्क है, इंपॉर्टेंट डेटा पड़ा हुआ है, कोड पड़ा हुआ है, जो की कोड है उस कंपनी का, उसको कोई भी एक्सेस कर लेगा। इसलिए सिक्योरिटी के पर्पज से बड़े नेटवर्क को छोटे नेटवर्क के अंदर डिवाइड करते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, subnetting. Dividing a bigger network into small network क्या कहलाएगा, सबनेटिंग। एक तो है आपका सिक्योरिटी, दूसरा है बड़े नेटवर्क को मैनेज करने में डिफिकल्टी आएगी। अब यार एक इसके अंदर हजार जने हैं, एक ही नेटवर्क है, कोई भी खराब होगा तो आइडेंटिफाई करना भी मुश्किल होगा, किधर खराब हुआ, किस कारण से हुआ। और वही आपने छोटे छोटे पार्ट के अंदर डिवाइड कर रखा है तो इस पोर्शन में अंदर खराबी, बाकी सारे सेफ चलते रहेंगे। ठीक है बच्चों, अब देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे देखिए एक एक्सेस एक्सेस स्टेप मैंने बता रखी है ताकि थोड़ा सा आपका विजन क्लियर हो कि जब मैंने सबनेटिंग का यूज नहीं किया तो कितने एक्सेस स्टेप हुए। देखिए जब भी आप सबनेटिंग का यूज नहीं करोगे तो मान लीजिए आपने इस होस्ट से नेटवर्क डेटा भेज रहे हो इस दूसरे वाले होस्ट के पास, ठीक है, तो कितने एक्सेस आपको लगेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको नेटवर्क आइडेंटिफाई करना पड़ेगा फर्स्ट, उसके बाद उस नेटवर्क के अंदर आपको होस्ट आइडेंटिफाई करना पड़ेगा किसके पास भेजना, फिर उस होस्ट के अंदर कौन से प्रोसेस के पास वो आपको मैसेज भेजना है, तो वो आपको पोर्ट आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। तो कितने एक्सेस हो गए? तीन, आइडेंटिफाई नेटवर्क, आइडेंटिफाई होस्ट और आइडेंटिफाई पोर्ट। जब हम सबनेटिंग यूज करते हैं तो यहाँ पे एक एक्सेस स्टेप हमारी बढ़ जाती है। कैसे? सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, नेटवर्क आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, नेटवर्क आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। फिर उसके बाद उस नेटवर्क के अंदर आपको सब नेटवर्क आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि भाई इस सब नेटवर्क के अंदर मुझे वो रिक्वेस्ट भेजनी है, ठीक है, सब नेटवर्क आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। ओके, देखिए यहाँ पे, हम्म, फिर थर्ड स्टेप क्या हो जाएगी, फिर उस सब नेटवर्क के अंदर होस्ट आइडेंटिफाई करना बच्चों, और फिर उसके बाद प्रोसेस या पोर्ट आइडेंटिफाई करना। तो सब नेटवर्क के अंदर हमारे पास एक एक्सेस, एक एक्सेस स्टेप बढ़ जाती है, पर इसके बावजूद भी सबनेटिंग यूज करना वर्थ है, यूजफुल है। ओके, किस कारण से? मेंटेनेंस और सिक्योरिटी। चलिए अब हम एक एग्जांपल ले लेते हैं जिसके थ्रू सबनेटिंग कैसे इंप्लीमेंट होता है, वो मैं आपको बिल्कुल शॉर्ट रूप के अंदर बताने वाला हूँ, ठीक है। तो देखिए आपको एक आईपी दिया होता है दो सौ डॉट दस डॉट एक डॉट जीरो, और आपको करना है कि इसको चार पार्ट में डिवाइड करना है। कितने पार्ट में? चार पार्ट के अंदर। तो सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई क्या करना रहेगा, उसकी क्लास, जो भी आईपी दिया हो उसकी क्लास क्या है। तो यहाँ पे क्लास बता सकते हो क्या है, क्लास सी का आईपी, गुड। फिर देखिए जब भी आपको नेटवर्क आइडेंटिफाई सब नेटवर्क के अंदर डिवाइड करना है तो आप नेटवर्क आईडी पार्ट को तो हाथ नहीं लगाओगे, ठीक है ना, यहाँ से आता है, और होस्ट आईडी पार्ट के ऊपर आप ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। तो अगर चार पार्ट के अंदर डिवाइड करना है तो कितनी बिट का यूज करूंगा मैं, दो बिट का यूज करूंगा। कितनी बिट, कितनी बिट का यूज करूंगा, दो बिट का यूज करूंगा, ठीक है, ये वाली दो बिट का। तो देखिए होस्ट आईडी से मैं दो बिट का यूज करूंगा, और अगर मैं दो बिट का यूज करता हूं तो कॉम्बिनेशन कितने बनते हैं, फर्स्ट अब भी जस्ट शुरू में बताया था मैंने चार, zero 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 one one zero और वन वन। देखिए यहाँ बना रखे मैंने zero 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 one one zero और वन वन, ठीक है। अब आपको क्या करना है, बस भाई ये कॉम्बिनेशन बन गए, अब आपको इनको हाथ नहीं लगाना है और बाकी को एक बार जीरो पुट करना है और एक बार वन पुट करना है। तो रेंज क्या निकली इसकी, जीरो से लेकर तिरसठ। यहाँ पे देखिए जीरो वन को हाथ नहीं लगाना है, बाकी एक बार जीरो डालना है, एक बार वन डालना है। तो रेंज क्या निकली, चौसठ से लेके एक सौ सत्ताईस। इसकी रेंज क्या निकली आपके पास, देखिए यहाँ पे एक सौ अट्ठाईस से एक सौ इक्यानवे, और ये रेंज निकली एक सौ बानवे से दो सौ पचपन, ठीक है। तो ये रहेगी एक सौ अट्ठाईस से एक सौ इक्यानवे और एक सौ बानवे से दो सौ पचपन। तो आपका जो पूरा नेटवर्क था बच्चों वो यहाँ पे चार पार्ट के अंदर डिवाइड हो चुका है। किसके अंदर, चार सब नेटवर्क के अंदर। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि आप मेरे को बताओ, आप मेरे को बताओ कि भाई इसके अंदर इसका network ID, sub network ID part कौन सा, सब नेटवर्क आईडी कौन सा है, क्लास ए के अंदर कौन सा है, जीरो। इसका डायरेक्ट ब्रॉडकास्ट एड्रेस तिरसठ, इसका सब नेटवर्क आईडी एक सौ अट्ठाईस, डायरेक्ट ब्रॉडकास्ट एड्रेस एक सौ इक्यानवे, सब नेटवर्क आईडी चौसठ, डायरेक्ट ब्रॉडकास्ट एड्रेस एक सौ सत्ताईस, सब नेटवर्क आईडी एक सौ बानवे, डायरेक्ट ब्रॉडकास्ट एड्रेस दो सौ पचपन, ठीक है। कोई कंफ्यूजन नहीं है सर।
चलिए अब आपको पूछा जाएगा कि इसका सबनेट मास्क क्या है, ठीक है। तो सबनेट मास्क जब भी आपको निकालना हो तो आपको क्या करना है कि भाई नेटवर्क आईडी के अंदर तो आपको ऑल वन पुट करनी है। इसके अलावा आपने सबनेट मास्क बनाने के अंदर कितने आपने बिट का यूज किया है वहां पे भी वन वन पुट करना है। तो देखिए नेटवर्क आईडी पुट के अंदर तो यहाँ पे सबको एक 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 डालना ही है और यहाँ पे भी आपको एक एक डालना है और बाकी सारी चीजें क्या हो जाएगी, जीरो। तो यहाँ क्या हो जाएगा आपके दो सौ पचपन, दो सौ पचपन, दो सौ पचपन डॉट एक सौ बारह, ये आपके पास निकल के आ जाएगा, ठीक है। जब यहाँ पे वेट रखोगे 128 और 64 तो इनको ऐड करोगे तो क्या आ जाएगा बच्चों यहाँ पे एक सौ बानवे। ओके, चलिए ये हो गया आपका सब नेटवर्क। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए क्योंकि हमारी ये मैराथन क्लास चल रही है और रिवीजन क्लास चल रही है, ठीक है। तो बिल्कुल आपको ये सारी चीज़ें पता होगी, आपको बस हल्का सा आपका, आपको सभी चीज़ें याद दिलाने के लिए मैराथन क्लासेस में लेके आया हूँ आपके लिए। और बहुत ही इंपॉर्टेंट और क्वालिटेटिव कंटेंट है बच्चों, आप देखोगे तो बिल्कुल एक एक चीज़ मैंने बहुत ही शानदार तरीके से मैं पढ़ाने वाला हूँ। अब देखिए बात आती है कि भाई सबनेट मास्क क्या होता है, जिसे मैं भी बात कर रहा था। तो देखिए बच्चों अभी ये जो व्यू है आपका लॉजिकल व्यू है, क्या है ये आपका लॉजिकल व्यू। पर अगर फिजिकल व्यू की बात करें तो थोड़ा ऐसा रहेगा कि ये आपका राउटर रहेगा और यहाँ पे आपके चार क्या रहेंगे, अलग अलग आपके सब नेटवर्क रहेंगे। तो मान लीजिए ए बी सी डी, और ए की रेंज क्या है जीरो से लेके तिरसठ, बी की चौसठ से लेके एक सौ सत्ताईस, सी की एक सौ अट्ठाईस से एक सौ इक्यानवे और डी की एक सौ बानवे से लेके दो सौ पचपन, ठीक है। अब मान लीजिए कि किसी एक्सटर्नल राउटर से एक पैकेट आया, उसके अंदर मैसेज, सोर्स आईपी और डेस्टिनेशन आईपी के अंदर ये आईपी लिखी हुई है दो सौ डॉट दस डॉट एक डॉट बीस। तो अब ये जो राउटर है are to इस पैकेट को कहाँ फॉरवर्ड करेगा, ये जो स, ये बाहर से तो भाई ये पूरा पूरा एक ही नेटवर्क है, तो ये इधर फॉरवर्ड करेगा। तो ये पैकेट कहाँ फॉरवर्ड हो जाएगा, इस तरीके से फॉरवर्ड हो जाएगा, ठीक है। पर जब ये पैकेट जाएगा तो वो क्या देखेगा भाई, इंटरनल राउटर, ये रहा इंटरनल राउटर, देखेगा कि भाई यहाँ तो इस जो आपका नेटवर्क है वो चार सब नेटवर्क के अंदर डिवाइड कर रखा है, तो भाई मुझे मुझे ये पैकेट किस आईपी को फॉरवर्ड करना है। तो अभी तो आप बोल दोगे कि सर देखो ये 200 लिखा हुआ है तो देख लो 200 वाली रेंज कौन सी, ये वाली, तो डी को फॉरवर्ड करना है। पर भाई अभी हम देख के बता रहे हैं, ये तो मशीन है, मशीन ये चीजें थोड़ी समझती है, वो कैसे करेगा। तो वहां पे ये क्या करता है, सबनेट मास्क का यूज करता है। क्या करता है, सबनेट मास्क का यूज करता है। तो ये आगे चल के अभी हम देखने वाले हैं कि भाई ये क्या करता है, जो भी आईपी दी हुई है उसको सबनेट मास्क से एंड ऑपरेशन परफॉर्म करता है, और एंड ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद किस सबनेट किस नेट सब नेटवर्क की नेटवर्क आईपी निकल के आती है। ए की आएगी तो जीरो आएगी, बी की आएगी तो चौंसठ आएगी, सी की आएगी तो एक सौ अट्ठाईस आएगी और डी की आएगी तो एक सौ बानवे आएगी। यहाँ से आइडेंटिफाई कर लेगा कि ये जो मैसेज है मुझे कहाँ पे फॉरवर्ड करना है। ओके, आ, समझ में आई। और यहाँ पे देखिए थोड़ा मुझसे मिस्टेक हुई है, दो सौ डॉट दस डॉट एक डॉट बीस, तो ये बीस है ना आईपी, ये कहाँ जाएगा, क्लास ए के पास जाएगा। ठीक है, बाहर से हम देखेंगे तब, शायद मैंने डी बोल दिया था, मैंने दो सौ को समझ लिया था। ठीक है, तो आप करेक्ट कर लेना। अब हम बात करते हैं यहाँ पे, तो अब क्या सर हर एक क्लास का डिफॉल्ट सबनेट मास्क भी होता है? हाँ होता है। देखिए यहाँ पे क्लास ए का डिफॉल्ट सबनेट मास्क है दो सौ पचपन dot zero dot zero dot zero, class B का है दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन dot zero dot zero, class C का है दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन डॉट जीरो। ये क्या है इसके डिफॉल्ट सबनेट मास्क। यहाँ से भी एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी थोड़ा सा बेसिक सा हो गया है, तो यहाँ से थोड़ा सा आगे एक्सटेंड करेगा। एक्सटेंड कैसे करेगा कि आपको यही दे दिया जाएगा कि भाई आपको दे दिया जाएगा कि एक नेटवर्क है उसको चार पार्ट के अंदर डिवाइड किया गया है, तो अब आपको ये दे दिया जाएगा कि वो क्लास सी है, तो आपको बोलेगा कि उसका सबनेट मास्क क्या होगा। आप बताओ मुझे। सबसे पहले आपको डिफॉल्ट तो लिखना ही है, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो होस्ट आईडी पार्ट है वहाँ पे आपको चार पार्ट के अंदर कितने बिट का सिलेक्शन करोगे, दो का, तो ये दो बिट ले लोगे, तो ये कि दो सौ पचपन, दो सौ पचपन, दो सौ पचपन, और जब इसको दो बिट बनाओगे तो ये क्या हो जाएगा एक सौ बानवे, और बाकी सारे क्या हो जाएंगे जीरो। तो वहाँ पे ऑप्शन के अंदर ये मिलेगा और आपको ये टिक लगा के आना है, थोड़ा सा मतलब ए, मतलब थोड़ा सा एक लेवल आगे। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो इसी प्रकार से अपना इसका निकला है सबनेट मास्क, ये मैंने अभी आपको बताया था, वही मैंने निकाल रखा है। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका सबनेट आईडी, ये हो जाएगा होस्ट आईडी। ओके बच्चों, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अब जब इस मशीन के पास जाएगा राउटर आर वन के पास, तो कैलकुलेशन कैसे करेगा, देखो यहाँ पे बना रखी मैंने, ये है आपके eight router R one, eight R one. ठीक है, तो देखिए आईपी लिखी मैंने दो सौ दस एक बीस और सबनेट मास्क दो सौ पचपन दो सौ पचपन दो सौ पचपन एक सौ बानवे। तो ये क्या करेगा, एंड ऑपरेशन करेगा, और एंड कब करता है ये बिट के अंदर। ठीक है, बिट के अंदर तो एंड करेगा तो जीरो जीरो को एंड करेगा तो जीरो आएगा, zero one zero one zero zero one one पे ये सिर्फ एक ट्रू वैल्यू देगा, बाकी सभी में फॉल्स देगा। तो यहाँ पे बिट वाइज एंड कर रहा है। देखिए आईपी सबनेट मास्क इसको इससे इसको इससे किया one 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 zero one क्या हो जाएगा जीरो। इस तरीके से आप देखोगे तो सबको बिट वाइज एंड कर दिया। तो लास्ट में ये हमारे पास बाइनरी के अंदर रिजल्ट आया, किसमें आया ये अपने पास बाइनरी के अंदर। ओके, और इसको जब डेसिमल में कन्वर्ट करोगे तो ये आ गया दो सौ डॉट दस डॉट एक डॉट जीरो। तो ये अब देखेगा कि ये जो है किसकी नेटवर्क आईडी है। तो अभी हम यहाँ पे देखें, देखा हमने अभी कि जीरो किसी नेटवर्क आईडी ए की, तो अब ये जो पैकेट यहाँ से ट्रैवल करता हुआ आया ये किसे फॉरवर्ड करेगा, इंटरफेस ए को फॉरवर्ड करेगा। ये A interface B C D और ई, तो ये पैकेट कहाँ फॉरवर्ड करेगा, ए इंटरफेस को इसने फॉरवर्ड कर दिया। ठीक है बच्चों, सबनेट मास्क का कंसेप्ट मेरे ख्याल से आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा।
कोई डाउट दिमाग में नहीं रहना चाहिए। तो नेटवर्क आईडी ऑफ ए is ये, so packet will be forwarded to A sub network, ठीक है। अब मान लीजिए कि मैंने आईपी चेंज कर दी है, आईपी ये हो गई एक सौ उनतीस, तो अब ये किसे फॉरवर्ड करेगा, तो यहाँ पे एक सौ उनतीस को ऐसे करेगा, ये बाइनरी के अंदर कन्वर्ट किया, दो सौ डॉट दस डॉट एक डॉट और एक सौ उनतीस एच डी जी आ गया, और इसको सिर्फ इसको मैंने बाइनरी में कन्वर्ट किया है ना, और दो सौ पचपन, दो सौ पचपन, दो सौ पचपन और एक सौ बानवे को ऐसे कर दिया। अब देखिए यहाँ पे एक चीज कि दो सौ, दो सौ आ गया, दस, दस आ गया, एक, एक आ गया। हमने ऐसा क्यों लिखा, तो जब आपने यहाँ पे सबनेट, अ, एंड किया तो देखिए नीचे जो भी वन अगर है आपके दो सौ पचपन, दो सौ पचपन, दो सौ पचपन, तो ऊपर जो भी आपके आईपी है वो सेम एज it is आ जाते हैं, ठीक है। तो आपको, अ, एग्जाम के अंदर भी ऐसे डायरेक्ट करना है। तो अगर आप इसको एंड करोगे तो आपके पास ये एक सौ अट्ठाईस, तो पैकेट कहाँ फॉरवर्ड हो गया, सी इंटरफेस के ऊपर। सी इंटरफेस कौन सा है, सी इंटरफेस है आपका ये वाला। तो एक सौ उनतीस वाला पैकेट यहाँ फॉरवर्ड हो गया, क्योंकि ये सबनेट आईडी हमारे पास निकल के आ गई, वो आपको दिख रही होगी, ये रही, ठीक है बच्चों। तो सबनेट आईडी का भी कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा, और क्यों हम फर्स्ट आईपी को यूज नहीं करते वो भी आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। और हम डायरेक्ट ब्रॉडकास्ट एड्रेस क्यों यूज करते हैं वो भी आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब देखिए राउटिंग टेबल की अगर मैं बात करूं तो इस तरीके से आपकी राउटिंग टेबल बनती है जो राउटर के पास बनती है। तो ये जो राउटिंग टेबल है वो किस राउटर की, आर वन की, ठीक है। तो इसके पास आपके नेटवर्क आईडी रहेगी, देखिए दो सौ डॉट दस डॉट एक डॉट जीरो, दो सौ डॉट दस डॉट एक डॉट चौंसठ, एक सौ अट्ठाईस और एक सौ बारह। वैसे ये सबनेट आईडी है ना, सब नेटवर्क आईडी, सबनेट मास्क ये रहेगा। और जब भी एंड करेगा तो इसको इंटरफेस मिल जाएगा, ए पे जाना है, बी पे जाना है, सी पे जाना है, डी पे जाना है। और अगर मान लीजिए कि गलती से कोई पैकेट नेटवर्क के अंदर आ गया, जो गलत नेटवर्क के अंदर आ सकता है, अभी ऑब्वियसली बात है मशीन है, तो यहाँ पे एक डिफॉल्ट एंट्री रहती है zero dot zero dot zero dot zero, zero dot zero dot zero dot zero. तो उस पैकेट को वापस कहाँ भेज देती है, ई वाले इंटरफेस के ऊपर। अब ई वाला इंटरफेस कौन सा है, देखिए यहाँ पे ये रहा आपका इंटरफेस। तो अगर पैकेट गलती से यहाँ आ गया तो वापस ई वाला इंटरफेस कौन सा ये, तो वापस इसको बोलेगी कि तू रवाना हो जा <laughs> इस गांव के अंदर, तू जिस पते को पूछ रहा है वो यहाँ पे ऐसा कोई रहने वाला है ही नहीं, ठीक है। हम्म, तो देखिए यहाँ पे आईपी एड्रेस। अब देखिए बच्चों यहाँ पे आईपी एड्रेस आपके दो तरह के होते हैं मोटे तौर पे, पब्लिक आईपी एड्रेस और प्राइवेट आईपी एड्रेस, ठीक है। पब्लिक आईपी एड्रेस और प्राइवेट आईपी एड्रेस। तो हमने जो भी क्लासेस देखी थी ए बी सी डी ई, और हमने जो भी आईपी एड्रेस है वो पब्लिक है, पर उनके अंदर भी कुछ हमारे पास प्राइवेट आईपी एड्रेस होते हैं, ठीक है। अब डिफरेंस क्या है कि अगर आप, आप होस्ट हो और आपको एक्सटर्नल वर्ल्ड से कनेक्ट करना है, बाहरी दुनिया से कनेक्ट करना है, तो आपको पब्लिक आईपी लेना पड़ेगा। कौन सा आईपी? पब्लिक आईपी लेना पड़ेगा। पर आप मान लीजिए आपका एक ऑफिस है, और आप चाहते हो कि हमारे ऑफिस के अंदर 10 20 जो भी कंप्यूटर है वो आपस के अंदर ही अपनी फाइल शेयर कर लें और मेरे लिए बहुत इनफ है, तो आपको फिर पब्लिक आईपी की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ प्राइवेट आईपी से काम चल जाएगा और वो आपको किसी के किसी से भी पैसे लेके खरीदने की जरूरत नहीं है। जबकि पब्लिक आईपी जो है वो आपको चार्ज करेगा, क्या करेगा, आपको पैसे देने पड़ेंगे, ठीक है। इंडिया के अंदर आपको रुपीज देनी पड़ेंगे और फॉरेन के अंदर आपको डॉलर देना पड़ेगा, ओके। जबकि प्राइवेट आईपी आपका फ्री रहता है, हर एक क्लास की कुछ प्राइवेट आईपी रिजर्व रहती है, आप उसको कंप्यूटर के अंदर डाल के यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे प्राइवेट आईपी कौन कौन सी है सर, फिर तो देखिए प्राइवेट आईपी कौन कौन सी है। क्लास ए की प्राइवेट आईपी है दस dot zero dot zero dot zero से दस डॉट दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन, ये क्लास ए की आईपी एड्रेस रिजर्व रहती है। तो अप्रोक्स कितनी है, दो की घात चौबीस, सोलह मिलियन, मतलब एक पॉइंट छह करोड़ आईपी का यूज आप कर ही नहीं सकते किसी को अलोकेट करने के लिए। ये सिर्फ प्राइवेटली आप अंदर चाहो तो अलग कर सकते हो, अगर आप बाहर आप बाहरी दुनिया से कनेक्ट करना है तो फिर वो पब्लिक आईपी आपको अलग से लेना पड़ेगा। क्लास बी की बात करूं तो एक सौ बहत्तर डॉट सोलह डॉट जीरो डॉट जीरो से एक सौ बहत्तर डॉट इकतीस डॉट दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन, ठीक है। तो यहाँ पे कितनी है, सोलह इंटू दो सौ पाँच सोलह, दो की घात बीस, मतलब लगभग दस लाख आईपी क्लास बी की रिजर्व है, छोड़ी गई, जिसका यूज नहीं कर सकते। ये भी एक पॉइंट छह करोड़ का पब्लिकली यूज नहीं किया जा सकता, इस दस लाख का भी नहीं किया जा सकता। क्लास सी की एक सौ बारानवे डॉट एक सौ अड़सठ डॉट जीरो डॉट जीरो से एक सौ बारानवे डॉट एक सौ अड़सठ डॉट दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन, मतलब दो की घात सोलह, लगभग चौसठ हजार, ठीक है। तो एक यहाँ पे क्वेश्चन क्या बनता है कि आपको ये रेंज ध्यान रखनी है, आपको तीन पब्लिक आईपी दे दी जाएगी और आपको एक आईपी इनमें से दे दी जाएगी, पूछा जाएगा कि प्राइवेट आईपी कौन सी है, तो आपको ये रेंज ध्यान रखनी है। अब देखिए यहाँ पे एक जो लूप बैक आईपी की जो मैंने बात की थी वो आपकी कौन सी है, एक सौ सत्ताईस वाली आईपी है ना, एक सौ सत्ताईस डॉट जीरो डॉट जीरो डॉट एक से एक सौ सत्ताईस डॉट दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन डॉट दो सौ चौवन, ये रेंज है आपकी लूप बैक आईपी एड्रेस का। अब लूप बैक आईपी एड्रेस क्या करता है बच्चों, वो आपके दिमाग में से क्वेश्चन आ रहा होगा, मुझे पता है। देखिए अगर आपको आपके कंप्यूटर में नेट नहीं चल रहा है तो दो रीजन हो सकते हैं। एक तो जो आपका आईएसपी से जो नेट आ रहा है, ठीक है, अगर वहां पे कोई प्रॉब्लम है तो आपका नेट नहीं चलेगा। दूसरा है कि आपके कंप्यूटर के अंदर जो एनआईसी बिल्ड है उसके अंदर कोई प्रॉब्लम है तो आईएसपी से जो नेटवर्क आ रहा है वो आपके कंप्यूटर में जा ही नहीं सकता है। कहने का क्या मतलब, देखिए ये आपकी आ, केबल है और यहाँ पे आपका एनआईसी इंटरफेस है कंप्यूटर का और ये आपका स्टेशन कनेक्टेड है। तो एक तो देखिए कि भाई मान लीजिए कि यहाँ से आपका आईएसपी कनेक्टेड है, ठीक है, अब मान लीजिए कि आईएसपी के अंदर नेटवर्क के अंदर कोई प्रॉब्लम है तो ऑब्वियस सी बात है कि आपके कंप्यूटर में नेट नहीं चलेगा। दूसरा है कि भाई आईएसपी के अंदर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसके बावजूद भी आपके कंप्यूटर में नेट नहीं चल रहा है, तो ये आप कैसे चेक कर सकते हो? हो सकता है कि एनआईसी में प्रॉब्लम हो, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड में हो, तो उसके लिए आप यूज करते हो लूप बैक आईपी एड्रेस का सेल्फ टेस्ट। इसको सेल्फ टेस्ट बोलते हैं, ध्यान रखना है ना, ये इंपॉर्टेंट है। तो आप क्या करोगे, पिंग करोगे एक सौ सत्ताईस डॉट जीरो डॉट जीरो डॉट एक। जब आप पिंग करोगे, अगर आपका रेस्पॉन्स आ रहा है, इसका मतलब ये है कि देखिए आपकी क्लास ए से आपकी जाएगी, आई पैकेट जाएगा और वापस आ गया, इसका मतलब है कि भाई आपकी एनआईसी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, जो प्रॉब्लम है वो आईएसपी से ही है। दूसरा, अगर यहाँ से कोई रेस्पॉन्स नहीं आता है, पैकेट लॉस होता है, इसका मतलब आपकी एनआईसी कार्ड है वो आपका खराब है या उसके अंदर आपको प्रॉब्लम है, दिक्कत है। तो सेल्फ टेस्ट के लिए हम किसका यूज करते हैं, एक सौ सत्ताईस वाली आईपी का। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पे क्या देखने वाले हैं हम, disadvantages of classful IP address. अब जो अभी तक हम क्लासफुल आईपी एड्रेस का यूज कर रहे हैं, क्या सर वो अभी तक भी चलता है या ऑब्सोलेट हो चुका है? देखिए बच्चों, क्लासफुल आईपी एड्रेस ऑब्सोलेट है, अब यहाँ पे मतलब न के बराबर इसका यूज किया जाता है। ठीक है, क्यों यूज नहीं किया जाता है वो समझिए आप। डिसएडवांटेज क्लासफुल आईपी एड्रेस का क्या है कि यहाँ पे एक तो एक्सेस टाइम बढ़ गया है और दूसरा है कि वेस्टेज ऑफ आईपी एड्रेस बहुत ज्यादा है। सबसे मेन इंपॉर्टेंट रीजन है इसका वेस्टेज ऑफ आईपी एड्रेस। ध्यान रखना है, एग्जाम के अंदर क्वेश्चन भी आया था प्रीवियस, तो वेस्टेज ऑफ आईपी एड्रेस के कारण क्लासफुल आईपी एड्रेस का यूज नहीं किया जाता है। क्यों? अभी हमने देखा कि भाई क्लास बी के, अगर आप class A class B class C का यूज करते हो तो यहाँ पे देखिए प्राइवेट आईपी एड्रेस के नाम पे ही एक पॉइंट छह करोड़ दस लाख और चौसठ हजार आईपी तो मतलब कोई यूज ही नहीं कर सकता। ठीक है, अगर आपने क्लास ए का आईपी ले रखा है तो एक पॉइंट छह करोड़ आईपी हमेशा वेस्ट ही रहेंगे, मतलब किसी काम के नहीं रहेंगे। यहाँ पे क्या हो रहा है, वेस्टेज ऑफ आईपी एड्रेस बहुत ज्यादा है। दूसरा क्या रीजन है, no flexibility in allocating IP address. IP address जो आप अलोकेट कर रहे हो उसके अंदर कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है। यहाँ पे देखिए, अगर आपने क्लास ए का आपने आईपी लिया तो वहां पे आपको एक पॉइंट सतसठ करोड़ होस्ट लेने ही लेने, you have no no choice, आपको वो होस्ट लेने ही पड़ेंगे, चाहे उसके अंदर से आप एक होस्ट ही यूज करो, कोई सिग्निफिकेंस नहीं उस चीज का। ठीक है, अब देखिए कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए आपको छियासठ हजार, आपको छा-, आपको छियासठ हजार आईपी की जरूरत है, ठीक है, तो आप बताओ मुझे कौन सी क्लास का यूज करोगे? क्लास सी का यूज नहीं कर सकते क्योंकि आपके पास होस्ट दो सौ छप्पन ही बचते हैं। क्लास बी का यूज नहीं कर सकते क्योंकि उसके, उसके अंदर लगभग पैंसठ हजार होते हैं, तो आपको क्लास सी के पास जाना पड़ेगा। अब class C sorry class A के जहाँ पास जाना पड़ेगा, और क्लास ए के अंदर आप देखो बच्चों छियासठ हजार होस्ट के लिए आपको एक पॉइंट सतसठ करोड़ मतलब आपको होस्ट मिलने वाले हैं। मतलब कोई लॉजिक बनता है क्या इस चीज का?
और क्लास बी के अंदर मान लीजिए आपको आपको चाहिए, देखिए मान लीजिए अगर आपको ऐसा चाहिए कि आपको मान लीजिए 300 होस्ट चाहिए तो आप क्लास सी ले नहीं सकते, आपको फिर क्लास बी के पास जाना पड़ेगा। अब 300 की जगह आपको मिलेंगे पैंसठ हज़ार होस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे वेस्टेज ऑफ आईपी एड्रेस बहुत ज़्यादा है, किसके अंदर, क्लासफुल आईपी एड्रेस के अंदर, इसलिए क्लासफुल आईपी एड्रेस को ऑब्सोलेट किया गया। तो सर क्या आया इसके बाद आया आपका क्लासलेस इंटर डोमेन राउटिंग। क्या आया, क्लासलेस इंटर डोमेन राउटिंग। तो देखिए classless inter router classless inter domain routing में जो आपके क्लासफुल आईपी एड्रेस की प्रॉब्लम थी वो बिल्कुल काफी हद तक सोल्व कर दिए। तो ये सी I D R कौन अलोकेट करता है, आपके I N A, internet assign number and authority, जो हमने शुरू के अंदर देख लिया है। अब देखिए solution to classful IP address क्या है आपका, सी I D R. अब सर इसमें ऐसा क्या अलग हो गया जो मतलब सी I D R आप लेके आ गए। देखिए यहाँ पे सी I D R के अंदर क्या होता है कि आपके जो पूल ऑफ I P है, ये क्या आपके पूल ऑफ I P, मतलब ये सारे आपके क्या आईपी एड्रेसेस है, जितने भी दुनिया में आईपी एड्रेस है वो ये है, जैसा कि हमने क्लासफुल के अंदर देखा। अब इसके अंदर क्या होता है कि जितने आपको आईपी एड्रेस चाहिए होते हैं उतना आप यहाँ पे आपको क्लास के एक ब्लॉक मिल जाएगा। उसके अंदर आपको नेटवर्क मिलता था, इसके अंदर आपको ब्लॉक मिलता है। उसके अंदर हम नेटवर्क आईडी बोलते थे, यहाँ पे हम ब्लॉक आईडी बोलेंगे। सेम आपका आईपी एड्रेस दो पार्ट में डिवाइड रहेगा, ब्लॉक आईडी और होस्ट आईडी के अंदर, ठीक है। वहाँ यहाँ पे हम नेटवर्क आईडी की जगह ब्लॉक आईडी बोलेंगे, बस इतनी सी बात है। सेम वही केस है, पहले वाले केस के अंदर क्या था कि मान लीजिए आपको पिज्जा चाहिए, ठीक है, एक पीस चाहिए, तो उसने बोल दिया नहीं इस पिज्जा के दो ही टुकड़े होंगे, या तो आप आपको चाहिए था सिर्फ इतना सा पीस पर नहीं मिलेगा, आपको इतना बड़ा पूरा पूरा आधा पीस लेना पड़ेगा। अब यहाँ पे क्या कर दिया कि आपको पिज्जा कितना चाहिए खाने के लिए, इतना सा चाहिए तो आप इतना सा काट के ले लो, ठीक है। इसके कुछ रूल्स और रेगुलेशन है, उसके हिसाब से आप लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है हमें। तो देखिए ना कितना आईपी बच गया यार, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सी I D R का कोई नोटेशन है, देखिए A dot B dot C dot in और यहाँ पे स्लैश एन करके हम यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं। अब यहाँ पे स्लैश एन क्या है, number of block ID bit या number of subnet mask bit. यहाँ पे ध्यान रखना सी I D R के अंदर क्लासेस का कोई कंसेप्ट नहीं होता। देखिए क्लास का कोई कंसेप्ट नहीं होता है सी I D R के अंदर। यहाँ पे ब्लॉक का कुछ बुक्स के अंदर सी I D R के अंदर भी क्लासेस बता रखी, मुझे समझ में नहीं आया कैसे बता दी, ठीक है। तो सी I D R का कोई कंसेप्ट नहीं होता है, ठीक है। A dot B dot standard reference की बात नहीं कर रहा हूँ, लोकल बुक की बात कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे अब देखिए यहाँ पे एग्जांपल लेते हैं हम, देखिए दस डॉट बीस डॉट तीस डॉट चालीस स्लैश ट्वेंटी, ये क्या रिप्रेजेंट करेगा इसका ब्लॉक आईडी नंबर। एग्जांपल एक सौ इक्यावन डॉट दो सौ बीस डॉट दो सौ तेईस डॉट एक सौ साठ क्या रिप्रेजेंट करेगा इसका ब्लॉक आईडी नंबर, ठीक है। अभी हम देखने वाले हैं यहाँ पे क्या मतलब है।
अब देखिए एक एग्जांपल लिखा हुआ है यहाँ पे और स्लैश ट्वेंटी लगा रखा है। आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन कैसे आएगा, आपको पूछा जाएगा इसकी ब्लॉक आईडी बिट कितनी है, तो ये जो बीस है वो क्या है, इसकी ब्लॉक आईडी बिट है। होस्ट आईडी बिट पूछेंगे तो आपको क्या करना है, बत्तीस में से माइनस करना है, ठीक है। इसे देखिए ये पूरा आईपी एड्रेस है, ये बत्तीस है, ये ब्लॉक आईडी बिट है, होस्ट आईडी बिट है। आपको ये दिया हुआ है ब्लॉक आईडी बिट, तो होस्ट आईडी बिट निकालना है तो क्या करोगे, बत्तीस में से माइनस ही करोगे ना, और क्या करोगे। तो ये हो गया आपका होस्ट आईडी बिट। अब होस्ट आईडी बिट आ गया, आपको पूछा कितने आईपी पॉसिबल पर नेटवर्क के अंदर, कितने हो जाएंगे, दो की घात बारह, ठीक है। सेम वही रूल चलेगा जो हमने पहले पढ़ा था, सेम बिल्कुल सिंपल। एक और एग्जांपल देख लेते हैं, यहाँ पे देखिए एक और एग्जांपल देखिए यहाँ पे एक सौ तेरह डॉट एक सौ बीस डॉट दो सौ एक डॉट पच्चीस स्लैश तेईस, तो ब्लॉक आईडी कितने हो गए, तेईस बिट, होस्ट आईडी कितना हो गया, बत्तीस माइनस तेईस नौ, और आईपी पर नेटवर्क कितने हो गए, दो की घात नौ, ठीक है। तो बिल्कुल सिंपल सी मैथ है यहाँ पे इसके अंदर। अब देखिए कुछ रूल्स क्या है यहाँ पे, वो थोड़ा सा आप याद रख लीजिए अगर आप रखना चाहो तो। देखिए रूल्स क्या है, जब भी आप आईपी एड्रेस अलोकेट होगा वो कंटिन्यूस फॉर्म के अंदर होगा, ठीक है। आईपी एड्रेस क्या होगा, निरंतर होगा। मान लीजिए आपने दस आईपी एड्रेस मांगे तो दस आईपी मान एड्रेस मान लीजिए आपको मिल गए ग्यारह से लेके बीस तक, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, है ना। तो ऐसा नहीं दे सकते, ग्यारह ले लिया, फिर उसके बाद तेरह ले लिया, फिर पंद्रह ले लिया, फिर उसके बाद पच्चीस ले लिया, छब्बीस ले लिया, ऐसे नहीं, कंटिन्यूस होने चाहिए, ग्यारह बारह तेरह चौदह इस तरीके से, ठीक है। फिर block size should be in two की पावर एन, अब दो की घात नौ एन के अंदर होना चाहिए। आपने बोल लिया मुझे दस आईपी एड्रेस चाहिए तो दस नहीं मिलेंगे आपको, या तो चार मिल लेने पड़ेंगे, आठ लेने पड़ेंगे, या आपको कितने लेने पड़ेंगे, सोलह लेने पड़ेंगे, बत्तीस लेने पड़ेंगे, चौसठ लेने पड़ेंगे। इसका मतलब किस फॉर्म में लेने पड़ेंगे, दो की घात एन के अंदर, ठीक है। फिर दूसरा और तीसरा क्या है, first IP address in the block should be exactly divisible by the size of block. जो भी आपकी ब्लॉक की साइज है उससे फर्स्ट आईपी एड्रेस क्या होना चाहिए आपका, डिविजिबल होना चाहिए। ये तीन रूल आपको याद रखने हैं, ठीक है। याद रखो तो ठीक है, बाकी ये थोड़ा सा एडवांस ही है ना। चेक की फॉलोइंग ब्लॉक की सीआईडीआर, आपको ये दिया हुआ है ब्लॉक और पूछा गया कि सीआईडीआर के अंदर है या नहीं। तो एक एग्जांपल ही मैं ले रहा हूँ आपके लिए, सौ डॉट एक डॉट दो डॉट बत्तीस से लेके आपको रेंज दे रखी है सौ डॉट एक डॉट दो डॉट सैंतालीस, ठीक है। तो आपको सबसे पहले क्या निकालना है, ये कंटिन्यूस है या नहीं। तो देखिए बत्तीस से लेके सैंतालीस तक है, ये कंटिन्यूस है, निरंतर है। फिर दूसरी निकालनी है इनकी ब्लॉक साइज, क्या दो की पावर में है या नहीं। तो सैंतालीस माइनस बत्तीस प्लस एक कितने आएंगे आईपी एड्रेस, सोलह, ठीक है भाई। आपको टोटल निकालने पड़ेंगे कितने हैं, तो बत्तीस तैंतीस चौंतीस पैंतीस सैंतालीस तक गिनोगे तो कितने आईपी एड्रेस आए, सोलह। तो टू की पावर एन में क्या लिखूंगा, टू की पावर फोर। तो हाँ, फर्स्ट रूल भी फॉलो हो रहा है और यहाँ पे सेकंड रूल भी फॉलो हो रहा है, कंटिन्यूस भी और निरंतर भी है। तीसरा देखिए, पहला आईपी एड्रेस ब्लॉक की साइज से डिविजिबल होना चाहिए। पहला आईपी एड्रेस क्या है यहाँ पे, सौ डॉट एक डॉट दो डॉट, और इसको क्या कर दो, ओपन कर दो आप, किसमें, बिट के अंदर। अब ब्लॉक की साइज क्या है, Should be evenly divisible by the size of block. अब ब्लॉक की साइज क्या है, दो की घात चार, तो ये जो चार बिट है ना वो आपको लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट से गिने जीरो है या नहीं, तो देखिए जीरो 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 जीरो, इसका मतलब ये डिविजिबल है। अगर यहाँ पे जीरो की जगह कहीं पे भी एक आ जाता तो वो डिविजिबल नहीं होता, ध्यान रखना। बस ये चीज़ है, आपको ये ध्यान रखनी है। किससे होगा, ये जो ब्लॉक की साइज की बिट है उससे आपको काउंट करना है। ठीक है बच्चों, तो ये था आपका कौन सा, आ, हम क्या पढ़ रहे हैं, सी I D R. बिल्कुल सिंपल है। आपको देखिए Computer Network पूरी स्टोरी है, सीधी सी बात है, आपको स्टोरी ध्यान रखनी है। स्टोरी अगर आप ध्यान है तो आप बिल्कुल आराम से इसको कर लोगे। अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट है सब नेटिंग इन सी I D R. अब हम सी I D R के अंदर भी सब नेटिंग देखने वाले हैं। बिल्कुल सिंपल सा है, तो यहाँ से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ सकता है, बहुत सिंपल आएगा आपके तो, है ना। आपको एक आईपी दे दिया जाएगा बीस डॉट दस डॉट चालीस डॉट एक स्लैश पच्चीस, और आपको बोला जाएगा कि इसको दो पार्ट में डिवाइड करना है। दो पार्ट में डिवाइड करने के बाद यहाँ पे n की वैल्यू क्या होने वाली है, तो जब दो पार्ट में डिवाइड कर दोगे तो n की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक बढ़ जाएगी। क्यों, अगर आप दो पार्ट में डिवाइड करोगे तो आप बिट क्या यूज करोगे, टू की पावर वन। अगर चार पार्ट में डिवाइड करोगे तो बिट क्या रहेगी, दो। आठ पार्ट में डिवाइड करोगे तो बिट क्या रहेगी, तीन। तो जितनी बिट आप यहाँ पे यूज करोगे उतनी आपको डिवाइडेशन के अंदर ऐड कर देनी है। चलिए हम थोड़ा डिटेल के अंदर भी देख लेते हैं। तो बीस डॉट दस डॉट चालीस डॉट एक पच्चीस, तो यहाँ पे आप इसको लास्ट वाले को आप ओपन कर लो, पच्चीस है तो आठ आठ सोलह और चौबीस, ये क्या है आपका नेटवर्क आईडी पार्ट है ना, ब्लॉक आईडी पार्ट है। तो हम इसके ऊपर तो ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे नहीं सब नेटिंग का, तो हम इसको काउंट करेंगे भी आठ आठ सोलह चौबीस और एक बिट मैंने छोड़ दी, बाकी कितनी बची आपकी सात बिट। अब इसके ऊपर ही ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, दो पार्ट में डिवाइड करना है तो एक बिट में रखूंगा जीरो और दूसरी बिट में यहाँ रखूंगा वन। ठीक है, अब यहाँ पे क्या करूंगा, वही सेम केस, यहाँ पे जीरो जीरो भर दूंगा, यहाँ पे वन वन भर दूंगा। रेंज कहाँ से कहाँ तक निकल के आएगी, जीरो से लेके तिरसठ, यहाँ आ गए यहाँ पे चौसठ से लेके एक सौ सत्ताईस, दो पार्ट में डिवाइड हो गए। चलिए अब इसकी ब्लॉक आईडी क्या हो जाएगी, फर्स्ट बीस डॉट दस डॉट चालीस डॉट जीरो स्लैश, अब स्लैश में क्या आएगा, कितनी बिट का आपने यूज किया, एक बिट का, तो पच्चीस के अंदर एक ऐड कर दो जो मैंने यहाँ बताया था आपको, स्लैश छब्बीस। डायरेक्ट ब्रॉडकास्ट एड्रेस क्या होगा, बीस डॉट दस डॉट चालीस डॉट, ये इसकी वैल्यू क्या है यहाँ पे, सभी जगह वन करोगे तिरसठ स्लैश छब्बीस। सेम यहाँ पे हो जाएगा बीस डॉट दस डॉट चालीस डॉट चौंसठ स्लैश छब्बीस और छब्बीस। और सबनेट मास्क क्या हो जाएगा, आपको क्या करना है यहाँ पे, कितनी बिट का यूज हुआ है, छब्बीस, तो छब्बीस बिट को आपको क्या करना है, वन करना है, आठ आठ सोलह चौबीस और दो वन करना है, तो ये इसका सबनेट मास्क निकल के आ जाएगा। ठीक है बच्चों, तो इसके ऊपर बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन आएगा सी I D R के ऊपर, अगर आता है तो न्यूमेरिकल चांसेस कम है। हाँ, आपके ये भले ही आ सकता है कि दो पार्ट में डिवाइड किया, चार में किया आएगा तो स्लैश के बाद क्या आएगा। ठीक है, ये बिल्कुल आपके यहाँ पे सिंपल सा पॉइंट है। नेक्स्ट देखिए डेटा कम्युनिकेशन। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, डेटा कम्युनिकेशन। अब डेटा क्या होता है ये बताइए आपको। डेटा Any text, image, audio, video, ये क्या कहलाता है? डेटा। मतलब आपको एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पे या खुद के कंप्यूटर के अंदर जो भी चीज़ें उसे हम क्या बोलेंगे? डेटा बोलेंगे। अब डेटा क्या हो सकता है बच्चों? कोई भी टेक्स्ट हो सकती है, इमेज हो सकती है, ऑडियो हो सकता है, वीडियो हो सकता है। और कम्युनिकेशन का मतलब क्या हो गया? एक सिस्टम से या एक जगह से दूसरी जगह अगर आपको डेटा भेजना है तो वहाँ पे क्या चाहिएगा आपको? कम्युनिकेशन चाहिएगा। क्या चाहिएगा? कम्युनिकेशन मतलब संचार। देखिए वह प्रक्रिया जिसे हम डेटा सेंड और रिसीव कर सकते हैं उसे मैं क्या बोलूंगा? कम्युनिकेशन। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पे नेटवर्किंग डिवाइसेस। नेटवर्किंग डिवाइसेस की हमें कहाँ जरूरत पड़ेगी बच्चों? देखिए आपको एक जगह से डेटा दूसरी जगह पे पहुंचाना है, ठीक है। अब पास पास में डिवाइसेस है तो आप क्या कर दोगे, दोनों को आपस में वायर से कनेक्ट कर दोगे। पर अब देखिए यहाँ पे दो चार, दो से ज़्यादा डिवाइसेस पड़ी है, ओके, आपके सिस्टम के आ, मतलब आपके रूम के अंदर, तो आप उसको कैसे पहुंचाओगे? इसके लिए आपको नेटवर्किंग डिवाइस की जरूरत पड़ेगी। अब नेटवर्किंग डिवाइसेस वहाँ पे क्या हो सकती है, हब हो सकता है, स्विच हो सकता है, क्योंकि हम लोकल की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए पी सी वन है, पी सी टू हो, पी सी थ्री है, पी सी फोर हो, इनको अगर आपस में कम्युनिकेशन करना है तो वहां पे आपको नेटवर्किंग डिवाइसेस की जरूरत पड़ने वाली है। देखिए यहाँ पे टू और मोर डिवाइसेस या नेटवर्क के मध्य डेटा एक्सचेंज करना क्या कहलाता है आपका? डेटा कम्युनिकेशन कहलाता है। भाई दो या दो से ज़्यादा डिवाइसेस के बीच में अगर हम डेटा एक्सचेंज कर रहे हैं तो क्या कहलाएगा वो? डेटा कम्युनिकेशन कहलाएगा। देखिए बच्चों मेरा जो कंटेंट है बहुत सॉलिड कंटेंट है, बहुत क्वालिटेटिव कंटेंट है। कितने ही आप एग्जाम अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखोगे, सेंट्रल लेवल के भी देखोगे, तो वहां से आप क्वेश्चन करोगे ना तब आपको पता चलेगा कि इस मैटर के अंदर कितना कंटेंट है। ओके, देखिए मैं ज़्यादा पॉपुलर हूँ नहीं, आपका काम है कि आपके सर को यहाँ पे पॉपुलर करना ऑनलाइन। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे कंपोनेंट्स ऑफ डेटा कम्युनिकेशन, यहाँ से भी क्वेश्चन आया हुआ है <clears throat> कि डेटा कम्युनिकेशन के कंपोनेंट्स कौन कौन से हैं। तो देखिए यहाँ पे जो कंपोनेंट्स है कौन कौन से, देखिए sender, message, transmission media, protocol layer और रिसीवर। ये मैंने डायग्राम से इसीलिए बता रखा है ताकि आपको हर एक चीज दिमाग के अंदर बैठ जाए। वैसे हमारी रिवीजन क्लास है, मतलब मैराथन क्लास है। मैराथन क्लास का मतलब यही होता है कि आपको बहुत सारी चीजें आती है और आपको बिल्कुल क्विक रिवाइज करना है इसके ऊपर। तो देखिए सेंडर और रिसीवर होगा और मैसेज जो हम भेजने वाले हैं, ट्रांसमिशन मीडिया और प्रोटोकॉल। अब हम बात करें यहाँ पे शॉर्ट में फटाफट से हम इसकी देख लेते हैं। सेंडर वो डिवाइस जो नेटवर्क पर डेटा सेंड करती है। सेंडर क्या हो सकता है? कंप्यूटर हो सकता है, मोबाइल फोन हो सकता है, वोकी हो सकता है, टोकी हो सकता है। ओके, रिसीवर क्या हो सकता है? वह डिवाइस जो नेटवर्क पर डेटा को रिसीव कर सकती है। एग्जाम्पल कंप्यूटर, मोबाइल, प्रिंटर, जो सेंड कर सकता है, रिसीव कर सकता है। मैसेज देखिए, सेंडर और रिसीवर के बीच एक्सचेंज किया जाता है। क्या मैसेज ही तो किया जाता है रिसीव। मैसेज में क्या हो सकता है? Message, number, image, video, text, anything. Okay, अब देखिए ट्रांसमिशन मीडिया की हम बात करें यहाँ पे, भाई आप मैसेज सेंड तो करना चाहते हो, भाई कोई तो लिंक होगा बीच के अंदर, कोई तो चैनल होगा, उसको हम क्या बोलेंगे, ट्रांसमिशन मीडिया। अब ध्यान रखना जो ऑथर रेफरेंस होती है, मतलब फॉरेन अच्छी किताब होती है, वहाँ पर लिंक का यूज किया जाता है और कहीं पे चैनल्स का भी यूज किया जाता है, ठीक है। वायर वायरलेस इसका यूज नहीं किया जाता है। वह माध्यम जिससे डेटा सेंडर से रिसीवर तक पहुंचता है उसे हम क्या बोलेंगे बच्चों, ट्रांसमिशन मीडिया। प्रोटोकॉल देखिए, सेट ऑफ रूल्स जिसे फॉलो करना होता है उसे हम क्या बोलेंगे, प्रोटोकॉल। अब देखिए प्रोटोकॉल की जरूरत कहाँ है, हर चीज़ में ऐसा होता है। देखिए बच्चों कि मान लीजिए आपको कोई मैसेज भेजना है, एक कंप्यूटर भेजना चाहता है, दूसरा उसको रिसीव करना चाहता है, तो सभी अपने अपने हिसाब से अपना अपना दिमाग लगाएंगे ना, होगा कि कि मैं भाई मैं जो डेटा भेज रहा हूँ वो सही है, वो कहेगा नहीं मुझे इस फॉर्मेट में चाहिए, वो कहेगा मुझे इस फॉर्मेट में चाहिए, तो वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है। इस चीज़ को सोल्व करने के लिए आपको कुछ प्रोटोकॉल्स का यूज़ करना पड़ेगा, कुछ रूल्स का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये पांच तरह के कंपोनेंट्स है, sender, receiver, message, transmission media, protocol. Question कैसे आता है एग्जाम के अंदर, यहाँ से आपको पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा कंपोनेंट नहीं है, तो आपको अगर ये नाम पता हो गए तो इसके अलावा जो बचा हुआ सिक्स नंबर जो भी दूसरा पूछ रहा है वो उसका कंपोनेंट नहीं होगा, ठीक है। अब वो डेटा कम्युनिकेशन की बात करें कि विशेषता क्या है, तो देखिए यहाँ पे डिलीवरी, भाई जो भी आप डेटा भेज रहे हो वो डेस्टिनेशन पे पहुंचना चाहिए अगर आप कोई भी कम्युनिकेशन का यूज कर रहे हो। एक्यूरेसी, डेटा भेज रहे हो वो डेटा सही भी भेजना चाहिए, ठीक है ना। भेजा नाम राम, वहां जाते जाते बन गया श्याम, तो उसका कोई मतलब नहीं है। ओके, टाइमलीनेस, सही टाइम पे पहुंचना चाहिए। भाई डेटा आज भेजा, उसकी जरूरत है एक घंटे बाद, आपका डेटा पहुंच रहा है एक दिन बाद, तो उस डेटा का क्या मतलब है, नो यूज। तो टाइम पे पहुंचना चाहिए। जिटर, यहाँ से क्वेश्चन आया था है ना, पैकेट्स के पहुंचने में हुई देरी, ध्यान रखना जिटर किसे बोलेंगे, अगर पैकेट्स पहुंच रहा है, मैसेज पहुंच रहा है पर टाइम से नहीं पहुंच रहा है, किसी भी कारण से डिले हो सकता है, ट्रैफिक ज़्यादा हो सकता है, कंजेशन हो सकता है नेटवर्क के अंदर, तो या पैकेट राउटिंग के अंदर फंस सकता है, उसकी लूपिंग की प्रॉब्लम हो सकती है, एनीथिंग कुछ भी हो सकता है। उस वो सारी चीज़ें किस कैटेगरी के अंदर आएगी, जिटर के अंदर आएगी, ठीक है बच्चों। ये ध्यान रखना है ना, ये इससे जो अलग से जो टर्म होते हैं ना वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे अब हम बात करते हैं नेटवर्क, ठीक है। अब नेटवर्क क्या होगा, एक या एक से ज्यादा वस्तुओं या लोग आपस में बातचीत कर सकते हैं, उसे हम क्या बोलेंगे, नेटवर्क बोलेंगे। भाई देखिए अब जैसे हम जुड़े हुए हैं आपस के अंदर, ठीक है, तो अभी लाइव तो नहीं है पर जुड़ तो रही है किसी तरह, यूट्यूब के थ्रू आप मुझसे जुड़ रहे हो, पर अगर एक दूसरे अगर हम बातचीत कर पाते, जैसे जूम पे मैंने ले लिया आपको, ओके, तो वो क्या हो गया, आपका नेटवर्क हो गया। एग्जाम्पल जैसे सोशल नेटवर्क की अगर मैं बात करूँ तो देखिए व्हाट्सअप, और ये क्या है आपके व्हाट्सअप के बाद ये Instagram है शायद, Facebook, ये रहा Instagram, ओके, ये शायद मैं रिकॉग्नाइज नहीं कर पा रहा हूँ, व्हाट्सएप है, Facebook है, आईजीटी है, Twitter है ना। तो ये सारे क्या है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जहाँ से आप एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति आराम से बातचीत कर सकता है। Computer Network देखिए यहाँ पे, जैसे ये प्रिंटर है, ये चार कंप्यूटर इसको आपस में शेयर कर रहे हैं, तो ये भी क्या है, Computer Network है। और एग्जांपल देखिए, airlines, railway, bank, hospital. Airlines बहुत सारी एयरप्लेन्स उड़ती है और आपस के अंदर सारी कनेक्टेड रहती है। रेलवे कहाँ कहाँ ट्रेन कौन कौन सी चल रही है, कहाँ पे टिकट बुक करना है, कहाँ नहीं, ये सब एक नेटवर्क के अंदर है। बैंक, बहुत सारे बैंक है, उनकी सबकी बहुत सारी ब्रांचेस है, उन सबके बहुत सारे एटीएम है, उन सबके बहुत सारे अकाउंट होल्डर, वो सब एक नेटवर्क के अंदर है। हॉस्पिटल, अलग अलग हॉस्पिटल चलते हैं, पर जो मेन पेशेंट का ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम होता है वो एक नेटवर्क के अंदर होता है। ठीक है बच्चों, network allows sharing of resources, obvious सी बात है, फिर नेटवर्क का फायदा ही कब है जब मैं रिसोर्स को शेयर कर रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिए, ये एक प्रिंटर मान लीजिए आप, सर्वर छोड़िए, ये प्रिंटर है। अब भाई ये चार कंप्यूटर आपस में शेयर कर रहे हैं, अब ये प्रिंटर को ये भी यूज़ कर सकता है, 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 तभी तो इसका मतलब है कि भाई ये नेटवर्क का यूज़ कर पा रहे हो, शेयर कर पा रहा है ना, क्योंकि इन चारों को अब शेयर करने से क्या फ़ायदा हुआ, इन चारों को अलग अलग प्रिंटर की जरूरत नहीं पड़ी, एक ही प्रिंटर से हमने चार जनों का काम निपटा दिया। ओके बच्चों, अब देखिए यहाँ पे, अब हम बात करें यहाँ पे हिस्ट्री ऑफ नेटवर्क। अब हिस्ट्री ऑफ नेटवर्क की बात करें तो शुरुआत कहाँ से हुई, ये क्वेश्चन भी आता है अर्पा नेट का। तो सबसे पहले अर्पा नेटवर्क आया आपका, कंसेप्ट कहाँ से आया, ये कंसेप्ट कहाँ से आया आपका, डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस, ये आया आपका डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस यूएसए। और अर्पानेट की फुल फॉर्म क्या है आपके, advance research project agency network. ये क्वेश्चन आता है, इसकी फुल फॉर्म आती है। ठीक है बच्चों, देखिए क्विक रिकैप है, ये क्विक मैराथन है और बिल्कुल आप इसको शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। जिन स्टूडेंट्स ने मेरी Computer Network की क्वेश्चन सीरीज की मैराथन देखी ना, उनको काफ़ी बेनिफिट मिला है। ठीक है, अभी भी मैं यहाँ पे सिर्फ थ्योरी बता रहा हूँ, देखिए ये सिर्फ थ्योरी बता रहा हूँ। अगर आपको क्वेश्चन चाहिए Computer Network के, Operating System के, DBMS के, है ना, तो आप यहाँ पे ना कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर नाम से मैराथन अवेलेबल है, आप है ना प्ले लिस्ट में जाइए और कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की 5000 सीरीज करके मैराथन अवेलेबल है, उनको देखिए आप, वहाँ पे इन्हीं सब के क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको, है ना। फिर देखिए 1960 में यूएस को ऐसा महसूस हुआ कि भाई हमें अपना खुद का डिफेंस का एक नेटवर्क होना चाहिए। ठीक है, तो वहाँ पे क्या हुआ, रिसर्च हुआ टू कनेक्ट एकेडमिक और रिसर्च इंस्टीट्यूट, ताकि एकेडमिक और रिसर्च इंस्टीट्यूट दोनों कनेक्ट कर ले, जिससे आने वाली जो भावी पीढ़ी है वो भी इस सिक्योरिटी के मामले में थोड़ी एडवांस हो जाए। तो वहां पे देखिए कंसेप्ट आया अर्पानेट का। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आया था आपके एग्जाम के अंदर। फिर कुछ टर्म्स, फिर कुछ टर्म की अगर हम बात करें बच्चों, तो देखिए होस्ट, नोड, यहाँ पे स्टूडेंट कंफ्यूज ही रहते हैं, मुझे नहीं पता क्यों। देखिए होस्ट कोई भी मतलब डेटा सेंड कर सकता है, ठीक है, उसे भी हम होस्ट बोल सकते हैं, रिसीव कर सकता है उसे भी हम होस्ट बोल सकते हैं। नोड डेटा आ भी सकता है, जा भी सकता है, बस आप जब जिस जगह खड़े हो ना उसका आ, आ, मतलब बदल जाएगा। जैसे देखिए यहाँ से आप डेटा भेज रहे हो आ, ये सी से आप डेटा भेज रहे हो ए के पास, चलिए यहाँ से शुरू करते हैं, ए से आप डेटा भेज रहे हो बी के पास, तो ये दोनों क्या हो गए आपके पास, होस्ट हो गए, और बीच वाले क्या हो गए, नोड हो गए। पर देखिए जब सी डेटा भेजेगा बी को तो ये बीच वाला क्या हो जाएगा, नोड हो जाएगा, ए सी और बी क्या हो जाएगा, होस्ट हो जाएगा। ठीक है, तो node can be host, host can be node, depend upon situation भाई आप क्या वहाँ पे कर रहे हो। ठीक है, एग्जाम्पल देखिए, server, desktop, laptop, cellular phone, ये सारे host, modem, hub, bridge, switch, router, printer, computer, इन सबको हम क्या बोलेंगे, नोड बोलेंगे। ये सारे कॉमन टर्म्स है। ठीक है बच्चों, चलिए अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट हमारे पास जो है वो है टाइप ऑफ नेटवर्क्स। क्या है यहाँ पे, टाइप ऑफ नेटवर्क्स। तो देखिए नेटवर्क के टाइप तीन तरीके से कैटेगराइज किए गए, based on accessibility, based on architecture और बेस्ड ऑन ज्योग्राफिकल कवरेज। ठीक है, एक्सेसिबिलिटी के आधार पे, आर्किटेक्चर के आधार पे और ज्योग्राफिकल कवरेज के आधार पे। तो सबसे पहले हम देखने वाले हैं आर्किटेक्चर के आधार पे। तो आर्किटेक्चर का मतलब है कि आपका नेटवर्क का कनेक्शन कैसे दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे point to point, multi point और क्लाइंट सर्वर। ठीक है, तीन तरह के दे रखे हैं यहाँ पे। देखिए बच्चों, पॉइंट टू पॉइंट का क्या मतलब हुआ यहाँ पे, ओके चल रहा है। पॉइंट टू पॉइंट का मतलब क्या होगा कि भाई दो डिवाइस है और उनके बीच में कोई डेडिकेटेड लिंक है कि भाई ये जो रोड है इस रोड से ये भाई साहब ही जाएंगे या ये भाई साहब ही आएंगे जाएंगे, सीधी सी गणित ही है, उसे हम क्या बोलेंगे, डेडिकेटेड। और लिंक को हम चैनल भी बोलते हैं, वायर भी बोलते हैं, लिंक भी बोलते हैं और मीडिया भी बोलते हैं। ठीक है बच्चों, जैसे दो स्टेशन है और इनकी खुद का डेडिकेटेड लिंक है, यहाँ मैंने और समझा दिया है। एग्जाम्पल ये मैश टोपोलॉजी के अंदर ज़्यादातर फॉलो किया जाता है। इसमें चैनल की कैपेसिटी दो डिवाइस के बीच फुली यूटिलाइज की जाती है, ये ध्यान रखना, यहाँ से क्वेश्चन आ जाता है। एक एक चीज इंपॉर्टेंट है, फुली यूटिलाइज, ऐसा क्वेश्चन आता है कि दो ये चैनल की कैपेसिटी दो डिवाइसेस के बीच फुली यूटिलाइज की जाती है या चैनल की कैपेसिटी फुली यूटिलाइज की जाती है, तो वो कौन सी टोपोलॉजी है या वो कौन सा आर्किटेक्चर है, कौन सा है आपका पॉइंट टू पॉइंट। ठीक है, <coughs> नेक्स्ट देखिए यहाँ पे मल्टी पॉइंट। देखिए यहाँ पे मल्टी पॉइंट के अंदर क्या है, अब ये जो लिंक है, ये जो लिंक है यहाँ पे एक से ज्यादा स्टेशन इसको यूज कर रहे हैं, दोनों के अंदर डिफरेंस समझ में आया। तो यहाँ तो ये था कि ये जो लिंक है ये दोनों स्टेशन यूज करेंगे, यहाँ पे क्या है बच्चों देखिए ये जो लिंक है वो एक से ज्यादा स्टेशन, दो से ज्यादा स्टेशन यूज कर पा रहे हैं, इसलिए मल्टी पॉइंट बोलेंगे। मल्टी पॉइंट क्यों बोलेंगे, देखिए यहाँ पे पॉइंट, यहाँ पे पॉइंट, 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 तो इसी चैनल के ऊपर एक से ज्यादा पॉइंट का हम यूज कर रहे हैं। ठीक है, इसका एग्जाम्पल है आपका बस टोपोलॉजी। इसमें चैनल लिंक की कैपेसिटी दो या दो से ज्यादा डिवाइस के बीच शेयर की जाती है। किसके बीच, दो या दो से ज्यादा डिवाइसेस के बीच। इसको हम क्या बोलेंगे बच्चों, मल्टी पॉइंट। चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर, देखिए क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर के अंदर क्या है बच्चों, एक क्वेश्चन पूछने वाला होगा, एक जवाब देने वाला होगा। तो जवाब देने वाला होगा उसके बाद हर तरह का जवाब मिलेगा आपको, और क्वेश्चन पूछने वाले बहुत सारे हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्लाइंट सर्वर के अंदर क्या होगा जी, क्लाइंट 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 ये भेजेगा रिक्वेस्ट, भाई मुझे कुछ प्रॉब्लम है तू उसका सॉल्यूशन बता। सर्वर क्या करेगा, उसका रिस्पॉन्स देगा। क्लाइंट हमेशा रिक्वेस्ट भेजेगा, सर्वर रिस्पॉन्स देगा, क्लाइंट रिक्वेस्ट भेजेगा, सर्वर रिस्पॉन्स देगा, क्लाइंट रिक्वेस्ट भेजेगा, सर्वर रिस्पॉन्स देगा। और ये पूरा का पूरा कहाँ पे है, इंटरनेट वर्ल्ड के अंदर, ठीक है बच्चों। तो तीन तरह के टर्म हमने देख लिए किसके अंदर, बेस्ड ऑन आर्किटेक्चर। तो एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ सकता है कि इनमें से कौन सा नहीं है, तो तीन तो ये आ जाएगा, एक कोई इधर से दे देगा, दूसरा वाला इंटरनेट एक्स्ट्रानेट। ओके, तो आपको जो कैटेगराइजेशन कर रखा है उसके अंदर उनकी सब हेडिंग तो याद होनी ही चाहिए, ठीक है। अब बेस्ड ऑन एक्सेसिबिलिटी देखते हैं टाइप ऑफ नेटवर्क के अंदर कि भाई जब एक्सेस करेंगे तो उसके आधार पर भी क्या कुछ नेटवर्क हमारे पास निकल के आते हैं। हाँ, इंट्रानेट, एक्स्ट्रानेट और इंटरनेट, ठीक है। तो इंटरनेट तो हम सभी जाने जाते हैं कि पूरा का पूरा जो भी कनेक्टिविटी है वो किसके अंदर आती है, आपकी इंटरनेट के अंदर आती है। अगर कोई भी कम्युनिकेशन हो रहा है तो वो इंटरनेट के थ्रू हो रहा है, ठीक है। अब आते हैं इंटरनेट और एक्स्ट्रानेट। देखिए यहाँ पे ये कोई कंपनी है एबीसी, और यहाँ पे ये ऑफिस है और यहाँ पे इसके क्लाइंट्स कनेक्टेड है। तो इस विदिन परिसर के अंदर, परिसर मतलब भले लॉजिकल भी हो सकता है ये, और जरूरी नहीं कि भाई ये जो मैं बता रहा हूँ वो फिजिकल भी हो, लॉजिकल भी, भी हो सकता है। कुल मिला के उस कंपनी के जितने भी क्लाइंट्स हैं वो आपस में कनेक्टेड है और वो एक्सटर्नल वर्ल्ड से यहाँ पे अभी हाल फिलहाल कनेक्टेड नहीं है, तो वो क्या कहलाएगा आपके इंट्रानेट। इंटरनेट जैसे सेम मान लेते हैं एक एबीसी कंपनी वापस दूसरा ऑफिस है और यहाँ पे ये आपस में कनेक्टेड है, तो ये क्या हो गया आपका इंटरनेट। यहाँ भी इंटरनेट, यहाँ भी इंटरनेट। पर देखिए अब आप इस ऑफिस में बैठ के अब इंटरनेट के अंदर उसी कंपनी की मान लीजिए किसी दूसरी जगह ब्रांच है, ठीक है, और वहाँ से आप इसको एक्सेस करना चाहते हो, तो जो ये एक्सेस कर पाओगे ना वो आप वीपीएन के थ्रू करोगे। किसके थ्रू? वीपीएन के थ्रू। और अब ये क्या कहलाएगा बच्चों, एक्स्ट्रानेट कहलाएगा। क्या कहलाएगा? एक्स्ट्रानेट। ध्यान रखना, एक्स्ट्रानेट आपको virtual private network connection provide करता है, पर होता है ये इंट्रानेट ही। पर अगर जब आप यहाँ पे बाहर खड़े होकर इसी नेटवर्क को आप देखते हो तो ये क्या कहलाएगा, एक्स्ट्रानेट कहलाएगा। समझ में आई बात? चलिए इसकी डेफिनेशन देखते हैं हम यहाँ पे। इंट्रानेट यह प्राइवेट ओनरशिप नेटवर्क है जिससे लिमिटेड रिसोर्सेज को एक्सेस कर सकते हैं। ऑब्वियसली बात है भाई, इसी के अंदर रहेगा तो आप रिसोर्सेज तो लिमिटेड ही यूज कर पाओगे। ये सीधी सीधी यही लाइन आती है ना एग्जाम के अंदर, ठीक है। एक्स्ट्रानेट यह पब्लिक नेटवर्क है जो प्राइवेट मैनर में यूज किया जाता है। ये पब्लिक नेटवर्क है पर इसको हम क्या कर रहे हैं, प्राइवेट मैनर के अंदर यूज कर रहे हैं। दोनों में डिफरेंस समझना, ये प्राइवेट ओनरशिप नेटवर्क है, ये पब्लिक नेटवर्क है। ये पूरा नेटवर्क कैसा था बच्चों आपको पब्लिक, पर इसको मैं यूज कैसे किया, वीपीएन के थ्रू प्राइवेटली यूज किया। दोनों में डिफरेंस समझ में आया। और बाकी फिर है इंटरनेट, यह पब्लिक नेटवर्क है जिसमें सभी तरह की इंफॉर्मेशन एक्सेस की जा सकती है। क्या कहलाएगा ये आपके, इंटरनेट।
ओके, तो ये हो गया हमारे पास टाइप ऑफ नेटवर्क। नेक्स्ट देखते हैं इसी के अंदर जो हमारे पास थर्ड जो इसका पॉइंट है, देखिए अब यहाँ पे बेस्ड ऑन ज्योग्राफिकल एरिया के अंदर हमारे पास कितने तरह के नेटवर्क है समझिए बच्चों। हमारे पास पेन है, हमारे पास लेन है, हमारे पास केन है, हमारे पास मेन है, वेन है, और बहुत सारी बुक के अंदर और अलग अलग भी दे रखे हैं सेन वेन. तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है ज़्यादातर एग्जाम के अंदर आते हैं वो मैंने यहाँ पे बच्चों लिखा दिए, PAN, LAN, CAN, MAN, WAN. Okay, one by one हम करके यहाँ पे देखने वाले हैं। पेन की फुल फॉर्म क्या देखिए बच्चों, यहाँ पे पर्सनल एरिया नेटवर्क। रेंज कहाँ तक रहेगी, दस मीटर तक। अब पेन के सब पार्ट क्या है, वायरलेस पेन और वायर्ड पेन। ठीक है, इसको हम डब्ल्यू पेन भी बोलते हैं, वायरलेस पेन और वायर्ड पेन। वायर्ड पेन के अंदर क्या होगा, जैसे ये पीसी है और आपको मोबाइल से इसके अंदर नेट चलाना है, तो आप किससे कनेक्ट किया, यूएसबी से कनेक्ट किया। ये क्या हो गया आपका, एक तरीके से वायर्ड पेन हो गया। क्या हो गया, वायर्ड पेन। फिर देखिए ये आपका मोबाइल है, दूसरा मोबाइल से आपको ब्लूटूथ से कनेक्ट करना है, या पीसी के अंदर भी आजकल ब्लूटूथ आते हैं तो पीसी से आपको उसको कनेक्ट करना है, तो ब्लूटूथ से कर रहे हो मतलब बिना वायर के कर रहे हो, तो वो क्या हो गया आपके पास वायरलेस पेन। ठीक है, यहाँ पे देखिए डायग्राम भी दे रखा है पर्सनल एरिया नेटवर्क के अंदर। पीसी से देखिए ये सारे की सारी चीजें किससे कनेक्टेड है, आपके ब्लूटूथ से कनेक्टेड है। ओके, अब पेन के अंदर कुछ और भी यहाँ पे टेक्निक्स आती है, जैसे N F C, R F I D, Bluetooth और वाईफाई। ठीक है, N F C, R F I D, Bluetooth और वाईफाई। देखिए बच्चों यहाँ पे, तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने कंपैरिजन बताया है यहाँ पे टेबुलर फॉर्म के अंदर, रेंज, फ्रीक्वेंसी, कम्युनिकेशन और एग्जाम्पल। ये इसकी रेंज ऐसे आएगी, फ्रीक्वेंसी इस तरह से रेंज आएगी, इन सब की अलग अलग, ये फ्रीक्वेंसी है, ये इनका कम्युनिकेशन वे है और इनके एग्जाम्पल है। देखिए यहाँ पे सबसे पहले एनएफसी की अगर मैं बात करूँ, इसकी फुल फॉर्म क्या है, नियर फील्ड कम्युनिकेशन। क्या है बच्चों, नियर फील्ड कम्युनिकेशन। रेंज क्या है इसकी सर, दस सेंटीमीटर, फ्रीक्वेंसी तेरह पॉइंट छप्पन मेगाहर्ट्ज, कम्युनिकेशन टू है, ठीक है, टू वे कम्युनिकेशन है, डेटा सेंड भी कर सकता है और रिसीव भी कर सकता है। एग्जाम्पल, आजकल जो क्रेडिट कार्ड अगर आपको पता हो, जब टैप करते हैं तो आपको कुछ डालने की जरूरत ही नहीं है, पिन विन, वो डायरेक्टली आपके खाते से पैसे काट देता है। तो वो क्या है, आपके एनएफसी के थ्रू होता है। E ticket booking, RFID की अगर मैं बात करूं तो इसकी फुल फॉर्म क्या है बच्चों, रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन, और इसकी रेंज कितनी है, तीन मीटर। फ्रीक्वेंसी अलग अलग रहती है। कम्युनिकेशन क्या है, वन वे, ठीक है, वन वे कम्युनिकेशन ध्यान रखना, ठीक है। अब देखिए एग्जाम्पल, टोल टैक्स। अब आप गाड़ी तो लेके जाते ही हो, है ना, और आपको पता है आजकल गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, आ, सभी गाड़ी के ऊपर यहाँ पे एक फास्ट टैग अलाउ कर दिया है। अब फास्ट टैग के ऊपर क्या होता है, यहाँ पे आर एफ I D तो होता है, रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन, जिसके थ्रू क्या होता है, जैसे ही वो कैमरे डिटेक्ट करते हैं और इसकी इन्फॉर्मेशन ये पढ़ लेता है और खाते से पैसे खचा करके कट जाते हैं। ठीक है बच्चों। <coughs> हम्म ओके, और फास्टैग हॉस्पिटल के अंदर भी आजकल यूज़ किया जाता है। कॉर्पोरेट सेक्टर के अंदर जो आपके जो ये टैक्स रहते हैं ना, कार्ड जो गले के अंदर लटकाता है उसको पंच किया जाता है इस तरीके से, और आर एफ I D से क्या होता है वो पूरा ऑपरेट होता है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे ब्लूटूथ। ब्लूटूथ की रेंज क्या होती है, दस मीटर। ये ध्यान रखना, इसकी फ्रीक्वेंसी एग्जाम में आती है two point four gigahertz. Two way communication होता है, डेटा सेंड भी कर सकते हैं और रिसीव भी कर सकते हैं। फोन, पेरिफेरल डिवाइसेस, इन सभी के अंदर आजकल ब्लूटूथ तो कॉमन है। वाई फिर कॉमन तो क्या है, अब तो ऑब्सोलेट हो चुका है जब से नई नई टेक्नोलॉजी आ गई है। वाईफाई दस मीटर इसकी रेंज होती है, ढाई गीगाहर्ट्ज़ से पाँच गीगाहर्ट्ज़ इसकी रेंज, दो वे कम्युनिकेशन है और मोस्टली ये इंटरनेट के अंदर आपके यूज होता है, ठीक है। <coughs> सॉरी, देखिए यहाँ पे सेकेंड इसका क्या हो गया, लेन। अब लेन की रेंज देखिए एक किलोमीटर से एक अप टू एक किलोमीटर, मतलब लेस देन इक्वल टू एक किलोमीटर। ओके, ये एवरेज रेंज है, है ना। अब देखिए लेन आपके ऑफिस के अंदर, प्रीमाइसेस के अंदर अगर आपकी कनेक्टिविटी है तो सब किसके अंदर आती है, लेन के अंदर आती है। इसकी स्पीड कहाँ तक है, दस एम बी पी एस से एक हज़ार एम बी पी एस तक हो सकती है। ये आपकी यहाँ से क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है बच्चों, देखिए स्टैंडर्ड इथरनेट की स्पीड पूछी जाती है और वो क्या है आपकी टेन एम बी पी एस, दस मेगाबिट पर सेकेंड। ओके, तो देखिए यहाँ पे स्विच बॉक्स है, इसके थ्रू आपके जो भी डिवाइसेस कनेक्टेड है वो सब किसके अंदर आएंगे बच्चों, लेन के अंदर आएंगे। ईथरनेट क्या है? Ethernet is a set of rule that decides how computer and other devices connect with each other through cable in a LAN. देखिए ईथरनेट नाम दे रखा है, आप इस तरीके से मान सकते हैं कुछ रूल्स है, अगर आपको लेन के अंदर डिवाइसेस को कनेक्ट करना है तो आपको उनको रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा। फिर क्या आगे चल के हम देखते हैं कि फिर ईथरनेट की कुछ फ्रेम्स आ जाती है, फ्रेम फॉर्मेट आते हैं, वो सारे अलग चल के अलग टॉपिक है। ओके, तो ईथरनेट कुछ मिला कुछ भी नहीं है, क्या है, कुछ रूल्स है। ओके, और अभी हाल फिलहाल आप क्या बोल सकते हो, जो लाइन है ना, लेन वो केबल, उसको आप ईथरनेट बोल सकते हो। हाईली सिक्योर रहती है, हाई डेटा ट्रांसफर स्पीड रहती है इसके अंदर, और रिसोर्सेज क्या रहते हैं आपके, लिमिटेड रहते हैं। अब हम बात करते हैं कैंपस एरिया नेटवर्क की। किसकी बच्चों, केन। देखिए यहाँ पे केन की अगर मैं बात करूं तो ऑब्वियसली बात है लेन से ज़्यादा रहेगा। तो मान लीजिए इस बिल्डिंग में एक लेन है, LAN two, LAN three, LAN four, और इस पूरे कैंपस के अंदर अगर आपस में जुड़ी हुई तो क्या हो गई है, campus area network. Okay, range की बात करूं तो ये पाँच किलोमीटर तक रह सकती है। लेस सिक्योर देन लेन, क्योंकि ऑब्वियसली बात है जितने ज़्यादा लोग जुड़ेंगे सिक्योरिटी हमेशा रिड्यूस होगी। Less than LAN, example school college campus, hospital campus, इसके अलावा कॉलेज कैंपस हो गए, ये सारे क्या हो गए आपके कैंपस एरिया नेटवर्क।
नेक्स्ट देखिए यहाँ पे मेन मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। अब मेन क्या हो जाएगा, कैंपस से थोड़ा एडवांस, कैंपस से थोड़ा ब्रॉड हो जाएगा। अब देखिए मेन के अंदर भी क्या हो सकता है कि जैसे एक लेन वन है, ये लेन टू है, लेन थ्री है, लेन फोर है। आप देखिए कॉलेज का लेन है, ये फैक्ट्री लेन है, स्कूल का लेन है, हॉस्पिटल लेन है। ओके, अब ज़्यादा अगर दूरी हो गई, अब रेंज कितनी है देखिए इसकी, तीस से चालीस किलोमीटर। क्या हो गई, तीस से चालीस किलोमीटर। ठीक है, तो ये किसमें आ गया आपका, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क के अंदर। ओके, देखिए office building, residential area, government building, university campus. अब ये क्या क्या कवर करता है, सिटी, टाउन एटसेट्रा। स्पीड क्या होती है इसकी, कम होती है लेन केन मेन से, और मल्टीपल लेन यहाँ पे पॉसिबल हो सकते हैं। किसके अंदर, मेन के अंदर। अब हम बात करें वेन, तो जितना भी आपके इंटरनेट है, कनेक्टिविटी है, वो सारी की सारी बच्चों किसमें आती है, आपकी वेन के अंदर आती है। अब वेन के अंदर रेंज की कोई लिमिटेशन नहीं है, no limitations. Combination of LAN, MAN, CAN, ये सब किसके अंदर आएंगे आपके, वेन के अंदर। It is a largest network, speed इसकी बहुत कम होती है। रेंज क्या हो गई, ऑल ओवर द वर्ल्ड, पूरी दुनिया के अंदर। देखिए यहाँ पे ये एक लेन है, ठीक है, किसी स्टेट का, फिर स्टेट टू, फिर यहाँ पे स्टेट थ्री, तो ये सारी की सारी कनेक्टिविटी किसके अंदर आएगी बच्चों, वेन के अंदर आएगी। तो यहाँ पे <clears throat> आप इस वेन डायग्राम से समझिए, पेन, पेन से बड़ा होता है आपका लेन, लेन से बड़ा केन, केन से बड़ा मेन, मेन से बड़ा वेन, और ये पूरा पूरा जो आफ्टर वर्ड है वो किससे कनेक्टेड है आपका, वेन से कनेक्टेड है। तो यहाँ देखिए एक तरीके से आप ऐसे भी समझ सकते हैं, पेन, लेन, केन और मेन। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे अब कुछ बुक्स के अंदर और एडवांस करके भी दे रखा है, जैसे सेन स्टोरेज एरिया नेटवर्क, तो इसका नाम आपको ध्यान रखना है। इसमें अपने एरिया या संख्या संस्था के बैकअप स्टोरेज बनाए जाते हैं, जिसे क्या कहा जाता है, क्लाउड कहा जाता है। अब क्लाउड की अगर हम बात करें तो यहाँ से देखिए क्वेश्चन आता है, राजस्थान के क्लाउड का क्या नाम है, राजमेक। माइक्रोसॉफ्ट के क्लाउड का क्या नाम है, एज्योर। अमेजन के क्लाउड का क्या नाम है, A W S, Amazon web services. Google के क्लाउड का क्या नाम है, गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म। ये सारे याद रखते हैं आपको। एप्पल के क्लाउड का नाम क्या है, आई क्लाउड। ओके, तो अभी तक हमने जो भी पढ़ा क्विक रिव्यू करें बच्चों, तो देखिए यहाँ पे पेन स्मॉलेस्ट नेटवर्क, वो छोटा होता है लेन से, लेन फिर केन, मेन और वेन. वेन क्या होता है आपका, लार्जेस्ट नेटवर्क होता है। ओके, नेक्स्ट देखिए डेटा ट्रांसमिशन मोड। तो डेटा ट्रांसमिशन मोड हमारे पास तीन तरह के होते हैं, सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स। ओके, सिंप्लेक्स मतलब क्या होगा, एक साइड से ही डेटा ट्रांसमिशन होगा, मतलब एक बार में एक ही साइड से डेटा भेज सकते हैं और दूसरी साइड से डेटा हम कभी नहीं भेज सकते हैं। वन वे और यूनिडायरेक्शनल भी बोलते हैं। जैसे ये सेंडर है और ये रिसीवर है, एक साइड से अगर हम डेटा भेजेंगे इसे हम क्या बोलेंगे, सिंप्लेक्स डेटा ट्रांसमिशन। यहाँ देखिए डेटा एक ही डायरेक्शन में सेंड कर सकते हैं। ओके, अब यहाँ पे एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, आपको एग्जाम्पल दिया होगा और आपको पूछेंगे कि ये किस तरह का ट्रांसमिशन मोड है। जैसे कीबोर्ड, और कंप्यूटर, तो जैसे कीबोर्ड से इनपुट ही जाता है, आउटपुट तो नहीं आता आपके किसी के, नहीं आता है ना, तो वो आपका सिंप्लेक्स डेटा ट्रांसमिशन मोड है। माउस इनपुट जाता है, प्रिंटर इनपुट जाता है, scanner, TV, radio, FM. TV के अंदर आपके पास आउटपुट आता है, रेडियो के अंदर सुनने को मिलता है, एफएम के अंदर सुनने को मिलता है। तो सारे सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन, इधर जो डेटा है जाएगा या आएगा। अब यहाँ पे IoT controlling home appliances for fans, lights, fridge, oven. आजकल क्या होते हैं, सब रिमोट ऑपरेटेड हो गया, ठीक है, तो इनपुट जा ही रहा उनके पास। रियल लाइफ के अंदर ये क्वेश्चन भी आते हैं, जैसे बारिश हो रही है, पूछा जाएगा सिंप्लेक्स है, हाफ डुप्लेक्स है, फुल डुप्लेक्स है, कौन सा है, रेन। बैंक के अंदर पूछे जाते हैं जनरली ये पीए प्रधानमंत्री आपको मतलब भाषण दे रहे हैं तो माननीय प्रधानमंत्री, तो वो कौन सा है आपका, सिंप्लेक्स, क्योंकि वन वन डायरेक्शनल ही होता है ये। ओके, नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो देखिए बच्चों हाफ डुप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स के अंदर क्या होगा, वहां पे सेंडर भी होगा रिसीवर भी होगा, पर at a time only one person can interact, एक बार में एक ही दिशा के अंदर डेटा ट्रैवल कर सकता है। दोनों डेटा भेज सकते हैं पर एक बार में एक ही जना। डेटा दोनों डायरेक्शन में ट्रांसमिट कर सकते हैं परंतु एक बार में एक डायरेक्शन में ही ट्रैवल होगा, ठीक है। सेंडर भेज रहा है तो रिसीवर नहीं भेज सकता, रिसीवर भेज रहा है सेंडर नहीं भेज सकता। जब ये भेज रहा है तो ये सेंडर बन जाएगा, ये रिसीवर बन जाएगा। जब ये भी डाटा भेजेगा तो ये सेंडर बन जाएगा और ये रिसीवर बन जाएगा, ठीक है। Example walkie talkie, net surfing, जब आप सर्च करते हो इंटरनेट पे कुछ, USB data transfer, hub, railway conference, railway का एक ही ट्रैक होता है ना, जब जब रेल आ रही होती तो भाई एक ट्रैक पे एक ही रेल गुजरती है, दो तो गुजर ही नहीं सकती, ऑब्वियस बात है। नेक्स्ट की बात करें हम फुल डुप्लेक्स। फुल डुप्लेक्स के अंदर क्या होगा, एक बार में आप डेटा भेज भी सकते हो और रिसीव भी कर सकते हो। डेटा एक समय में दोनों डायरेक्शन में ट्रांसफर कर सकते हैं। Mobile phones, video calls, Bluetooth, videos, email, chatting, ये सारे आपके क्या है बच्चों, बाई डायरेक्शनल है। ओके, तो ये क्या थे हमारे डेटा ट्रांसमिशन मोड्स। चलिए अब अगर हम बात करें आगे तो डेटा ट्रांसमिशन किस तरह का होता है, देखिए यहाँ पे दो तरीके से डेटा ट्रांसफर होता है, पैरेलल और सीरियल। कैसे होता है बच्चों, पैरेलल और सीरियल। पैरेलल के अंदर बस्ट के अंदर डेटा जाएगा, सीरियल के अंदर one by one by one bit by bit जाएगा। सीरियल फिर से दो तरह के हैं, असिंक्रोनस और सिंक्रोनस। असिंक्रोनस और सिंक्रोनस। देखिए जो मेरा कंटेंट है बहुत क्वालिटेटिव है बच्चों, बहुत मेहनत से मैंने बनाया और जिसने भी कोर्स लिया है मेरा उसको पता है कि मतलब क्या पढ़ाया है मैंने, है ना। पहला ट्रांसमिशन की अगर मैं बात करूं, इसमें डेटा एक साथ सेंड किया जा सकता है। डेटा क्या किया जा सकता है, एक साथ सेंड किया जा सकता है। एग्जाम्पल कंप्यूटर के साथ प्रिंटर कनेक्ट करना, फास्ट ट्रांसफर ऑफ डेटा, ये सब किसके अंदर आएंगे, पैरेलल ट्रांसमिशन के अंदर। देखिए one zero zero one zero ये सारे आपके पैरेलल डेटा ट्रांसफर हो रहा है, एट बिट एक साथ डाटा ट्रांसफर हो रहा है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे सेकेंड सीरियल डेटा ट्रांसमिशन की अगर हम बात करें तो इसमें बिट एक के बाद एक ट्रांसमिट होगी। स्लो ट्रांसफर डेटा रेट होती है, कंप्यूटर से कंप्यूटर डेटा ट्रांसफर करना, किसके अंदर, सीरियल के अंदर। देखिए one zero one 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 by one bit send हो रही है, है ना।
अब देखिए आपके जो सीरियल होती है ना बच्चों, वो दो तरह की होती है, जैसे हम बात की asynchronous data transmission. Asynchronous data transmission के अंदर क्या होता है, देखिए यहाँ पे जैसे सेंडर है और ये रिसीवर है, तो एक साथ डेटा नहीं जा रहा है, गैप्स के अंदर डेटा जा रहा है, ठीक है। गैप यहाँ पे भी गैप है, यहाँ पे भी गैप है, तो बस अब फिर रिसीवर को पता होना चाहिए ना कि भाई डेटा यहाँ से चालू हुआ और यहाँ खत्म हुआ, यहाँ से चालू हुआ यहाँ खत्म हुआ। तो इसके लिए असिंक्रोनस के अंदर स्टार्ट और स्टॉप बिट का ऐड किया जाता है। फिर से बोल रहा हूँ क्यों ऐड किया जाता है, क्योंकि असिंक्रोनस है इसका मतलब कुछ भी चीज़ कंटिन्यूस नहीं है। तो कहाँ डेटा चालू हुआ कहाँ खत्म हुआ। देखिए यहाँ पे एक चीज़ आपको दिख रही होगी कि इस पैकेट की साइज और इस पैकेट की साइज बराबर है, पर ऐसा नहीं हो सकता, मतलब ऐसा नहीं होता जनरली। ये पैकेट आपको छोटा हो सकता है, ये पैकेट बहुत बड़ा भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ के अंदर स्टार्ट और स्टॉप बिट का पता नहीं चलता है कि फ्रेम कहाँ स्टार्ट हुई कहाँ खत्म हुई, इसलिए दो बिट का यूज किया जाता है, स्टार्ट बिट और स्टॉप बिट। देखिए यहाँ पे इसमें स्टार्ट और स्टॉप बिट का ऐड किया जाता है, इसमें क्लॉक पल्स का यूज नहीं किया जाता है, ठीक है। किसके अंदर, असिंक्रोनस के अंदर। सिंक्रोनस की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे ऐसा कोई सिस्टम नहीं है हमारे पास, इसमें स्टॉप व स्टॉप बिट का यूज नहीं किया जाता है, क्लॉक पल्स का यूज किया जाता है। इसमें डेटा फ्रेम ब्लॉक के फॉर्म में ट्रांसफर होते हैं, जो डेटा ब्लॉक है फ्रेम ये फिक्स फॉर्म में फ्रेम में होती है, रिसीवर को पता रहती है कि भाई यहाँ से यहाँ तक जो डेटा आएगा वो मेरे पास डेटा आएगा, ओके, मतलब जो फ्रेम आएगी वो यहाँ से यहाँ तक आएगी, फिर नेक्स्ट भी इतनी बड़ी होगी, नेक्स्ट वाली फ्रेम भी इतनी बड़ी होगी। तो किसके अंदर है बच्चों, सिंक्रोनाइज के अंदर। वो जो सिंक्रोनाइजेशन होता है वो किससे होता है आपका, क्लॉक पल्स से, ठीक है। कीवर्ड है, इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। अब देखिए यहाँ पे, अब हाँ ये मैंने थोड़ा न्यूमेरिकल लिया है, आप ऐसे मत बोला सर आप न्यूमेरिकल लिया क्यों लिया है, वैसे एग्जाम के अंदर यहाँ से क्वेश्चन बनता है वो आप थोड़ा देख लीजिए ताकि आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। ए और बी, ए डेटा भेज रहा है बी को, बैंडविड्थ दे रखी 960, इसकी बैंडविड्थ कितनी दे रखी 960 बिट पर सेकेंड, मतलब एक बार में 960 बिट सेंड कर सकता है। डेटा है यहाँ पे 8 बिट का, स्टार्ट बिट है 1 बिट, स्टॉप बिट है 1 बिट। आपको क्या पूछा जाएगा, बैंडविड्थ यूटिलाइजेशन आपको बताना है यहाँ पे, ठीक है। अब आपको देखिए ये पूरा क्वेश्चन दिया होगा, अब क्वेश्चन में दिया होगा कि भाई असिंक्रोनस के अंदर बताओ, तो आप कैसे निकालोगे utilization, bandwidth upon message size. अब बैंडविड्थ कितनी देखिए 960 अपॉन मैसेज की साइज कितनी है 8 बिट, प्लस क्योंकि असिंक्रोनाइजेशन ट्रांसमिशन है तो यहाँ पे स्टार्ट बिट भी ऐड होगी और स्टॉप बिट भी ऐड होगी। टोटल क्या हो गया 960 बटा दस, नाइन्टी सिक्स बिट पर सेकेंड इसका क्या है यूटिलाइजेशन। अब अगर हम बात करें यहाँ पे सिंक्रोनाइजेशन, देखिए सेम क्वेश्चन आएगा और आपको दिया होगा सिर्फ सिंक्रोनाइजेशन, इसके अंदर ये सारा का सारा डेटा फिर से आएगा। उस केस के अंदर देखिए bandwidth upon message size, bandwidth क्या हो जाएगी आपके 960, और मैसेज साइज की अगर बात करूँ तो यहाँ पे सिर्फ आपका डेटा गिना जाएगा, यहाँ पे स्टार्ट और स्टॉप बिट यहाँ पे नहीं आएगी।
ठीक है, स्टार्ट और स्टॉप बिट यहाँ पे नहीं आएगी। तो अगर इसकी कैलकुलेट करोगे तो ये आपके पास क्या आएगा, 100 बिट बिट पर सेकेंड इसका आंसर आने वाला है। ओके, तो हमने क्या क्या देख लिया है यहाँ पे डेटा ट्रांसमिशन मोड के अंदर, सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स। ओके, नेक्स्ट देखिए नेटवर्क टोपोलॉजी। अब देखिए नेटवर्क, अभी तक हमने क्या पढ़ा भाई, इंटरनेट के बारे में पढ़ा, नेटवर्क के बारे में पढ़ा, हमने जो नेटवर्क टाइप्स पढ़े हैं ज्योग्राफी के आधार पे, ज्योग्राफी लोकेशन के आधार पे, आर्किटेक्चर के आधार पे। उसके बाद हमने आ, ये नेटवर्क के मोड्स पढ़े कि simplex, half duplex, full duplex. अब ये सारी चीज़ें हमने पढ़ ली है। अब आता है कि भाई आखिर क्या अरेंजमेंट के आधार पे भी हम नेटवर्क को डिवाइड कर सकते हैं? जी हाँ। अब यहाँ पे देखिए कि एक टर्म है टोपोलॉजी, उसका क्या मतलब है, टोपोलॉजी का मतलब क्या है बच्चों? देखिए अगर आप नेट आपने नेटवर्क के अंदर जो डिवाइसेस है, जो नोड्स है, होस्ट है, जो आपके पास जो भी उपकरण है, उनको अगर आप जमाते हो तो वो अलग-अलग तरीके से आप क्या कर सकते हो, उसको अरेंज कर सकते हो। तो उसको हम क्या बोलेंगे, टोपोलॉजी। क्या बोलेंगे, टोपोलॉजी। ओके, देखिए यहाँ पे कंप्यूटर या कंप्यूटर से संबंधित उपकरणों को नेटवर्क में जमाना क्या कहलाता है बच्चों, यहाँ पे टोपोलॉजी कहलाता है। अब ये टोपोलॉजी कितने प्रकार की है, एक दो तीन चार पाँच छः। देखिए अब यहाँ पे फिर से वेरिएशन है, कुछ बुक्स के अंदर और एक्सटेंडेड करके दे रखी है, कुछ बुक्स के अंदर कम दे रखी है। तो बेसिकली जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट है वो चीज़ें मैं बच्चों आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। ठीक है, तो बस है, रिंग है, स्टार हब, मेश, ट्री और हाइब्रिड, ये हम वन बाय वन करके यहाँ पे देखने वाले हैं और बिल्कुल क्विक रीजन के आधार पर हम देखने वाले हैं। बस टोपोलॉजी देखिए, ये जो आपको दिख रहा है डायग्राम, ये बस टोपोलॉजी का है। यहाँ पे देखिए एक ही आपके पास लिंक रहेगा और यहाँ पे बहुत सारे डिवाइसेस क्या रहेंगे, आपस के अंदर कनेक्टेड रहेंगे। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे जो ये चैनल है उसको हम क्या बोलते हैं, बैकबोन केबल भी बोलते हैं, थिक इथरनेट भी बोलते हैं और कोएक्सियल केबल भी बोलते हैं। ठीक है, यहाँ से भी क्वेश्चन आया हुआ है कि बस टोपोलॉजी के अंदर जो केबल है उसे हम क्या बोलते हैं, बैकबोन केबल। ठीक है, और भी नाम है थिक इथरनेट, कोएक्सियल। यहाँ पे अगर हम बात करें, ये इसको लिंक बोलते हैं, चैनल बोलते हैं, मीडिया बोलते हैं और बच्चों क्या बोलते हैं, वायर बोलते हैं। इसको हम स्टेशन भी बोलते हैं, मशीन भी बोलते हैं, होस्ट भी बोलते हैं, नोड भी बोलते हैं। ठीक है, नेम के अंदर बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना Computer Network के अंदर। स्टेशन भी बोलते हैं, मशीन भी बोलते हैं, होस्ट भी बोलते हैं और बच्चों क्या बोलते हैं, नोड भी बोलते हैं। अब देखिए यहाँ पे ये जो कनेक्टिंग लाइंस है, इस जो आपकी होस्ट है उससे इसको कनेक्ट कर रही है चैनल को, उसे हम क्या बोलेंगे, ड्रॉप लाइंस। क्या बोलेंगे बच्चों, ड्रॉप लाइंस बोलेंगे। और यहाँ पे जो लास्ट इंटरफेस है, यहाँ पे रिपीटर हो सकता है या टर्मिनेटर हो सकता है। मान लीजिए मुझे और डिवाइसेस को कनेक्ट करने की जरूरत है तो यहाँ पे और एक वायर लगा दूंगा। उस केस के अंदर मुझे यहाँ रिपीटर की जरूरत पड़-, जरूरत पड़ेगी, जो क्या करेगा, सिग्नल को रिपीट करेगा, आगे एक्सटेंड करेगा। और अगर मुझे कुछ भी नहीं चाहिए तो यहाँ पे मैं किसका यूज करूंगा बच्चों, टर्मिनल का। यहाँ पे एक और देखिए कनेक्टर है जिसे हम क्या बोलते हैं, बीएनसी कनेक्टर। जहाँ से कनेक्ट रहेगा ना टी शेप, ये टी शेप जो कनेक्टर है उसे हम क्या बोलेंगे बच्चों, बीएनसी कनेक्टर, टी शेप। तो क्वेश्चन भी आता है कि बीएनसी कनेक्टर हम कहाँ यूज करते हैं, किसके अंदर, बस टोपोलॉजी के अंदर। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे देखिए, बस टोपोलॉजी में प्रत्येक स्टेशन ट्रांसमिशन वायर मीडियम से कनेक्ट रहता है, जिसे हम बस कहते हैं। यहाँ पे जो भी स्टेशन है वो किसी न किसी वायर से कनेक्टेड रहता है, इसे हम क्या बोलते हैं, बस बोलते हैं। डेटा सबसे पहले स्टेशन से बस पर ट्रांसमिट किया जाता है, फिर वो दोनों दिशा में ट्रैवल करता है। डेटा किसी भी स्टेशन द्वारा पढ़ा जा सकता है। डेटा मान लीजिए यहाँ से ये जो डी वाले भाई साहब डेटा भेजना चाहते हैं, ओके, तो डेटा इधर वाली साइड भी ट्रैवल करेगा, इधर वाली साइड भी ट्रैवल करेगा, इधर करेगा तो ये भी पढ़ पाएगा, ये भी पढ़ पाएगा, यहाँ करेगा तो ये भी पढ़ेगा, ये भी पढ़ेगा और ये भी पढ़ेगा, ठीक है, ओके। अब देखिए यहाँ पे यह एक मल्टी पॉइंट कनेक्शन है। मल्टी पॉइंट क्यों है, जो हमने पहले भी देखा था आपको। मल्टी पॉइंट का मतलब एक से ज्यादा अगर पॉइंट इंटरफेस है उसे हम क्या बोलेंगे, मल्टी पॉइंट कनेक्शन। देखिए नंबर ऑफ केबल रिक्वायर्ड, अब यहाँ पे कितने केबल की जरूरत पड़ेगी, एन प्लस वन। ये एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस आते हैं, यहाँ पे ध्यान रखना आपको। तो अगर बस टोपोलॉजी पूछे कि उसमें कितने केबल की रिक्वायर पड़ेगी, तो कितने की पड़ेगी, एन प्लस वन। एन तो जितने भी आपके स्टेशन कनेक्टेड है उसमें क्या बोल रहा हूँ बच्चों, एन बोल रहा हूँ। यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः स्टेशन कनेक्टेड है, तो एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, छः। तो छः के देखिए यहाँ पे एक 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 केबल, और ये है ना ये केबल, ये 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 केबल और एक एन और प्लस वन ये आपकी बैकबोन केबल, ओके। चलिए नेक्स्ट, इस डायग्राम को आप ध्यान में रखना। जैसे एन की वैल्यू छः है तो कितने केबल की जरूरत पड़ेगी, टोटल सात केबल पड़ेगी, ठीक है। Number of IO ports on each device, हर एक डिवाइस के ऊपर आईओ पोर्ट्स कितने चाहिए, एक ही चाहिए, क्योंकि एक डिवाइस को कनेक्ट करने के लिए एक ही पोर्ट चाहिए यहाँ पे, ठीक है। ये इस, इस डिवाइस को कनेक्ट करने के कितने पोर्ट की आवश्यकता है, इस एक ही की जरूरत है। Number of IO ports on all station, हर एक स्टेशन के ऊपर कितने आईओ पोर्ट्स की जरूरत है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे एक तो ये पोर्ट हो गया और जितनी डिवाइसेस होगी उसको हम क्या कर देंगे बच्चों, इंटू कर देंगे, तो वन स्टार एन मतलब एन पोर्ट्स की आवश्यकता है। रिलायबिलिटी की बात करें तो नो, रिलायबल नहीं है, क्योंकि इसके अंदर कोलिजन होता है और फॉल्ट इन वायर हो गया तो आपका जो मैसेज आप जहां पहुंचाना चाहते हो वहां पहुंचेगा नहीं। सिक्योरिटी की बात करें तो सिक्योर नहीं है, कोई भी स्टेशन यहाँ पे मैसेज सुन सकता है। अब देखिए रिलायबिलिटी का क्या मतलब है, यहीं पे आप देख लीजिए। रिलायबिलिटी का मतलब है कि भाई मान लीजिए बी डेटा भेजना चाहता है, है ना, ई एफ किसी को भी, पर मान लीजिए यहाँ पे आपका कनेक्शन कट गया तो अब एफ को डेटा जाएगा ही नहीं, तो ये रिलायबल नहीं है। मान लीजिए पूरी यहाँ पे केबल किसी तरीके से कट हो गई या इस वायर के अंदर कोई फॉल्ट हो गया, तो मैसेज भेजने की कोई गारंटी नहीं है। रिलायबिलिटी का ये मतलब होता है। और सिक्योरिटी का मतलब ये होता है कि बी जो डेटा भेजना चाह रहा है, मान लीजिए ई को भेजना चाह रहा है, तो बीच में क्या कोई और उस डेटा को नहीं पढ़ना चाहिए। पर अगर आप देखोगे तो बस टोपोलॉजी के अंदर बीच में कोई जितने भी स्टेशन कनेक्टेड हो सारे के सारे उस डेटा को क्या पढ़ पाएंगे, पढ़ सकते हैं। इसलिए बस टोपोलॉजी नहीं रिलायबल है, नहीं सिक्योर है। कॉस्ट की बात करें तो ये आपकी सस्ती पड़ेगी और कोलिजन होने के चांसेस बहुत हाई है। कोलिजन का मतलब क्या हो गया, जैसे मान लीजिए देखिए बी ने डेटा ट्रांसमिट किया इस टोपोलॉजी के अंदर, उसी समय डी ने भी ट्रांसमिट कर दिया, तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, इनका कोलिजन हो जाएगा। तो कोलिजन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है किसके अंदर, बस टोपोलॉजी के अंदर। ठीक है बच्चों, अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्या है हमारे पास, रिंग टोपोलॉजी। रिंग टोपोलॉजी के अंदर नाम है रिंग, तो जो आपकी स्टेशंस कनेक्टेड है कंप्यूटर्स, वो किसके अंदर होंगे, आपके रिंग के अंदर कनेक्टेड होंगे। ओके, और यहाँ पे एक मैकेनिज्म चलता है, उसे हम बोलते हैं टोकन मैकेनिज्म। जिसके पास टोकन होगा वो स्टेशन आपके डेटा भेज सकता है आपके इस सिस्टम के अंदर। ठीक है, ए के पास टोकन है तो अब ए क्या कर सकता है, डेटा भेज सकता है। ठीक है, बी के पास टोकन है तो बी डेटा भेज सकता है। ओके, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कुछ इंपॉर्टेंट चीजें रिंग टोपोलॉजी के अंदर। रिंग टोपोलॉजी में प्रत्येक नोड दो डिवाइस से कनेक्ट रहती है। ये एक ये क्वेश्चन आता है सीधा सीधा। डेडिकेटेड लिंक से कनेक्टेड रहता है। डेडिकेटेड मतलब इन दोनों के बीच में जो लाइन है ये दोनों पूरी यूटिलाइज कर रहे हैं। ओके, डेटा फ्लो यूनिडायरेक्शनल होता है, एक ही डायरेक्शन के अंदर होता है। वेरी इंपॉर्टेंट, ये जो डेटा ट्रांसमिट होगा वो एक ही डायरेक्शन में होगा, या तो क्लॉकवाइज होगा या एंटी क्लॉकवाइज होगा। ओके, डेटा एक ही दिशा में ट्रांसमिट होता है। यह टोकन पासिंग टेक्नोलॉजी पर वर्क करता है। ठीक है, किस पे वर्क करता है, टोकन पासिंग टेक्नोलॉजी के ऊपर वर्क करता है डेटा फ्रेम। फिर देखिए पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन का यूज किया जाता है किसके अंदर, रिंग टोपोलॉजी के अंदर। किसका यूज किया जाता है, पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन का। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे नंबर ऑफ केबल रिक्वायर्ड। अब यहाँ पे कितनी केबल की जरूरत पड़ेगी, एन केबल की। देखिए बच्चों डायग्राम ध्यान में रखिए, मैंने बस टोपोलॉजी बता दिया है, इसका मतलब वहां से आप सारी चीजों का अंदाजा लगा सकते हैं। यहाँ पे देखिए स्टेशन कितने, एक दो तीन चार, तो अब बताओ मेरे को कितनी केबल चाहिए, एक दो तीन और चार। ठीक है, तो एन स्टेशन है तो एन केबल की आवश्यकता पड़ेगी। Number of IO port at each point, अब यहाँ पे कितने आईओ पोर्ट की जरूरत पड़ेगी, यहाँ पे बना देता हूँ वापस। अब यहाँ पे देखिए डिवाइस कनेक्टेड है तो एक पोर्ट ये, एक पोर्ट है, ये डिवाइसेस कनेक्टेड है तो एक पोर्ट है, एक पोर्ट है, मतलब इस डिवाइस पे कितने पोर्ट की जरूरत पड़ेगी, दो पोर्ट की पड़ेगी। तो अगर एन डिवाइस है तो कितने पोर्ट की जरूरत पड़ेगी, टू स्टार एन। ठीक है बच्चों, रिलायबिलिटी क्या रिलायबल है, नहीं है। अगर केबल के अंदर कोई फॉल्ट आ गया या किसी कारण से अगर स्टेशन डाउन हो गया तो नेक्स्ट जो भी स्टेशन है वहां पे डेटा नहीं जा सकता, क्योंकि ये यूनिडायरेक्शनल है। सिक्योरिटी की बात करूँ, क्या सिक्योर है, नहीं है भाई। यहाँ पे ए है और ये सी है, ये बी है। अभी ए डेटा सी को भेजना चाहता है तो बी भाई साहब तो पढ़ेंगे ही, क्योंकि बीच में इस तरीके से डेटा ट्रैवल होगा। ये कॉस्ट चीप है, इसमें कोलिजन नहीं होता, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे ध्यान रखना। रिंग टोपोलॉजी के अंदर कोलिजन नहीं होता है, क्योंकि जिसके हाथ में टोकन होगा, जिसके पास टोकन होगा वो ही डेटा आपके सेंड कर पाएगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हम यहाँ पे स्टार या हब टोपोलॉजी। अगर हम बात करें बच्चों, स्टार टोपोलॉजी इस तरह से बनेगी आपकी, है ना, बीच के अंदर आपके हब या स्विच रहेगा और यहाँ से आपके कनेक्शंस निकल रहे होंगे और जो कंप्यूटर आपके बच्चों यहाँ पे क्या होंगे, कनेक्टेड होंगे। ओके, स्टार टोपोलॉजी में प्रत्येक नोड सेंट्रल नोड से कनेक्ट होता है, ठीक है सर, सेंट्रल नोड से कनेक्टेड है, ये है central node. Point to point topology होती है, ये पॉइंट टू पॉइंट टोपोलॉजी। सिर्फ बस टोपोलॉजी मल्टी पॉइंट होती है, बाकी सारी टोपोलॉजी बच्चों आपकी कौन सी होती है, point to point. Number of cable required, कितने केबल की जरूरत होती है बताओ मेरे को, एक दो तीन चार पाँच। स्टेशन कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच, मतलब एन स्टेशन है तो एन केबल की मुझे जरूरत पड़ेगी। Number of IO port on each device, हर एक डिवाइस के ऊपर कितने आईओ पोर्ट की आवश्यकता है, भाई इसको कनेक्ट करने के लिए मुझे एक ही तो पोर्ट चाहिए, तो अगर तो हर एक डिवाइस के ऊपर कितने पोर्ट की आवश्यकता है, एक। अगर एन डिवाइस है तो कितने की जरूरत पड़ेगी, एन पड़ेगी, वन स्टार एन, ठीक है। क्या रिलायबल है? हाँ है, पहले की तरह नहीं, बिल्कुल ही है। If central node get down, पर रिलायबल है, बिल्कुल है, कोई बात नहीं, कम है। क्यों है, देखिए यहाँ पे, अब जैसे देखिए यहाँ पे किसी कारण से आपको डेटा भेजना है यहाँ पे फाइव को, अगर सेंट्रल नोड अगर डाउन नहीं होता है तो हम यहाँ से इसको डेटा आराम से भेज सकते हैं, ठीक है। क्या ये सिक्योर है? सिक्योर के केस में बच्चों यहाँ आपको ध्यान रखना है कि हब है या स्विच है। अगर हब है तो स्विच, सॉरी हब है तो सिक्योर नहीं है, क्योंकि हब की क्या प्रॉपर्टी होती है आगे चल के हम देखने वाले हैं कि हब का क्या काम है। जैसे इस इंटरफेस से डेटा आया, जैसे वन कोमा फोर मतलब वन डेटा भेजना चाह रहा है फोर डिवाइस को, तो हब क्या करेगा, सारी दिशाओं के अंदर डेटा भेज सकता है। तो हम चाहते थे कि भाई मेरा जो मैसेज है सीक्रेट है फोर्थ डिवाइस ही पढ़े, पर सभी जने पढ़ रहे हैं, इसका मतलब सिक्योर बच्चों नहीं है। पर अगर स्विच की बात करूं तो स्विच यहाँ पे सिक्योर रहेगा, क्योंकि स्विच हमेशा जिसके जो जिस आपने जो रिसीवर का जो एड्रेस दे रखा है उसी के पास से डेटा भेजता है, बाकी दूसरी जगह वो डेटा नहीं भेजता है। ओके, तो आपको डिपेंड अपॉन सिचुएशन है। कॉस्ट इसकी हाई रहती है, कोलिजन हब में होने के चांसेस बहुत ज़्यादा, ओबीसी बात है सबके पास डेटा भेजेगा, स्विच के अंदर कोलिजन होने के चांसेस न के बराबर है। कोलिजन क्या होता है, डेटा का डेटा के साथ टकराना भी हमने बात की थी। कोलिजन डोमेन प्लेस और एरिया जहाँ पर कोलिजन होता है, ठीक है। भाई एक तो डेटा से आपका डेटा टकरा रहा है और जिस जगह टकरा रहा है वो क्या कहलाएगा आपका कोलिजन डोमेन। चलिए नेक्स्ट देखिए, hub is not a collision domain separator और स्विच इज, इसको आप याद कर लीजिए क्योंकि इसको आ, समझाने के लिए तो मुझे डिटेल में जाना पड़ेगा। Hub is not a collision domain separator और switch is a collision domain separator. फिर देखिए यहाँ पे ट्विस्टेड पेयर केबल इसका एग्जाम्पल है। ओके, नेक्स्ट टोपोलॉजी देखिए कौन सी हमारे पास, मेश टोपोलॉजी। ओके, तो मेश टोपोलॉजी के अंदर क्या होता है, देखिए इस टोपोलॉजी में एक स्टेशन दूसरे स्टेशन से डायरेक्टली कनेक्टेड रहता है, एक स्टेशन दूसरे स्टेशन से डायरेक्टली कनेक्टेड रहता है, एक स्टेशन दूसरे स्टेशन से डायरेक्टली कनेक्टेड रहता है, ठीक है। डेटा फ्लो बाई डायरेक्शनल, दोनों दिशाओं के अंदर डेटा फ्लो हो सकता है, इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन है, पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन है, पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन है, पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन है। नंबर ऑफ केबल रिक्वायर, यहाँ पे कितने केबल की जरूरत पड़ेगी, N into N minus one by two. तो एग्जाम के अंदर कई बार डायरेक्ट ये फॉर्मूले बेस पे भी आ जाता है, ये फॉर्मूला भी आ जाता है, और कई बार इस तरह का क्वेश्चन आता है कि आपको पाँच स्टेशन दे रखे हैं और अगर आपको मेश टोपोलॉजी की यूज़ करना है तो बताओ कितने केबल की जरूरत पड़ेगी। ठीक है बच्चों, तो उस केस के अंदर आप इस फॉर्मूले के अंदर एन की जगह वैल्यू रख दोगे, पाँच इंटू पाँच माइनस एक बटा दो, पाँच इंटू चार बटा दो, क्या आ जाएगा आंसर दस। अगर यहाँ पे चार होता तो आंसर क्या आ जाता, चार इंटू तीन बटा दो, क्या आ जाएगा आंसर छः। ठीक है, अब यहाँ पे और क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, number of IO port on each device, प्रत्येक डिवाइस के ऊपर आईओ पोर्ट की कितनी जरूरत पड़ेगी। आ जाइए इस डिवाइस के ऊपर आ जाइए, और यहाँ पे देखिए स्टेशन कितने, एक दो तीन चार, टोटल कितने चार, तो यहाँ पे पोर्ट की कितनी जरूरत पड़ेगी, एक, देखिए यहाँ पे एक इस केबल पे दो और इस केबल पे तीन, तो देखिए चार डिवाइस है तो तीन पोर्ट की जरूरत पड़ेगी। तो एन स्टेशन है तो कितनी जरूरत पड़ेगी, एन माइनस वन, एक कम, ठीक है, क्योंकि ये तो खुद डिवाइस है। Number of port on all devices, तो एक डिवाइस पे एन माइनस वन पोर्ट की जरूरत है तो सभी पे क्या हो जाएगी, N into N minus one. ठीक है, चलिए रिलायबिलिटी की बात करो तो क्या ये रिलायबल है क्या, मतलब अगर मैं मैसेज भेजूँ तो इतनी एश्योरिटी है कि हाँ मैसेज पहुंचेगा, मतलब ये अभी तक जो भी हमने टोपोलॉजी उसके अंदर से हाँ है, क्योंकि भाई मैसेज जाने का इसके पास एक ही रास्ता नहीं है, इसके अलावा भी टोटल तीन, मतलब एन माइनस वन इसके पास रास्ते होंगे। अगर चार स्टेशन है तो तीन रास्ते होंगे, पाँच स्टेशन है तो चार रास्ते होंगे हर एक स्टेशन के पास। ठीक है, इसलिए इसकी रिलायबिलिटी हाई रहती है। सिक्योरिटी हाई रहती है क्योंकि ये डेडिकेटेड लिंक का यूज़ करेगा, पॉइंट टू पॉइंट लिंक का यूज़ करेगा। कॉस्ट हाई रहेगी भाई, ज़्यादा केबल्स बढ़ेगी तो कॉस्ट हाई रहेगी। कोलिजन न के बराबर चांसेस है, ओके, क्योंकि ये पॉइंट टू पॉइंट इसका यूज़ कर रहा है लाइन का। नेक्स्ट देखिए ट्री टोपोलॉजी। अब बच्चों देखिए ट्री टोपोलॉजी, यहाँ पे ट्री टोपोलॉजी और हाइब्रिड टोपोलॉजी के अंदर कहीं कहीं एग्जाम के अंदर कुछ अलग क्वेश्चन दिए हुए, कहीं कहीं अलग दिए हुए, तो जो निचोड़ निकल के आया मैं आपके लिए लेके आया हूँ। ट्री टोपोलॉजी आप स्टार प्लस बस टोपोलॉजी को ट्री टोपोलॉजी बोल सकते हैं। वही अगर आपके हाइब्रिड टोपोलॉजी आए तो आप ring plus bus plus mesh topology को आप हाइब्रिड हाइब्रिड बोलेगा। ठीक है, ट्री टोपोलॉजी के अंदर star topology plus bus topology क्या कहलाएगी आपकी ट्री टोपोलॉजी। ये हो गया आपकी बस टोपोलॉजी, और यहाँ से ये स्टेशन कनेक्टेड, ये कनेक्टेड, ये कनेक्टेड, और यहाँ पे देखिए फिर ये क्या हो गई स्टार टोपोलॉजी, स्टार टोपोलॉजी और स्टार टोपोलॉजी। ओके, तो ये टोपोलॉजी कौन सी हो गई आपकी ट्री टोपोलॉजी हो गई, सॉरी। फिर देखिए यहाँ पे हाइब्रिड, बच्चों देखिए हाइब्रिड टोपोलॉजी के अंदर क्या होगा, ring plus bus plus mesh. देखिए यहाँ पे ये हो गई आपकी रिंग टोपोलॉजी, ओके, ये हो गई आपकी बस टोपोलॉजी, ठीक है, और यहाँ पे ये हो गई आपकी मेश टोपोलॉजी। तो ring plus bus plus mesh को हम क्या बोलेंगे, हाइब्रिड टोपोलॉजी। तो हमने टाइप ऑफ टोपोलॉजी पढ़ ली, कौन कौन सी पढ़ी देखिए, बस, रिंग, स्टार, हब, मेश और ट्री टोपोलॉजी। मोस्टली सिक्योरिटी के पर्पज से मेश टोपोलॉजी यूज की जाती है, पर अगर ऑफिसेस के अंदर अगर आप देखोगे तो आपको स्टार टोपोलॉजी के अंदर मोस्टली टोपोलॉजी देखने को मिलेगी। ठीक है बच्चों, अब ये तो हमने टोपोलॉजी देखी थी वो बच्चों, फिजिकल टोपोलॉजी थी। यहाँ पे देखिए टोपोलॉजी आपके दो तरह की है, फिजिकल टोपोलॉजी और लॉजिकल टोपोलॉजी। फिजिकल टोपोलॉजी मतलब वर्क एट फिजिकल लेयर, मतलब बच्चों लेयर वन पे। लॉजिकल टोपोलॉजी क्या होगी, जो थर्ड लेयर के ऊपर काम करेगा। तो ये अभी हमने देखी कौन सी देखी, फिजिकल टोपोलॉजी। और टोपोलॉजी भी होती है, वो होती है आपकी लॉजिकल टोपोलॉजी। ओके, चलिए अब देखिए बच्चों, मेरे ख्याल से आपका क्विक रिवाइज हो रहा होगा। अगर आप ये सोच रहे हैं कि सर फास्ट है, तो चूंकि ये मैराथन क्लास है और ऑब्वियस सी बात है मैराथन क्लास के अंदर जो भी आपके पढ़ रखा होता है उसका क्विक रिवीजन होता है, तो आप सोच लीजिए आपका क्विक रिकैप हो रहा है। मुझे नहीं लगता है इसको पढ़ने के बाद आपको कोई भी पॉइंट आपके मिस होने वाला है। ठीक है, अब हम बात करें यहाँ पे लेयर्स की, ओ एस आई लेयर की बात करें तो यहाँ पे देखिए बच्चों, अगर आपको डिवाइसेस के बीच में डेटा भेजना है, कम्युनिकेशन करना है, तो कुछ फंक्शंस को फॉलो करना जरूरी है। ऑब्वियसली देखो हर फील्ड में कुछ रूल्स रहते हैं, आपको रूल्स फॉलो करने का, सिस्टम के अंडर रहना है तो रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे। ठीक है, सिस्टम में रहना है तो रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे। ओके, तो देखिए यहाँ पे फंक्शन दो तरह के हैं, मैंडेटरी और ऑप्शनल। यहाँ पे कुछ रूल्स थे तो उनको दो तरह से डिवाइड किया गया है, मैंडेटरी और ऑप्शनल के अंदर। मैंडेटरी देखिए कौन से है, error control, flow control, access control, multiplexing, demultiplexing और एड्रेसिंग। वहीं ऑप्शनल की अगर हम बात करें तो एनक्रिप्शन, डिक्रिप्शन, चेक पॉइंटिंग और राउटिंग। यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, देखिए यहाँ पे राउटिंग जो है आपका ऑप्शनल है। अगर आपने अच्छी तरीके से पढ़ रखा है Computer Network तो आपको पता होना चाहिए कि राउटिंग आपका ऑप्शनल फंक्शन है, जरूरी नहीं कि हर एक राउटर राउटिंग करे, it is not a mandatory function. तो सर अगर राउटिंग नहीं करेगा तो फिर राउटर का क्या मतलब रहेगा, वो फ्लडिंग यूज कर सकता है। ठीक है, तो राउटर का मैंडेटरी फंक्शन फ्लडिंग है, राउटिंग नहीं है, पर राउटिंग हम यूज करते हैं, ये आपका ध्यान रखना है ना। राउटिंग इज ऑप्शनल. इसके अलावा चेक पॉइंटिंग, एनक्रिप्शन, डिक्रिप्शन, फिर मैंडेटरी के अंदर error control, flow control, access control, multiplexing, demultiplexing और एड्रेसिंग। चलिए अब वन बाय वन करके हम जब हम लेयर्स पढ़ेंगे तब इन सब के बारे में आपके पास आ जाएगा, चिंता तनिक भी ना करें। ऐसे करके हमारे पास सत्तर फंक्शन हैं जिनको कैटेगराइज किया गया। इन फंक्शन को इम्प्लीमेंट करने के लिए बहुत सारे मॉडल्स को प्रपोज हुए थे। ओके, तो कौन कौन से मॉडल देखिए, I S O, S I, T C P I P, A T M, X point two five, ऐसे करके बहुत सारे मॉडल है। पर हमें जो पढ़ना है वो I S O, S I है और टी सी पी आई के बारे में, टी सी पी I P के बारे में हमें थोड़ा देखना है कि इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है। ठीक है बच्चों, चलिए देखिए यहाँ पे अब ओ एस आई मॉडल को हम क्या क्या बोलते हैं, इसको हम रेफरेंस मॉडल भी बोलते हैं। ठीक है, फुल फॉर्म क्या है ओ एस आई की, ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। इसको थ्योरेटिकल मॉडल भी बोलते हैं और लॉजिकल और कंसेप्चुअल मॉडल भी बोलते हैं। तो टर्म्स आपको ध्यान रखनी है, terms is very important, keywords को कैच करो, कीवर्ड्स को। ठीक है, <clears throat> यह सेवन लेयर का नेटवर्क आर्किटेक्चर मॉडल है। कितने लेयर का है? सात लेयर। कितना है? सात। ठीक है। इसे 1984 में आईएसओ इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन, देखिए फुल फॉर्म आपको बच्चों जहां भी देखिए फटाफट से चिपका डालिए, रट लीजिए आप, है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा डेवलप किया गया है। किसे? आईएसओ को। प्रपोज बाय, किसने प्रपोज किया इसने? चार्ल्स बेचमैन। प्रपोज किसने किया? चार्ल्स बेचमैन ने इसको प्रपोज किया था। किसे? ओएसआई मॉडल को। OSI is a set of protocol that allows on any two system to communicate without requiring changes to the logic of the underlying hardware and software. पर अगर आपको दो सिस्टम को आपस में बातचीत करनी है तो आप OSI layer का यूज़ कीजिए। अगर आप इसका यूज़ करते हो तो नहीं आपको हार्डवेयर के अंदर कुछ चेंज करने की जरूरत है, ना ही सिस्टम के सॉफ्टवेयर के अंदर कुछ चेंज करने की आपको आवश्यकता है। ठीक है, अब देखिए इसको याद कैसे रहेंगे। आपकी ये सात लेयर है, physical layer, data link layer, network layer, transport layer, session layer, presentation layer, application layer. First layer हमेशा फिजिकल लेयर, ये second, network layer third, transport layer fourth, session layer fifth, presentation layer six और एप्लीकेशन लेयर होगी बच्चों आपकी सेवन्थ। याद कैसे रखोगे? आज देखिए अलग अलग जगह अलग अलग तरह से याद कर रखा है मेरा, मैं बताता हूँ। आज फिर से टेस्ट नहीं देना पड़ेगा, आज फिर से टेस्ट नहीं देना पड़ेगा। या आपके प्यारे सचिन तेंदुलकर ने दूध पिया, आपके प्यारे सचिन तेंदुलकर ने दूध पिया। तो ये दो आपके पास है और मैं जो याद कर रहा हूँ आपको टॉप टू बॉटम करवा रहा हूँ। बहुत सारी जगह आपको बॉटम टू टॉप भी याद करेंगे, जैसा भी अच्छा है वैसे याद कर सकते हैं। पर ध्यान रखना फर्स्ट लेयर फिजिकल लेयर होगी और लास्ट लेयर एप्लीकेशन लेयर होगी। ओके, अब यहाँ से देखिए ये जो आपको पोर्शन दिख रहा है ना बच्चों, यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन फंसता है। कैसे? देखिए यहाँ पे <clears throat> अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो देखिए वन टू और थ्री, यहाँ पे देखिए एक दो, सबसे नीचे वाली लेयर को हम प्योर हार्डवेयर लेयर बोलेंगे, एक तो ये ध्यान रखना। फिर वन टू थ्री को हम क्या बोलेंगे, हार्डवेयर लेयर और नेटवर्क सपोर्ट लेयर। ये ये जो टर्म्स है ना, जो कीवर्ड्स जो बता रखे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर सीधे यही आते हैं। तो physical layer, data link layer और नेटवर्क लेयर को हार्डवेयर लेयर भी बोलते हैं और नेटवर्क लेयर भी बोलते हैं। फोर्थ लेयर ट्रांसपोर्ट लेयर को हम हार्ट ऑफ ओएसआई बोलते हैं। सेशन लेयर, प्रेजेंटेशन लेयर और एप्लीकेशन लेयर को सॉफ्टवेयर लेयर और यूजर सपोर्ट लेयर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सॉफ्टवेयर लेयर और यूजर सपोर्ट लेयर बोलते हैं। ठीक है, फिर देखिए यहाँ पे ऊपर की जो टॉप तीन लेयर उन्हें हम अपर लेयर बोलते हैं और नीचे की जो बॉटम तीन लेयर उनको हम लोअर लेयर बोलते हैं। इसको अपर लेयर बोलते हैं और लोअर लेयर बोलते हैं। और ये बीच वाली कौन सी हो गई आपकी मिडल लेयर। <clears throat> फिर देखिए यहाँ पे आ, ये physical layer, data link layer, network layer, ये क्या कहलाती है आपकी मीडिया लेयर। और transport layer, session layer, presentation layer और एप्लीकेशन लेयर क्या कहलाती है आपकी होस्ट लेयर कहलाती है। तो देखिए ये आप याद कर लीजिए अच्छी तरीके से। होस्ट लेयर ऊपर की तीन कहलाती है, मीडिया लेयर नीचे की चार कहलाती है। लोअर लेयर नीचे वाले को बोलेंगे, अपर लेयर ऊपर वाले को बोलेंगे, मिडल लेयर किसे बोलेंगे बच्चों? ओ सॉरी ट्रांसपोर्ट लेयर को बोलेंगे। ओके, तो यहाँ से एग्जाम के अंदर आपके क्वेश्चन बैठता है कि भाई होस्ट लेयर कौन कौन सी है, तो ऑप्शन दे देते हैं application layer, presentation layer, transport layer, session layer, transport layer, network layer, network layer, इस तरह के से ऑप्शन दे देंगे। तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर पता होना जरूरी है। ओके, चलिए, और यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनता है, तो देखिए ये आपकी सात लेयर है। डेटा यूनिट क्या है एप्लीकेशन लेयर की, तो डेटा मैसेज, इसकी भी data message, data message. Transport layer की कौन सी है, सेगमेंट और डेटाग्राम। कौन सी बच्चों, सेगमेंट और डेटाग्राम। पैकेट्स नेटवर्क लेयर की, फ्रेम्स डेटा लिंक लेयर की, और बिट्स किसकी आपकी, फिजिकल लेयर की। <clears throat> अगर हम प्रोटोकॉल की बात करें तो देखिए यहाँ पे डेटा लिंक लेयर का प्रोटोकॉल कौन सा है, point to point protocol. Network layer के कौन कौन से, IP, ARP, RARP, ICMP, BGP, RIP, OSPF, IGMP, ये सारे के सारे प्रोटोकॉल किसमें आपके नेटवर्क लेयर के अंदर। ट्रांसपोर्ट लेयर की मैं बात करूं तो TCP, UDP, HTTP, TCP, UDP, HTTP। फिर एप्लीकेशन लेयर की बात करूं तो HTTP, SMTP, DNS, FTP, Telnet, POP, DHCP, SNMP, boot TP, IMAP, IRC और SSH, ये सारे आपके एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल है। ये कहीं ना कहीं एग्जाम के अंदर आपके आए हुए हैं, वो ही दिए हुए हैं, मैंने लिखे हैं प्रोटोकॉल जो आपके एग्जाम के अंदर आपको मोस्टली देखने को मिलेंगे। ठीक है बच्चों, मोस्टली जनरली आते हैं। ओके, तो ये क्या है आपके प्रोटोकॉल्स। तो <clears throat> तो देखिए OSI layer के अंदर अभी तक अगर आपने ये अच्छे से याद कर लिया और अगर ये अच्छे से याद कर लिया तो बहुत सारे क्वेश्चन आपके वैसे ही होने वाले हैं। ठीक है, और इसके अलावा इसके अंदर शायद मैं मैंने वो लिखा नहीं है ना, नेटवर्किंग डिवाइसेस। ओके, कौन सी लेयर पे कौन सी डिवाइस काम करती है वो ये रहा आगे, है ना। देखिए यहाँ पे नेटवर्किंग डिवाइस की अगर मैं बात करूँ तो फिजिकल लेयर पे रिपीटर और हब वर्क करता है, और डेटा लिंक लेयर पे स्विच और ब्रिज, और नेटवर्क लेयर पे राउटर वर्क करता है। और अगर मैं बात करूँ गेटवे की तो सारी लेयर के ऊपर वर्क करता है। ठीक है बच्चों, फिजिकल लेयर के ऊपर repeater, hub, data link layer के ऊपर स्विच, ब्रिज, और नेटवर्क लेयर के ऊपर आपका राउटर वर्क करता है। चलिए अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि फंक्शंस, ये आपको बहुत अच्छे से याद करने हैं। ठीक है, <clears throat> वैसे आईए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट तो है कि आजकल <laughs> कोई एजेंसी कहीं से भी क्वेश्चन पूछ लेती है। ठीक है, तो फंक्शन देखिए सबसे पहले अगर आप बोले तो हम यहीं से चलते हैं फिजिकल लेयर से। फिजिकल लेयर देखिए बिट सिंक्रोनाइजेशन का काम करती है। बिट सिंक्रोनाइजेशन ये दो तरीके से कर सकती है, मैनचेस्टर एनकोडिंग से और डिफरेंशियल मैनचेस्टर एनकोडिंग से। ठीक है, बिट सिंक्रोनाइजेशन मैनचेस्टर एनकोडिंग से और डिफरेंशियल मैनचेस्टर एनकोडिंग से। बिट रेट कंट्रोल करती है, तो टोपोलॉजी डिजाइन करती है और ट्रांसमिशन मोड्स, ये सारे किसके फंक्शन है, फिजिकल लेयर के।
डाटा लिंक लेयर का flow control, error control, access control, framing, flow control, error control, access control, framing और फिजिकल एड्रेसिंग, जिसमें क्या है आपका MAC address. Node to node, hop to hop, delivery of packet किसका काम है? Data link layer. Node to node, hop to hop, delivery of frame किसका काम है? डेटा लिंक लेयर का। अब हम आ जाते हैं नेटवर्क लेयर के ऊपर, जिसका काम क्या? राउटिंग करना, मेन पैकेट को राउट करना। लॉजिकल एड्रेसिंग, इसके अंदर हम आईपी एड्रेस का यूज करते हैं। स्विचिंग करना, पैकेट को कहाँ भेजना है, कौन से लिंक पे भेजना है। फ्रेगमेंटेशन, पैकेट को बांटना। ट्रैफिक शेपिंग भी, अगर आप बहुत ज़्यादा पैकेट आ रहे हैं तो उसको शेप में ट्रैफिक शेपिंग के थ्रू उसको प्रॉपर कंटिन्यूस वे के अंदर लाना। जो दो तरह के आपके टोकन बकेट और लीकी बकेट, ठीक है। नेक्स्ट देखिए host to host, machine to machine और source to source delivery of packet, ये किसका काम है आपका? नेटवर्क लेयर का। Host to host, machine to machine और source to source delivery of packet किसका है आपके? नेटवर्क लेयर का। ओके, अब देखिए यहाँ पे ट्रांसपोर्ट लेयर की अगर मैं बात करूँ तो मल्टीप्लेक्सिंग, डीमल्टीप्लेक्सिंग, ठीक है, flow control, error control, segmentation, encapsulation, decapsulation, congestion control policies, end to end, port to port और process to process delivery packet का काम है आपके ट्रांसपोर्ट लेयर का। तो सब आगे हम लेयर पढ़ेंगे, एक एक चीज आपको समझ में आ जाएगी। सेशन लेयर देखिए, session establishment, synchronization, check pointing, token management, authentication, authorization, dialog control, simplex हो, हाफ डुप्लेक्स हो, फुल डुप्लेक्स हो, ये किसका काम है आपके सेशन लेयर का। नेक्स्ट देखिए आप प्रेजेंटेशन लेयर के अंदर encryption, decryption, code translation, encoding करना, डिकोडिंग करना, कंप्रेशन और डीकम्प्रेशन, ये किसका काम है आपके प्रेजेंटेशन लेयर के अंदर। तो यहाँ पे एक चीज आप ध्यान रखना, ये कोड ट्रांसलेशन भी नाम आपको ध्यान रखना है और एनकोडिंग डिकोडिंग भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, जिसके अंदर आस्की को एबीसीडी या और कोई भी फॉर्मेट दे रखा है उसके अंदर कन्वर्ट करना, ठीक है बच्चों। हम्म देखिए यहाँ पे हम्म एप्लीकेशन लेयर की अगर मैं बात करूं तो एप्लीकेशन रिलेटेड सर्विसेज जैसे मेल भेजना, ईमेलिंग करना, सर्फिंग करना, ये किसका काम है आपके एप्लीकेशन लेयर का। ओके, तो देखिए फंक्शन से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है बच्चों वो मैंने आपको पढ़ा दिए हैं। आगे चल के हम देखने वाले हैं कि इन सब का क्या क्या मतलब है। पर अगर यहाँ तक भी अगर आपने पढ़ा है इस ओ एस आई लेयर के अंदर जो मैं अभी तक ये पढ़ा है ना नेटवर्क डिवाइसेस, अगर ये कर लिया है तो भी आईए एग्जाम के लिए मोर देन इनफ है, ठीक है, क्योंकि यही चीज़ें हम डिटेल के अंदर अब हम आगे चल के इसके अंदर पढ़ने वाले I S O S I layer के अंदर। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिए आप, अब हम मैं अगर टीसीपी आईपी की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे बच्चों देखिए तो टीसीपी आईपी के अंदर टेन एंड वन के अंदर आपके चार लेयर दे रखी है, फ्रोजन के अंदर आपके पांच लेयर दे रखी है। तो ये ऑप्शन डिपेंडेंट है, अगर ऑप्शन के अंदर आपको चार और पांच दोनों दे रखा है तो आपको चार लेना है, और अगर आपको चार नहीं दे रखा है तो आपको पांच लेना है, ठीक है। ये ऑप्शन डिपेंडेंट आंसर है। तो देखिए यहाँ पे अगर मैं टेन एंड बम की बात करूँ तो लेयर वन लेयर टू क्या है आपकी नेटवर्क एक्सेस लेयर। कौन सी बच्चों? Network access layer. Layer three क्या है? इंटरनेट। लेयर फोर क्या है? Transport layer. Layer five, layer six और लेयर सेवन कौन सी है आपकी एप्लीकेशन लेयर। और अगर मैं फ्रोजन की बात करूं तो फर्स्ट लेयर फिजिकल है, second layer data link layer है, थर्ड लेयर आपकी इंटरनेट लेयर है, फोर्थ लेयर ट्रांसपोर्ट लेयर ही है, और ऊपर की तीन है आपकी एप्लीकेशन लेयर, ठीक है। तो मेनली जो चेंजेस है वो यहाँ पे है, नीचे की दो लेयर के ऊपर, यहाँ पे दोनों अलग अलग है और इसको हम क्या बोलेंगे? नेटवर्क एक्सेस लेयर, ठीक है। तो नाम को आपको स्पेशली ध्यान रखना है, नेटवर्क एक्सेस लेयर इसे मत मत देखना कि भाई नेटवर्क है तो ये थर्ड वाली लेयर हो जाएगी, नहीं, इसको बोलते हैं इंटरनेट लेयर, इंटरनेट लेयर, ठीक है बच्चों। ओके, तो अभी तक हमने क्या पढ़ा इसके अंदर, इस शीट के अंदर, तो हमने फंक्शंस के बारे में देखा और ओएसआई मॉडल के बारे में पढ़ लिया, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट थे हमने देख लिए वो इसको और क्या क्या कहा जाता है। इसके अलावा हमने प्रोटोकॉल्स देख लिए, फंक्शंस देख लिए, नेटवर्किंग डिवाइसेस देख लिए और टीसीपी आईपी लेयर के बारे में हमने यहाँ पे क्या कर ली, बात कर ली। ओके, नेटवर्किंग डिवाइसेस, तो देखिए हम नेटवर्किंग डिवाइसेस की बात कर ही रहे थे, तो नेटवर्किंग डिवाइसेस हमारे पास अलग अलग तरीके की है। तो हम क्या करेंगे बच्चों, वन बाय वन हम इसको देखने वाले हैं। ओके, तो देखिए सबसे पहले कौन सी है हमारे पास, रिपीटर। जैसे नाम से आपको पता चल रहा होगा कि रिपीटर का काम क्या है। जैसे हमने देख रखा है कि रिपीटर का काम क्या है, जो भी आपका वीक अगर सिग्नल है तो उसको क्या कर देगा, रिपीट करेगा, उसको क्या कर देगा, एम्पलीफाई कर देगा और उस सिग्नल को उसकी ओरिजिनल स्ट्रेंथ तक लाके वापस भेज देगा। ये किसका काम है, आपका रिपीटर का है। रिपीटर एक तरह का एम्पलीफायर ही है, पर एम्पलीफायर नहीं है, ये ध्यान रखना आप। अभी हम डिफरेंस समझेंगे। एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो सिग्नल रिसीव करती है, रीजनरेट करती है और फिर रीट्रांसमिट करती है। कौन? रिपीटर। इसे सिग्नल बूस्टर रीजनरेटिंग डिवाइस भी कहते हैं। किसे कहते हैं हम? रिपीटर को। ओके, तो देखिए जैसे ये लाइन हो गई, एक वायर हो गया, उसके बीच में हमने रिपीटर कनेक्ट कर दिया और दूसरे आपकी केबल हो गई। यह एक टू पोर्ट डिवाइस है, देखिए यहाँ पे टू पोर्ट डिवाइस है। यह फिजिकल लेयर के ऊपर वर्क करती है। ओके, ये पैकेट फॉरवर्ड करती है। पैकेट फॉरवर्ड का मतलब अगर ये रिपीटर है आपका ये और कोई भी पैकेट आया तो उसको एज it is क्या कर देगी, आगे फॉरवर्ड कर देगी। क्या पैकेट फिल्टर करती है? नहीं, पैकेट को फिल्टर नहीं करती है, जो भी पैकेट आया उसको सीधा सीधा फॉरवर्ड कर देगी। Because it does not have software, क्योंकि इसके पास खुद का कोई दिमाग नहीं होता, इसके अंदर सॉफ्टवेयर नहीं होता, इसलिए रिपीटर पैकेट को फिल्टर नहीं करता है, ठीक है।
यह सेम टाइप के लेन सेगमेंट को कनेक्ट करता है। अगर आपका लेन सेगमेंट सेम टाइप का तो रिपीटर कनेक्ट करता है, जैसे ethernet ethernet, token ring token ring, तो वहां पे आपका क्या काम करेगा, रिपीटर। यह रीजनरेटर है, एम्पलीफायर नहीं है। ये इंपॉर्टेंट चीज है, आपको ध्यान रखना है। क्या ये रीजनरेटर है, एम्पलीफायर नहीं है। ये एक टाइप ऑफ एम्पलीफायर ही है, पर ये एम्पलीफायर की तरह काम नहीं करता। डिफरेंस देखिए, ये कोई सिग्नल है और आपने रिपीटर लगाया तो इसकी अगर ओरिजिनल स्ट्रेंथ एक्स है तो रिपीटर लगाने के बाद भी आपको एक्स मिलेगी। पर अगर यह इसकी ओरिजिनल स्ट्रेंथ एक्स है, आपने एम्पलीफायर लगाया तो एम्पलीफायर के बाद जरूरी नहीं कि जो सिग्नल आपको मिलेगा आउटपुट में वो एक्स तक ही रहेगा, वो टू एक्स भी हो सकता है, थ्री एक्स भी हो सकता है और बच्चों फोर एक्स भी हो सकता है। तो ये डिफरेंस है रिपीटर और एम्पलीफायर के अंदर। एग्जाम के अंदर ऐसा क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है बच्चों। चलिए अब हम नेक्स्ट बात करते हैं अभी सर हब क्या होता है। हब देखिए यहाँ पे, यह एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो सिग्नल रिसीव करता है तथा उसे सभी दिशाओं में फॉरवर्ड कर सकता है एक्सेप्ट इनकमिंग डायरेक्शन। ये भी सीधा इसी तरह से क्वेश्चन आता है। एक यह इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, मान लीजिए आपकी हब है, इधर से सिग्नल आ रहा है तो इस दिशा के अलावा बाकी जितनी भी दिशा बची है उन सभी के ऊपर यह कर देगा, सिग्नल को सेंड कर देगा। यहाँ देखिए ये हब है, यहाँ से सिग्नल आया तो इधर भी सेंड कर दिया, इधर भी सेंड किया, इधर भी सेंड कर दिया। जबकि ये जो मैसेज था पीसी थ्री का था, पर इसने पीसी टू को भी सेंड किया, पीसी वन को भी, फोर को भी सेंड किया। इन्होंने क्या कर दिया, फिर उसको डिस्कार्ड कर दिया और इस पीसी ने क्या कर दिया बच्चों, उसको एक्सेप्ट कर दिया। चलिए, यह एक प्योर हार्डवेयर डिवाइस है, इंपॉर्टेंट। यह एक मल्टी पॉइंट डिवाइस है, ओके। और यह फिजिकल लेयर के ऊपर कार्य करता है, हाफ डुप्लेक्स चैनल के ऊपर वर्क करता है, ध्यान रखना। और ये फिल्टरिंग का यूज नहीं करता है। और फिल्टर करता है कहाँ करता है, ये तो जो भी मैसेज आया उसको सभी जो स्टेशन है उनके ऊपर भेज देता है, ठीक है। इसलिए इसको इडियट बॉक्स भी बोलते हैं, है ना, किसको, हब को। हब अब देखिए बच्चों आपके दो तरह के होते हैं, एक्टिव हब और पैसिव हब। देखिए यहाँ पे एक्टिव हब कौन सा होगा, इसको इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत होगी, नीड इलेक्ट्रिसिटी। पैसिव हब को इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत नहीं होगी। रीजनरेट सिग्नल, एक्टिव हब आपका सिग्नल को रीजनरेट करेगा, जहाँ पे हब और रिपीटर दोनों की आपको जरूरत पड़ेगी, ओके। और पैसिव हब सिग्नल रीजनरेट नहीं करता है, it simply receive and forward. जो भी आपका सिग्नल आया इसको क्या कर देगा बच्चों, ये फॉरवर्ड कर देगा, ओके। तो आपको एक्टिव हब और पैसिव हब यहाँ पे ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, हम यहाँ पे ब्रिज की बात करते हैं। देखिए अब देखिए यहाँ पे देखिए ये हब है, दो हब को आपस में कनेक्ट करना है तो यहाँ पे इसने किसका यूज लिया, ब्रिज का यूज लिया। देखिए यहाँ पे, वैसे तो ब्रिज का यूज यहाँ पे आज के समय ऑब्सोलेट है, न के बराबर है ना। ये फर्स्ट फ्लोर पे बैठे हैं, ये सेकंड फ्लोर पे बैठे हैं, ओके। यह एक टू पोर्ट डिवाइस है, ये भी दो पोर्ट डिवाइस है। यह दो अलग अलग तरह की लेन को भी जोड़ सकता है, जैसे यहाँ इथरनेट है और यह टोकन रिंग या वाईफाई है, तो इनको आपस में जोड़ सकता है कौन, hub. Work on physical layer, data link layer, दो लेयर के ऊपर वर्क करती है। यह मैक एड्रेस का यूज करता है, ये इंपॉर्टेंट है। ब्रिज के अंदर ध्यान रखना, मैक एड्रेस का यूज करता है। मैक एड्रेस की फुल फॉर्म क्या है, मीडिया एक्सेस कंट्रोल। क्या है बच्चों, मीडिया एक्सेस कंट्रोल। और ये कितने बिट की होती है, 48 बिट की।
जिसे हम क्या बोल सकते हैं, सिक्स बाइट भी बोल सकते हैं। ओके, चलिए अब देखिए जब भी आपके फ्रेम ट्रांसमिट होगी तो देखिए यहाँ पे क्या रहेगा आपके पास मैसेज और ये रहेगी आपकी फ्रेम, और उसके अंदर इस तरीके से आपको फॉर्मेट मिलेगा फील्ड, और ये रहेगा उसके अंदर आपको मिलेगा सोर्स मैक एड्रेस और आपको भरना पड़ेगा डेस्टिनेशन मैक एड्रेस। ठीक है, जो भी फ्रेम है उसके अंदर मैसेज रहेगा, फिर उसको आपको सोर्स मैक एड्रेस भी भरना पड़ेगा और डेस्टिनेशन मैक एड्रेस भी बताना पड़ेगा। किस केस के अंदर, ब्रिज के ब्रिज पैकेट को फिल्टर करता है। जी हाँ, ये मैक एड्रेस को रीड कर सकता है, इसलिए ब्रिज पैकेट को फिल्टर करता है। अगर आ, कुल मिला के हब की तरह काम नहीं करेगा, ठीक है, सब दिशाओं में पैकेट भेजते हैं। क्या पैकेट फॉरवर्ड करता है? हाँ, फॉरवर्ड सभी करते हैं। क्या फ्लडिंग का यूज करता है? हाँ करता है ब्रिज। ओके, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे ब्रिज आपके दो तरह के बच्चों, स्टेटिक ब्रिज और डायनेमिक ब्रिज। डायनेमिक ब्रिज को हम लर्निंग ब्रिज भी बोलते हैं, ट्रांसपेरेंट ब्रिज भी बोलते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। ओके, स्टेटिक ब्रिज के अंदर क्या होता है, आपको टेबल मैनुअली बनानी पड़ेगी जिसमें मैक एड्रेस और पोर्ट एड्रेस आपको बताना पड़ेगा कि जो ए पोर्ट है, जैसे ए पोर्ट पे है एक और दो डिवाइस कनेक्टेड है, देखिए एक और दो कनेक्टेड है, और जो बी पोर्ट है वहाँ पे तीन और चार कनेक्टेड है। जबकि डायनेमिक ब्रिज के अंदर क्या होगा, ये फ्लडिंग का यूज करता है, जिससे इसको पता चल जाता है कि अच्छा ए जो पोर्ट है वहाँ पे वन कनेक्टेड है और टू कनेक्टेड है, जबकि बी पोर्ट है वहाँ पे तीन और चार कनेक्टेड है। ठीक है बच्चों, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, डायनामिक ब्रिज बोलते हैं। चलिए अब यहाँ पे बच्चों देखिए क्या एक प्रॉब्लम आती है, लूपिंग की प्रॉब्लम आती है। Looping problems in bridges, bridges के अंदर लूपिंग की प्रॉब्लम आती है और इसका सॉल्यूशन क्या है, स्पानिंग ट्री इसका सॉल्यूशन है। आप ये याद कर लीजिए, ब्रिज के अंदर अगर लूपिंग की प्रॉब्लम आई तो कौन सोल्व करता है, स्पानिंग ट्री, ध्यान रखना। ओके, नेक्स्ट देखिए स्विच। अब देखिए स्विच के अंदर हम्म, इसे एक्टिव हब, स्मार्ट हब या इंटेलिजेंट हब भी बोलते हैं किसे, स्विच को। ये एक मल्टी पोर्ट डिवाइस है, ध्यान रखना। और जैसे ये आपका स्विच हो गया और ये सारे आपस के अंदर कनेक्टेड है, ठीक है। Physical layer, data link layer दोनों के ऊपर काम करती है। और स्विच और हब में क्या डिफरेंस है, हब सभी दिशाओं के अंदर आपका डेटा भेज देता है, पर स्विच क्या करेगा, जिस डिवाइस के लिए डेटा भेजना है उसी को वो क्या करेगा, फॉरवर्ड करेगा। ठीक है, ये आठ, सोलह, चौबीस, अड़तालीस पोर्ट के स्विच हो सकते हैं। पैकेट को फिल्टर भी करती है, फॉरवर्ड भी करती है। ये हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों में उपलब्ध होती है। मैक एड्रेस का यूज करता है। ये एक कोलिजन डोमेन सेपरेटर है, कौन सा, स्विच। तो ये अगर है तो आपको याद रख लीजिए। Use store and forward mechanism का यूज करता है।
अब नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हमारे पास है राउटर। क्या है? राउटर। तो देखिए यहाँ पे है router. Router physical layer, data link layer, network layer तीनों के ऊपर वर्क करता है, ठीक है। मतलब अप टू नेटवर्क लेयर तक वर्क करता है। डेटा लिंक लेयर के अंदर कौन सा एड्रेस? मैक एड्रेस, और नेटवर्क लेयर के अंदर आईपी एड्रेस। देखिए यहाँ पे ये स्विच है और पीसीबी, पीसी, पीसीसी, पीसीबी और पीसीए, और ये कनेक्टेड किससे? राउटर से। और फिर स्विच, पीसीडी, पीसीई और पीसीएफ। ओके, देखिए यहाँ पे यह एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो दो सेम प्रोटोकॉल नेटवर्क को जोड़ता है। ये इंपॉर्टेंट है। ये क्या करता है? सेम प्रोटोकॉल को जोड़ता है। कौन सा? आपका राउटर। और ये क्या है बच्चों? आपकी एक मल्टी पोर्ट डिवाइस है। क्या है? मल्टी पोर्ट डिवाइस है। देखिए यहाँ पे सेम नेटवर्क का क्या मतलब हुआ, जैसे टीसीपी आईपी है, यहाँ भी टीसीपी आईपी है, तो ये इसको आपस में कनेक्ट कर देगा। यहाँ पे भी एटीएम है, एटीएम है। ओके, कौन? राउटर, और सेम प्रोटोकॉल का, ठीक है। देखिए जैसे यहाँ पे अलग नेटवर्क है, अलग नेटवर्क है और यहाँ पे राउटर है, तो physical layer, net, data link layer, network layer. अब यहाँ पे क्या करेगा, इसके प्रोटोकॉल का यूज करेगा और उसे क्या कर देगा बच्चों, फॉरवर्ड कर देगा। राउटर एक नेटवर्क डिवाइस है जो डेटा को रिसीव करता है, एनालाइज करता है तथा ट्रांसमिट करता है। रिसीव भी करेगा, एनालाइज भी करेगा और ट्रांसमिट भी करेगा। यू अब देखिए यहाँ पे आईपी एड्रेस कौन सा यूज करता है, ये बत्तीस बिट भी कर सकते हैं और एक सौ अट्ठाईस बिट भी कर सकता है। बत्तीस बिट मतलब चार बाइट का और एक सौ अट्ठाईस बिट मतलब सोलह बाइट का। ये है आपका I P V four का बत्तीस बिट, और I P V six कितने बिट का है, एक सौ अट्ठाईस बिट का, ठीक है। तो यहाँ तक मेरे ख्याल से आपको बिल्कुल समझ में आ रहा होगा, मुझे नहीं लगता है कि यहाँ तक आपको कोई डाउट होने वाला है, ठीक है। किसी को स्पीड फास्ट तो नहीं लग रही है? देखिए मैराथन क्लास है, मैं इतनी फास्ट कर रहा हूँ तो भी देखना कितने घंटे की बनती है। हाँ, अब नेक्स्ट चलते हैं हम यहाँ पे ब्राउटर। ब्राउटर से पहले यहाँ पे देखिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ दी गई है। हम्म फ्लडिंग का यूज राउटर द्वारा तब किया जाता है जब यह नहीं जान पाता कि पैकेट को किस डायरेक्शन में फॉरवर्ड करना है। ओके, फ्लडिंग वाला मैंने बताया था कि फ्लडिंग राउटर राउटिंग है वो ऑप्शनल फील्ड है, और जब राउटर को पता नहीं चलता कि पैकेट किस डायरेक्शन में भेजना है तो सभी दिशाओं में भेज देता है। डिसएडवांटेज क्या है, देखिए पैकेट लूपिंग की प्रॉब्लम आती है, पैकेट में फॉल इन इनफाइनाइट लूप। अब देखिए यहाँ पे अगर राउटर के अंदर पैकेट क्या हो सकता है आपका इनफाइनाइट लूप के अंदर जा सकता है, तो इसका सॉल्यूशन क्या है, टाइम टू लीव फील्ड। क्या है, टीटीएल, ये आपको याद करना है। ब्रिज के अंदर जब इनफाइनाइट लूप बन रहा था तो उसके अंदर क्या बताया था मैंने उसका सॉल्यूशन, हाँ, ब्रिज वाले केस के अंदर स्पानिंग ट्री, जबकि यहाँ पे क्या है, ये टीटीएल फील्ड यूज करेगा किसके अंदर, आईपीवी फोर हेडर के अंदर। ठीक है बच्चों, अब देखिए यहाँ पे टीटीएल फील्ड का क्या मतलब है। यहाँ पे देखिए जैसे ये बच्चों क्या है, आपके राउटर है। ओके, तो अब क्या हो गया, मान लीजिए किसी कारण से पैकेट यहाँ पे इस ये जो कनेक्शन है नेटवर्क का, यहाँ पे क्या हो गया, इन्फिनिट लूप में चक्कर काट रहा है। ओके, तो अब इसको सोल्व करने के लिए हम टीटीएल फील्ड का यूज़ करते हैं। तो हम क्या करते हैं, जब भी राउट पैकेट जाता है उससे पहले उसके ऊपर टीटीएल फील्ड सेट करते थे। जैसे देखिए मैंने सात कर रखा है, तो नेक्स्ट हॉप पे जैसे ही जाएगा छः हो जाएगा, नेक्स्ट राउटर पे जाएगा पाँच चार तीन दो एक। अब क्या होगा, नेक्स्ट पे जाएगा, ये पड़ेगा कि इसका तो जीरो है, तो पैकेट को क्या कर देगा, यही ड्रॉप कर देगा। तो अब यहाँ पे देखिए इनफाइनाइट जो लूप की प्रॉब्लम थी वो यहाँ पे बच्चों क्या हो गई, सोल्व हो चुकी है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ध्यान रखनी है यहाँ पे। ओके, हम्म, ब्राउटर देखिए यहाँ पे ब्राउटर मतलब राउटर प्लस ब्रिज का अगर हम एक साथ यूज करते हैं तो वो क्या बन जाएगा, आपका ब्राउटर बन जाएगा। ओके, तो ये एक जनरली एक कंसेप्ट है। तो यहाँ पे जैसे एक नेटवर्क ए है और यहाँ पे नेटवर्क बी है, और उसके अंदर अगर हम राउटर और ब्रिज दोनों का एक साथ यूज करते हैं तो वो क्या हो जाएगा, आपका ब्राउटर बन जाएगा। तो यहाँ पे जैसे इंटरनेट है, और इंटरनेट हम किसके थ्रू कहते हैं, आईएसपी के थ्रू, और आईएसपी फिर किसे एक्सेस करेगा, डायरेक्ट आपके राउटर। तो यहाँ पे ब्राउटर दे रखा है, तो ब्राउटर के थ्रू यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे डिवाइस कौन सी है, गेटवे। देखिए गेटवे क्या है, यह एक प्रोटोकॉल कन्वर्टर है। ये लाइनें काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। ये एक प्रोटोकॉल कन्वर्टर है। यह टीसीपी आईपी की सभी पांच लेयर व ओ एस I I S O की सभी सात लेयर के ऊपर काम करता है। जितनी भी लेयर है, चाहे आप टीसीपी आईपी की माने या चाहे आप I S O S I की माने, सभी लेयर के ऊपर ये वर्क करता है। ओके, जैसे देखिए यहाँ पे, एक तो देखिए यहाँ पे ये गेटवे है, ये एक सर्वर है, सर्वर है, और यहाँ पे आपकी पीसी कनेक्टेड है। और यहाँ पे देखिए टीसीपी आईपी गेटवे और एटीएम। तो यहाँ पे एक चीज़ देखोगे कि अलग-अलग इसका यूज़ कर रहे हैं इंटरनेट का। यहाँ पे देखो प्रोटोकॉल्स का टीसीपी आईपी और यहाँ पे एटीएम अलग-अलग मॉडल का यूज़ कर रहे हैं। ओके, तो जब भी अलग अगर प्रोटोकॉल्स का यूज़ करें तो वहाँ पे क्या आएगा, आपके गेटवे आएगा। ओके, तो देखिए यहाँ पे एक ही क्वेश्चन यहाँ पे बनता है, जैसे आपको एग्जाम में दे दिया जाएगा, मतलब खैर ये तो गेट लेवल का क्वेश्चन आया हुआ है। ये टीसीपी आईपी है, यहाँ पे एटीएम है और बीच में गेटवे दे दिया है। तो आपको ये पूछा जाता है कि बताइए कितनी बार एप्लीकेशन लेयर को ये जो पैकेट है उसने हिट किया है। ठीक है, ट्रांसपोर्ट लेयर को, नेटवर्क लेयर को, डेटा लिंक लेयर को और ये फिजिकल लेयर को। तो देखिए कैसे करेंगे, आपको physical layer, physical layer, data link layer, data link layer, network layer, network layer, transport layer, transport layer और एप्लीकेशन लेयर। और यहाँ से जैसे पैकेट ट्रैवल करेगा तो एक बार फिजिकल लेयर, एक बार data link layer, network layer, transport layer, एक बार एप्लीकेशन लेयर। पर यहाँ पे देखिए फिर से एक बार ट्रांसपोर्ट लेयर आएगी, तो दो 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 दो, तो यहाँ पे मैंने ये आंसर लिख लिया। ओके, तो इस तरीके से क्या करता है, इसको टच करके जाता है।
अब देखिए use as a firewall, gateway आपका फायरवॉल की तरह यूज होता है। होम इंटरनेट में आईएसपी गेटवे होता है। ओके, फायरवॉल भी गेटवे के साथ इंटीग्रेटेड होता है। गेटवे आपका हार्डवेयर भी हो सकता है, हार्डवेयर प्लस सॉफ्टवेयर भी हो सकता है और सॉफ्टवेयर भी हो सकता है, सिर्फ इनमें से कोई भी कॉम्बिनेशन हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ये जो एग्जांपल था मैंने आपको करा दिया है अभी कि अगर आपको यहाँ पर राउटर दे रखा है और पूछ ले कि एप्लीकेशन है वो कितनी बार हिट करेगा पैकेट, तो यहाँ से इस तरीके से आप आंसर निकाल सकते हो। Application layer, transport layer, network layer, data link layer, physical layer, इस तरीके से बच्चों पैकेट ट्रैवल होगा। चूंकि ये होस्ट है तो होस्ट के पास तो सारी लेयर्स होगी। फिर राउटर कितनी लेयर तक वर्क करता है, नेटवर्क लेयर तक, तो ये भी नेटवर्क लेयर, ये भी नेटवर्क लेयर। और यहाँ पे देखिए होस्ट है तो होस्ट सारी लेयर तक वर्क करेगा, तो पैकेट इस तरीके से ट्रैवल करेगा। और यहाँ पे आपको सिर्फ क्या करना है, काउंट करना है। फिजिकल लेयर देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, तो हो गया छः। डेटा लिंक एक दो तीन चार पाँच छः छः। नेटवर्क लेयर एक दो तीन चार, क्या हो गया चार। ट्रांसपोर्ट लेयर एक और दो दो, एप्लीकेशन एक और दो दो। ठीक है, तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, है ना। अगर आ गया तो नंबर बन जाएंगे, नहीं आया तो कुछ भी नहीं होगा। ओके बच्चों, तो देखिए कंटेंट वाइज कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको एक एक चीज़ थ्योरेटिकल हिसाब से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। मॉडेम, मॉड्यूलेटर प्लस डीमॉड्यूलेटर इसकी फुल फॉर्म है। डिजिटल से अगर एनालॉग में सिग्नल कन्वर्ट करते हैं तो उसे मॉड्यूलेशन बोलेंगे, और अगर एनालॉग से डिजिटल में आप कन्वर्ट करते हो तो उसे क्या बोलेंगे बच्चों, डी मॉड्यूलेशन बोलेंगे। ओके, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे एनआईसी की अगर हम बात करें, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड क्या है यहाँ पे, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। तो देखिए यहाँ पे दो तरह के हो सकते हैं, इंटरनल एनआईसी और एक्सटर्नल एनआईसी। इंटरनल में वायर्ड एनआईसी और वायरलेस एनआईसी, और एक्सटर्नल के अंदर यूएसबी या एडेप्टर का हम यूज़ करते हैं इंटरनेट चलाने के लिए। इसे ethernet card, LAN card, network adapter card, network interface card, terminal access point भी कहते हैं। किसके, एनआईसी को। यह कंप्यूटर और नेटवर्क के बीच इंटरफेस का काम करता है। कौन सा एनआईसी? एनआईसी एक नेटवर्क एडेप्टर है जो लेन में वायर्ड वायरलेस नेटवर्क सेटअप करने के काम आता है। ये क्या है आपका नेटवर्क एडेप्टर है। अगर आपको इंटरनेट चलाना है आपके कंप्यूटर में तो बच्चों एनआईसी होना जरूरी है, एनआईसी कार्ड। एनआईसी एक नेटवर्क एडेप्टर है जो, ठीक है, NIC support data transfer between ten Mbps to one Gbps, ठीक है। ये कितने से कितने तक सपोर्ट करता है, दस एमबीपीएस से एक जीबीपीएस। अब देखिए एनआईसी कार्ड पर मैक एड्रेस इंटीग्रेटेड रहता है। देखो यहाँ पे, तो यहाँ पे जैसे मैं एग्जांपल बताया है, अड़तालीस बिट या छः बाइट या बारह हेक्साडेसिमल, एक ही बात है, ठीक है। और nine C four F A E three C eighty four और जीरो सेवन। तो इसको डिवाइड कैसे कर रखा है, ये चार बिट, ये चार बिट, ओके। और टोटल कितना हो गया, एट बिट। और रिप्रेजेंटेशन है बच्चों किसमें आपका हेक्साडेसिमल के अंदर, ओके। अब यहाँ पे एक चीज देखिए, मैक एड्रेस के अंदर ये चौबीस बिट शुरू के क्या रिप्रेजेंट करेंगे, O U I, organisation unique identifier. और लास्ट के जो चौबीस बिट के रिप्रेजेंट करेंगे वेंडर सीरियल नंबर, ठीक है। हम्म। अब देखिए यहाँ पे मैक एड्रेस के टाइप तीन तरह के, यूनिकास्ट, मल्टीकास्ट और ब्रॉडकास्ट, ये भी ध्यान रखना है। तीन तरह के मैक एड्रेस है। यूनिकास्ट के अंदर क्या होगा, one N I C address to one N I C, भाई एक से एक को ही भेजना है, जैसे ये एग्जांपल दे रखा है। मल्टीकास्ट के अंदर क्या होगा, one N I C address to multiple, एक से ज़्यादा को भेजना है, ठीक है। तो ये रहा एग्जाम्पल। और ब्रॉडकास्टर के अंदर क्या होगा, सभी को मैसेज भेजना है, तो हम फिर क्या डालेंगे, F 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 F, okay. अब यहाँ पे बात आती है कि सर यूनिकास्ट और मल्टीकास्ट में कैसे पता चलेगा कि कौन यूनिकास्ट है या कौन मल्टीकास्ट मैक एड्रेस है। तो देखिए यहाँ पे इसका तरीका क्या है, जो आपकी मैक एड्रेस है उसकी फर्स्ट बाइट लेनी है, मतलब शुरू के आठ बिट, और उसकी जो लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट है, इसे क्या बोलेंगे हम, लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट, ऐसे एल एस भी बोल दो, ठीक है, लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट, उसको चेक करेंगे कि ये जीरो है या वन है। अगर ये जीरो है, अगर ये जीरो है इसका मतलब यूनिकास्ट, और अगर ये वन है इसका मतलब मल्टीकास्ट, ठीक है। जीरो है मतलब यूनिकास्ट और वन है इसका मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे मल्टीकास्ट। और हम यहाँ पे किसकी बात करेंगे, लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट की, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे फायरवॉल। अब फायरवॉल का क्या काम है, ऑब्वियस सी बात है जो अनवांटेड एक्सेस है या वायरसेस है उनसे हमें कौन ब्लॉक करेगा, फायरवॉल ब्लॉक करेगा। तो ये कंप्यूटर हो गए, एक दो तीन, ये लेन, और ये क्या हो गया आपका पास फायरवॉल, ये हो गया आपका पास इंटरनेट। फायरवॉल एक प्रकार से इनकमिंग एंड आउटगोइंग पैकेट के बीच नेटवर्क फिल्टर और बैरियर का काम करती है। कौन, आपकी फायरवॉल, इनकमिंग और आउटगोइंग पैकेट के बीच। यह इनकमिंग और आउटगोइंग पैकेट को इंस्पेक्ट करती है। फायरवॉल सॉफ्टवेयर भी हो सकती है, हार्डवेयर भी हो सकती है और सॉफ्टवेयर हार्डवेयर का कॉम्बिनेशन भी हो सकती है। ध्यान रखना, फायरवॉल सिर्फ सॉफ्टवेयर भी हो सकती है, हार्डवेयर भी हो सकती है और इन दोनों का कॉम्बिनेशन भी हो सकती है। अब फायरवॉल आपकी दो तरह की है, देखिए अलग अलग बुक्स के अंदर अलग अलग दे रखा है, पर जो बेसिक फायरवॉल बता रहा हूँ, पैकेट फिल्टरिंग फायरवॉल और प्रॉक्सी फायरवॉल। देखिए यहाँ पे पैकेट फिल्टरिंग फायरवॉल है बच्चों, उसको हम लेयर थ्री फायरवॉल भी बोलते हैं। ये आपके एग्जाम के अंदर ऐसा क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। और प्रॉक्सी फायरवॉल को हम लेयर फाइव फायरवॉल भी बोलते हैं। क्यों पैकेट फिल्टरिंग क्यों बोलते हैं, देखिए इसे, ये तीन लेयर के ऊपर काम करती है नेटवर्क लेयर तक, ठीक है।
और आईपी पैकेट को इंस्पेक्ट करता है, रूल्स के आधार पर पैकेट को फॉरवर्ड करता है और ब्लॉक भी करता है, ब्लॉक का पर्टिकुलर होस्ट को भी ये ब्लॉक कर सकता है, ठीक है। और प्रॉक्सी की बात करें तो ये source IP, destination IP, port number को इंस्पेक्ट करता है, पर्टिकुलर सर्विस को भी ब्लॉक कर सकता है। Example block HTTP request port number 80। अगर इसका अगर आपने प्रॉक्सी फायरवॉल यूज़ कर रखा है तो क्या कर सकता है, आपका जो पोर्ट नंबर ब्लॉक कर सकता है किसी भी रिक्वेस्ट का, ठीक है। तो यहाँ देखिए physical layer, data link layer के अंदर मैक, नेटवर्क लेयर के अंदर आईपी और ट्रांसपोर्ट लेयर के अंदर पोर्ट और एप्लीकेशन लेयर सर्विसेज। ओके, तो ये अभी तक हमने क्या पढ़ा बच्चों, देखे इसका अगर मैं क्विक रिव्यू कराऊं, रिपीटर पढ़ लिया और हब पढ़ लिया और ब्रिज पढ़ लिया, स्विच पढ़ लिया, राउटर पढ़ लिया और ब्राउटर, गेटवे और यहाँ पे मोडेम, एनआईसी और फायरवॉल, ठीक है। तो काफ़ी कुछ चीज़ें हमने यहाँ पे इस सीट के अंदर कवर कर ली। तो देखिए नेक्स्ट क्या है हमारे पास टॉपिक, ट्रांसमिशन मीडिया। तो जब भी आपको एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस के अंदर डेटा सेंड करना होगा तो आपको जरूरत पड़ेगी ट्रांसमिशन मीडिया की। अब वो मीडिया दो तरह के हो सकते हैं, एक हो सा, एक हो सकता है आपके पास वायर्ड मीडिया और दूसरा हो सकता है वायरलेस, ठीक है बच्चों। भाई या तो वायर के थ्रू डेटा भेजना या बिना वायर के डेटा भेजना। तो देखिए यहाँ पे ये एक डिवाइस है और ये दूसरी डिवाइस है। अगर आप केबल के थ्रू डेटा भेज रहे हैं तो वो वायर्ड कहलाएगा और अगर हवा से भेज रहे हैं तो वायरलेस कहलाएगा या एयर के थ्रू। तो ट्रांसमिशन मीडिया की हम बात करें तो ये दो तरह के हैं, वायर्ड, बाउंडेड और गाइडेड। ये तीनों एक ही चीज को बोलते हैं। और दूसरा है वायरलेस, अनबाउंडेड और अनगाइडेड। नाम का आपको ध्यान रखना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ध्यान रखना है किसको क्या बोला जा रहा है। देखिए वायर्ड, बाउंडेड और गाइडेड, वायरलेस, अनबाउंडेड और अनगाइडेड, अनगाइडेड। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिए बच्चों, यहाँ पे वायर्ड अगर हम ट्रांसमिशन मीडिया की बात करें तो ये तीन तरह के हमारे पास, twisted pair cable, coaxial cable और फाइबर ऑप्टिक केबल। कौन से? Twisted pair cable, coaxial cable और फाइबर ऑप्टिक केबल। ओके, और ट्विस्टेड पेयर केबल हमारे पास फिर से दो तरह की है, कौन कौन सी बताओ? यूटीपी अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर और शील्डेड ट्विस्टेड पेयर, ये इनके अंदर आपको ध्यान रखना है। फिर वायरलेस की हम बात करें तो हमारे पास तीन तरह की है, रेडियो, माइक्रो और इंफ्रारेड, रेडियो, माइक्रो और इंफ्रारेड। ओके, अब देखिए यहाँ पे जो अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल है या शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल या कोएक्सियल केबल है, ये जो केबल है दोनों वो इलेक्ट्रिक करंट को पास करती है। मतलब जो डेटा जाएगा बच्चों वो इलेक्ट्रिक करंट के फॉर्म के अंदर जाएगा। जबकि फाइबर ऑप्टिक केबल है उसके अंदर जो आपका डेटा ट्रैवल करेगा बच्चों वो लाइट की फॉर्म के अंदर करेगा। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन आता है कि लाइट की फॉर्म के अंदर डेटा किसमें ट्रैवल करता है। ऑप्शन आ जाएंगे आपके पास twisted pair cable, fibre optic cable, infrared cable, तो आपका सॉरी इंफ्रारेड, तो आंसर क्या हो जाएगा आपके पास ऑप्टिक फाइबर केबल। ठीक है, अब देखिए रेडियो वेव की अगर हम बात करें, माइक्रोवेव, इंफ्रारेड, तो इसके अंदर जो आपका डेटा ट्रैवल करता है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के अंदर करता है। तो ये आपको ध्यान रखना है, इसके अंदर जो डेटा है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के अंदर ट्रैवल करता है। किसके अंदर? ये वायरलेस मीडिया के अंदर। ओके, चलिए अब हम क्या करते हैं, थोड़ा सा डिटेल के अंदर वन बाय वन हम देखते हैं। यहाँ पे ट्विस्टेड पेयर केबल क्या होती है? ये कॉपर वायर से बनी हुई होती है, ओके, जिसके ऊपर इंसुलेटर लगा होता है। देखिए कॉपर वायर केबल है और इसके ऊपर इंसुलेटर लगा हुआ है, तो ये बीच में कॉपर है और ये जैकेट है जिसे हम क्या बोल रहे हैं बच्चों, इंसुलेटर। एक वायर सिग्नल डेटा को ले जाने के लिए, दूसरा वायर ग्राउंड रेफरेंस के लिए। एक वायर डेटा लेके जाता है और दूसरा वायर किसके लिए, अर्थिंग के लिए यूज होता है। लो नॉइस रिड्यूस करने और क्रॉस टॉक को रिमूव करने के लिए वायर में ट्विस्ट का यूज किया जाता है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है, ये ध्यान रखना है कि भाई हम आखिर जो केबल है उनके अंदर ट्विस्ट क्यों करते हैं, किसके लिए चाहते हैं हम जो अगर कोई किसी कारण से नॉइस हो, नॉइस यानी शोर शराबा, तो उसको कम करने के लिए, और क्रॉस टॉक, क्रॉस टॉक जो होती है ना, किसी का फोन कहाँ लग जाए उसको कम करने के लिए हम किसका यूज किया जाता है, ट्विस्टेड किया जाता है। उस केबल को क्या किया जाता है बच्चों, ट्विस्ट किया जाता है। ये दो तरह की होती है आपकी, यूटीपी और एसटीपी। देखिए यहाँ पे बिल्कुल क्विक रिवाइज के हिसाब से हम कर रहे हैं, अगर आपने नहीं भी पढ़ रखा है तो आपको आज इस वीडियो के अंदर सब कुछ समझ में आने वाला है। यूटीपी अगर आप देखोगे यहाँ पे, तो यूटीपी देखिए डेटा एंड वॉइस ट्रांसमिशन के लिए यूज की जाती है, unshielded twisted pair cable. RJ ग्यारह केबल का यूज किया जाता है और टेलीफोन लाइन्स के अंदर, हाँ देखिए आरजे ग्यारह केबल का यूज किया जाता है और टेलीफोन लाइन्स के अंदर इसका यूज किया जाता है। यहाँ पे आरजे की फुल फॉर्म क्या है, रजिस्टर्ड जे। क्या है, रजिस्टर्ड जे। नेक्स्ट देखिए आरजे फोर्टी फाइव केबल किस में यूज की जाती है, लेन के अंदर। ये एट वायर केबल होती है, चार चार के पेयर में होती है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डायग्राम बना रखा है अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर का, केबल ट्विस्टेड, और देखिए ये ट्विस्टेड केबल है जहाँ पे ये इसकी जैकेट है, इंसुलेटर है, ये rip cord not shown, insulated twisted pair conductor से ये कंडक्टर है और ये कंडक्टर है, ये ट्रेन वायर है और ये वायर्ड मेश टोपोलॉजी है, ठीक है, सॉरी वायर्ड मेश है। अब देखिए यहाँ पे next disadvantages, noise and cross talk issue. किसके अंदर, यूटीपी के अंदर क्या इशू होता है, नॉइस और क्रॉस टॉक इशू होता है। यूटीपी में एटेन्यूएशन के कारण सिग्नल ज़्यादा दूरी तक ट्रैवल नहीं कर पाता है, मतलब यूटीपी के अंदर सिग्नल आपका शॉर्ट डिस्टेंस तक ही ट्रैवल कर पाएगा। अब यहाँ पे एक वर्ड आता है जो अमूमन एग्जाम के अंदर पूछा जाता है कि यूटीपी क्या होता है, सॉरी हाँ एटेन्यूएशन क्या होता है। देखिए यहाँ पे लॉस ऑफ सिग्नल, जैसे जैसे सिग्नल ट्रैवल करेगा और अगर उसके साथ में सिग्नल की इंटेंसिटी कम होती रहती है उसे हम क्या बोलेंगे, एटेन्यूएशन बोलेंगे। दूरी के साथ सिग्नल की स्ट्रेंथ इंटेंसिटी कम होना क्या कहलाएगा, एटेन्यूएशन कहलाएगा। जैसे ये आपका सिग्नल है, यहाँ देखिए इसका एम्पलीट्यूड ज़्यादा था, धीरे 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 ये एम्पलीट्यूड कम हो गया, तो इसे क्या बोलेंगे हम बच्चों, एटेन्यूएशन बोलेंगे। ओके, थर्ड क्या रीजन है देखिए यहाँ पे डिसएडवांटेज के अंदर ससेप्टिबल, <clears throat> ये इंपॉर्टेंट वर्ड है। देखिए जो सेंटर एग्जाम के अंदर और जहाँ पे ये कीवर्ड्स होते हैं ना, जैसे क्वेश्चन आता है वो मैं आपको क्लियरली लिखवा रहा हूँ, ये याद कर लेना। ससेप्टिबल इसका मतलब होता है अति संवेदनशील। तो UTP susceptible to external interference, जो आपके ट्विस्टेड पेयर केबल है वो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से संवेदनशील है। मतलब कोई भी अगर धूप ज़्यादा हुई, ठंड ज़्यादा हुई, तो ये अंदर के जो सिग्नल है, जो इस वायर के अंदर जो सिग्नल ट्रैवल करे उसको क्या करेगा बच्चों, डायरेक्टली अफेक्ट करेगा। ओके, चलिए, तो हम ये चाहते हैं कि हमारे पास जो केबल हो ससेप्टिबल नहीं हो, ठीक है, ज़्यादा संवेदनशील नहीं हो। हम्म नेक्स्ट देखिए इसी के अंदर, तो अब इसके बाद कौन सी केबल आई, वो है आपकी shielded twisted pair cable. Okay, तो इन्होंने क्या किया, जो आपकी ट्विस्टेड पेयर केबल थी उसके ऊपर फर्दर एक और शील्ड लगा दी। और वो शील्ड किस चीज़ की देखिए, वायर्ड मेश की। ओके, तो ये हो गया आपका कंडक्टर, ये हो गया आपका इंसुलेटर और ये हो गया आपका वायर्ड मेश और ये हो गया आपकी प्रोटेक्टिव लेयर। एल्यूमिनियम की फॉइल का यूज किया जाता है, एट वायर दो दो के पेयर में होते हैं, R J forty eight cable के अंदर यूज होती है। देखिए पहले वाली किसके अंदर होती है, यहाँ पे देखिए आप आर जे पैंतालीस और आर जे ग्यारह, और यहाँ किसके अंदर होती है आर जे अड़तालीस। ये आपको ध्यान रखना है। स्पीड इसकी ज़्यादा होती है, कॉस्ट इसकी ज़्यादा होती है, क्रॉस टॉक इसमें न के बराबर होता है और नॉइस भी इसमें किसके बराबर होता है, न के बराबर होता है। ठीक है, हंड्रेड परसेंट तो कम नहीं होता है पर कम होता है। ससेप्टिबल टू एक्सटर्नल इंटरफेरेंस, अभी भी ये संवेदनशील है, कौन सी, एच टी पी बी। अब यहाँ पे देखिए कुछ कैटेगरीज दे रखी है, यहाँ पे category cat one maximum speed up to one M B P S, maximum length frequency एक मेगा हर्ट्ज है, अनशील्डेड है ये, ऑल टेलीफोन लाइन के अंदर यूज़ की जाती है। ठीक है, केट टू चार एम बी पी एस तक स्पीड है, चार मेगा हर्ट्ज है, टोकन रिंग के अंदर यूज़ की जाती है। केट थ्री दस एम बी पी एस तक की स्पीड है, सोलह मेगा हर्ट्ज इसकी फ्रीक्वेंसी है, टोकन रिंग और टेन बेस्ड नेटवर्क के अंदर यूज़ की जाती है। तो आपको ये ध्यान रखना है, केट फोर सोलह एम बी पी एस तक इसकी स्पीड है और टोकन रिंग नेटवर्क में यूज़ की जाती है। फिर ये ध्यान रखना है तो केट फाइव सौ एम बी पी एस तक इसकी स्पीड होती है और इथरनेट, फास्ट इथरनेट और टोकन रिंग के अंदर यूज़ किया जाता है। केट फाइव ई देखिए एक जी बी पी एस तक इसकी स्पीड होती है और इथरनेट, फास्ट इथरनेट और गीगाबिट इथरनेट के अंदर यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो इस इस तरीके से आपको कैटेगरी को ध्यान रखना है किसके अंदर किसका यूज़ किया जाता है। यहाँ पे देखिए एक इसको भी ध्यान रख लेना, केट सेवन जो एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आया हुआ है, up to ten G B P S और six hundred mega hertz, ethernet, fast ethernet, gigabit ethernet, ten G ethernet, ये हंड्रेड मीटर तक चलती है इसीलिए, ठीक है, सौ मीटर तक। ओके, अब देखिए हम बात करें कि भाई कई बार हम केबल ठीक है अगर उचित दूरी तक नहीं चली तो क्या हमारे पास कुछ ऐसे कनेक्टर्स अवेलेबल है? हाँ, तो देखिए ट्विस्टेड पेयर केबल के अंदर हम किस कौन सा कनेक्टर यूज करते हैं, वो है आपका यूटीपी कपलर। क्या बोलते हैं इसको, यूटीपी कपलर। ये देखिए यहाँ पे यूटीपी कपलर है। Electronic industrial association decided cables categories according to capacity. अब ये देखिए एक एसोसिएशन है ई आई ए। देखिए बच्चों कंटेंट अगर आप देखोगे ना तो चुन चुन के लेके आया हूँ मैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्रियल एसोसिएशन ई आई ए ये डिसाइड करता है कि केबल की कैटेगरीज क्या है और उसकी कैपेसिटी के अंदर, केबल की कैपेसिटी के अकॉर्डिंग उसकी क्या डिसाइड करता है, केबल की कैटेगरी डिसाइड करता है। ओके ठीक है। नेक्स्ट देखो हमारे पास सेकंड केबल कौन सी है, वो है को एक्सियल केबल। अब नाम से ही पता चल रहा है कि ऐसी केबल जिसकी एक एक्सिस होगी। को एक्सियल का मतलब क्या होता है, एक एक्सिस और उसके सराउंडेड बहुत सारी केबल हो सकती है। हाई फ्रीक्वेंसी के सिग्नल को यूज कैरी करती है, ठीक है। नॉइस कम होती है, क्रॉसटॉक कम होता है, बैंडविड्थ इसकी ज़्यादा होती है। कोएक्सियल केबल टू बैंड का यूज करती है डेटा ट्रांसमिशन के लिए, ठीक है। कोएक्सियल केबल आपके दो बैंड का यूज करती है। अब वो बैंड कौन कौन से देखिए यहाँ पे, एक है हमारे पास बेस बैंड और एक है हमारे पास ब्रॉड बैंड। कौन सा है, बेस बैंड और ब्रॉड बैंड। बेस बैंड का क्या मतलब देखिए, बेस बैंड के अंदर आपके carry only one signal at a time, एक बार में एक ही सिग्नल कैरी करता है। कौन, बेस बैंड। जबकि ब्रॉडबैंड क्या करता है, एक बार में एक से ज़्यादा सिग्नल कैरी करता है। देखिए carry more than one signal, okay. और अगर इसका डायग्राम आप देखोगे कोएक्सियल केबल का, तो देखिए यहाँ पे ये आउटसाइड इंसुलेटर है, प्रोटेक्टिव लेयर, और ये ब्रेडेड मेटल शीट से बना हुआ है इसका आउटसाइड कवर, ये रहा ब्रेडेड मेटल से बना हुआ है, ध्यान रखना है। एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ब्रेडेड मेटल शीट किसके अंदर यूज की जाती है, ये इंसुलेटर, और ये क्या हो गया बच्चों आपका कॉपर वायर। हम्म अब देखिए यहाँ पे, अब देखिए यहाँ पे कैटेगरीज है आपके केबल्स की, वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। एक एग्जांपल देखिए लिखा हुआ है टेन बेस टी, इसका क्या मतलब है, टेन का मतलब है टेन एमबीपीएस, बेस का मतलब है कौन सा यूज कर रहा है, और टी का मतलब क्या है, ये ट्विस्टेड पेयर केबल है। तो ये आपको जो इंडिकेटर है इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है। टेन बेस टी का यहाँ पे आगे जो टेन है उसका क्या मतलब होगा, टेन एमबीपीएस की स्पीड है। टी का मतलब क्या है, ये ट्विस्टेड पेयर केबल है। तो ये केबल को पहचानने के लिए दे रखे हैं। कोएक्सियल केबल को आरजी रेडियो गवर्नमेंट के स्टैंडर्ड में माना जाता है, ये ध्यान रखना आपको। रेडियो गवर्नमेंट कैटेगरीज क्या है देखिए, R G fifty nine, R G fifty eight और आर जी ग्यारह। अब देखिए R G fifty nine use होती है आपके केबल टीवी के अंदर, किसमें, केबल टीवी के अंदर। ये बच्चों देखिए ये फैक्ट्स है, मतलब ये ऐसी चीजें हैं कि आपको रटनी पड़ेगी, आपको याद रखनी पड़ेगी। इसमें अगर मैं क्या लॉजिक बताऊंगा कि भाई फिफ्टी नाइन एटी नाइन है ना, इसको आपको याद रखना है। आर जी फिफ्टी नाइन देखिए cable TV, R G fifty eight देखिए थिन ईथरनेट, और टेन बेस टू बोलते हैं इसको। आर जे ग्यारह thick ethernet ten base five, इसको आप याद कर लीजिए, इसको मार्क कर दीजिए इंपॉर्टेंट, ठीक है। आर जे थिन ईथरनेट मतलब आर जे फिफ्टी एट कैसे भी क्वेश्चन आ सकता है यहाँ से। और इसको लिखेंगे हम ten base two, ten speed बताएगा और टू बताएगा इसकी अप्रोक्स जितना सिग्नल ट्रैवल कर सकता है दूरी है वो वन एटी फाइव उस केबल के अंदर, ठीक है, वन एटी फाइव मीटर तक। और अगर मैं आर जे ग्यारह का यूज़ करूँ तो वो है आपकी thick ethernet cable ten base five, ten इसकी टेन एम बी स्पीड है, फाइव क्या है यहाँ पे फाइव हंड्रेड मीटर का आपका। तो थिन ईथरनेट से थिक ईथरनेट क्या होगी, लंबी दूरी ट्रैवल करेगी। तो एक तो ये दोनों याद रख लो, और ये थिन ईथरनेट थिक ईथरनेट और ये याद रख लो, ठीक है। ये केबल को पहचानने का तरीका है, ओके। हम्म अब देखिए यहाँ पे इसके अंदर कनेक्टर कौन सा यूज किया जाता है, तो बीएनसी कनेक्टर का यूज किया जाता है। कोएक्सियल केबल को कनेक्ट करने के लिए बीएनसी कनेक्टर का यूज किया जाता है, ओके। बीएनसी कनेक्टर हमने कहाँ देखा था, बस टोपोलॉजी के अंदर। ये कॉस्टली होता है, ससेप्टेबल टू एक्सटर्नल इंटरफेरेंस था। अभी तक भी हमने पढ़ा है कोएक्सियल केबल, वो भी मतलब बाहरी वातावरण से आराम से अफेक्ट हो जाती है। हम क्या चाहते हैं ऐसा नहीं होना चाहिए। तो फिर और सोचा गया कि और कौन सी केबल हम इन्वेंट करें, बनाएं। तो सबसे पहले देखिए कौन सी बनाई आपके पास, ट्विस्टेड पेयर केबल, फिर कोएक्सियल केबल। अब आती है इसी श्रेणी के अंदर फाइबर ऑप्टिक केबल। अब देखिए फाइबर ऑप्टिक केबल के अंदर जो कंसेप्ट सोचा गया था ना बच्चों, उस पूरे को चेंज कर दिया गया था। अभी तक इलेक्ट्रिक के आधार के ऊपर कंसेप्ट सोचा जा रहा था कि भाई सिग्नल ट्रैवल इलेक्ट्रिक फॉर्म के अंदर करेगा, तो इन्होंने सोचा कि भाई ऐसा तो कुछ भी कर लेंगे तो भी इलेक्ट्रिकल जो सिग्नल है हमेशा एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से अफेक्टेड रहेगा, तो क्यों ना हम जो डेटा ट्रैवल करें वो इलेक्ट्रिकल फॉर्म के अंदर ना करें, क्यों ना हम इसको किसी और वे के अंदर करें और सिग्नल के अंदर करें। तो यहाँ पे कंसेप्ट आता है कि भाई डेटा अब हम क्या करेंगे, लाइट की फॉर्म के अंदर ट्रैवल करेंगे। किसके अंदर, लाइट की फॉर्म के अंदर। तो देखिए यहाँ पे ये आपकी फाइबर ऑप्टिक केबल है, ये केबल ग्लास प्लास्टिक की बनी होती है। किसकी, ग्लास या प्लास्टिक की। डेटा लाइट के फॉर्म में ट्रैवल करता है, किस फॉर्म में, लाइट के। यह टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कंसेप्ट के ऊपर काम करता है। किसके ऊपर करता है बच्चों, टी आई आर के ऊपर। इसके तीन पार्ट होते हैं, कोर, क्लेडिंग और जैकेट। कौन से होते हैं, कोर, क्लेडिंग और जैकेट। कोर देखिए यहाँ पे, ये थिन फाइबर ग्लास से बनी होती है। किससे, ये थिन फाइबर ग्लास से बनी होती है, ये कोर है। क्लेडिंग यह ग्लास से बनी हुई कंसेंट्रिक होती है। ये क्या क्लेडिंग क्या है, ग्लास से बनी होती है, कंसेंट्रिक होती है, मतलब इसका रिफ्लेक्टिव इंडेक्स क्या होता है, लो होता है। ये कीवर्ड्स आपको ध्यान रखना है, है ना। जैकेट की बात करूं तो यह शॉक को एब्जॉर्ब करती है, इस जैकेट की बात हो रही है, और फाइबर की एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन करती है, ठीक है। अगर कोई शॉक लगता है उसको एब्जॉर्ब करती है, शॉक मतलब झटका वटका लग जाता है ना। ओएफसी में डेटा दो प्रकार से ट्रैवल करता है, ठीक है। तो यहाँ पे तीन इंपॉर्टेंट चीज देखिए, कोर, क्लेडिंग और जैकेट, ये भी आपको ध्यान रखना है। एग्जाम के अंदर क्वेश्चन कैसे आता है, आपको दिया होगा कि इनमें से कौन सा प्रकार नहीं है किसका, फाइबर ऑप्टिक का। तो यहाँ पे तीन दिया होगा, चौथा और कुछ भी दिया हो सकता है, तो आपको ये तीनों याद होने चाहिए। अब टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन देखिए यहाँ पे, ये जैसे ट्रैवल कर रही है तो यहाँ पे क्या करता है, ये टी आई आर का यूज करता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। यहाँ से बिल्कुल ट्रैवल करेगा, ये ट्रैवल करेगा, ये ट्रैवल करेगा, ओके, आपकी लाइट सिग्नल। मोड की अगर बात करें तो ओ एफ सी जो आपकी केबल है बच्चों दो मोड में ट्रैवल करती है, मल्टी मोड और सिंगल मोड। मल्टी मोड देखिए डेटा शॉर्ट डिस्टेंस तक ट्रैवल करती है और सिंगल मोड के अंदर डेटा लॉन्ग डिस्टेंस तक ट्रैवल करती है, ठीक है। थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है यहाँ पे मोड दो तरह के, मल्टी मोड और सिंगल मोड। अब अगर मैं मल्टी मोड की बात करूँ तो ये फिर से बच्चों दो तरह के, स्टेप इंडेक्स और ग्रेडेड इंडेक्स, या स्टेप इंडेक्स और ग्रेडेड इंडेक्स। देखिए यहाँ पे स्टेप इंडेक्स के अंदर क्या होगा, जैसे देखिए बिल्कुल डायग्राम से समझा रखा है मैंने अच्छे तरीके से। Higher order vibration, dispersion, step index, multi mode, low order vibration, total internal reflection के ऊपर काम करती है। कौन सी आपकी स्टेप इंडेक्स। वही अगर मैं बात करूं नेक्स्ट क्या है, graded index multi mode, okay. Light का रिफ्लेक्शन कंटिन्यूस फॉर्म के अंदर होता है। यहाँ पे दोनों में डिफरेंस समझ पा रहे हो आप। स्टेप इंडेक्स के अंदर जो आपकी रिफ्लेक्शन है देखिए टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के ऊपर होता है, बिल्कुल राइट लाइट डिफ्लेक्ट होकर आ रही है, जबकि यहाँ पे देखिए लाइट एकदम से डिफ्लेक्ट नहीं हो रही है, ये कंटिन्यूस फॉर्म के अंदर ट्रैवल करती है। तो ये डिफरेंस है स्टेप इंडेक्स के अंदर और ग्रेडेड इंडेक्स के अंदर। सिंगल मोड के अंदर देखिए सिंगल लाइट आपकी ट्रैवल कर रही है, ओके, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे एडवांटेज क्या है, इंक्रीज कैपेसिटी ऑफ बैंडविड्थ। इससे क्या हो गया, आपकी जो बैंडविड्थ है उसकी कैपेसिटी बढ़ गई है। लाइट वेट होता है, ऑब्वियसली बात है। Immune to electromagnetic interference, very important. जो अभी तक प्रॉब्लम चल रही थी क्या वो प्रॉब्लम सोल्व हुई है? नहीं, ससेप्टिबल की, हाँ यहाँ पे सोल्व हो गई है। Not susceptible to external interference. अब देखिए यहाँ पे ये जो आपकी केबल है बाह्य वातावरण से अफेक्टेड नहीं होती है। कौन सी? Fibre optic cable, very important है। डिसएडवांटेज क्या है इसका? Difficult to install, high cost, fragile, जल्दी से टूट जाती है। एक तो अगर आप कोई भी फाइबर ऑप्टिक केबल को ऐसे इंस्टॉल नहीं कर सकता, उसके लिए उसको ट्रेनिंग लेनी होती है बाकायदा, ओके। फिर कॉस्ट ज़्यादा होती है। फ्रेजाइल का मतलब क्या होता है, बड़क जावे, ठीक है ना, तो जल्दी से क्या हो जाती है, वो केबल टूट जाती है अगर उसको ध्यान नहीं रखो तो। इसलिए उसके ऊपर प्रोटेक्शन बहुत ज़्यादा लगाता है फाइबर ऑप्टिक केबल के अंदर। फिर देखिए ध्यान रखना, फाइबर ऑप्टिक केबल आपकी यूनी डायरेक्शनल होती है। अगर आपने केबल बिछा रखी है तो एक ही दिशा के अंदर ट्रैवल करती है, उसके अंदर दो डेटा ट्रैवल नहीं करते हैं। फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन के लिए दो केबल की आवश्यकता होती है। अगर आपको फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन चाहिए तो आपको क्या करनी पड़ेगी, दो केबल बिछानी पड़ेगी, एक और ये दो, एक ही केबल हो गई, दूसरी केबल हो गई, ठीक है। और इसको भले बाइंड करके किसी के अंदर आप ले जा सकते हो।
ठीक है बच्चों, तो ये क्या हो गया आपका गाइडेड मीडिया। देखिए गाइडेड मीडिया के अंदर हमने क्या पढ़ा, यहाँ पे हमने पढ़ा ट्विस्टेड पेयर केबल, फिर यूटीपी के बारे में जाना, हमने एसटीपी के बारे में जाना। आपको एसटीपी के बारे में ये कीवर्ड ध्यान रखना है, वायर्ड मैश का हम यूज़ करते हैं एसटीपी के अंदर, ठीक है। जहाँ से क्वेश्चन आता है वही मैं बता रहा हूँ डायरेक्ट। फिर आपको ये कैटेगराइजेशन ध्यान रखना है यहाँ पे, और कनेक्टर का ध्यान रखना है, यूटीपी कपलर का हम यूज़ करते हैं। को एक्सियल केबल के अंदर ये यूज़ करते हैं, ब्रेडेड मेटल शीट लेयर का यूज़ करते हैं हम, इसका ध्यान रखना है आपको। बेस बैंड ब्रॉडबैंड का ध्यान रखना है, और स्पेशली थिन इथरनेट और थिक इथरनेट का ध्यान रखना है, टेन बेस टू और टेन बेस फाइव, या R J fifty eight, R J ग्यारह, ओके। फिर देखिए यहाँ पे कनेक्टर की बात करें तो ये बी एन सी कनेक्टर का हम यूज़ करते हैं इसके अंदर। फाइबर ऑप्टिक केबल की बात करें यहाँ पे तो ये रही आपकी फाइबर ऑप्टिक केबल, ये दो मोड के अंदर ट्रैवल करती है। हाँ, अब हम बात करते हैं यहाँ पे अनगाइडेड मीडिया की। अभी तक हमने क्या देखा, हमारा जो डेटा ट्रैवल हो रहा था वो किस फॉर्म के अंदर हो रहा था, वो सिग्नल की फॉर्म के अंदर हो रहा था, चाहे वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल, चाहे वो इलेक्ट्रिक सिग्नल हो, चाहे वो लाइट के रूप में हो, ओके। अब हम बात करें अनगाइडेड मीडिया, अब जो डेटा ट्रैवल होगा वो एयर के अंदर होगा, हवा के अंदर होगा। वहां हम देखते क्या होगा, use air for data transmission electromagnetic signal. यहाँ पे अब ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल का यूज करेगा, इलेक्ट्रिक प्लस मैग्नेटिक, क्या बोलते हैं हम, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल। देखिए यहाँ पे, हम्म, हाँ यहाँ पे देखिए, ये शायद थोड़ा ऊपर नीचे हो गया है। हम्म, देखिए यहाँ पे सिग्नल तीन तरह से होते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल आपके, रेडियो वेव, माइक्रोवेव और इंफ्रारेड। क्या, रेडियो वेव, माइक्रोवेव और क्या हो गया यहाँ पे इंफ्रारेड, ओके। और यहाँ पे जो आपके डेटा ट्रैवल करता है वो तीन तरीके से ट्रैवल करता है, है ना। हम्म, देखिए यहाँ पे बच्चों डेटा ट्रैवल आपके तीन तरीके से करता है, एक होता है सरफेस वेव, एक होता है आपकी स्काई वेव और एक होता है आपका स्पेस वेव। अब तीनों में डिफरेंस देखिए। आयोनोस्फीयर, ये जो ग्राउंड आपका जो डेटा ट्रैवल करता है ना बच्चों, उसके ऊपर ये बता रखा है ये तीनों को तीनों कि देखिए एक डेटा कैसे ट्रैवल करेगा आपका, जैसे ये आपका टावर लगा रखा है तो जो आपका सिग्नल ट्रैवल करेगा वो ग्राउंड के साथ टच होते हुए, जब टच मतलब आ, क्या बोलते हैं, ग्राउंड के साथ प्रोपोगेट होता जाएगा। जैसे ये, ये आपकी अर्थ है तो इसके साथ इस तरीके से मूव होता हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन, ठीक है, ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन। इसकी फ्रीक्वेंसी होती है दो मेगाहर्ट्ज तक। नेक्स्ट देखिए स्काई वेव, स्काई प्रोपोगेशन, जिसके अंदर क्या होगा, आयोनोस्फीयर का यूज किया जाएगा। किसका यूज किया जाएगा, आयोनोस्फीयर का। यहाँ से सिग्नल भेजा जाएगा, आयोनोस्फीयर से टकराएगा और दूसरे टावर के पास ये सिग्नल पहुंच जाएगा। इसको हम बोलते हैं स्काई वेव प्रोपोगेशन। नेक्स्ट है लाइन ऑफ साइट प्रोपोगेशन।
इसका मतलब क्या होगा, सिग्नल भेजा जाएगा और नेक्स्ट लाइन ऑफ साइट मतलब यहाँ से हम देख पा रहे हैं ना ओवर द होरिजन कितना हमें दिख पा रहा है, तो जो टावर से सीधा सिग्नल छोड़ा जाएगा, नेक्स्ट जो भी टावर है उसके पास ये क्या चला जाएगा, पहुँच जाएगा और इसके आसपास जो भी लोग हैं उसको कैच कर पाएंगे। तो तीन तरीके से आपका सिग्नल ट्रैवल होता है। फर्स्ट है आपका लाइन ऑफ साइट, ये सबसे कम दूरी तय करता है। फिर होता है आपका स्काई प्रोपोगेशन, ये ज़्यादा दूरी तय करता है। और थर्ड होता है आपके ग्राउंड प्रोपोगेशन, ये बहुत ज़्यादा दूरी तय करता है। ठीक है, चलिए अब हम नेक्स्ट चलते हैं। यहाँ पे यहाँ से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन ये आता है, देखिए बच्चों कि इनमें से कौन सा प्रोपोगेशन का माध्यम नहीं है वेव प्रोपोगेशन का। तो सर आपको ये याद होने चाहिए नाम, सरफेस वेव, स्काई वेव और स्पेस वेव, और इनके अंदर इनका क्या रोल है ये भी आपको पता होना चाहिए कि इसकी वर्किंग कैसे होती है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम की अगर हम बात करें तो इसकी फ्रीक्वेंसी को इस तरीके से कैटेगराइज कर रखा है स्पेक्ट्रम की। यह है आपका रेडियो वेव, ये है आपका माइक्रोवेव, ये है इंफ्रारेड। ओके, ये है आपका फ्रीक्वेंसी का स्पेक्ट्रम। रेडियो वेव की फ्रीक्वेंसी देखिए तीन किलो हर्ट्ज से एक गीगा हर्ट्ज तक, माइक्रोवेव की है एक गीगा हर्ट्ज से थ्री हंड्रेड गीगा हर्ट्ज, और इंफ्रारेड की है आपकी थ्री हंड्रेड गीगा हर्ट्ज से फोर हंड्रेड टेराहर्ट्ज। ओके, और लाइट वेव की है फोर हंड्रेड टेराहर्ट्ज से नाइन हंड्रेड टेराहर्ट्ज। तो आपको ये स्पेशली तीन ध्यान रखनी है, रेडियो वेव, माइक्रोवेव और इंफ्रारेड। ठीक है बच्चों, चलिए मेरे ख्याल से हम बिल्कुल सही जा रहे हैं, बिल्कुल भी जल्दी, बिल्कुल भी फास्ट नहीं है हम। मुझे ऐसा लगता है कि चूंकि ये मैराथन क्लास है तो ये बहुत सारी चीज़ें आपने पढ़ रखी है, तो एज ए क्विक रिवीजन के हिसाब से हम इसको फटाफट से देख रहे हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे रेडियो वेव। रेडियो वेव की रेंज क्या होती है, तीन किलो हर्ट्ज से एक गीगा हर्ट्ज। ये दीवारों को आसानी से पेनिट्रेट कर सकती है, cover large area. Radio waves are omni directional, तीन सौ साठ डिग्री में ट्रैवल कर सकती है। टीवी, रेडियो, एफएम रेडियो इसके एग्जांपल है। और ये ससेप्टेबल टू इन्फ्लुएंस, मतलब अगर आपके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक की बात है या वायरलेस मीडिया की बात है तो वो सारे बाह्य वातावरण से अफेक्टेड होंगे ही होंगे, क्योंकि वो तो सिग्नल एयर के अंदर ट्रैवल कर रहे हैं और वहाँ तो किसी से भी अफेक्टेड हो सकते हैं। ओके, माइक्रोवेव देखिए एक गीगा हर्ट्ज से तीन गीगा हर्ट्ज, ये यूनी डायरेक्शनल होती है। देखिए डिफरेंस का आपको ध्यान रखना है बस, ये माइक्रोवेव यूनी डायरेक्शनल होती है और रेडियो वेव आपकी क्या होती है, ओमनी डायरेक्शनल। फिर देखिए मीडियम डिस्टेंस तक ट्रैवल करती है आपकी microwave, line of sight communication का यूज करती है और मोबाइल और रेडार इसके एग्जाम्पल है। ओके, नेक्स्ट की अगर हम बात करें डिसएडवांटेज इसकी माइक्रोवेव के क्या क्या है, देखिए इवास्टोपिंग, ये टर्म आपको ध्यान रखना है एग्जाम के अंदर, ये डायरेक्ट टर्म आता है बच्चों, है ना, ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट। इवास्टोपिंग मतलब insecure communication, malicious user can catch signal. Microwave अगर हम इसका यूज करते हैं इसका मतलब क्या है कि कोई भी बीच में बैठा हुआ इंट्रूडर या हैकर उस सिग्नल को क्या करता है, कैच करके उसको मॉडिफाई कर सकता है। जैसे आप यहाँ से भेज रहे हैं, सिग्नल ट्रैवल कर रहा है और दूसरी जगह गया, ओके। और यहाँ पे हो सकता है कि बीच में कोई ये ब्लैक हैट हैकर हो, वो इस सिग्नल को क्या कर ले, यहाँ से कैच कर ले और इसको मॉडिफाई करे, इसको पढ़ के आगे भेज सकता है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, ये तो है आपका इंट्रूडर, जो ऐसा काम करता है उसे हम क्या बोलते हैं, इंट्रूडर। और ये टेक्नो, इसको पूरी को प्रोसेस को क्या बोलेंगे, इवास्ट्रोपिंग। क्या बोलेंगे, इवास्ट्रोपिंग, ठीक है। तो ध्यान रखना इसका डिसएडवांटेज क्या है, eavesdropping, susceptible to interference, okay, wall hill mountains को पेनिट्रेट नहीं कर सकता है कौन, माइक्रोवेव, जबकि रेडियो वेव आप इन सभी को पेनिट्रेट कर सकती है। इंफ्रारेड की अगर मैं बात करूं, इसकी फ्रीक्वेंसी तीन हंड्रेड गीगा, थ्री हंड्रेड गीगाहर्ट्ज से फोर हंड्रेड टेराहर्ट्ज होती है। Can not penetrate wall, infrared आपकी दीवारों को भी नहीं भेज सकती। वेरी शॉर्ट डिस्टेंस कम्युनिकेशन है, example TV remote, keyboard, printer, wireless mouse. Point to point communication में यूज किया जाता है और बहुत ही छोटी दूरी का यूज करती है। जैसे आपके हमने पढ़ा ना पर्सनल एरिया नेटवर्क, तो उसके अंदर ज़्यादातर इंफ्रारेड का यूज किया जाता है, क्योंकि भाई ऑब्वियसली बात है एक दीवार से दूसरी दीवार ही नहीं क्रॉस कर रहा है, तो वहाँ पे ऑब्वियसली बात है हम इन टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं, ब्लूटूथ जैसी, जहाँ पे आपके इंफ्रारेड का यूज़ किया जाता है, जहाँ पे देखिए आर एफ आई डी हो गया, ब्लूटूथ हो गया, ठीक है, एन एफ सी हो गया, तो वहाँ पे जो सिग्नल यूज़ किया जाता है ना बच्चों, वो आपके इंफ्रारेड का यूज़ किया जाता है, ओके। तो यहाँ पे देखिए इस सीट के अंदर हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्कस की है, जहाँ से आपके क्वेश्चन बनते हैं, क्योंकि आपके सूचना सहायक एग्जाम है, है ना, तो यहाँ से तो क्वेश्चन आपको डेफिनेटली देखने को मिलेंगे। तो हमने पढ़ा इंफ्रारेड, माइक्रोवेव, फिर रेडियो वेव, और उसके बाद हमने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम पढ़ा। और उस देखिए उससे पहले हमने क्या पढ़ा कि भाई जो आपका सिग्नल है किस तरीके से ट्रैवल करता है। एक ट्रैवल करता है ज़मीन से रेंगते हुए, हाँ ये वर्ड मेरे को याद नहीं आ रहा था, रेंगते हुए, रेंगते हुए चलता है आपका सिग्नल, ठीक है, ये लंबी दूरी तक जाएगा, फिर माइक्रोवेव आयोनोस्फीयर से टकराएगा और दूसरे टावर तक जाएगा, और इन, और इसके अंदर क्या हो जाएगा, इंफ्रारेड के अंदर सीधा ट्रैवल करेगा, ओके। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे आ, हमने क्या पढ़ा, इससे पहले हमने पढ़ा हमारे पास फाइबर ऑप्टिक केबल के बारे में पढ़ा जो लाइट का यूज़ करती है। उससे पहले हमने पढ़ा कोएक्सियल केबल, और उससे पहले हमने कैटेगरीज देखी किसकी, शील्डेड ट्विस्टेड पेयर की और यूटीपी की, ठीक है। तो वायर्ड मीडिया और अनवायर्ड मीडिया ये हम अच्छी तरीके से यहाँ पे कवर कर चुके हैं, ओके। नेक्स्ट देखो स्विचिंग। अब हम बात करें बच्चों स्विचिंग टेक्निक्स की बात करेंगे, ओके। तो देखिए स्विचिंग का मतलब क्या होता है, सबसे पहले आप समझो स्विचिंग का मतलब क्या होता है। देखिए यहाँ पे ये है जैसे आपका राउटर है, है ना, ये है आपका राउटर इंटरफेस, और यहाँ से एक वायर है और ये वायर है, ये वायर है, ये वायर है, ठीक है, मतलब जहाँ से आपका डेटा ट्रैवल करेगा, ओके। और देखिए इस साइड से आपका क्या है, मैसेज आया ये। अब इस मैसेज को पकड़ के दूसरे चैनल के ऊपर डालना, ये एक अलग चैनल है, ये अलग चैनल है, इस चैनल से इस चैनल के ऊपर इस मैसेज को स्विच करना, क्या कहलाएगा, स्विचिंग कहलाएगा। ध्यान रखना स्विचिंग, स्विचिंग का मतलब क्या है, इस मैसेज को, इस पैकेट को लेके दूसरे चैनल के ऊपर फॉरवर्ड करना। क्या होने लगा आपका, स्विचिंग के लगा। पर किस चैनल के ऊपर फॉरवर्ड करना ये कौन बताएगा, आपका राउटर बताएगा। कौन बताएगा, राउटर बताएगा। इसलिए वहां पे आपको राउटिंग एल्गोरिथम की जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से कंसेप्ट क्लियर होगा। अगर यहाँ पे फ्लडिंग होता तो क्या हो जाता, ये जो पैकेट है वो सभी डायरेक्शन में भेज दिया जाता, ठीक है। इसके डुप्लीकेट पैकेट बना देते हैं और सभी डायरेक्शन में भेजते हैं। क्योंकि हम राउटिंग का यूज़ करते हैं तो राउटिंग के अंदर बताता है, राउटिंग आपके टेबल बताती है कि भाई कौन सा रास्ता सही रहेगा आगे भेजने के लिए। तो फिर हम किसका यूज़ करते हैं, उसके अंदर स्विचिंग का यूज़ करते हैं। पैकेट को लेके दूसरे वाले चैनल के ऊपर प्लेस कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पे स्विचिंग तीन तरह की है, circuit switching, message switching, packet switching. Circuit switching almost आपके ऑब्सोलेट हो चुकी है, न अब न के बराबर यूज आती है, ठीक है। फिर मैसेज स्विचिंग और पैकेट स्विचिंग ये भी नहीं आती है, ज़्यादातर आपके पैकेट स्विचिंग ही यूज आती है। पैकेट स्विचिंग फिर से आपके दो तरह की है, वर्चुअल सर्किट स्विचिंग और डेटाग्राम स्विचिंग। अब जो स्विचिंग का, सर्किट स्विचिंग का जो रूप था वो इसने ले लिया वर्चुअल सर्किट स्विचिंग ने, इसलिए ये वाली चीज़ क्या हो चुकी है आपके ऑब्सोलेट हो चुकी है। तो मोस्टली जो आपके अभी काम आती है ना वो पैकेट स्विचिंग आती है, और उसमें दो तरह की चीज़ें काम आती है, वर्चुअल सर्किट स्विचिंग और डेटाग्राम स्विचिंग। चलिए अब हम डिफरेंस समझने की बात आ, कोशिश करते हैं तीनों के अंदर क्या है। सर्किट स्विचिंग के अंदर क्या होगा, देखिए बच्चों, जैसे ये आपके पास सेंडर है और ये रिसीवर है, तो सेंडर को मैसेज भेजना है किसके पास, रिसीवर के पास। यहाँ से मैसेज जाएगा और रिसीवर के पास। अब देखिए मैसेज भेजने के अंदर इसकी कंडीशन है, पहली बात तो मैसेज आप टुकड़े नहीं कर सकते हो, पूरा का पूरा मैसेज ट्रैवल करेगा। और दूसरी बात है कि रास्ता पहले ही डिसाइड हो जाएगा कि सेंडर से रिसीवर के पास जो मैसेज आएगा वो किस रास्ते से जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये अलग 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 राउटर है रास्ते के अंदर, और रास्ता पहले से डिसाइड हो चुका है कि ये रास्ता जो ट्रैवल करेगा ना ये इस, इस तरीके से जाएगा और ये रिसीवर के पास पहुंचेगा। ये सेम उसी तरीके से जैसे प्रधानमंत्री ट्रैवल करते हैं या राष्ट्रपति ट्रैवल करते हैं, तो उन सब का रूट पहले से क्लियर होता है कि भाई ये इस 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 रास्ते से जाएंगे। तो इसको हम क्या बोलेंगे, सर्किट स्विचिंग बोलेंगे। पहले से पाथ क्या होता है, फिक्स होता है, और ऐसे पाथ को हम क्या बोलते हैं, डेडिकेटेड लिंक। ये जो लिंक बना ना, डेडिकेटेड का मतलब क्या होता है, इस इस पर्टिकुलर मैसेज जाने के लिए इस रास्ते को खाली कर रखा है, ठीक है। तो इस रास्ते से और कोई मैसेज ट्रैवल हाल फिलहाल नहीं करेगा। ओके, मैसेज स्विचिंग की बात करूं यहाँ पे तो इसमें क्या डिफरेंस आ जाएगा। मैसेज स्विचिंग के अंदर क्या आ गया, देखिए इसमें वही कंडीशन है कि मैसेज को आप ब्रेक नहीं कर सकते। क्या कर सकते हो, ब्रेक नहीं कर सकते, पर जो रास्ता है वो डेडिकेटेड नहीं है, आप चाहो जो रास्ता पकड़ सकते हो। आपको क्या करना है कि सोर्स से जो मैसेज है कहाँ पहुंचाना है, रिसीवर के पास पहुंचाना है, चाहे वो इस रास्ते का यूज़ करे, चाहे वो इस रास्ते का यूज़ करे, चाहे वो इस रास्ते का यूज़ करेगा, कुल मिला के काम होने से मतलब है। किसके अंदर, मैसेज स्विचिंग के अंदर। तो सर पैकेट स्विचिंग में क्या डिफरेंस है, पैकेट स्विचिंग के अंदर क्या डिफरेंस है, सोर्स से रिसीवर तक मैसेज पहुंचाना है, पर यहाँ पे ये है कि भाई मैसेज को आप टुकड़ों के अंदर डिवाइड कर सकते हो। क्या कर सकते हो, मैसेज को आप टुकड़ों के अंदर डिवाइड कर सकते हो। ओके, अब देखिए सेम उसी तरीके से जैसे मान लीजिए पांच स्टूडेंट है और ये पांच स्टूडेंट को पहुंचना है इस आर डेस्टिनेशन के ऊपर, तो चाहे ये स्टूडेंट सभी एक ही रास्ता फॉलो करें या अलग अलग रास्ता फॉलो करे, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो अब ये पांचों जो स्टूडेंट है वो कोई सा भी रास्ता ले सकते हैं, चाहे वो इस रास्ते से जाए, अलग अलग भी जा सकते हैं, एक इधर से जाए, दूसरा इधर से जाए, बाकी के तीन इधर से जाए। और जब लास्ट रिसीवर के पास पहुंच जाएंगे तो यहाँ पे एंट्री हो जाएगी, भाई पहले कौन सा पहुंचा, बी स्टूडेंट पहुंचा, फिर ए पहुंचा और फिर सी पहुंचा। फिर बाद में क्या करेंगे, इनको वापस क्या करेंगे, यहाँ पे सोर्टिंग किया जाता है। क्या किया जाता है बच्चों, यहाँ पे सोर्टिंग किया जाता है, किसके अंदर, बफर के अंदर। और जैसे मैसेज है उसको वापस क्या जमा दिया जाता है, या स्टूडेंट है उनको रोल नंबर वाइज वापस जमा दिया जाता है, ठीक है। तो ये तरीका रहता है आपके पैकेट स्विचिंग के अंदर। चलिए अब हम देखते हैं आपस सोर्स और रिसीवर के बीच सर्किट स्विचिंग में देखिए, सोर्स और रिसीवर के बीच में डेडिकेटेड पाथ एस्टेब्लिश करता है। मैंने बता दिया आपको ये कनेक्शन ओरिएंटेड है, कनेक्शन ओरिएंटेड कनेक्शन लेस में डिफरेंस पता होना चाहिए। कनेक्शन ओरिएंटेड के अंदर आपका जो पाथ है वो पहले से रिजर्व रहता है, पाथ रिजर्व रहता है, जबकि कनेक्शन लेस के अंदर पाथ रिजर्व नहीं रहेगा, चाहे उस रास्ते से डेटा ट्रैवल कर सकता है। कनेक्शन ओरिएंटेड के अंदर बफर रिजर्व रहता है, सीपीयू रिजर्व रहता है, बैंडविड्थ रिजर्व रहती है। अब आप बोलोगे सर बफर का है, तो बफर हर जगह होता है, हर राउटर के पास आपका बफर होता है, हर राउटर के पास अपना सीपीयू होता है। और बैंडविड्थ जो लिंक है, चैनल है, वहाँ पे क्या होता है, उसकी बैंडविड्थ होती है कि भाई डेटा कितना आप ट्रैवल कर सकते हो, तो वो सारी की सारी क्या रहती है बच्चों, रिजर्व रहती है। किसके अंदर, कनेक्शन ओरिएंटेड के अंदर। जबकि कनेक्शन लेस के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं होता। दूसरी चीज, वायर्ड और वायरलेस का कनेक्शन ओरिएंटेड और कनेक्शन लेस से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। आप कनेक्शन लेस लिखा हुआ है, इसका मतलब आप कभी भी मत समझना कि ये वायरलेस टेक्नोलॉजी है, वायरलेस वायरलेस मीडिया है, ओके, नहीं, ठीक है। तो कनेक्शन ओरिएंटेड कनेक्शन लेस अलग है, वायर्ड और वायरलेस अलग है। कनेक्शन लेस के अंदर वायर्ड सर्विस का भी यूज कर सकता है, ओके। तो स्टूडेंट बहुत सारे कंफ्यूज रहते हैं, हम भी थे जब हम भी कंफ्यूज रहते थे, सीधी सी बात है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे पूरा मैसेज सेंड करता है एक साथ, सर्किट स्विचिंग बता दिया मैंने, मैसेज स्विचिंग के अंदर पूरा मैसेज सेंड करता है। पैकेट स्विचिंग के अंदर मैसेज फ्रेगमेंट की फॉर्म में ट्रांसफर किया जाता है। जो मैसेज के टुकड़े करते हैं उसको टेक्निकल टेक्निकल टर्म के अंदर क्या बोलते हैं बच्चों, फ्रेगमेंट, ठीक है। तो देखिए ये आपका पूरा मैसेज है, इसको टुकड़ों के अंदर डिवाइड किया, जैसे मैंने यहाँ भी बता रखा है, ये डिवाइड कर रखा है। अब देखिए नेक्स्ट यहाँ पे मैसेज डेडिकेटेड पाथ को फॉलो करता है, मैसेज रास्ता में किसी भी पाथ को फॉलो कर सकता है, मैसेज रास्ते में किसी भी पाथ को फॉलो कर सकता है। In order, in order, out of order, मतलब क्या है भाई, यहाँ पे मैसेज के टुकड़े तो किए ही नहीं है, तो जिस ऑर्डर के अंदर मैसेज आएगा उसी ऑर्डर के अंदर आ जाएगा। पर आउट ऑफ ऑर्डर मतलब मैंने जैसे आपको बताया था कि यहाँ पे पहले बी पहुंच सकता है, फिर ए पहुंच सकता है, फिर सी पहुंच सकता है, कोई भी किसी भी ऑर्डर में पहुंच सकते हैं। बाद में उनकी सॉर्टिंग करके फिर से उनको मैसेज की फॉर्म के अंदर ट्रा, ट्रांसमिट कर दिया जाता है, ठीक है, अरेंज कर दिया जाता है। बैंडविड्थ रिजर्व रहती है, बैंडविड्थ रिजर्व नहीं रहती है, बैंडविड्थ रिजर्व नहीं रहती है। ये फिजिकल लेयर के ऊपर वर्क करता है, ये नेटवर्क लेयर के ऊपर वर्क करता है, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। अब देखिए यहाँ पे पैकेट स्विचिंग की अगर मैं बात करूँ तो बच्चों फिर से ये दो तरह का है, virtual circuit switching, datagram switching, ठीक है। वर्चुअल सर्किट स्विचिंग के अंदर क्या होगा, सेम सर्किट स्विचिंग वाला कंसेप्ट। अब देखिए चूंकि ये पैकेट स्विचिंग है तो एक बात तो वेरी क्लियर है कि इसका जो मैसेज है वो टुकड़ों के अंदर डिवाइड होगा, और डेटाग्राम स्विचिंग के अंदर भी जो मैसेज है टुकड़ों के अंदर डिवाइड होगा। अब देखिए यहाँ पे ए बी सी तीन टुकड़े किए हैं हमने सर्किट स्विचिंग के अंदर। अब इसके अंदर क्या होगा कि वर्चुअल सर्किट स्विचिंग के अंदर आपका मैसेज ट्रेन के जो डिब्बे होते हैं ना उसकी तरह वर्क करेगा। जो ट्रेन का जो मेन जो आगे का इंजन होगा, जिधर इंजन जाएगा बाकी की बोगियां भी उधर ही जाएगी। तो ये आपका मान लीजिए ए मेन इंजन है, मतलब ग्लोबल हेडर है, जिधर ये ए जाएगा ना उधर वाली साइड ही क्या जाएगा, बाकी के बी और सी उसके साथ पीछे टरते टरते जाएंगे, ठीक है, उसके साथ चलते चलते जाएंगे। ओके, इसके अंदर वर्चुअल सर्किट स्विचिंग के अंदर। डेटाग्राम स्विचिंग के अंदर क्या होगा, कोई भी किसी भी रास्ते से जा सकता है। ए को बोला तू तेरे हिसाब से जा, बी तू तेरे हिसाब से जा, सी तू तेरे हिसाब से जा। लास्ट में हम कहाँ मिलेंगे, रिसीवर के पास मिलेंगे। अगर कोई आगे पीछे भी होता है तो बाद में हम क्या करेंगे, सोर्टिंग ऑपरेशन परफॉर्म करके ए बी सी को वापस क्या करेंगे, क्रम के अंदर जमा देंगे। ओके, तो दोनों के अंदर डिफरेंस समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं। फर्स्ट वाला देखिए, वर्चुअल सर्किट स्विचिंग के अंदर ये कनेक्शन ओरिएंटेड होता है। क्या होता है, कनेक्शन ओरिएंटेड। बैंडविड्थ, सीपीयू और बफर रिजर्व करता है, जबकि ये कनेक्शन लेस होता है। First packet global header, other local header. जो फर्स्ट पैकेट होगा ये वो ग्लोबल हेडर होगा, क्योंकि इस ये जो रास्ता बताया उसके पीछे बाकी पैकेट ट्रैवल करेंगे। ये इन ऑर्डर होता है, ऑब्वियसली बात है अलग अलग रास्ते से नहीं जा रहे तो इन ऑर्डर होगा। ये आपका आउट ऑफ ऑर्डर होता है, इसके अंदर हेडर फॉर ऑल। देखिए डेटाग्राम स्विचिंग के अंदर ऐसा नहीं होगा कि फर्स्ट पैकेट ग्लोबल हेडर होगा, इसके अंदर सारे के सारे पैकेट आप ग्लोबल मान सकते हो या सभी पैकेट के अंदर हेडर दिया जाएगा, क्योंकि खुद को रास्ता ढूंढना है तो इन सब के पास जो डेस्टिनेशन तक पहुंचना है, रिसीवर तक पहुंचना है, उसका एड्रेस भी होना चाहिए। ओके, फिर देखिए यूज कहाँ किया जाता है, use in X point two five A T M, A T M मतलब asynchronous transfer mode, widely use in internet के अंदर इसका यूज किया जाता है। पैकेट लॉस बहुत कम होते हैं क्योंकि पैकेट सभी के इसके एक के पीछे एक के पीछे चलते रहते हैं। यहाँ पैकेट लॉस थोड़े ज़्यादा होते हैं डेटाग्राम स्विचिंग के अंदर। फिर देखिए यहाँ पे डेटा लिंक लेयर के अंदर ये यूज़ किया जाता है, ये नेटवर्क लेयर के अंदर यूज़ किया जाता है। ओके, तो ये हमने इसके अंदर क्या देखा, अभी हमने क्या पढ़ा, स्विचिंग टेक्निक्स पढ़ी, वेरी इंपॉर्टेंट है। Computer Network का कंसेप्ट बिल्ड करने के लिए आपको स्विचिंग टेक्निक्स आनी जरूरी है कि भाई आखिर मैसेज ट्रैवल आपका कैसे करता है। ओके, नेक्स्ट देखो फिजिकल लेयर। अब देखिए यहाँ पे अब हम जो मेन है, जो अभी तक हमने OSI layer के बारे में पढ़ा, हमने नेटवर्किंग डिवाइसेस के बारे में पढ़ा, हमने मोड्स पढ़े, ठीक है, मीडिया पढ़ा, जो भी पढ़ा उन सब के बारे में हमने अभी तक काफ़ी कुछ पढ़ लिया है। अब हम आते हैं लेयर्स के ऊपर, और OSI के बारे में एक ब्रीफ के अंदर मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि भाई ये ये पूरा आपका OSI layer का फंक्शन है। अभी हम थोड़ा सा डिटेल के अंदर इसके अंदर चलने वाले हैं। देखिए यहाँ पे सात लेयर है आपकी, physical layer, data link layer, network layer, transport layer, session layer, presentation layer और एप्लीकेशन लेयर। याद रखने का तरीका मैंने बता दिया। आज फिर से टेस्ट नहीं देना पड़ेगा, आज फिर से टेस्ट नहीं देना पड़ेगा। Okay, top of the layer होती है आपके यूजर बैठा होता है, ये आप यूजर, और बॉटम ऑफ द लेयर होता है हार्डवेयर, जहाँ पे पूरी लेयर वर्क करती है। तो हार्डवेयर के करीब कौन सी लेयर होती है? फिजिकल लेयर। एक क्वेश्चन तो यही बनता है। देखिए फिजिकल लेयर, यह ओएसआई मॉडल की सबसे फर्स्ट लेयर है, यह ओएसआई मॉडल की सबसे निचली बॉटम लेयर है। डेटा बिट की फॉर्म में ट्रांसफर होता है, ठीक है, एक एक चीज इंपॉर्टेंट है। और देखिए यहाँ पे गाइडेड मीडिया के अंदर कॉपर के अंदर इलेक्ट्रिकल सिग्नल के अंदर डेटा ट्रैवल करता है और फाइबर के अंदर लाइट के अंदर करता है। अनगाइडेड के अंदर वायरलेस के अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल के अंदर आपका डेटा क्या करता है, ट्रैवल करता है। चलिए अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पे ये है मान लीजिए आपका सेंडर और बच्चों ये है आपका रिसीवर, ठीक है, और यहाँ से आपको डेटा भेजना है। तो देखिए ये है आपकी physical layer, data link layer. तो डेटा क्या होगा, डेटा लिंक लेयर से डेटा ट्रैवल पास होगा, किसे होगा, डेटा डेटा लिंक लेयर से पास होगा, किसे मिलेगा, फिजिकल लेयर। अब फिजिकल लेयर क्या करेगी, देखिए डेटा को बिट की फॉर्म में कन्वर्ट करती है। क्या करती है, डेटा को बिट की फॉर्म में कन्वर्ट कर देगी, मतलब जीरो और वन में, और इसको क्या भेज देगी फिजिकल लेयर के पास, और फिजिकल लेयर से क्या करेगा, ट्रैवल करते हुए इस तरीके से जीरो वन जीरो वन जो भी है आगे भेज देगा नेक्स्ट जो भी नोड है। अब नेक्स्ट नोड क्या करेगा, फिजिकल लेयर उसको ले लेगा डेटा को इस तरीके से। तो इस तरीके से फिजिकल लेयर के थ्रू बच्चों आपका डेटा ट्रैवल होता है। ओके, अब देखिए यहाँ पे फंक्शन क्या क्या है। सबसे पहले बिट सिंक्रोनाइजेशन। बिट सिंक्रोनाइजेशन का काम कौन करती है, आपकी फिजिकल लेयर। जैसे ये सोर्स है और ये रिसीवर है, तो जिस आ, जिस क्लॉक क्लॉक के अकॉर्डिंग आपका बिट ट्रैवल हो रहा है वो ही क्लॉक सिंक्रोनाइज होनी चाहिए आपके रिसीवर एंड के ऊपर, ठीक है। पल्स यहाँ पे सिंक्रोनाइज होनी चाहिए, वरना पता नहीं चलेगा रिसीवर को भी आप क्या डेटा भेज रहे हो। ओके, तो बिट सिंक्रोनाइजेशन का काम किसका, आपका फिजिकल लेयर का। दूसरा देखिए यहाँ पे उसी के अंदर देखिए सेंडर एंड रिसीवर की क्लॉक के अकॉर्डिंग बिट सिंक्रोनाइज करती है। इसके लिए दो एनकोडिंग स्कीम का यूज किया जाता है, मैनचेस्टर एनकोडिंग और डिफरेंशियल मैनचेस्टर एनकोडिंग, ठीक है। और यहाँ पे इस फॉर्मूले का आपको ध्यान रखना है, baud rate equal to two star bit rate. क्या है, baud rate equal to two star bit rate. Baud rate क्या होता है, number of voltage changes per second. एक सेकेंड के अंदर जो वोल्टेज चेंजेस हो रहे हैं उसे हम क्या बोलेंगे, बॉड रेट बोलेंगे। अब क्वेश्चन कैसे आता है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि bit rate equal to baud rate, half of baud rate, two of baud rate और four times of baud rate. तो यहाँ पे बिट रेट पूछा है तो बिट रेट क्या हो जाएगा, बॉड रेट बटा दो। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से यहाँ से क्वेश्चन आते हैं एग्जाम के अंदर।
नेक्स्ट देखिए बिट रेट कंट्रोल, जो भी बिट ट्रैवल हो रही है उसकी रेट को कंट्रोल करना। Topology, bus, ring, star, mesh, tree, hybrid हमने पढ़ लिया है। Transmission mode, simplex, half duplex, full duplex, फिर पैरेलल में भेजना, सीरियल में भेजना, असिंक्रोनस मोड में ट्रैवल करना, सिंक्रोनस के अंदर करना, ये सारी चीजें हम देख चुके हैं। अब तो हमने जो भी पढ़ लिया है उसका लेयर बाय लेयर हम उसको क्या जाएंगे बच्चों, जमाते जाएंगे। डिवाइसेस कौन सी यूज होती है यहाँ पे, रिपीटर और अप। तो देखिए बच्चों अभी तक आपने जो भी पढ़ा ना उन सब का रिवीजन इन सारी लेयर्स के अंदर होने वाला है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, बिल्कुल भी कंसंट्रेशन लूज नहीं करना है, मेरे साथ बने रहना है। यकीन मानिए इस वीडियो को अगर आपने पूरा खत्म कर दिया तो आपके मतलब नंबर कहीं नहीं हिलने वाले। अगर बहुत ज़्यादा डेप्थ में वैसे तो आएगा नहीं, और फैक्ट से अगर क्वेश्चन आए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लॉजिक से क्वेश्चन आए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप बहुत सारे क्वेश्चन आप कर पाओगे, ठीक है। देखिए नेक्स्ट जो हमारे पास लेयर है कौन सी है, डेटा लिंक लेयर। तो देखिए यहाँ पे डेटा लिंक लेयर के अंदर, तो यहाँ पे देखिए नेटवर्क लेयर, नेटवर्क लेयर से जो भी डेटा है किसे पास होगा आपके डेटा लिंक लेयर के अंदर। अब डेटा लिंक लेयर क्या करेगी, वो जो आपके पास डेटा आया है उसको किस में डिवाइड कर देगी, फ्रेम के अंदर डिवाइडेड करेगी। ओके भाई, डेटा लिंक लेयर का ये काम है, डेटा को फ्रेम में डिवाइड करना। अब जब वो डेटा को फ्रेम में डिवाइड करेगी तो यहाँ पे देखिए उसके आगे हेडर और पीछे टेल लगा देगी, हेडर और टेल लगा देगी। और डेटा लिंक लेयर क्या करेगी, वो जो डेटा है उसको कहाँ पास करेगी, फिजिकल लेयर को। फिजिकल लेयर क्या करेगी, उसको zero one zero one chunks of zero one में ट्रांसफर तोड़ के किसे पास कर देगी, नेक्स्ट वाले नोड को पास कर देगी। नेक्स्ट वाले नोड के पास जाएगा, फिर फिजिकल लेयर उस डेटा को ले लेगी, फिजिकल लेयर फिर से डेटा लिंक लेयर को पास कर देगी, ठीक है। तो इस तरीके से डेटा ट्रैवल होता है आपके डेटा लिंक लेयर से फिजिकल लेयर के थ्रू, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे डेटा लिंक लेयर में डेटा फ्रेम की फॉर्म में होता है, ये इंपॉर्टेंट चीज है। डेटा लिंक लेयर के अंदर बच्चों जो डेटा है वो किस फॉर्म के अंदर होता है, फ्रेम की फॉर्म के अंदर होता है। फिर देखिए ईथरनेट फ्रेम फॉर्मेट को हम क्या बोलते हैं, I triple E eight zero two point three भी बोलते हैं। ये ध्यान रखना, ईथरनेट फ्रेम फॉर्मेट को I triple E eight zero two point three frame format है, है ना। और अगर इसकी फ्रेम फॉर्मेट की बात करें हम ईथरनेट की, तो देखिए यहाँ पे फ्रेम फॉर्मेट दे रखा है। पिछली बार अगर आपने क्वेश्चन अगर यहाँ से, हाँ, प्रियम्बल बिट का क्वेश्चन आया था, आइए एग्जाम के अंदर आया था, प्रियम्बल बिट का क्वेश्चन आया था शायद 2018 वाले के अंदर। यहाँ से ये क्वेश्चन आया था कि भाई प्रियम्बल बिट का क्या काम है, तो वहां पे उसका आंसर था कि सिंक्रोनाइजेशन करना। क्या करना, सिंक्रोनाइजेशन करना। देखिए यहाँ पे तो ये पूरी की पूरी क्या है आपके ईथरनेट फ्रेम है, ओके। और ये जो आपकी ईथरनेट फ्रेम है और ये इसका अलर्ट मैसेज है। अब यहाँ आप देखिए अलर्ट मैसेज के अंदर स्टार्टिंग फील्ड क्या है बच्चों, प्रियम्बल, फिर S F D. S F D के फुल फॉर्म क्या होती है, स्टार्ट ऑफ फ्रेम डिलिमिटर। ये है आपका destination MAC, source MAC, length, data और सीआरसी। ये क्या रहेंगे इसके फ्रेम के क्या रहेंगे बच्चों, फील्ड्स रहेंगे। साइज देखिए, प्रियम्बल सात बाइट की, एस एफ डी एक बाइट की, डेस्टिनेशन मैक एड्रेस छः बाइट का, भाई मैक एड्रेस हमारे पास कितने बाइट का होता है, छः बाइट का होता है, वैसी बात है फोर्टी एट बिट। लेंथ दो बाइट की, सीआरसी चार बाइट का। डेटा जो होता है वो बच्चों वेरिएबल रहता है, आपकी मिनिमम छियालीस बाइट का हो सकता है और मैक्सिमम कितना हो सकता है, पंद्रह सौ बाइट का हो सकता है। तो यहाँ पे इसका आपको ध्यान रखना है और जो भी फील्ड्स दिए हुए हैं उनको आपकी जो साइज है इसको आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ साहब फ्रेम कौन सी, तो फ्रेम देखिए बच्चों यहाँ से स्टार्ट हो गई, यहाँ खत्म हो रही है। और अगर इसकी साइज आप कैलकुलेट करोगे तो यहाँ से आएगी मिनिमम लेंथ ऑफ फ्रेम, कम से कम फ्रेम की लेंथ क्या होगी, एटीन प्लस एक्स। इसका मतलब क्या है, एटीन, ये देखिए छः प्लस छः प्लस दो प्लस चार, और एक्स इसलिए किया क्योंकि अगर मैं मिनिमम वैल्यू रखूंगा छियालीस तो ये क्या आएगी चौंसठ बाइट, और अगर मैक्सिमम वैल्यू रखूंगा पंद्रह सौ तो ये आएगी पंद्रह सौ अठारह बाइट। तो ये आपको साइज ऐसे ध्यान रखनी है। अगर आपको फ्रेम की लेंथ पूछे मिनिमम कितनी होती है तो क्या बताओगे आप, चौंसठ बाइट। अगर आपको मैक्सिमम लेंथ पूछे फ्रेम की कितनी बताओगे, पंद्रह सौ अठारह बाइट। ओके, और यहाँ पे एक चीज आपको ध्यान रखनी है बच्चों, ये जो अलर्ट मैसेज है जो रिसीवर के पास रिसीव होगा, ये जो एड होता है वो फिजिकल लेयर के ऊपर होता है। कहाँ होता है, फिजिकल लेयर के ऊपर, ध्यान रखना। ये स्पेशली फिजिकल लेयर इसको आइडेंटिफाई करती है कि भाई ये आपकी जो फ्रेम यहाँ से चालू हो रही है। एक्चुअली प्रियम्बल बिट का क्या काम होता है, जब भी आपका फ्रेम ट्रैवर्स होगा सोर्स से रिसीवर की तरफ तो प्रियम्बल बिट क्या करेगी, उसको सिंक्रोनाइज करने का काम करेगी और अलर्ट कर देगी रिसीवर को कि भाई यहाँ पे एक फ्रेम आ रही है। उसके बाद स्टार्ट ऑफ फ्रेम डिलिमीटर होता है और फिर आपके ये जो ओरिजिनल जो आपकी फ्रेम है वो उस रिसीवर के पास रिसीव हो जाती है। ओके, चलिए अब अगर हम बात करें यहाँ पे, देखिए क्या लिखा हुआ है, प्रियम्बल मैसेज को सिंक्रोनाइज करती है क्लॉक पल्स के अकॉर्डिंग, और सीक्वेंस ऑफ पैटर्न बिट होते हैं किसके अंदर, आपके प्रियम्बल बिट के अंदर। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये जैसे आपकी फ्रेम ट्रैवल कर रही है सोर्स से रिसीवर के पास, तो प्रियम्बल बिट क्या करेगी, इसको सिंक्रोनाइज करने का काम करेगी। अब देखिए यहाँ पे, अब हम बात करते हैं बच्चों यहाँ पे डेटा लिंक लेयर के फंक्शन के बारे में। तो देखिए डेटा लिंक लेयर के फंक्शन कौन कौन से, node to node delivery of packet. Packet कैसे भेजना है, नोड टू नोड या hop to hop delivery of packet, क्या इसका काम है डेटा लिंक लेयर का। ये देखो यहाँ पे नोड टू नोड या होप टू होप, ये मैंने बता रखा डायग्राम से, ये क्या आपके बीच के नोड है। तो जो डेटा लिंक लेयर से पैकेट ट्रैवर्स होगा वो इस तरीके से ट्रैवर्स होगा। दूसरा फंक्शन क्या है इसका, फिजिकल एड्रेसिंग। फिजिकल एड्रेसिंग जैसे हमने देखा कि भाई फिजिकल एड्रेस किसे बोलेंगे, मैक एड्रेस को। तो इस डेटा लिंक लेयर कहाँ, डेटा लिंक लेयर के ऊपर क्या वर्क करता है, MAC address. Okay, data link layer MAC address को पढ़ सकती है। मैक एड्रेस भी ध्यान रखना बच्चों, यूनिक इन द वर्ल्ड होता है, इंपॉर्टेंट है। जैसे आपका आईपी, लॉजिकल आईपी यूनिक होता है वर्ल्ड के अंदर, उसी प्रकार से मैक एड्रेस भी यूनिक रहता है। अगर इसकी बात करें तो इसे हम हार्डवेयर एड्रेस भी बोलते हैं। ये आपका 48 बिट का होता है। कितना होता है बच्चों, 48 बिट का होता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे इसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं हेक्साडेसिमल के अंदर। जैसे ये एग्जांपल है आपका मैक एड्रेस का, टू है, B one E F one C two D और एफ वन। ठीक है, तो यहाँ पे जो ये जो है आपका बाइट कितना है आपके, आपके पास चार बिट।
और ये भी कितना है, चार बिट। ओके, तो ये एट एट बिट के हो गए, तो ये कितने हो गए टोटल आपके अड़तालीस बिट। अब देखिए यहाँ पे किस तरीके से वर्क करता है ये network layer, data link layer और फिजिकल लेयर। तो जो भी पैकेट आएगा नेटवर्क लेयर के पास, तो नेटवर्क लेयर क्या करेगी, उसके अंदर अपना सोर्स आईपी और डेस्टिनेशन आईपी जोड़ देगी। फिर ये पैकेट कहाँ पास करेगी, डेटा लिंक लेयर को। तो डेटा लिंक लेयर क्या करेगी, उस मैसेज के अंदर source IP destination IP already है और उसके अंदर क्या करेगी, वो अपने वाला हेडर जोड़ देगी। मतलब ये क्या करेगी, इसके अंदर सोर्स मैक एड्रेस और डेस्टिनेशन मैक एड्रेस को जोड़ देगी। कौन करेगी, डेटा लिंक लेयर। और फाइनली वो क्या करेगी, उसे किसे पास कर देगी, फिजिकल लेयर को पास कर देगी। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट जो इसका फंक्शन है वो क्या है, फ्रेमिंग। क्या है बच्चों, फ्रेमिंग फंक्शन है। फ्रेमिंग का मतलब क्या हो गया, जो भी डेटा आएगा आपकी नेटवर्क लेयर से, डेटा लिंक लेयर क्या करेगी, उसे फ्रेम के अंदर, टुकड़ों के अंदर तोड़ के फ्रेम बना देगी। तो देखिए डेटा आया आपका नेटवर्क लेयर से, तो इसने क्या कर दिया, इस डेटा को तोड़ दिया और यहाँ पे इसके हेडर लगा दिया, टेल लगा दिया, हेडर लगा दिया, टेल लगा दिया। और अभी फ्रेम क्या हो जाएगी, फिजिकल लेयर को पास हो जाएगी और ये किसे पास हो जाएगी, फिजिकल लेयर को, और ये आगे की ओर ट्रैवर्स कर जाएगी। ठीक है, देखिए यहाँ पे data link layer network layer से डेटा लेती है और उसमें हेडर और टेल जोड़कर फिजिकल लेयर को भेज देती है। क्या करेगी, data link layer network layer से डेटा लेगी और उसमें हेडर और टेल जोड़कर फिजिकल लेयर को भेज देगी। स्पेशल बिट का यूज करती है। ठीक है, किसके लिए, हेडर के लिए। ओके, अब हम नेक्स्ट फंक्शन की अगर हम बात करें तो एरर कंट्रोल। देखिए बच्चों, एरर कंट्रोल किसके द्वारा किया जाता है, आपके डेटा लिंक लेयर का। तो अगर हम इससे पढ़े, इससे पहले आपको पता होना चाहिए कि सर एरर क्या होता है। देखिए यहाँ पे एरर क्या होगा, भाई सीधी सी बात है, सोर्स ने कोई मैसेज भेजा और रिसीवर के पास भेजा, ठीक है, तो सोर्स से रिसीवर के पास मैसेज गया, पर जो मैसेज सोर्स ने भेजा वैसा का वैसा मैसेज रिसीवर के पास नहीं पहुंचा। अगर सोर्स ने भेजा वन जीरो वन जीरो, वही मैसेज पहुंच गया तो भाई मैसेज बिल्कुल सही है। अगर इसके अलावा दूसरा मैसेज गया तो ये क्या आएगी, एरर जनरेट होगी। ठीक है, क्या जनरेट होगी, एरर जनरेट होगी। अब हम बात करें सर क्या एरर के भी टाइप है। जी हाँ, एरर के टाइप देखिए, single bit error, burst error और मल्टीपल एरर। ठीक है, single bit error, burst error और बच्चों कौन सी है, मल्टीपल बिट एरर। अब अगर हम यहाँ बात करें सिंगल बिट एरर की, तो देखिए कैसे आइडेंटिफाई होगा। अगर आप सेंडर ने जो मैसेज भेजा है और रिसीवर के पास जो मैसेज आया है उसके अंदर अगर एक बिट के एक बिट अगर चेंज होता है तो उसे हम क्या बोलेंगे, सिंगल बिट एरर। तो जैसे देखिए यहाँ पे वन था तो क्या हो गया, यहाँ पे जीरो हो गया। ओके, बर्स्ट एरर के अंदर क्या होगा, एक से ज्यादा अगर बिट चेंज हुआ तो उसे हम बर्स्ट एरर कहेंगे। पर ध्यान रखना वो क्या होना चाहिए बच्चों, आपके कंसेक्यूटिव होना चाहिए। मतलब कंसेक्यूटिव मतलब एक साथ अगर है तो क्या हो जाएगा, वो उसे किस में गिनेंगे, बर्स्ट एरर के अंदर। यही अगर मैं मल्टीपल बिट की बात करूं तो यहाँ पे भी देखिए एक से ज़्यादा एरर तो हो सक बिट चेंज तो हो सकती है पर यहाँ पे कंसेक्यूटिव नहीं होता है। बस ये डिफरेंस है बर्स्ट एरर और मल्टीपल बिट एरर के अंदर। ओके, अगर ये कंसेक्यूटिव चेंज होता है तो ये बर्स्ट एरर में आ जाएगा। कंसेक्यूटिव का मतलब जैसे यहाँ पे एक जीरो से एक हुआ, यहाँ से भी जीरो से एक हुआ, और मल्टीपल बिट क्या हो गया, इस जीरो का एक यहाँ हुआ, यहाँ पे चेंज नहीं हुआ, अगला वाला चेंज हो गया। तो ये डिफरेंस है single bit error, burst error और मल्टीपल बिट एरर के अंदर। ठीक है, चलिए अब देखते हैं हम डेटा लिंक लेयर क्या करती है, डैमेज या लॉस्ट फ्रेम को डिटेक्ट करती है और रीट्रांसमिट करती है। जब कभी भी जब कभी भी अगर उसे लगेगा डेटा लिंक लेयर को कि भाई हाँ सेंडर से जो रिसीवर के पास जो फ्रेम गई है, या रिसीवर ऐसा बोलेगा कि हाँ मेरे पास जो फ्रेम आई है क्या आई है, वो एरर वाली आई है, तो क्या करेगा ये फिर से क्या करेगा, उस फ्रेम को सेंड कर देगा, सेंडर से रिसीवर की ओर क्या करेगा, रीट्रांसमिट कर देगा। क्या कर देगा, रीट्रांसमिट करेगा। ओके, अब क्या सर इसके कोई तरीके हैं एरर कंट्रोल करने के? जी हाँ, अगर आपको एरर कंट्रोल करने हैं तो वैसे आपको अगर चोर है तो पुलिस भी चाहिए और ताला है तो चाबी भी चाहिए, तो अगर एरर आई है तो उसको कंट्रोल करने की टेक्निक भी होनी चाहिए ना। तो दो टेक्निक है, एरर डिटेक्ट करना और एक एरर करेक्शन करना। अब देखिए जैसा नाम वैसा काम। एरर डिटेक्शन के अंदर क्या है बच्चों, parity scheme, two D parity scheme, checksum और सीआरसी, चार तरह के हम टेक्निक का यूज करते हैं। पेरिटी स्कीम जिसको वीआरसी भी बोलते हैं, ये ध्यान रखना, vertical redundancy check, okay, vertical redundancy check. Two D parity scheme, LRC longitudinal redundancy check, checksum और सीआरसी। एरर करेक्शन की बात करूं तो यहाँ पे हैमिंग कोड का यूज किया जाता है। ओके, चलिए अब हम नीचे चलते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम देखते हैं पेरिटी बिट। यहाँ पे एक चीज का ध्यान रखना, अगर डेटा के अंदर मैं कोई कोड ऐड करता हूँ तो क्या हो जाता है, कोड वर्ड। तो अब हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे देखिए हम क्या करेंगे, अभी तक क्या हो रहा था, सोर्स से हम डेटा भेज रहे थे, कहाँ जा रहा था, रिसीवर के पास जा रहा था। तो अब हम क्या करेंगे कि भाई सोर्स से जो मैसेज जाएगा उसके अंदर हम क्या करेंगे, हमारा खुद का कोई हेडर ऐड कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे इस तरीके से हम कैलकुलेशन करेंगे कि अगर ये हेडर ऐड करने के बाद जो ओरिजिनल हमारा ये सॉरी ये जो कोड वर्ड जनरेट होगा वही कोड वर्ड अगर मुझे यहाँ देखने को मिलता है तो ये क्या होगा, मैसेज में कोई एरर नहीं है। और अगर ये चेंज होता है इसका मतलब जो रिसीवर के पास मैसेज जा रहा है उसके अंदर एरर होने के पूरे पूरे चांसेस है, ठीक है। चलिए पेरिटी बिट दो तरह की होती है हमारे पास, इवन पेरिटी बिट और ऑड पेरिटी बिट। देखिए यहाँ पे इवन पेरिटी बिट कौन सी है बताओ। अगर नंबर ऑफ वंस इवन है तो हम इवन पेरिटी बिट बोलेंगे, नंबर ऑफ वंस ऑड है तो हम उसे क्या बोलेंगे, ऑड पेरिटी बिट। क्या बोलेंगे, ऑड पेरिटी बिट। चलिए अब देखते हैं यहाँ पे बच्चों, जैसे ये आपका सेंडर है और जैसे क्या है आपका यहाँ पे रिसीवर। सेंडर की बात करें तो जैसे मान लीजिए डेटा है zero one zero one one, ओके, और यहाँ पे मैं क्या यूज कर रहा हूँ, इवन पेरिटी का यूज कर रहा हूँ। इवन पेरिटी मतलब मैं वन कितने बनाने की कोशिश करूंगा, सम, है ना। तो देखिए इस डेटा के अंदर एक कितने, एक दो तीन, ओके। और अगर मुझे इसको सम बनाना है तो मुझे एक बिट और ऐड करना पड़ेगा, तो कितने हो गए यहाँ पे, चार वन हो गए, एक दो तीन चार। अब मैंने इसको किसे भेजा, रिसीवर के पास भेजा। अब देखिए अगर यहाँ पे रिसीवर के पास जब ये मैसेज आएगा तो इसको कैलकुलेट करेगा कितने वन है, एक दो तीन चार। इसका मतलब रिसीवर समझ जाएगा कि जो मैसेज सेंडर ने भेजा है और जो मुझे मिला है वो बिल्कुल सही है और सेम मैसेज है, तो इसको क्या कर देगा, करेक्ट। अगर मान लीजिए मैसेज आया zero one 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 one, अब यहाँ पे काउंट कीजिए वन कितने हैं, पाँच है, पाँच है, इसका मतलब जो इवन पेरिटी है वो हमने बनाई वो यहाँ पे गलत हो रही है। इसका मतलब ये जो मैसेज रिसीवर के पास पहुंचा है बच्चों वो कैसा पहुंचा है, गलत मैसेज पहुंचा है, ठीक है। इस तरीके से हम आइडेंटिफाई करेंगे। <clears throat> अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पे साइक्लिक रिडंडेंसी चेक। तो एक तो सबसे पहले आपको इसकी फुल फॉर्म पता होनी चाहिए सीआरसी की, यहाँ से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है। फिर देखिए यहाँ पे ये है आपका सेंडर और ये क्या है आपके रिसीवर। अब हम क्या करेंगे, जो आपका ओरिजिनल डेटा है उसके अंदर हम क्या करेंगे, सीआरसी ऐड करेंगे, एक कोड ऐड करेंगे और उस कोड, इस पूरे कोड वर्ड को हम रिसीवर के पास पहुंचाएंगे। और इस कोड को, सीआरसी को जनरेट करने के लिए हम एक यूज करेंगे कोड जनरेटर। क्या यूज करेंगे, कोड जनरेटर, जिससे क्या जनरेट होगा, सीआरसी जनरेट होगा, ओके। और यही <clears throat> कोड जनरेटर हम फिर से रिसीवर एंड पे यूज करने वाले हैं। अगर इसका रिजल्ट और इसका रिजल्ट सेम मिलता है, इसका मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो डेटा भेजा था सेंडर ने वही रिसीवर को मिला। चलिए हम एग्जाम्पल से करके देखते हैं यहाँ पे। <clears throat> सॉरी, देखिए यहाँ पे जैसे एग्जाम्पल ले रहा हूं मैं, x cube plus x plus one, इसे हम क्या बोलते हैं, पॉलिनोमियल बोलते हैं, ओके। और इसको सबसे पहले हमें किससे कन्वर्ट करना होगा, बिट, बिट पैटर्न के अंदर कन्वर्ट करना है या बाइनरी के अंदर। ये है आपका कोड जनरेटर और ये है आपका ओरिजिनल डेटा one one zero one zero. तो अगर मैं सीआरसी का यूज करूंगा तो मैं ओरिजिनल डेटा नहीं भेज सकता, मुझे इसके साथ सीआरसी चाहिएगा, है ना। अब मैं सीआरसी जनरेट करता हूँ, देखिए सीआरसी किससे जनरेट होगा, कोड जनरेटर से। तो इसको मैं बाइनरी में कन्वर्ट करूंगा, देखिए वन डॉट एक्स क्यूब, यहाँ पे जीरो डॉट एक्स स्क्वायर, क्योंकि एक्स स्क्वायर की वैल्यू कोई है नहीं, और वन डॉट एक्स और वन, तो ये क्या बन जाएगा वन जीरो वन वन, ठीक है, वन जीरो वन वन बन जाएगा। अब ये कितने बिट का है, चार बिट का है। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये जो आपका डेटा था वो मैंने लिखा वन वन जीरो वन जीरो, और जितने बिट का आपका सीआरसी जनरेटर बनता है उससे एक बिट का हम क्या करते हैं, जीरो अपेंड कर देते हैं, किसके अंदर, डेटा के अंदर। फिर से समझिए, ये आपका डेटा है और इसके अंदर कितने जीरो ऐड करेंगे, जितने भी बिट का ये आपका बना है सीआरसी कोड उससे एक बिट कम, तो यहाँ चार का बना तो तीन जोड़ दिए। और अब मैं क्या करूंगा यहाँ पे वन जीरो वन वन जो आपका ये जनरेटर है ये रहा, उससे ऑपरेशन परफॉर्म करूंगा, ठीक है। तो अब मैं एक्सोर ऑपरेशन परफॉर्म करूंगा। अब देखिए बच्चों, एक्सोर के अंदर क्या होता है, जीरो जीरो क्या देगा आपको जीरो, जीरो वन क्या देगा वन, वन जीरो क्या देगा वन, और वन वन क्या देगा जीरो। चलिए देखते हैं यहाँ पे one zero zero one zero one zero one one से मैंने एक्सोर ऑपरेशन परफॉर्म किया तो देखिए one one zero, zero one one, one zero one और वन वन जीरो, ओके। और हमें फिर से चार बिट बनाने हैं, तो यहाँ से मैंने क्या डाउनलोड कर लिया, जीरो, यहाँ से ऊपर से नीचे कर उतार दिया। और यहाँ पे मैं क्या यूज करूंगा, ये जो कोड जनरेटर है उसको फिर से यूज करूंगा। ऐसे करके जब आप कैलकुलेट करोगे तो यहाँ से आपके लास्ट में सीआरसी क्या है बच्चों, zero one zero, zero one zero, ठीक है। अब ये जीरो वन जीरो क्या करोगे, ये जो आपका डेटा है उसके आगे अपेंड कर दोगे, या ये मैं बोलूँ ये आपने तीन जीरो अपेंड किए थे, इसकी जगह अब आप ये रख दो। तो देखिए डेटा ये रहा one one zero one zero और उसके आगे मैं लगा दूंगा जीरो वन जीरो। ये हो गया आपके पास कोड वर्ड। अब ये कोड वर्ड क्या करेगा, सेंडर किसे भेजेगा, रिसीवर को भेजेगा। अब रिसीवर के पास जब ये कोड मिलेगा बच्चों तो ये क्या करेगा, फिर से वैसे ही ऑपरेशन परफॉर्म करेगा। ये कोड आ गया, देखो मैंने यहाँ पे लिख लिया। अब जो कोड जनरेटर है, अब मैं रिसीव कहाँ पे हूँ, रिसीवर साइड पे। अब जो ऑपरेशन परफॉर्म होगा कहाँ होगा, यहाँ होगा। तो ये कोड जनरेटर क्या करेगा, फिर से एक्सोर परफॉर्म करेगा इस पूरे जो कोड वर्ड के साथ। तो देखिए फिर से एक्सोर ऑपरेशन परफॉर्म किया। अब लास्ट में क्या आ गया यहाँ पे, जीरो जीरो जीरो। अगर लास्ट में आपके पास जीरो आ जाता है बच्चों तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो डेटा सेंडर ने भेजा है वो ही रिसीवर के पास मिला है। और अगर यहाँ पे जीरो नहीं आता है, इसका मतलब रिसीवर के पास जो सूचना आई है वो क्या है आपकी, करेक्ट नहीं है, ठीक है, इनकरेक्ट इंफॉर्मेशन है। समझ में आ गया आपका सीआरसी, वेरी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और यहाँ से आपके एक क्वेश्चन बिल्कुल आता है। देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, अगर सीआरसी जनरेटर एन बिट का है तो हम एन माइनस वन बिट का यूज करेंगे, ठीक है। अगर जनरेटर एन बिट का है तो मैं एन माइनस वन बिट का यूज करूंगा। और यहाँ इसके ऊपर हम एक्सोर ऑपरेशन या मोड टू सम ऑपरेशन भी बोल सकते हैं जो परफॉर्म करते हैं, ठीक है। तो एक्सोर को हम मोड टू सम ऑपरेशन भी बोलते हैं, आपको ध्यान रखना है। तो देखिए यहाँ पे अब अलग अलग जगह हम अलग अलग सीआरसी का यूज करते हैं। देखिए लेन और इथरनेट के हम पर अंदर हम सीआरसी थर्टी टू का यूज करते हैं, एचडीएलसी नेटवर्क के अंदर हम सीआरसी सिक्सटीन का यूज करते हैं, एटीएम नेटवर्क के अंदर हम सीआरसी टेन का यूज करते हैं, एटीएम हेडर के अंदर हम सीआरसी एट का यूज करते हैं। ये सब किसके लिए, एरर डिटेक्शन के लिए, ओके। तो अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट, यह सभी तरह के एरर को डिटेक्ट कर सकती है। कौन सा, सिंगल बिट, मल्टीपल बिट और बर्स्ट एरर, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। सीआरसी की देखिए, यह सभी तरह के एरर को डिटेक्ट कर सकता है सीआरसी, सिंगल बिट एरर हो चाहे मल्टीपल बिट एरर हो या बर्स्ट एरर हो, ठीक है, ओके। अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट, हाँ अब नेक्स्ट देखिए बच्चों हेमिंग कोड। ओके, तो हेमिंग कोड के अंदर देखिए ये एरर डिटेक्ट और एरर करेक्ट करता है। एक तो क्वेश्चन यहीं से आता है, ये ध्यान रखना, एरर डिटेक्ट भी करता है और एरर करेक्ट भी करता है। ओके, हेमिंग डिस्टेंस आपको निकालनी आनी चाहिए, एग्जाम के अंदर ऐसा क्वेश्चन आता है, आपको दो कोड वर्ड दिए होंगे, जैसे ये कोड वर्ड, ये दो कोड वर्ड, और आपको पूछा जाएगा कि इसकी हेमिंग डिस्टेंस क्या है, तो उसके अंदर आपको क्या ऑपरेशन परफॉर्म करना है, एक्सोर लगाना है। तो यहाँ पे देखिए zero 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 one one zero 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 one one zero zero one क्या हो जाएगा वन, और वन वन क्या हो जाएगा जीरो। तो ये क्या हो गया वन, इसकी हेमिंग डिस्टेंस हो गई। क्या होगी, नंबर ऑफ वंस, ध्यान रखना नंबर ऑफ वंस क्या है, इसकी हेमिंग डिस्टेंस है। ओके, अब देखिए यहाँ पे कई बार आपको दो से ज़्यादा कोड मिलेंगे, जैसे एक ये है, एक ये है, एक ये, और आपको पूछ लिया कि इसकी हेमिंग डिस्टेंस क्या है। तो देखिए इन दोनों का जब आपने एक्सोर किया तो दो आया, इसका एक्सोर किया तो तीन आया, और इन दोनों को किया तो तीन आया। तो हेमिंग डिस्टेंस क्या होगी, मिनिमम ऑफ टू थ्री थ्री, इन सब में से जो मिनिमम डिस्टेंस है वो क्या कहलाएगी, हेमिंग डिस्टेंस। इसका मतलब इन तीनों की हेमिंग डिस्टेंस क्या होगी बच्चों, टू, इन तीनों की हेमिंग डिस्टेंस आ चुकी है। ये दो तीन तीन कैसे आया समझ में आया, दो दो कोड लो और एक्सोर ऑपरेशन परफॉर्म करो। देखो यहाँ पे वन वन जीरो जीरो कोई चेंज नहीं है, one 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 zero one पे क्या निकलेगा, वन निकलेगा, वन जीरो पे क्या निकलेगा, वन निकलेगा। इसका मतलब नंबर ऑफ वन कितने, दो, तो मैंने दो लिख लिया। ठीक है, यही हमारे क्या है, हेमिंग डिस्टेंस। चलिए अब देखिए यहाँ पे बच्चों टू वैलिड कोड में मिनिमम डिस्टेंस हेमिंग डिस्टेंस होती है। ठीक है, यही मैंने लिखा है आपको। टू वैलिड कोड में टी बिट एरर डिटेक्ट करने के लिए मिनिमम डिस्टेंस कितनी होगी, D is greater than equal to T plus one. देखिए दो वैलिड कोड दे रखे हैं और उसके अंदर अगर टी बिट एरर डिटेक्ट करनी है, कितनी करनी है हमें, टी बिट एरर डिटेक्ट करनी है, तो कम से कम डिस्टेंस कितनी होगी, distance is greater than equal to T plus one. ध्यान रखना डिटेक्ट करने की बात कर रहा है। और अगर दो वैलिड कोड दे रखे हैं और आपको पूछा है कि टी बिट के अंदर एरर करेक्ट करने के लिए मिनिमम डिस्टेंस क्या होगी, वो क्या होगी, D is greater than equal to two T plus one. <clears throat> तो ये स्पेशली ध्यान रखना आपको एरर डिटेक्शन, और ये हो गया आपके पास एरर करेक्शन। एग्जाम्पल देखिए, अगर आपको चार बिट दे रखा है और एरर डिस्टेंस पूछे तो क्या हो जाएगा, एरर डिटेक्ट करना तो four plus one equal to five, यहाँ पे वैल्यू रख देंगे। और आपको पूछे कि एरर करेक्शन के लिए कितनी मिनिमम डिस्टेंस है, तो two star four plus one equal to nine, यहाँ पे वैल्यू रख दी। ठीक है बच्चों, तो ये छोटी छोटी बातें बच्चों देखिए आपको ध्यान रखनी है। और आप जानते हो कि मेरी तरफ से बहुत ज़्यादा मेहनत की गई है इन सबको बनाने के लिए, तो आपको प्यार देते रहिए, वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को क्या करना है बच्चों, आपको शेयर करना है। ओके, हाँ चलिए अब हम नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे।
फ्लो कंट्रोल, देखिए फ्लो, ये सारी जो हम मैकेनिज्म पढ़ रहे हैं बच्चों किसके अंदर पढ़ रहे हैं, डेटा लिंक लेयर के अंदर पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब फ्लो कंट्रोल की बात करें तो कई बार क्या होता है बच्चों की सोर्स की डेटा भेजने की स्पीड बहुत ज़्यादा होती है रिसीवर के डेटा रिसीव करने से, ठीक है। तो मान लीजिए सोर्स बहुत ज़्यादा डेटा भेज रहा है और रिसीवर के पास जो बफर है वो फुल हो चुका है ऑलमोस्ट, तो बताओ रिसीवर उसको हैंडल नहीं कर पाएगा, तो क्या हो जाएगा, जो भी पैकेट्स इन्होंने इसने भेजे हैं वो क्या हो जाएंगे, डिस्कार्ड करने लग जाएगा। रिसीवर जो भी सोर्स जो भी पैकेट भेजेगा रिसीवर को क्या होने लग जाएंगे, डिस्कार्ड होने लग जाएंगे। आई बात समझ में? तो यहाँ पे क्या हो जाए, यहाँ पे सब वेस्टेज हो रहा है ना भाई, इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा है, इसकी स्पीड बहुत कम है, तो अनावश्यक रूप से ये ज़्यादा प्रेशर डाल रहा है किसके ऊपर, रिसीवर के ऊपर। तो इसे हम बोलेंगे फ्लो कंट्रोल टेक्निक्स। देखिए यहाँ पे सेंडर और रिसीवर साइड में कांस्टेंट डेटा रेट मेंटेन करने के लिए फ्लो कंट्रोल टेक्निक का यूज किया जाता है। कौन सी टेक्निक का, फ्लो कंट्रोल टेक्निक का, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हम दो तरह के टाइम पढ़ने वाले हैं, ट्रांसमिशन टाइम और प्रोपोगेशन टाइम। इसका भी आपको ध्यान रखना है। ट्रांसमिशन टाइम किसे बोलेंगे, time taken to put a packet on outside link. तो देखिए जैसे ये आपका सेंडर है और ये क्या है आपका लिंक चैनल, ओके। और इस सेंडर से ये पैकेट लेके आउटसाइड लिंक के फ्रेम ले लो। फ्रेम किस पे रख रहे हैं हम, बाह्य बाहरी जो चैनल है उसके ऊपर लिख रहे हैं। इस टाइम को हम क्या बोलेंगे, ट्रांसमिशन टाइम। चाहे इसको आप लिंक बोलो, चैनल बोलो, मीडियम बोलो। और इस टाइम को क्या सर हम कैलकुलेट कर सकते हैं? जी हाँ, कैसे करेंगे, एल बटा बी डब्ल्यू, जहाँ एल क्या है, लेंथ ऑफ मैसेज, और बी डब्ल्यू क्या है बच्चों आपकी bandwidth, length of length of message, और ये क्या होगी आपकी बैंडविड्थ हो गई, ठीक है। प्रोपोगेशन टाइम देखिए, पैकेट के फर्स्ट बिट का सोर्स साइड से रिसीवर साइड तक पहुंचने में लगने वाला समय, ठीक है। पैकेट के फर्स्ट बिट का सोर्स साइड से रिसीवर साइड में लगने वाला समय, जैसे ये सोर्स है और ये रिसीवर है, तो यहाँ से इस फर्स्ट बिट का जो लास्ट रिसीवर तक पहुंचेगा डेटा, उस बिट को पहुंचने में जो टाइम लगा उसे हम क्या बोलेंगे, प्रोपोगेशन टाइम। कुल मिला के ये जो पैकेट को इस जगह से यहाँ रिसीवर तक पहुंचने में जो समय लगेगा बच्चों, उसे हम क्या बोलेंगे, प्रोपोगेशन टाइम। ओके, क्या सर इसका कोई फॉर्मूला है? जी हाँ, प्रोपोगेशन टाइम होता है आपको डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी। डिस्टेंस कौन से होगी, ये डिस्टेंस होगी। वेलोसिटी क्या हो गई, जिस वेलोसिटी से, वेलोसिटी से आपका डेटा क्या करेगा, ट्रैवल करेगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे एक एग्जांपल ले लेते हैं जिससे आपको और ज्यादा समझ में आ जाएगा। होस्ट ए ने होस्ट बी को डेटा सेंड किया, आपको ट्रांसमिशन टाइम और प्रोपोगेशन टाइम निकालना है। होस्ट ए ने होस्ट बी को डेटा सेंड किया, ठीक है। तो देखिए लेंथ ऑफ मैसेज दे रखी है एक किलोबाइट, बैंडविड्थ दे रखी है एक मेगाबाइट पर सेकेंड, डिस्टेंस दे रखा है थ्री किलोमीटर, और बच्चों वेलोसिटी क्या दे रखी है, three into ten to power eight metre per second. देखिए यहाँ पे ट्रांसमिशन टाइम क्या हो जाएगा, लेंथ अपॉन बैंडविड्थ। तो लेंथ क्या है one thousand into eight upon bandwidth क्या है मेगाबाइट पर सेकेंड। तो ये क्या हो गया आपके पास टेन टू पावर सिक्स।
यहाँ पे देखिए आपको आ, मेरे ख्याल से यहाँ पे यहाँ पे देखिए लेंथ क्या है यहाँ पे एक किलो बाइट, तो ये क्या हो गया वन थाउजेंड, और यहाँ पे इंटू एट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि जो आपकी बैंडविड्थ भी एक मेगाबाइट पर सेकंड में दे रखी है। अगर ये बिट में दे रखी होती ना तो इसको आप बिट कर दो ना, mega bit, mega bit per second. Okay, तो ये क्या हो जाएगा eight into ten to power minus three second या एट मिली सेकेंड। प्रोपोगेशन टाइम क्या हो जाएगा, distance equal to three kilometre, velocity क्या हो गई ये, तो डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी तीन इंटू दस की घात तीन बटा तीन इंटू दस की घात आठ, ये क्या हो गई दस की घात माइनस पाँच सेकेंड। ओके, अब देखिए यहाँ पे, अब देखिए बच्चों यहाँ पे कुछ कन्वर्जन्स मैंने आपको बताया है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, कई बार ये छोटे छोटे कन्वर्जन बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करते हैं। तो यहाँ पे देखिए अगर आप चाहो तो जैसे जैसे टेन के पावर माइनस फाइव है और आपको पूछ सकते हैं कि इसको मिली सेकेंड में निकालो या माइक्रो सेकेंड में निकालो या नैनो सेकेंड में निकालो। तो जैसे देखिए इसको दस की घात माइनस पाँच को मुझे निकालना है मिली सेकेंड के अंदर, तो मैं क्या करूँगा इसको into ten to power minus three upon ten to power minus three, milli में कन्वर्ट करना है तो एक मिली की वैल्यू क्या आती है दस की घात माइनस तीन। तो फिर आपको क्या करना है इसको सोल्व करना है। जब आप इसको सोल्व करोगे ये तो मिली सेकेंड बन गया, तो मैंने ये यहाँ लिख लिया, इसको सोल्व करोगे तो ये क्या आएगा एक बटा, देखिए इसको जब आप सोल्व करोगे तो ये क्या आ जाएगा दस की घात माइनस तीन, ये क्या हो जाएगा दस की घात माइनस पाँच, तो माइनस दो बचा तो ये क्या हो जाएगा दस एक बटा दो, ठीक है, ये प्लस का दो है ना, तो एक बटा दस की घात दो, तो ये क्या हो जाएगा point zero one milli second, इसका आंसर आ जाएगा। अगर इसी को ही माइक्रो सेकेंड में कन्वर्ट करना है तो दस की घात माइनस छः, दस की घात माइनस छः, तो ये क्या हो जाएगा आपके पास ऊपर जाके एक बटा दस की घात माइनस वन और ये माइक्रो सेकेंड दस माइक्रो सेकेंड, ठीक है। फिर देखिए अगर इसको नैनो सेकेंड में कन्वर्ट करना है तो दस की घात माइनस पाँच इंटू दस की घात माइनस दो, दस की घात माइनस नौ, तो ये क्या हो जाएगा एक बटा दस की घात माइनस चार नैनो सेकेंड, दस हजार नैनो सेकेंड क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो देखिए यूनिट्स के अंदर आपको काफ़ी क्लियर रहना है, स्पेशली Computer Network के अंदर। ओके, चलिए अब हम देखते हैं यहाँ पे कि सर फ्लो कंट्रोल की कौन सी पॉलिसीज है, क्या कोई टेक्निक्स है। तो देखिए यहाँ पे फ्लो कंट्रोल की तीन पॉलिसीज है जिसका यूज किया जाता है, स्टॉप एंड विंडो प्रोटोकॉल और sliding window protocol, stop and sorry stop and wait protocol जिसको हम ए आर क्यू भी बोलते हैं, A R Q automatic repeat request. Sliding window protocol जो दो तरह के होते हैं, गो बैक एन और सेलेक्टिव रिपीट। देखिए यहाँ पे गो बैक एन को हम जी बी एन भी बोलते हैं और एस आर भी बोलते हैं, और एन यहाँ पे क्या होती है आपकी विंडो की साइज होती है। ठीक है, चलिए देखिए यहाँ पे ये मैंने थोड़ी आपके लिए टेबल बनाई है, तो यहाँ पे बिल्कुल शॉर्ट में बताऊंगा क्योंकि आपको यहाँ पे डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये इसकी प्रॉपर्टीज, ये स्टॉप एंड वेट की, जीबीएन की और ये आपके एसआर की प्रॉपर्टीज है, ठीक है। और या कैपिटल का मतलब क्या है, विंडो साइज। एफिशिएंसी पूछे तो क्या होगा, one upon one plus two है। और आपको देखिए बेसिकली यहाँ पे क्या चीज़ ध्यान रखनी है, एक तो ये ध्यान रखना है maximum window size. Maximum window size अगर if available sequence number in K bit तो जीबीएन की क्या हो जाएगी, टू की पावर के माइनस वन, और एसआर की क्या हो जाएगी, टू की पावर के माइनस वन। ये ध्यान रखना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। सेंटर के एग्जाम में तो ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलता ही मिलता है। पैकेट ऑर्डर की मैं बात करूं तो स्टॉप एंड वेट के अंदर इन ऑर्डर पैकेट मिलते हैं, इसमें इन ऑर्डर मिलते हैं और इसमें आउट ऑफ ऑर्डर मिलते हैं। अब आप ये मत बोलना कि sir in order, in order, out of order packet क्या होता है, ठीक है, क्योंकि मैंने स्विचिंग पढ़ाई थी उसके अंदर मैंने आपको अच्छे से बताया था सर्किट स्विचिंग में, मैसेज स्विचिंग में और पैकेट स्विचिंग में। जहाँ पे पैकेट स्विचिंग में मैंने आपको बताया था कि उसके अंदर पैकेट रिसीव होता है वो आउट ऑफ ऑर्डर भी हो सकते हैं, ठीक है। एक्नॉलेजमेंट की बात करें तो स्टॉप, स्टॉप एंड वेट के अंदर इंडिपेंडेंट एक्नॉलेजमेंट होता है, जीबीएन के अंदर कम्युलेटिव होता है और एसआर के अंदर आपका इंडिपेंडेंट होता है, ठीक है। एक चीज ये ध्यान रखनी है आपको, नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट का कंसेप्ट सिर्फ एसआर प्रोटोकॉल के अंदर होता है, सेलेक्टिव रिपीट। एसआर की फुल फॉर्म क्या है यहाँ पे, सेलेक्टिव रिपीट। और वो जब कब होता है, जब आपका पैकेट क्या होता है, करप्ट होता है। बस एक छोटी चीजें है, फिर डेप्थ लेवल की चीजें हैं, पर आपको यहाँ पे बच्चों क्या करनी है, ध्यान रखनी है, ठीक है। देखिए बच्चों मेरी तरफ से तो मैं पूरा हंड्रेड परसेंट इनपुट दूंगा, जितना मुझे आता है वो मैं आपको पढ़ा के जाऊंगा, ओके। नेक्स्ट की बात करें हम तो यहाँ पे देखिए बच्चों हमारे पास है एक्सेस कंट्रोल। क्या है यहाँ पे, एक्सेस कंट्रोल टेक्निक, ठीक है। एक बार अगर ये, अ, यहाँ पे देखिए एक्सेस कंट्रोल के अंदर हम ये सारी चीज़ें पढ़ने वाले हैं। देखिए बहुत मेहनत से मैंने बनाई है ये सारी की सारी स्लाइड्स, है ना। तो आपको क्या करना है, सपोर्ट करना है। जिसने पूरा वीडियो देख लिया ना, देखिए आपको बहुत, आपको लगेगा कि सर ने वास्तव में बहुत ज़बरदस्त पढ़ाया है और कंटेंट बहुत पावरफुल है। देखिए यहाँ पे ये है आपके पास ए एक्सेस कंट्रोल की अगर हम बात करें तो देखिए उसी तरीके से, चलिए एक बार हम इसको रीड आउट करते हैं। जब चैनल पर डेटा भेजने के लिए एक से अधिक यूजर चैनल को एक्सेस करते हैं तो कौन पहले फ्रेम सेंड करेगा, ठीक है, कौन पहले सेंड करेगा। ऑब्वियसली बात है, ये एक चैनल है ए बी सी डी। अब भाई सब बोलेंगे कि भाई मेरा डेटा अर्जेंट सेंड करना है, मेरा डेटा अर्जेंट सेंड करना है, तो भाई रास्ता तो एक ही है और एक बार में एक ही कर पाएगा हाल फिलहाल, है ना। तो अब इसको कौन आइडेंटिफाई करेगा कि इस चैनल को सबसे पहले कौन एक्सेस करेगा या क्या रूल्स रहेंगे। तो इसके लिए कुछ रूल्स है, कुछ प्रोटोकॉल्स है। तो जो एक्सेस कंट्रोल है वो भी अलग अलग तरह के, देखिए एक है आपका रैंडम एक्सेस प्रोटोकॉल, एक होता है कंट्रोल एक्सेस प्रोटोकॉल और एक होता है चैनलाइजेशन प्रोटोकॉल, ठीक है। एक तो ये हेडिंग आपको ध्यान रखनी है। रैंडम, रैंडम के अंदर दो तरह के होते हैं, अलोहा और C S M A. C S M A दो तरह के होते हैं, प्योर और स्लोटेड। सी एस एम ए हो गए दो तरह के, C S M A C D जो लेन में यूज होता है, C S M A C A जो डब्ल्यू लेन में यूज आता है। कंट्रोल एक्सेस प्रोटोकॉल की बात करूँ तो रिजर्वेशन, पोलिंग और टोकन पासिंग। और चैनल एसेंट प्रोटोकॉल की बात करूँ तो F D M A, T D M A, C D M A. Okay, तो चलिए वन बाय वन करके हम इसको देखेंगे। अब प्योर अलोहा, देखिए यहाँ पे प्योर अलोहा, देखिए प्योर अलोहा के अंदर क्या होगा, कोई भी रेंडमली फ्रेम भेज सकता है। जैसे ये आपका चैनल है और ये स्टेशन से ए, बी और सी, ठीक है। स्टेशन का मतलब क्या हो गया, आपके कंप्यूटर से, और ये आपका केबल से। तो अब ये पूछ रहा है कि भाई प्योर अलोहा के अंदर देखिए बच्चों ए बी सी इनमें से कोई भी किसी भी समय फ्रेम भेज सकता है। इसका मतलब तो ये हो गया कि भाई बी ने फ्रेम भेजी, उसी समय सी ने भेजी, तो यहाँ पे कभी भी क्या हो सकती है, फ्रेम का कोलिजन हो सकता है। देखिए यहाँ पे लिख सकता है, मैंने यहाँ पे लिख रखा है कोलिजन हो सकता है। तो अगर एफिशिएंसी की बात करूँ तो इसकी होती है जी स्टार ई की पावर माइनस टू जी। आपको डायरेक्ट याद करना है, एग्जाम के अंदर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है ये, ठीक है। जहाँ पे जी क्या होता है, नंबर ऑफ स्टेशंस। अगर मैं इसको न्यूमेरिक टर्म्स में बात करूँ तो इसकी मैक्सिमम एफिशिएंसी कितनी हो सकती है, 18.4। इसमें से अगर आप 100 फ्रेम है तो 18.4 ही फ्रेम आपकी ट्रांसमिट हो पाएगी। वल्नरेबल टाइम होता है इसका टू इंटू टी प्रोपोगेशन। क्या होता है, टू इंटू टी प्रोपोगेशन। हमने पढ़ा है प्रोपोगेशन क्या होता है, जब ए बी को डेटा भेज रहा है तो उसकी बी भेजने के समय जो टाइम लगता है उसे हम क्या बोलेंगे, प्रोपोगेशन टाइम बोलते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको देखना है वल्नरेबल टाइम। वल्नरेबल टाइम का क्या मतलब होता है कि भाई ऐसा कौन सा टाइम है जहाँ पे कोलिजन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो कोलिजन होने के चांसेस कब रहेंगे बहुत ज़्यादा, two into two, two into T into propagation, ठीक है। प्रोपोगेशन टाइम का दो गुना चांसेस रहते हैं वल्नरेबल टाइम के अंदर, ठीक है बच्चों। चलिए अब बाकी तो चीजें देखिए, अगर आप <clears throat> इनको न्यूमेरिकल से समझा जा सकता है अच्छे तरीके से, ठीक है। स्लोटेड अलोहा की अगर मैं बात करूं तो स्लोटेड अलोहा के अंदर क्या होगा बच्चों, आपके टाइम को डिवाइड कर दिया जाता है किसके अंदर, स्लॉट्स के अंदर, ठीक है। और बोला जाता है कि भाई जिसकी बारी आएगी वो ही फ्रेम भेजेगा। सीधी सी गणित है, भाई तुम्हारी बारी है तो तुम फ्रेम भेजो, नहीं है तो आपको रुकना पड़ेगा। तो स्लोटेड अलोहा के अंदर एफिशिएंसी क्या होती है, जी इंटू ई की पावर माइनस जी, तो मैक्सिमम एफिशिएंसी क्या होती है, 36.8%, ठीक है बच्चों। तो प्योर अलोहा के अंदर होती है आपकी कितनी, 18.4%, और स्लोटेड के अंदर होती है 36.8। तो यहाँ से डायरेक्ट एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ जाता है। चलिए अब हम बात करें यहाँ पे सी एस एम ए के अंदर। तो अभी देखिए अलोहा के अंदर तो क्या हो रहा था, कोई भी किसी भी समय फ्रेम भेज रहा है, पर यहाँ पे सी एस एम ए के अंदर ऐसा नहीं है। देखिए सी एस एम ए के अंदर थोड़ा सा सिस्टमेटिक अप्रोच फॉलो किया है। यहाँ पे देखिए तीन स्टेशन से ए बी सी, तो देखिए चैनल को सबसे पहले सेंस करता है। सबसे पहले क्या करेगा भाई, जैसे आ, जैसे कभी ट्रेन की पटरी के ऊपर आपने कान लगा के देखा हो, ठीक है, ध्यान रखना ट्रेन आए तब की बात नहीं कर रहा हूँ, तो अगर ट्रेन कहीं दूर भी होगी ना तो उसकी हल्की सी आवाज़ आने लग जाती है उस, ठीक है, वो जो पटरी है वहाँ पर अगर आप कान लगाओगे तो ये भी क्या करता है, जैसे बी स्टेशन है कान लगा के सुनता है कि कहीं और कहीं फ्रेम ट्रैवल तो नहीं कर रही है, कोई आ तो नहीं रही है। अगर मान लीजिए जैसे बी ने देखा, ठीक है, यहाँ पे कान लगा के देखा, अगर उसको चैनल फ्री मिला, आइडल मिला, तो तुरंत क्या करेगा, ये फ्रेम ट्रांसमिट करेगा। पहले अलवा की तरह नहीं है कि भाई मर्जी में आए तभी फ्रेम भेज दी। अब सी एस एम ए के अंदर वो क्या कर रहा है, चैनल को सेंस कर रहा है, जो कैरियर है उसे सेंस कर रहा है। देखिए नाम लिखा हुआ carrier sense multiple access, carrier को सेंस करेगा और मल्टीपल जने एक्सेस कर सकते हैं। ध्यान रखना सी एस एम ए के अंदर कोई एक्नॉलेजमेंट का कंसेप्ट नहीं होता है। सी एस एम ए तीन तरीके से हम टेक्निक का यूज करती है, ऐसे हम बोल सकते हैं, वन परसिस्टेंट, नॉन परसिस्टेंट और पी परसिस्टेंट। देखिए अब वन परसिस्टेंट, नॉन परसिस्टेंट और पी परसिस्टेंट। वन परसिस्टेंट के अंदर क्या होगा, देखिए कंटिन्यूअसली सेंस चैनल, ये क्या करेगा, चैनल को निरंतर सेंस करता रहेगा, ठीक है, और जैसे ही चैनल इसको फ्री मिला तुरंत चैनल जो उसका फ्रेम है सेंड कर देगा। नॉन परसिस्टेंट के अंदर क्या करेगा, wait for random amount of time. अब देखिए नॉन परसिस्टेंट के अंदर क्या होगा, इसने चैनल सेंस किया और उसको खाली नहीं मिला तो ये क्या करेगा, थोड़ी देर रुक जाएगा, ठीक है, फिर थोड़ी देर बाद वापस देखेगा इसको खाली नहीं मिला, फिर से थोड़ी देर रुक जाएगा, फिर देखा मिल गया, तब वो क्या करेगा, उसके जो फ्रेम है सेंड कर देगा स्टेशन। पी परसिस्टेंट इन दोनों के बीच की स्टेज है, जब इसको खाली मिला तो भेज देगा, नहीं मिला तो वेट करेगा, ठीक है। चलिए अब देखिए, अब हम बात करते हैं C S M A C D collision detection की बात करते हैं, ओके। और जो अच्छे हाई लेवल के जो एग्जाम आते हैं वहाँ पे तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है आपका सी एस एम ए वाला, है ना। बहरहाल हम तो अच्छे तरीके से पढ़ेंगे इसको। ईथरनेट लेन में यूज होता है C S M A C D. जैसे ही कोलिजन डिटेक्ट होता है सेंडर टेम्परेरी डेटा ट्रांसमिट करना स्टॉप कर देता है। ये क्वेश्चन एज it is आया हुआ है एग्जाम के अंदर, ध्यान रखना। क्वेश्चन पूछा गया था कि C S M A C D के अंदर जैसे ही कोलिजन डिटेक्ट हुआ तो क्या जो स्टेशन डेटा सेंड कर रहा था, मान लीजिए बी सेंड कर रहा था, तो वो जो डेटा सेंड करना परमानेंटली स्टॉप कर देगा या टेम्परेरी स्टॉप करेगा। ध्यान रखना टेम्परेरी स्टॉप करेगा, है ना, परमानेंट तो फिर डेटा भेजेगा ही नहीं, क्या फ्रेम नहीं भेजेगा, टेम्परेरी स्टॉप कर देगा, है ना। और एक्नॉलेजमेंट का सिस्टम नहीं होता है C S M A C D के अंदर। ये क्या करते हैं, जेमिंग सिग्नल भेजते हैं और जेमिंग सिग्नल के बाद एक बैक ऑफ एल्गोरिथम रन होती है, उस बैक ऑफ एल्गोरिथम रन के हिसाब से आग, अब अगली बार कौन फ्रेम सेंड करेगा और किस किस टाइप के अंदर करेगा वो डिसाइड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ए स्टेशन है, बी स्टेशन है, सी स्टेशन है, ठीक है। और यहाँ पे बी ने क्या किया, यहाँ पे फ्रेम भेजी, है ना, और उसी समय सी ने भी भेज दी, तो बी और सी ने दोनों भेज दी, तो यहाँ पे क्या हो गया, कोलिजन हुआ। जैसे ही कोलिजन हुआ तो यहाँ पे क्या हो गया, आपका जेमिंग सिग्नल रिलीज होगा।
ओके, और जैमिंग सिग्नल रिलीज होने के बाद यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे ध्यान रखना बच्चों, इसका ध्यान रखना है आपको condition for collision detection. Collision detection की कंडीशन क्या रहेगी, हमेशा ट्रांसमिशन टाइम प्रोपोगेशन टाइम से दो गुना होगा, ठीक है। T T is greater than equal to two into T propagation. और यहाँ से क्वेश्चन कैसे आता है, कोलिजन डिटेक्ट करने के लिए फ्रेम की मिनिमम साइज कितनी होनी चाहिए, तो ट्रांसमिट टाइम का फॉर्मूला लिख लीजिए यहाँ पे, एल बटा बैंडविड्थ और लेंथ क्या हो जाएगी, L is greater than equal to two star T P star bandwidth. इस फॉर्मूले का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जैसे आपके न्यूमेरिकल तो आएगा नहीं, पर आप इसको क्या करेंगे, ध्यान रखेंगे। C S M S C I की बात करूं तो कोलिजन अवॉइडेंस ये कहाँ काम करता है आपका, वायरलेस लैन टेक्नोलॉजी के अंदर यूज होता है आपका C S M S C D, okay, और C S M S C A. और देखिए इसके अंदर एक प्रॉब्लम आती है, उसे हम क्या बोलेंगे, हिडन नोड प्रॉब्लम। और उसको सॉल्यूशन क्या है आपका, आर टी एस और C T S, request to send और क्लियर टू सेंड, ये इसके दो सॉल्यूशन है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो हमने क्या क्या पढ़ लिया अभी तक, क्विक रिवीजन में बता देता हूँ आपको। हमने प्योर अलोहा पढ़ लिया, स्लोटेड अलोहा पढ़ लिया, हमने C S M S C A पढ़ लिया, इसके अंदर तीन टेक्निक पढ़ ली, वन परसिस्टेंट, नॉन परसिस्टेंट और पी परसिस्टेंट। फिर हमने क्या पढ़ा, C S M S C D पढ़ी, और हमने क्या देखा, C S M S C A देखा। अब हम बात करेंगे ये सारे जो प्रोटोकॉल थे आपका क्या थे, रैंडम एक्सेस के थे। रैंडम एक्सेस के मतलब कोई भी कभी भी एक्सेस कर रहा था। अब हम पढ़ेंगे कंट्रोल एक्सेस। कंट्रोल एक्सेस देखिए यहाँ पे कंट्रोल एक्सेस आपके तीन तरह के हैं, रिजर्वेशन, पोलिंग और टोकन पासिंग। कौन से बच्चों, रिजर्वेशन, पोलिंग और टोकन पासिंग। रिजर्वेशन देखिए यहाँ पे, जैसे ये कंप्यूटर है, इनमें से मान लीजिए ये है ए बी सी और डी। अब यहाँ सॉरी ए बी सी डी मत लिखो, यहाँ पे लिखो वन टू थ्री फोर, क्योंकि मैंने इसी का यूज कर रखा है कोड का। ओके देखिए बच्चों यहाँ पे ये है आपका, देखिए वन टू थ्री और फोर। ओके तो देखिए यहाँ पे रिजर्वेशन के अंदर क्या होगा, जिस भी कंप्यूटर को अगर किसी को डेटा सेंड करना है तो वो क्या कर देगा, यहाँ पे रिजर्वेशन करा देगा पहले कि वो मुझे सेंड करना है। तो देखिए यहाँ पे फर्स्टली जो फ्रेम थी वो जीरो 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 थ्री और वन टू थ्री फोर इनके नाम है। अब यहाँ पे देखिए वन टू थ्री फोर पे जिसका बिट वन है, इसका मतलब दो और चार जो ये डिवाइसेस है वो फ्रेम सेंड कर सकते हैं। इसका मतलब देखिए two and four station one to send frame. तो पहले ही रिजर्वेशन हो जाएगा कि भाई कौन फ्रेम सेंड करना चाहता है, ताकि फिर बाद में कोलिजन नहीं होगा ना कि मर्जी आए जब भी जब सेम फ्रेम सेंड कर रहे हैं, जिसके कारण क्या हो रहा है, कोलिजन हो रहा है, ठीक है।
इनमें, इसमें जिस भी स्टेशन को फ्रेम सेंड करनी होगी वो रिजर्वेशन करवाता है। अगर एन स्टेशन ने रिजर्व करवाया है तो एन मिनिमम स्लॉट अवेलेबल रहेंगे रिजर्वेशन फ्रेम में, ठीक है। अगर एन रिजर्वेशन कराया है तो एन मिनिमम स्लॉट अवेलेबल रहेंगे रिजर्वेशन फ्रेम में, मतलब यहाँ पे कितने चार स्टेशन है तो चार स्लॉट तो मिनिमम रहेंगे, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं सेकंड पोलिंग की। इसमें क्या होगा, इसमें एक मास्टर और प्राइमरी स्टेशन होता है। इसमें पोल के जरिए डिसाइड किया जाता है कि कौन स्टेशन फ्रेम सेंड करेगा। इसमें एक मास्टर और बाकी क्या रहेंगे आपके स्लेवरी रहेंगे, और पोलिंग की जाएगी कि भाई कौन फ्रेम सेंड करेगा। ओके, नेक्स्ट देखिए आप टोकन पासिंग। इसमें जिस भी स्टेशन को फ्रेम सेंड करना होता है उसके पास टोकन होना चाहिए। ये हमने कहाँ पढ़ा, रिंग टोपोलॉजी के अंदर, ठीक है। तो जैसे ये एक दो तीन चार स्टेशन है, अब जैसे मान लीजिए इसको सेंड करना है तो इसके पास टोकन होना जरूरी है। अगर इसके पास टोकन है तो ये क्या कर देगा, फ्रेम को सेंड कर देगा। हाई स्पीड टोकन रिंग का हम यूज करते हैं किसके अंदर, एफडीडीआई के अंदर। फुल फॉर्म देखिए, फाइबर डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा इंटरफेस। ये एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आया हुआ है यहाँ से कि रिंग टोपोलॉजी के अंदर हम आ, किसका यूज करते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन में दिया होता है आपका एफडीडीआई, तो ध्यान रखना फाइबर डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा इंटरफेस का। और क्या होती है इसी तरीके से CDDI, copper distributed data interface, ठीक है। तो इनका हम यूज करते हैं किसके अंदर, टोकन पासिंग के अंदर। अब नेक्स्ट हम बात करें बच्चों तो वो है आपके चैनलाइजेशन प्रोटोकॉल। चैनलाइजेशन प्रोटोकॉल देखिए तीन तरह के हैं, एफडीएमए, टीडीएमए और सीडीएमए। देखिए बच्चों बिल्कुल क्विक तरीके से मैं आपको रिवाइज करा रहा हूँ आपके जो सब्जेक्ट है Computer Network का, तो आपको क्या करना है, आपके जो दोस्त समझो, भाई समझो, सर समझो, उनका साथ देना है। देखिए मैं भी इतनी मेहनत कर रहा हूँ, जॉब में जाता हूँ, उसके बाद आता हूँ, नोट्स बनाता हूँ और आपके लिए मैराथन लेके आया हूँ, ठीक है। तो थोड़ी सी मेहनत मेरी भी है, बाकी आप पढ़ाई करोगे उस हिसाब से आपका सिलेक्शन होगा, तो आपको पूरी हेल्प करनी है ना। एफडीएमए देखिए इसकी फुल फॉर्म क्या है, फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीपल एक्सेस। क्या है, फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीपल एक्सेस। यहाँ पे देखिए इसके अंदर क्या होता है, जो आपकी फ्रीक्वेंसी है, देखिए यहाँ से यहाँ तक फ्रीक्वेंसी है, इसको क्या किया जाता है, स्टेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे डिवाइड कर दिया जाएगा। तो उसको देखिए यहाँ पे ये वाला जो बैंड है किसको दे दिया गया, वन को दे दिया गया यहाँ से यहाँ तक। फिर यहाँ से यहाँ तक बैंड किसको दे दिया गया, टू को। यहाँ से यहाँ तक जो फ्रीक्वेंसी बैंड है किसको दिया, तीन को। अब इस टाइम के अकॉर्डिंग, इस टाइम में देखिए पूरा का पूरा बैंड किसके लिए अवेलेबल है, वन टू थ्री, ओके। तो एफडीएमए के अंदर ध्यान रखना गार्ड बैंड का यूज किया जाता है, ठीक है। ये एनआईसी का अगर आपने एग्जाम दिया हो तो यहाँ से क्वेश्चन आया था गार्ड बैंड का, है ना। तो दो फ्रीक्वेंसी बैंड को सेपरेट करने के लिए यहाँ पे ये गार्ड बैंड बना रखा है ना, लाल लाल जो। अब देखिए यहाँ से गार्ड बैंड से क्वेश्चन कैसे आता है, ये भी आप देख ही लीजिए।
ठीक है, और देखिए हर एक स्टेशन की 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है और टोटल पाँच स्टेशन कनेक्टेड है, तो गार्ड बैंड फ्रीक्वेंसी दो गीगा हर्ट्ज दो हर्ट्ज दी हुई है, तो बताओ टोटल बैंडविड्थ कितनी होगी या फ्रीक्वेंसी कितनी यूज किया जाएगा। तो देखिए ये जो डायग्राम वर्टिकल था उसको मैं ऐसे बना रहा हूँ और फ्रीक्वेंसी को इधर ले लिया, ठीक है। डायग्राम समझ में आ रहा है? ये जो अब डायग्राम अभी ऐसे ले रखा था फ्रीक्वेंसी को यहाँ, उसको मैंने यहाँ ले लिया, ठीक है। तो ये जो हॉरिजॉन्टल है वर्टिकल हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे स्टेशन कितने हैं, यहाँ पे पाँच, तो बना दीजिए एक दो तीन चार पाँच। और गार्ड कहाँ यूज किए जाते हैं हर एक स्टेशन के बीच में, तो एक दो तीन चार गार्ड यूज होंगे। और एक हर गार्ड की फ्रीक्वेंसी कितनी है, दो हर्ट्ज, और हर एक स्टेशन की फ्रीक्वेंसी कितनी है, पचास हर्ट्ज। तो कैलकुलेट कीजिए पाँच इंटू पचास हर्ट्ज, क्योंकि हर एक की पाँच हर्ट्ज है, प्लस गार्ड बैंड कितने हैं यहाँ पे चार, चार इंटू दो। यहाँ पे यही ध्यान रखना है, अगर एन स्टेशन है, अगर एन स्टेशन है तो गार्ड बैंड हमेशा क्या होंगे, एन माइनस वन होंगे। पांच स्टेशन है तो गार्ड बैंड कितने लगेंगे, चार लगेंगे। टोटल कितनी फ्रीक्वेंसी चाहिए कि दो सौ अट्ठावन हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी का यूज किया जाएगा अगर पांच स्टेशन ये यूज करेगा। ठीक है बच्चों, चलिए अब नेक्स्ट हम बात करेंगे time division multiple access. Time division multiple access का मतलब क्या हो गया, जैसे ये देखिए फ्रीक्वेंसी है और ये टाइम है। अब क्या जाएगा भाई, पूरी फ्रीक्वेंसी अवेलेबल रहेगी आपके यूजर के पास, ठीक है, फ्रेम के पास, पर उसको फिक्स टाइम दे दिया जाएगा कि भाई वन इस टाइम के अंदर वन जो कंप्यूटर है ये दो तीन, ये क्या करेगा अपनी फ्रेम सेंड कर सकता है। टू वाला इतने से इतने टाइम के अंदर कर सकता है, थ्री वाला इस टाइम के अंदर कर सकता है, ठीक है। इसमें हर एक स्टेशन को एक फिक्स टाइम दिया जाता है जिसमें वो फ्रेम सेंड करता है। और फ्रीक्वेंसी क्या रहती है हमेशा सबकी क्या रहती है बच्चों, सेम रहती है। सीडीएमए की हम बात करें, कोड डिवीजन मल्टीपल एक्सेस की, तो यहाँ पे देखिए एक कंप्यूटर ये है C one, C two, C three, okay, और यहाँ पे पूरी फ्रीक्वेंसी अवेलेबल है और पूरा टाइम अवेलेबल है। जिसकी मर्जी हो तब आप फ्रेम सेट करो, पर क्या होगा यहाँ पे बाइंड कर दिया जाएगा किसको, जो आपके कंप्यूटर है उसको ये जो आपके डेटा है इसके साथ बाइंड कर दिया जाएगा। जैसे ऐसा आएगा D one dot C one, मतलब डी वन जो डेटा है वो सी वन कंप्यूटर ने भेजा है, plus D two dot C two, D two C two ने भेजा है, plus D three dot C three इसने भेजा है। तो जब भी चाहे जो चाहे वो फ्रेम सेंड कर सकता है। इसमें हर एक स्टेशन को फ्रेम ट्रांसमिट करने के लिए यूनिक कोड एलोकेट किया जाता है। ये क्या है आपका कोड है, है ना, सी कोड है, हाँ मैं शायद मिसप्लेस हो गया, सी मतलब कोड, तो ये डी है डेटा और इसका कोड है, ओके। सभी फ्रेम पैरेलल ट्रांसमिट होती है, पैरेलल मतलब एक साथ ट्रांसमिट कर सकते हो, कोई इश्यू नहीं है। तो वैसी बात है C D M S C D की एफिशिएंसी ज़्यादा रहेगी क्योंकि जिसकी मर्जी आए तब वो फ्रेम सेंड कर सकता है। तो देखिए बच्चों, एक्सेस कंट्रोल की बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्निक हमने पढ़ी है। ओके, तो आपको एग्जाम में क्वेश्चन कैसा आएगा, आपको पूछ लिया जाएगा कि पोलिंग कौन सी टेक्निक है, random access protocol, control access protocol या चैनलाइजेशन प्रोटोकॉल, कौन सा प्रोटोकॉल को ये फॉलो करता है। या टीडीए में पूछ लिया जाएगा कौन से प्रोटोकॉल का यूज करता है, या ये पूछ लिया जाएगा गार्ड बैंड कौन सा यूज करता है, अलोहा करता है, रिजर्वेशन करता है, एफडीए में करता है, टीडीए में करता है। तो ये आपको थोड़ा इनके बारे में पता होना चाहिए। ये पूछ लेगा कि भाई लेन कौन यूज करता है, सीएसए में सीडी करता है या सीएसए में सीए के अंदर होता है। ओके, और इन सब की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए। ठीक है बच्चों, चलिए अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पे सब लेयर, है ना। तो देखिए डेटा लिंक लेयर को दो पार्ट के अंदर डिवाइड कर रखा है। ठीक है बच्चों, ये आपकी डेटा लिंक लेयर है, इसको दो पार्ट में डिवाइड कर रखा है। एक है आपकी लॉजिक लिंक कंट्रोल और एक है आपकी मीडिया एक्सेस कंट्रोल। ध्यान से सुनना, एक है आपकी लॉजिक लिंक कंट्रोल, एक है आपकी मीडिया एक्सेस कंट्रोल। ठीक है, वर्चुअली इसको डिवाइड कर रखा है। फिर देखिए लॉजिक लिंक कंट्रोल का क्या काम है, ये देखिए फुल फॉर्म लिखा रखिए, एरर कंट्रोल और फ्लो कंट्रोल। क्या काम है, एरर कंट्रोल और फ्लो कंट्रोल। वहीं मीडिया एक्सेस कंट्रोल का क्या काम है, एक्सेस कंट्रोल, फ्रेमिंग और physical addressing. Access control, framing और फिजिकल एड्रेसिंग। ठीक है, और यहाँ पे logic link control network layer के क्लोज रहती है और मीडिया एक्सेस कंट्रोल आपके फिजिकल लेयर के क्लोज रहती है। ठीक है बच्चों, तो ये दोनों चीज़ों का भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। एरर की बात करें, अब देखिए क्विक रिवीजन की बात करें तो हमने एरर क्या क्या पढ़ी, single bit error, burst error और मल्टीपल बिट एरर। ओके, और इसके अलावा एरर कंट्रोल की दो टेक्निक पढ़ी, एरर डिटेक्शन और एरर करेक्शन। एरर डिटेक्शन के अंदर हमने चार पढ़ी, parity, two D bit, checksum और सीआरसी। और एरर कंट्रोल के अंदर हमने पढ़ा हेमिंग कोड, जहाँ पे हमने हेमिंग डिस्टेंस निकालना सीखा था। ठीक है, फ्लो कंट्रोल तीन तरह के हमने देखे, स्टॉप एंड वेट, जीबीएन और एसआर। ठीक है, और एक्सेस कंट्रोल हमने तीन तरह के देखे, रैंडम प्रोटोकॉल यूज करते हैं, कंट्रोल और चैनलाइजेशन। फिर रैंडम के अंदर ALOHA, pure ALOHA, slotted ALOHA, C S M A, C S M A C D और C S M A C A. Access control के अंदर रिजर्वेशन, पोलिंग और टाइम टोकन। और चैनलाइजेशन के अंदर क्या है, F D M A, T D M A और सी डी एम ए। फिर देखिए एल एल सी की फुल फॉर्म क्या है आपके लॉजिक लिंक कंट्रोल, पीपी की फुल फॉर्म है पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल, ये आपका बाइट ओरिएंटेड होता है, ये आपको ध्यान रखना है। एच डी एल सी होता है high level data link control, ये आपका बिट ओरिएंटेड होता है। और मेक आपका media access control physical address होता है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, एच डी एल सी का आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता रहता है। High level data link control ये आपका बिट ओरिएंटेड होता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे कौन सी लेयर है बच्चों हमारे पास, नेटवर्क लेयर। तो हमने कौन कौन सी लेयर पढ़ ली, physical layer, data link layer और अब हम पढ़ने वाले हैं नेटवर्क लेयर। ठीक है, फिजिकल लेयर क्या आपकी पीडीयू क्या है, डेटा यूनिट, वो है आपकी बिट्स। ठीक है, बिट्स की फॉर्म के अंदर आपका डेटा ट्रांसमिट होता है। डेटा लिंक लेयर की क्या है आपके पास, फ्रेम, और नेटवर्क लेयर की क्या है आपके पास, पैकेट्स। चलिए शुरू करते हैं हम नेटवर्क लेयर के बारे में। Data unit of network layer is packet या डेटाग्राम। ठीक है, फंक्शन देखिए यहाँ पे, host to host, source to source, machine to machine, delivery of packet. अब यहाँ पे देखिए जैसे ये ए है और ये बी है, तो देखिए हमने पहले क्या बोला, नोड टू नोड या hop to hop delivery of packet, इसका काम है आपका डेटा लिंक लेयर का। पर source to source, hop to hop या machine to machine delivery of packet किसका काम है आपके नेटवर्क लेयर का। ठीक है, नेक्स्ट फंक्शन की अगर हम बात करें तो लॉजिकल एड्रेसिंग। अब देखिए यहाँ पे लॉजिकल एड्रेसिंग के अंदर network layer use IP address, और यहाँ पे जिस एग्जांपल की मैं बात कर रहा हूँ वो है आपका I P V four thirty two bit का। तो देखिए यहाँ पे दो पार्ट के अंदर इसको हमने डिवाइड किया था आईपी एड्रेस को, जब मैंने सबनेटिंग पढ़ाई है इस वीडियो के अंदर शुरुआत में मैंने अच्छे से बताया आपको। आईपी एड्रेस को दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है, नेटवर्क आईडी और होस्ट आईडी बिट्स के अंदर। नेटवर्क आईडी क्या आइडेंटिफाई करता है, किस नेटवर्क से पैकेट बिलोंग करता है, कौन बताएगा आपका नेटवर्क आईडी। और होस्ट आईडी क्या बताएगा, नेटवर्क के किस होस्ट से पैकेट बिलोंग करता है, कौन बताएगा आपका होस्ट आईडी बताएगा। जैसे यहाँ पे देखिए ये आपका पूरा इंटरनेट है, तो यहाँ पे बहुत सारे नेटवर्क होंगे, ये बहुत सारे नेटवर्क है। अब इनमें से किस नेटवर्क से ये पैकेट बिलोंग करता है, जैसे ये मैसेज है तो एक कौन कैसे आइडेंटिफाई होगा, उस आईपी एड्रेस के नेटवर्क आईडी से। और इस नेटवर्क के अंदर किस होस्ट से, यहाँ पे बहुत सारे होस्ट होंगे, इस किस होस्ट से वो पैकेट बिलोंग करता है ये कौन बताएगा, उसका आईपी का होस्ट आईडी पार्ट बताएगा। Logical address unique in the world, जैसे आपका मैक एड्रेस है। Network layer sender and receiver का आईपी एड्रेस पैकेट हेडर में जोड़ती है। यहाँ पे देखिए मैं पैकेट ट्रांसमिशन बताता हूँ आपको। जैसे ट्रांसपोर्ट लेयर से कोई मैसेज आया, ठीक है, ट्रांसपोर्ट लेयर से मैसेज आएगा तो नेटवर्क लेयर क्या करेगी, उसके अंदर सोर्स आईपी और डेस्टिनेशन आईपी जोड़ेगी, ठीक है। और जब ये पैकेट नीचे फॉरवर्ड होगा तो डाटा लिंक लेयर क्या करेगी, उसके अंदर सोर्स मैक एड्रेस और डेस्टिनेशन मैक एड्रेस जोड़ेगी। और फाइनली पैकेट कहाँ सेंड कर दिया जाएगा, आपके फिजिकल लेयर के पास, ठीक है। तो ये क्या आपका इस तरीके से पैकेट या मैसेज क्या होता है, मूव होता रहता है। और हम किसकी बात कर रहे हैं अभी, नेटवर्क लेयर की, ठीक है बच्चों। देखिए एक एक चीज, एक एक कंसेप्ट आप क्लियर कर लेना। अगर आपके कहीं पे भी कंसेप्ट में प्रॉब्लम है तो मेरे ख्याल से इस वीडियो को देखने के बाद कोई प्रॉब्लम आपके नहीं रहने वाली। ओके, राउटिंग क्या होती है, मूवमेंट ऑफ पैकेट्स। हमने थोड़ी पहले भी चर्चा भी की थी इसके बारे में। पैकेट का मूवमेंट क्या कहलाता है, आपका राउटिंग कहलाती है। जैसे देखिए, जैसे ये ए है और ये आपका एक राउटर है और आपका डी के पास पैकेट भेजना है। तो देखिए पैकेट एक नोड से दूसरे नोड पर कैसे जाएगा, यह राउटर की राउटिंग टेबल द्वारा डिसाइड किया जाएगा।
राउटिंग टेबल राउटिंग एल्गोरिथम की हेल्प से पैकेट को शॉर्टेस्ट पाथ से मूव कराता है। यहाँ पे जैसे राउटर है तो इसके पास क्या होगी, एक राउटिंग टेबल होगी और राउटिंग टेबल के अंदर क्या होगी बच्चों, आपके राउटिंग एल्गोरिथम होगी। तो इस पैकेट को इस ए इंटरफेस, मान लीजिए एक्स वाई जेड लिख लेता हूँ, इस एक्स इंटरफेस पे भेजना है, जैसे ये मैसेज है ए से आया इस राउटर के पास, तो इस मैसेज को एक्स इंटरफेस पे भेजना है, वाई पे भेजना है, जेड पे भेजना है। ये कैसे पता चलेगा, राउटिंग टेबल के थ्रू। और राउटिंग टेबल क्या होती है, राउटिंग एल्गोरिथम जो क्या करती है, शॉर्टेस्ट पाथ बताती है, कम से कम दूरी के अंदर वो डेस्टिनेशन के पास पैकेट पहुंच जाए। ठीक है बच्चों, तो ये क्या है आपका राउटिंग। अब यहाँ पे देखिए बच्चे बहुत सारे कंफ्यूज रहते हैं कि सर राउटिंग, स्विचिंग, फ्लडिंग, यहाँ पे हमें थोड़ा फीलिंग नहीं आती, कंफ्यूजन सा है और एक जैसे लगते हैं। चलिए इसको क्लियर कर देते हैं। मैंने अभी थोड़े टाइम पहले ही इसको बताया था। ठीक है, ये ए है आपका सोर्स और ये मैसेज भेजना चाहता है, मान लो बी को भेजना चाहता है। ठीक है, तो ये मैसेज जाएगा, पैकेट जाएगा, इस राउटर के पास जाएगा। अब राउटिंग एल्गोरिथम क्या करेगी, शॉर्टेस्ट पाथ निकालेगी, भाई यहाँ भेजना है, यहाँ भेजना है, यहाँ भेजना है और यहाँ भेजना है। ठीक है, तो ये किसके द्वारा किया जाएगा, आपके राउटिंग एल्गोरिथम के थ्रू किया जाएगा। इस पैकेट को पकड़ के और इस यहाँ पे रखना, ये क्या कहलाएगा आपका, स्विचिंग कहलाएगा। क्या कहलाएगा बच्चों, आपके स्विचिंग कहलाएगा। और इस पैकेट को राउट राउट कौन करेगा, आपका राउटर करेगा। और फ्लडिंग के अंदर क्या होगा, देखिए यहाँ पे मान लीजिए आपका पैकेट है और इस बी के पास पहुंचाना था पर किसी कारण से पैकेट पहुंच ही नहीं पा रहा है, तो लास्ट में जो राउटर के पास हथियार क्या होता है, फ्लडिंग होता है। फ्लडिंग के अंदर क्या होता है, इस जो पैकेट है उसकी डुप्लीकेट कॉपी बनाएगा और जितने भी रास्ते हैं इसके पास उन सभी रास्ते के पास बच्चों क्या कर देगा, पैकेट भेज देगा। तो वैसी बात है, जिस रास्ते एक न एक कोई ऐसा रास्ता होगा जहाँ पे जिस पैकेट को भेजना है वहाँ पे पहुँच जाएगा और फाइनली ये पैकेट जिसके पास भी पहुँचाना है रिसीवर के पास वहाँ पे ये पहुँच जाएगा। ठीक है, तो ये डिफरेंस है आपके राउटिंग, स्विचिंग और फ्लडिंग के अंदर। ओके, उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखिए यहाँ पे देखते हैं हम, routing, the process of preparing the table at every router so that we can do switching better. हर एक राउटर के ऊपर एक राउटिंग टेबल प्रिपेयर करना ताकि स्विचिंग बेटर हो सके। पहले राउटर राउटर क्या बताएगा किस पाथ पे पैकेट भेजना है, फिर उसको हम स्विचिंग करेंगे। Taking a packet and sending it to outside link. ठीक है, flooding, sending packet in all outgoing direction except incoming, आने वाले रास्ते को छोड़ के बाकी सारे रास्ते के अंदर पैकेट को भेजना। अब देखिए हम बात करते हैं डिफरेंस की, राउटिंग और फ्लडिंग की। तो देखिए राउटिंग का डिसएडवांटेज क्या है, routing tables are required. Routing table के राउटिंग के अंदर राउटिंग टेबल की जरूरत पड़ेगी। फ्लडिंग के अंदर कोई राउटिंग की जरूरत नहीं है, जितने भी आपके आउटगोइंग लिंक है जहाँ से आपका पैकेट जा सकता हूँ सब के अंदर आप पैकेट भेज दो आंख बंद करके।
Shortest path is not guaranteed. Routing के अंदर जरूरी नहीं कि भाई भले ही राउटिंग एल्गोरिथम ये बोलती है कि भाई मैं आपको शॉर्टेस्ट पाथ से भेजूंगा, पर इसकी कोई गारंटी नहीं है। जबकि फ्लडिंग के अंदर क्या होगा, शॉर्टेस्ट पाथ इज गारंटीड. अब आप बोलोगे सर कैसे, भाई फ्लडिंग के अंदर तो ये सारे रास्ते से भेज ही देगा और पैकेट क्या करेगा, जल्दी से जल्दी डेस्टिनेशन के पास पहुंचने की कोशिश करेगा। अब सब रास्ते से भेज रहा है तो एक रास्ता तो ऐसे निकल के आएगा ना जो शॉर्टेस्ट होगा। तो शॉर्टेस्ट पाथ किसके अंदर गारंटीड होता है, फ्लडिंग के अंदर। रिलायबिलिटी इज लेस, राउटिंग के अंदर रिलायबिलिटी कम होती है, जबकि फ्लडिंग के अंदर रिलायबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। रिलायबिलिटी का मतलब क्या हो गया, ए जो सेंडर है और बी जो रिसीवर पास है उसके पास पैकेट पहुंचना, इसकी गारंटी। राउटिंग के अंदर तो कहीं फंस भी तो सकता है, और फ्लडिंग के अंदर तो भाई आपने जितने रास्ते हैं उन सभी रास्ते के ऊपर पैकेट भेज ही दिया है, तो ये तो गारंटीड ही है कि पैकेट कोई सा कोई सा पैकेट तो डेस्टिनेशन के पास पहुंच जाएगा। अब देखिए यहाँ पे एडवांटेज की बात करें हम राउटिंग की, नो डुप्लीकेट, और यहाँ पे डुप्लीकेट पैकेट मिलेंगे फ्लडिंग के अंदर। ऑब्वियसली बात है अगर आप राउटिंग का यूज़ करोगे तो आपको डुप्लीकेट पैकेट देखने को नहीं मिलने वाले हैं, जो रास्ता है वहीं से वो भेजेगा। जबकि फ्लडिंग के अंदर तो आपको बहुत सारे नेटवर्क के अंदर डुप्लीकेट पैकेट देखने को मिलेंगे। राउटिंग के अंदर लो ट्रैफिक रहेगा, फ्लडिंग के अंदर ट्रैफिक हाई रहेगा। ऑब्वियसली बात है आप इतने सारे पैकेट आप भेजोगे नेटवर्क के अंदर तो ये किसी न किसी का रास्ता तो ब्लॉक करेंगे, ऑब्वियसली बात है, तो ट्रैफिक हमेशा हाई रहेगा अगर आप फ्लडिंग का यूज़ करते हो, ठीक है। अब राउटिंग एल्गोरिथम की हम बात करें तो इसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, स्टैटिक राउटिंग एल्गोरिथम और डायनामिक राउटिंग एल्गोरिथम। कौन कौन सी हुई, स्टैटिक राउटिंग एल्गोरिथम और dynamic routing algorithm. Static routing algorithm में फ्लडिंग का यूज किया जाता है, ठीक है। डायनामिक राउटिंग एल्गोरिथम आपकी तीन तरह की होती है, डीवीआर, एलएसआर और PVR. Distance vector routing, link state routing और देखिए हो गया आपके पास पैकेट वेक्टर राउटिंग, ठीक है। पैकेट नहीं हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास path vector routing, DVR, LSR और पीवीआर, ठीक है। जिसके अंदर डीवीआर एलएसआर को हम क्या बोलते हैं, इंट्रा डोमेन राउटिंग, मतलब इंटीरियर गेटवे प्रोटोकॉल, और पीवीआर को क्या बोलेंगे, इंट्रा डोमेन राउटिंग, मतलब एक्सटीरियर गेटवे प्रोटोकॉल। ये आपको नाम ध्यान रखने हैं। डीवीआर के डीवीआर आरआईपी का यूज करती है, ठीक है, राउटिंग इंफॉर्मेशन प्रोटोकॉल का। एलएसआर ओएसपीएफ का यूज करती है और पीवीआर आपकी बीजीपी प्रोटोकॉल का यूज करती है, ठीक है बच्चों। यहाँ पे देखिए डीवीआर के अंदर एक प्रॉब्लम होती है काउंट टू इन्फिनिटी प्रॉब्लम। तो यहाँ पे एग्जाम के अंदर डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन आता है कि काउंट टू इन्फिनिटी प्रॉब्लम कौन से प्रोटोकॉल के अंदर होती है, डीवीआर, एलएसआर और पीवीआर। किसमें होती है, DVR. Count to infinity problem का सॉल्यूशन क्या है, स्प्लिट हॉरिजॉन। क्या है, स्प्लिट हॉरिजॉन, ठीक है। फुल फॉर्म देख लेते हैं डीवीआर की, डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग, एलएसआर की link state routing, DVR PVR की पाथ वेक्टर राउटिंग, आरआईपी का राउटिंग इंफॉर्मेशन प्रोटोकॉल और ओएसपीएफ की ओपन शॉर्टेस्ट पाथ फर्स्ट और बीजीपी की क्या हो जाएगी, बॉर्डर गेटवे प्रोटोकॉल, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन कैसे आते हैं, एक तो सीधा ये आ सकता है मैंने आपको बताया काउंट टू इन्फिनिटी प्रॉब्लम का। दूसरा आ सकता है कोई इंटर डोमेन राउटिंग कौन सी है, यहाँ पे आपको ये दे देंगे, ये दे देंगे, ये दे देंगे, तो आपको पता होना चाहिए डीवीआर और एलएसआर इंटर डोमेन राउटिंग। इंट्रा मतलब जो आपके जो भी नेटवर्क दे रखा है, जो भी एक फिक्स परिधि है उसी के अंदर ये सर्च करेगा, ठीक है, उसी के अंदर ये एल्गोरिथम वर्क करेगी। इंट्रा का मतलब क्या हो गया, एक्सटीरियर गेटवे प्रोटोकॉल। चलिए अब नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पे क्या है, मूवमेंट ऑफ पैकेट। चलिए यहाँ से जो क्वेश्चन एक्चुअली UGC NET के अंदर आया हुआ है, मूवमेंट ऑफ पैकेट मैंने आपको पहले भी बताया था, फिर से बता रहा हूँ। जैसे होस्ट है, होस्ट बी को मैसेज भेज रहा है यहाँ पे, और रास्ते के अंदर एक राउटर लगा रखा है और आपको पूछता है कि भाई जो आपकी लेयर्स है कितनी बार जो पैकेट्स है किस किस लेयर को कितनी बार हिट करेगा। हिट करेगा मतलब कितनी बार उन पे उस लेयर के पास जाएगा, सीधी सी बात है। तो होस्ट के पास सारी लेयर होती है, ठीक है, स्पेशली हम टीसीपी आईपी की बात कर रहे हैं मॉडल की, और होस्ट बी के पास सारी लेयर होती है। तो यहाँ और राउटर कौन कितनी लेयर तक वर्क करता है, तीन नेटवर्क लेयर तक। तो ये physical layer, physical layer, data link layer, data link layer, ये हो गया आपकी नेटवर्क लेयर। तो इस तरीके से पैकेट का मूवमेंट होता है। Application layer, transport layer, network layer, data link layer, physical layer, और ये हो गया आपकी physical layer, data link layer, network layer, data link layer, network, physical layer. और इस तरीके से मूवमेंट करेगा। देखिए फिजिकल लेयर कितनी बार आया, एक दो तीन और चार, तो कितना हो गया चार। डेटा लिंक लेयर कितनी बार आया, एक दो तीन और चार, चार। नेटवर्क लेयर एक दो तीन तीन, ट्रांसपोर्ट लेयर एक और दो दो, एप्लीकेशन लेयर एक और दो दो, ठीक है। तो ये क्या आपका मूवमेंट ऑफ पैकेट्स, इस तरीके से आपका पैकेट क्या करता है, मूव करता है। हम्म स्विचिंग हमने पढ़ी कितने तरह की होती है, तीन तरह की, सर्किट स्विचिंग, मैसेज स्विचिंग और पैकेट स्विचिंग। पैकेट स्विचिंग दो तरह की होती है, वर्चुअल सर्किट स्विचिंग और डाटाग्राम सर्किट स्विचिंग, ठीक है, डाटाग्राम स्विचिंग। तो ये किसके फंक्शन पढ़ रहे हैं हम, नेटवर्क लेयर के। अब देखिए यहाँ पे फ्रेगमेंटेशन, नेटवर्क कैपेसिटी के अकॉर्डिंग पैकेट को ब्रेक करना क्या कहलाता है आपका, फ्रेगमेंटेशन करना। अगर आपकी नेटवर्क कैपेसिटी ज़्यादा है, ओके, कम है, तो पैकेट क्या हो जाएगा आपके, फ्रेगमेंट हो जाएगा। मैक्सिमम ट्रांसमिसिबल यूनिट के अकॉर्डिंग होता है ये, एमटीयू साइज के अकॉर्डिंग। अगर आपकी नेटवर्क की एमटीयू साइज कम है तो पैकेट को फिर फ्रेगमेंट करना पड़ता है। और क्या फंक्शन है, ट्रैफिक शेपिंग। अगर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है तो लीकी बकेट एल्गोरिथम और टोकन बकेट एल्गोरिथम का यूज किया जाता है, ठीक है, लीकी बकेट एल्गोरिथम और टोकन बकेट एल्गोरिथम का। तो ये आपको नेटवर्क लेयर के अंदर ये सारी की सारी चीज़ें बच्चों आपको क्या ध्यान रखनी है। तो क्विक रेज करूँ तो host to host, source to source, machine to machine delivery, logical addressing, इसके बाद राउटिंग, राउटिंग के बाद आपके पास डिफरेंस पढ़ाया मैंने, और राउटिंग के बाद देखिए स्विचिंग, फ्रेगमेंटेशन और ट्रैफिक शेयरिंग, ये सारे काम किसके आपके नेटवर्क लेयर के हैं। चलिए अब देखते हैं हम यहाँ पे I P V four के बारे में देख लेते हैं, ठीक है। हम्म। देखिए यहाँ पे I P V four के बारे में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो ही मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, ठीक है बच्चों, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो I P V four की एक तो आपको ये ध्यान रखना है हेडर की साइज। तो देखिए ये रहा आपका I P header और ये आपके डेटा, तो जो भी डेटा जाता है उसके साथ I P header add किया जाता है। और I P header की साइज क्या रहती है, 20 बाइट से 60 बाइट, ध्यान रखना कैपिटल बी का मतलब बाइट है। और पेलोड क्या रहता है आपका, पेलोड को हम डेटा भी बोलते हैं। और टोटल जो ये आपका हेडर प्लस डेटा की साइज कितनी रहेगी, पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस बाइट, ठीक है, ये आपको याद रखना है। फिर देखिए आईपी हेडर के अंदर क्या क्या फील्ड्स होते हैं ये आपको देख लीजिए फटाफट से। वर्जन 4 बिट, और जैसे देखिए यहाँ पे वर्जन बताता है कि ये क्या I P V four protocol का यूज़ करा है या I P V six का कर रहा है। तो वी फोर का यूज़ करा है तो यहाँ पे 4 बिट का पैटर्न रहेगा zero one zero zero, six का यूज़ करेगा तो पैटर्न रहेगा zero one one zero. H length header length 4 bit का रहता है, ये बताता है कि आपकी जो हेडर की लंबाई कितनी रहने वाली है, ये आपकी हमेशा स्केल ऑफ 4 के अंदर रहती है, ठीक है। ये आपकी type of services 8 bit, फिर टोटल लेंथ 16 बिट, ये हो गया आपका 32 बिट मतलब 4 बाइट। आइडेंटिफिकेशन 16 bit, R E S do not fragment और मोर फ्रेगमेंट, फ्रेगमेंट ऑफसेट 13 बिट, ये हो गया 4 bit. Time to live protocol header checksum 16 bit, source IP की 32 बिट, डेस्टिनेशन आईपी 32 बिट, ऑप्शन फील्ड आपका 0 से 40 बाइट होता है। और फिर बाद में हो गया आपका डेटा जिसकी साइज क्या रहेगी, 20 बाइट से लेके पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस बाइट तक। क्या रहेगी, पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस बाइट तक। तो एक तो क्वेश्चन ये ध्यान रखना है आपको, मैक्सिमम हेडर साइज कितनी रहती है, 60 बाइट, और मिनिमम कितनी रहेगी, 20 बाइट तक, ठीक है बच्चों। चलिए, अगर आपको फील्ड याद रहे तो आपको 100% याद रखने, नहीं रहे तो कम से कम साइज जरूर ध्यान रखना, ओके। फिर देखिए मिनिमम हेडर साइज कितनी हो सकती है, 20 बाइट। मिनिमम हेडर साइज कितनी होगी, 20 बाइट। और मैक्सिमम पेलोड कितना हो सकता है यहाँ पे, पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस में से 20 बाइट में कम करूँ तो पैंसठ हजार पाँच सौ सोलह बाइट मैक्सिमम पेलोड हो सकता है। मैक्सिमम हेडर साइज क्या होगी यहाँ पे, 60 बाइट। कितनी होगी यहाँ पे, 60 बाइट। तो अगर यहाँ बात करूँ मिनिमम पेलोड क्या हो सकता है, पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस में से 60 माइनस करूँ तो पैंसठ हजार चार सौ छिहत्तर इसकी मिनिमम पेलोड हो सकता है, ओके। चलिए अब ये क्या है पेलोड, जो ट्रांसपोर्ट लेयर नेटवर्क लेयर को आपका डेटा ट्रांसफर करती है, ओके। अब देखिए यहाँ पे maximum payload transport layer can transfer to network layer, वो क्या होगा, पैंसठ हजार पाँच सौ सोलह। इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट मार्क कर दीजिए, ठीक है। अगर पैकेट के स्टार्टिंग के eight bit zero one double zero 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 one zero है तो रिसीवर पैकेट को क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा या रिजेक्ट करेगा। देखिए यहाँ पे एक चीज देखिए यहाँ पे ये इन्होंने भेजा है कि zero one double zero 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 one zero है अगर पैकेट के स्टार्टिंग एट बिट। देखिए जीरो वन जीरो से एक तो पता चल गया कि ये चार बिट है, और जीरो जीरो वन जीरो हमेशा देखिए ये क्या बोल रहा है, यहाँ पे आ जाइए, चार बिट तो भाई ये है और अगले वाले चार बिट आपको हेडर लेंथ बताएंगे, ये हमेशा स्केल ऑफ फोर में होंगे। इसका मतलब जो भी आपके पास डेटा है उसको इंटू चार करना है। यहाँ पे वैल्यू क्या है इसकी, वन और टू, टू, दो को मैं चार से इंटू करेगा तो ये क्या हो जाएगा, आठ बाइट। अब बताओ कि हमने अभी देखा कि हेडर की मिनिमम साइज क्या होनी चाहिए, कम से कम बीस बाइट तो होनी ही चाहिए और मैक्सिमम साठ बाइट हो सकती है। तो ये आठ बाइट को एक्सेप्ट करेगा आपका रिसीवर, नहीं करेगा, ये क्या करेगा, इसको रिजेक्ट कर देगा। ठीक है, ये क्वेश्चन आया आपके एग्जाम के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट बात करें, टोटल लेंथ दे रखी है आपके zero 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 one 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 zero. ठीक है, और आपको बताना है यहाँ पे हेडर लेंथ भी दे रखा है आपको one zero one zero, payload size कितनी होगी। तो ऑब्वियसली बात है यार, इसको आप कन्वर्ट कर दो, ये होगा आपका दो सौ चौवन बाइट, हेडर लेंथ होगी आपकी वन जीरो वन जीरो मतलब चालीस बाइट। ठीक है, तो देखिए आपको क्या क्या दिया हुआ है, हेडर लेंथ वन जीरो वन जीरो, ये टेन इंटू फोर करेंगे तो बच्चों ये आपके पास क्या आ जाएगा चालीस बाइट, और पेलोड साइज दी हुई है देखिए दो सौ चौवन माइनस चालीस करेंगे तो ये आपके पास क्या निकल के आ जाएगा, पेलोड की साइज निकल के आ जाएगी। यहाँ देखिए टोटल दे रखा है दो सौ चौवन और आईपी हेडर हमने कैलकुलेट कर लिया हुआ है आपका चालीस बाइट, तो ये नहीं निकाल सकते आप, आराम से निकाल सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्या है बच्चों, देखिए टीटीएल फील्ड की मैं बात करूँ, टाइम टू लीव फील्ड, इसका मतलब ये है कि अगर आपका पैकेट कभी लूप के अंदर फंस जाता है, कई बार ऐसा होता है कि मैसेज आया है, पैकेट आया है और राउटर आइडेंटिफाई नहीं कर पाता है कि भाई ये जो पैकेट है किस डेस्टिनेशन को भेजना है, तो क्या होता है कभी-कभी पैकेट उस नेटवर्क के अंदर ही चक्कर काटता रहता है। जैसे देखिए ये इस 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 राउटर के बीच में पैकेट चक्कर काट रहा है। अब इससे क्या होगा कि नेटवर्क के अंदर अनावश्यक ट्रैफिक बढ़ जाएगा, तो हम ऐसा नहीं चाहते। तो उसके लिए यूज किया जाता है आपका टाइम टू लिव फील्ड, जो होता है आपका एट बिट का। कितना होता है, एट बिट का। तो हम क्या करते हैं, जो आपका पैकेट है उसके ऊपर टीटीएल बिट क्या करते हैं, ऑन कर देते हैं और वहाँ पे कुछ वैल्यू असाइन कर देते हैं। तो धीरे धीरे क्या होगा, जब भी एक राउटर से दूसरे राउटर पे पैकेट जंप करेगा उसकी टीटीएल फील्ड की वैल्यू कम होती जाएगी। जैसे यहाँ पाँच है तो यहाँ चार हो गई, चार से यहाँ तीन हो गई, तीन से यहाँ दो हो गई, दो से यहाँ एक हो गई, एक से जैसे आगे जाएगा इसको टीटीएल वैल्यू जीरो मिल गई, ये पैकेट को वहीं पे ड्रॉप कर देगा। इससे क्या होगा, to prevent falling in infinite loop, infinite loop के अंदर पैकेट आपका नहीं जाएगा। ठीक है बच्चों, do not fragment, don't fragment, M F मतलब मोर फ्रेगमेंट। चलिए यहाँ से ये वाला जो पार्ट है आपका I P V four का यहाँ पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट देखते हैं हम यहाँ पे I P V six.
नेक्स्ट देखिए यहाँ पे IPv6 हेडर। देखिए बच्चों IPv6 हेडर, IPv6 जो हेडर है आपका, ये है आपका आईपी हेडर और ये है आपका डेटा। टोटल साइज कितनी है, पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस बाइट। ओके, और आईपी हेडर है आपका 40 बाइट का। तो एक चीज ध्यान रखनी है, IPv6 हेडर की जो साइज होती है वो स्टेटिक होती है, कितनी होती है, 40 बाइट की। चलिए देखते हैं क्या क्या फील्ड रहते हैं। इसमें आपके वर्जन रहता है, प्रायोरिटी ट्रैफिक क्लास रहती है 8 बिट की, फ्लो लेवल रहता है 20 बाइट बिट का, ये हो गया आपके पास 32 बिट या 4 बाइट। पेलोड लेंथ रहती है 16 bit, next header 8 bit, hop limit 8 bit. ठीक है, ये हो गया आपका 32 बिट या 4 बाइट। सोर्स एड्रेस 128 बिट, डेस्टिनेशन एड्रेस 128 बिट। तो अगर इस टोटल की कैलकुलेट करें तो ये हो गई चार प्लस चार प्लस सोलह प्लस सोलह, चालीस बाइट जो आपकी फिक्स है, या क्या बोलूँगा मैं यहाँ पे 320 बिट जिसकी हम यहाँ पे बात कर रहे थे। ठीक है बच्चों, ओके। अब यहाँ पे क्या क्वेश्चन आता है, मिनिमम या मैक्सिमम हेडर साइज हमेशा 40 ही रहेगी। मिनिमम या मैक्सिमम पेलोड साइज, तो मिनिमम मैक्सिमम जो हेडर साइज नहीं है तो डायरेक्ट हम माइनस कर लेंगे। पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस में से चालीस बाइट, तो क्या हो जाएगी पैंसठ हज़ार चार सौ छियानवे byte. Okay, maximum payload transport layer can transfer to network layer क्या हो जाएगी पैंसठ हज़ार चार सौ छियानवे। ओके, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे IPv6 के अंदर कास्टिंग पढ़ते हुए डेटा कैसे कैसे सेंड किया जाता है। देखिए बच्चों यहाँ पे तीन तरीके की कास्टिंग होती है, यूनिकास्टिंग, एनी कास्टिंग और क्या हो गई आपकी multi casting. Unicasting, any casting और मल्टी कास्टिंग। देखिए यूनिकास्टिंग के अंदर क्या होता है, सेंडर एक रिसीवर को डेटा भेजना चाहता है। एनी कास्टिंग के अंदर क्या होता है, sending packet to group that nearest host receive packet. ये क्या करेगा, किसी ग्रुप को मैसेज भेजेगा, ठीक है, पैकेट भेजेगा, पर कौन रिसीव करेगा, उस ग्रुप के अंदर जो नियरेस्ट जो होस्ट होगा उसे रिसीव करेगा। इसे हम क्या बोलेंगे, एनीकास्ट बोलेंगे। और ये क्या करेगा, बाकी सब में भेज देगा ग्रुपिंग के अंदर। मल्टीकास्ट के अंदर क्या होगा, वर्चुअल ग्रुपिंग भी हो सकती है। वर्चुअल ग्रुपिंग का मतलब अलग अलग जगह पे बैठे भी हो सकते हैं लोग। Sending packet to many host that can be group together but may be at different locations. बहुत सारे होस्ट को मैसेज भेजना, पर क्या हो सकते हैं ये लॉजिकली फिजिकली अलग अलग जगह हो सकते हैं, पर ग्रुपिंग लॉजिकली क्या हो सकती है बच, बच्चों, इनकी एक जगह हो सकती है। इसे मैं क्या बोलूँगा, मल्टीकास्टिंग बोलूँगा। हेक्साडेसिमल का एग्जांपल देखिए, A B C D E F zero one two three, ये किसका एग्जांपल आपके हेक्साडेसिमल IPv6। ठीक है, किसके अंदर है आपका IPv6 है ना, हेक्साडेसिमल के अंदर रिप्रेजेंट किया जाता है। IPv6 सोलह इंटू एट क्या हो गया आपके पास 128 बिट। तो ये देखिए गिने कितने, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये हो गए आपके एट और ये सोलह हो गए चार, हर एक चार चार बिट का है ना, चार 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 चार, ये हो गया आपके सोलह सोलह बिट। तो टोटल कितना हो गया आपके बच्चों यहाँ पे 128 बिट।
चलिए अब हम देखते हैं IPv4 और आपके IPv6 के अंदर क्या डिफरेंस है। IPv4 आपका 32 बिट का होता है, IPv6 आपके 128 बिट का होता है। IPv4 dynamic header होता है जो 20 बाइट से 60 बाइट के बीच में होता है। IPv6 static header होता है जो 40 बाइट का होता है। Represented in dotted decimal number, देखिए हमने देखे थे यहाँ पे, है ना, डॉटेड डेसिमल, तो यहाँ पे एक एक ही है ना डॉट, ये ध्यान रखना। और रिप्रेजेंटेड इन हेक्साडेसिमल जो अभी हमने देखा था। चेकसम यूज किया जाता है, यस चेकसम यूज किया जाता है, नो, ध्यान रखना IPv6 के अंदर चेकसम यूज नहीं किया जाता है। IP to MAC के लिए हम R A R P protocol का यूज करते हैं, एड्रेस रिजोल्यूशन प्रोटोकॉल का। IP to MAC के लिए हम यहाँ पे NDP protocol का यूज किया जाता है, neighbour discovery protocol. Option padding होती है, यस, यहाँ पे ऑप्शन पेडिंग होती है, नो। एक्सटेंशन हेडर का यूज किया जाता है। टोटल एड्रेस टू की पावर थर्टी टू क्या हो जाएगा, टू की पावर थर्टी टू। यहाँ पे टोटल एड्रेस क्या हो जाएगा, दो की घात एक सौ अट्ठाईस। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए हमारा IPv6 यहाँ पे एंड होता है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, नेटवर्क लेयर प्रोटोकॉल। तो यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट जो प्रोटोकॉल है वो मैंने लिख लिए, ARP address resolution protocol, RARP reverse address resolution protocol, ICMP internet control message protocol, RIP routing information protocol, OSPF open shortest path first protocol, BGP border gateway protocol, IGMP internet group message protocol, और नेट क्या हो जाएगा आपके पास, नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेशन। ठीक है, चलिए जो इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल है उनको हम पढ़ लेते हैं। यहाँ पे ARP देखिए, ARP का क्या काम है, IP address को मैक एड्रेस के अंदर कन्वर्ट करना। क्या करना, IP address को मैक एड्रेस के अंदर कन्वर्ट करना। देखिए कैसे काम करता है, आपका जो ARP protocol होता है वो नेटवर्क लेयर के ऊपर होता है। टॉप ऑफ द ARP आपका IP protocol work करता है और IP protocol बच्चों डायरेक्ट इंटरेक्शन करता है आपके ट्रांसपोर्ट लेयर से। ठीक है, तो जो कोई भी डेटा आता है वो सबसे पहले IP packet और IP packet उसको रिजोल्व करने के लिए कहाँ भेजता है, ARP। और ARP protocol आपके क्लोज होता है किसके, डेटा लिंक लेयर के। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे किस तरीके से वर्क करता है पूरा। देखिए बच्चों, ये आपका जैसे मान लीजिए एक नोड है और एक दूसरा वाला डिफॉल्ट गेटवे है, और यहाँ पे कोई आपके पास मैसेज आया है। ठीक है, इस नोड के पास कोई मैसेज आया और इस मैसेज के पास क्या है, आईपी एड्रेस है, और इसके पास मैसेज के अंदर कोई मैक एड्रेस तो लिखा हुआ रहता नहीं है कि भाई इस मैसेज को कहाँ भेजना है, क्योंकि फाइनल जो डेस्टिनेशन का मैक एड्रेस रहता नहीं है। तो जैसे ही इस ए के पास मैसेज आया तो ARP क्या करेगा, ब्रॉडकास्ट रिक्वेस्ट भेजेगा। क्या भेजेगा, ब्रॉडकास्ट रिक्वेस्ट भेजेगा कि भाई मेरे पास एक पैकेट आया हुआ है और इसका आईपी ये है, आप में से बताइए कि ये आईपी एड्रेस किसके पास है असाइन। ठीक है, आई बात समझ में। तो अब क्या करेगा, जिस भी पैकेट का आईपी एड्रेस इससे मैच करेगा वो रिप्लाई कर देगा। मान लीजिए बी बोलेगा कि ये आईपी एड्रेस मेरा है, तो ARP बोलेगा कि आप आपका मैक एड्रेस दीजिए। तो बी क्या करेगा, यहाँ पे मैक एड्रेस पास कर देगा इसको ए को।
ठीक है। तो फिर क्या करेगा, ये जो ए है उस पैकेट को किसे भेज देगा, बी को भेज देगा। यहाँ पे एक चीज ध्यान रखना, एआरपी जो रिक्वेस्ट है हमेशा ब्रॉडकास्ट के अंदर जाती है। या बीसी का मतलब क्या है बच्चों, ब्रॉडकास्ट रिक्वेस्ट। और जो रिप्लाई आता है बी से वो किसके अंदर होता है, हमेशा यूनिकास्ट के अंदर आता है। हमने दो पढ़े थे ना, ब्रॉडकास्ट और यूनिकास्ट मैक एड्रेस के अंदर। देखिए पैकेट कैसे बनेगा, जैसे ट्रांसपोर्ट लेयर से पैकेट आया नेटवर्क लेयर के पास, तो इस पर इसके अंदर होगा message, source address, destination address, source MAC address. और डेस्टिनेशन का मैक एड्रेस तो हमें पता ही नहीं है, डेस्टिनेशन का मैक एड्रेस तो उस नोड को पता ही नहीं है, तो वो क्या करेगा वहाँ पे F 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 F. इसका क्या मतलब हुआ, जो भी स्टेशन कनेक्टेड है, जो भी स्टेशन यहाँ पे कनेक्टेड है उन सभी के पास वो मैसेज जाएगा, और जिस भी स्टेशन का मैसेज होगा वो क्या करेगा, अपना मैक एड्रेस किसे दे देगा, इस ए को दे देगा कि भाई ये जो पैकेट है आप मुझे भेज दीजिए। आई बात समझ में? तो यहाँ पे ब्रॉडकास्ट रिक्वेस्ट जाती है और यहाँ पे क्या आता है, यूनिकास्ट के अंदर इसका रिप्लाई आता है, और फिर वो मैसेज क्या होता है, फाइनली किसे फॉरवर्ड हो जाता है, बी को फॉरवर्ड हो जाएगा। देखिए यहाँ आईपी एड्रेस से मैक एड्रेस में कन्वर्ट करता है एआरपी। एआरपी अपनी रिक्वेस्ट ब्रॉडकास्ट में सेंड करता है तथा उसको रिप्लाई किसमें मिलता है, आपको यूनिकास्ट के अंदर मिलता है। नेक्स्ट देखिए आरएआरपी। आरएआरपी बिल्कुल एआरपी के रिवर्स काम करता है बच्चों, मैक एड्रेस को आईपी एड्रेस के अंदर कन्वर्ट करता है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे आईसीएमपी। आईसीएमपी फुल फॉर्म क्या है, इंटरनेट कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल। देखिए इंटरनेट कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल ये इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल है जो आईपी के सपोर्ट में काम करता है। देखिए आईसीएमपी कब जनरेट होता है, मान लीजिए सोर्स ने एक मैसेज भेजा डी के पास, ठीक है, कोई पैकेट भेजा डेस्टिनेशन के पास भेजा, ठीक है। अब मान लीजिए ये जो पैकेट है ट्रैवल किया सोर्स से इस नोड के पास, ये राउटर बीच में ये राउटर है, इस राउटर से इस राउटर के पास गया, इस राउटर से इस राउटर के पास गया। मान लीजिए जो वो आईपी पैकेट था आपका किसी कारण से लॉस्ट हो गया, या इस जो आपका मैसेज था उसको इस राउटर ने क्या कर दिया, डिस्कार्ड कर दिया, ठीक है, या कुछ भी हुआ हो, कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है। अब क्या होगा, ये जो डिस्कार्ड हुआ है पैकेट, इसके रिस्पॉन्स में एक आई आईसीएमपी पैकेट जनरेट होगा। किसकी तरफ जनरेट होगा, सोर्स की तरफ। किसकी जनरेट होगा, सोर्स की तरफ। तो जैसे ये पैकेट डिस्कार्ड होगा, एक आईसीएमपी पैकेट रेस्पॉन्स में जनरेट होगा, और वो वापस जिस रास्ते से आपका आईपी पैकेट आया उसके उल्टे रास्ते से चलेगा। किसकी तरफ चलेगा, सोर्स की तरफ, और फाइनली सोर्स के पास जाके इंफॉर्मेशन देगा कि ये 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 आपका आईपी पैकेट था और इस वजह से ये क्या हो गया, डिस्कार्ड हो गया। जिससे क्या सोर्स को पता रहेगा और सोर्स क्या करेगा, वापस उस आईपी पैकेट को रिट्रांसमिट करेगा, या वापस उस मैसेज को क्या करेगा बच्चों, रिट्रांसमिट करेगा। तो यहाँ पे देखिए आईसीएमपी ट्रांसपोर्ट लेयर के क्लोज में काम करता है और आईसीएमपी के बाद फिर आईपी काम करता है, ठीक है, इंटरनेट प्रोटोकॉल, ये नेटवर्क लेयर के अंदर। तो देखिए अगर आप आईपी पैकेट डिस्कार्ड करते हो, क्लोज का मतलब क्या यहाँ पे डिस्कार्ड करते हो, तो आईसीएमपी पैकेट जनरेट होता है। पर अगर रास्ते में मान लीजिए कि आईसीएमपी आईसीएमपी पैकेट ही किसी राउटर ने डिस्कार्ड कर दिया या लॉस्ट हो गया, तो उसके रिस्पॉन्स में कभी भी आईसीएमपी जनरेट नहीं होगा। इंपॉर्टेंट है, आईपी के रेस्पॉन्स में आईसीएमपी जनरेट होता है, पर आईसीएमपी के रेस्पॉन्स में कभी भी आईसीएमपी जनरेट नहीं होता है। देखिए यहाँ पे अगर रिसीवर द्वारा या राउटर द्वारा आईपी पैकेट डिस्कार्ड कर दिया जाता है तो सेंडर को उसकी इंफॉर्मेशन देने के लिए आईसीएमपी पैकेट जनरेट होता है, जो सेंडर और सोर्स की तरफ मूव करता है। आईसीएमपी कभी भी आईसीएमपी के लिए जनरेट नहीं होता है। ठीक है बच्चों, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे मैंने लिखवा रखे, एक एक चीज आप देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आईसीएमपी देखिए, एरर हैंडलिंग और फीडबैक मैसेजिंग, और आईसीएमपी पैकेट कब कब जनरेट होता है, ठीक है। और दूसरा है रिक्वेस्ट एंड रिप्लाई के केस में। तो एरर हैंडलिंग और फीडबैक मैसेजिंग के अंदर जब टीटीएल एक्सीड हो जाती है, इसकी time to live field exceed हो जाता है, पैरामीटर प्रॉब्लम होती है, सोर्स चेंज प्रॉब्लम होती है, सोर्स रीडायरेक्ट प्रॉब्लम होती है, डेस्टिनेशन पोर्ट अनरीचेबल होता है। तो ये आप अगर आपको याद रहे तो इसको याद कर लीजिए, ये मुझे नहीं लगता है कि इतना डीप में जाएंगे। Request and reply, echo request and reply, time stamp request and reply, network mask request and reply, router solitary and advertisement. ठीक है, तो मेन आईसीएमपी क्यों जनरेट होता है आपको पता होना चाहिए, और आईसीएमपी किसके रेस्पॉन्स में जनरेट होता है ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है बच्चों, ओके। अब का बात करते हैं हम आईजीएमपी की। यह ग्रुप में मल्टीकास्टिंग के काम आता है। कौन? आईजीएमपी। फिर देखिए यहाँ पे नेट, नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेटर। देखिए बच्चों, नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेटर क्या करता है, यहाँ पे देखिए, यह पब्लिक एड्रेस को प्राइवेट एड्रेस और प्राइवेट एड्रेस को पब्लिक एड्रेस में कन्वर्ट करता है। यह एक नेट टेबल मैनेज करता है। यहाँ पे देखिए, हम यहाँ से बात करते हैं, जैसे ये आपका प्राइवेट नेटवर्क है, ठीक है, और यहाँ पे देखिए प्राइवेट आईपी हमने पढ़ रखी है ना, प्राइवेट आईपी कौन सी होती है क्लास सी के अंदर 192.168 प्राइवेट आईपी एड्रेस पढ़ाया था मैंने आपको, है ना, जस्ट वीडियो चालू हुआ था उस समय। ये आपका प्राइवेट आईपी है, इसने कोई मैसेज भेजा तो ये मैसेज कहाँ गया, यहाँ पे नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेटर के पास। ठीक है, अब ये क्या करेगा, मतलब जो गेटवे होता है वहीं पे आपका नेट प्रोटोकॉल रहता है, है ना। ये क्या करेगा, इस एड्रेस को पब्लिक आईपी असाइन करेगा जो बाहरी इंटरनेट से कनेक्ट होगा। मैंने आपको बताया था प्राइवेट आईपी को आपको परचेस करने की जरूरत नहीं है, जबकि पब्लिक आईपी को आपको परचेस करने की जरूरत पड़ेगी जब भी आप एक्सटर्नल वर्ल्ड से कनेक्ट होंगे। ठीक है, अच्छे से समझाया मैंने इस वीडियो के अंदर अभी शुरुआत में। तो यहाँ पे ये पब्लिक आईपी के अंदर कन्वर्ट करेगा और फिर से इंटरनेट के अंदर भेज देगा। फिर ये देखिए यहाँ पे फिर से पब्लिक नेटवर्क, और अगर मान लीजिए किसी और नेटवर्क के अंदर फिर से प्राइवेट आईपी के अंदर भेजना है तो यहाँ पे वापस नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेटर का यूज किया जाएगा। नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेटर का यूज क्या है, प्राइवेट आईपी को पब्लिक आईपी में कन्वर्ट करना या पब्लिक आईपी को प्राइवेट आईपी में कन्वर्ट करना, वेरी इंपॉर्टेंट है। अब आप बोलोगे हम एप्लीकेशन लेयर के अंदर पढ़ने वाले डीएचसीपी, वहां पे भी ये होता है। तो डीएचसीपी क्या करता है, असाइन करता है किसको, प्राइवेट आईपी एड्रेसेस को, जबकि नेट क्या करता है, उसको कन्वर्ट करता है। ठीक है बच्चों, ओके, ये क्या है आपका नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेटर। तो नेटवर्क लेयर के अंदर हमने कौन कौन से प्रोटोकॉल देखे, देखिए यहाँ पे A R P, R A R P, I C M P और आई जी एम पी और नेट। ओके, चलिए अब नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे ट्रांसपोर्ट लेयर की बात करते हैं। देखिए ट्रांसपोर्ट लेयर को हम हार्ट ऑफ ओएसआई भी बोलते हैं। ये हमारी transport layer end to end, process to process, port to port delivery of packet का काम है। चलिए वापस देखते हैं यहाँ पे, ये आपका कंप्यूटर है, ये कंप्यूटर है, तो node to node, hop to hop delivery of packet इसका काम है डेटा लिंक लेयर। किसके थ्रू करेगा, मैक एड्रेस के थ्रू। फिर source to source, host to host, machine to machine address delivery of packet इसका काम है नेटवर्क लेयर का। किससे करेगा ये, आईपी एड्रेस से। और port to port, end to end और process to process delivery of packet इसका काम है पोर्ट एड्रेस का या पोर्ट नंबर का, जो कौन करेगा, ट्रांसपोर्ट लेयर। किसके थ्रू करेगा, पोर्ट एड्रेस। ठीक है बच्चों, तो ये तीनों के अंदर डिफरेंस आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पे ट्रांसपोर्ट लेयर के अंदर देखिए किस तरीके से पैकेट मूवमेंट होगा। एप्लीकेशन लेयर के पास एक पैकेट है, मैसेज है, वो भेजेगा ट्रांसपोर्ट लेयर के पास। ट्रांसपोर्ट लेयर क्या करेगा, उसके अंदर सोर्स का पोर्ट नंबर और डेस्टिनेशन का पोर्ट नंबर भेजेगा। अब मान लीजिए आप वेब सर्विसेज एक्सेस कर रहे हैं तो उसका पोर्ट नंबर क्या है, जैसे 80, तो यहाँ पे इसने डाल लिया पोर्ट नंबर 80। फिर ट्रांसपोर्ट लेयर क्या करेगा, उसे पास करेगा नेटवर्क लेयर। नेटवर्क लेयर क्या करेगा, उसके अंदर सोर्स आईपी और डेस्टिनेशन आईपी ऐड करेगा। फिर वो कहाँ जाएगा, डेटा लिंक लेयर के पास। डेटा लिंक लेयर क्या करेगा, उसके अंदर सोर्स मैक एड्रेस और डेस्टिनेशन मैक एड्रेस पास करेगा और ये क्या जाएगा, फिजिकल लेयर के पास चला जाएगा। फिर ये कहाँ चला जाएगा, नेक्स्ट जो भी नोड है उसके पास, वहाँ से फिर ये पैकेट कहाँ जाएगा, डेटा लिंक लेयर, उसको रीड कर लेगा कि भाई हाँ इसका मैक एड्रेस मैच कर रहा है नहीं। अगर मैं हाँ सॉरी, इससे पहले क्या होगा, पैकेट कहाँ जाएगा आपके नेटवर्क लेयर के पास, यहाँ पे आईपी क्या करेगा, इसको मैच करेगा। फिर कहाँ जाएगा, ट्रांसपोर्ट लेयर, और फिर कहाँ जाएगा आपके एप्लीकेशन लेयर के पास। तो वन बाय वन इस तरीके से पैकेट मूव होता जाएगा। फिर यहाँ पे आपका एआरपी का रोल आ जाएगा और उससे आइडेंटिफाई कर लेगा कि भाई मैक एड्रेस मैच कर रहा है या नहीं। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे एक प्रोसेस देखिए, अगर हेडर ऐड होते जा रहे हैं, यहाँ पे देखिए आपका मैसेज सिर्फ इतना सा था, इसके अंदर दो हेडर ऐड हुए, या मैसेज इतना सा था, इसके अंदर चार हेडर ऐड हुए, मतलब इसके बाद फिर से दो ऐड हुए, है ना। तो इस अगर हेडर आपके ऐड हो रहे हैं तो इसको हम क्या बोलेंगे, एनकैप्सुलेशन। क्या बोलेंगे बच्चों, एनकैप्सुलेशन। और अगर आपका हेडर रिमूव हो रहा है तो उसे हम क्या बोलेंगे, डीकैप्सुलेशन। एग्जाम के अंदर क्वेश्चन कैसे आता है, हम क्वेश्चन ये आता है, अगर हम टॉप टू बॉटम लेयर के ऊपर चलते हैं तो एनकैप्सुलेशन होता है, डीकैप्सुलेशन होता है। क्या होता है, एनकैप्सुलेशन होता है। जैसे होता है कि हम बॉटम ऑफ लेयर से अप ऑफ लेयर चलते हैं तो एनकैप्सुलेशन होता है, डीकैप्सुलेशन होता है। तो यहाँ पे क्या होगा आपके डीकैप्सुलेशन, ठीक है।
हम्म इस तरीके से रहेगा, ये आपका मैसेज है, इसके ऊपर इस तरीके से आपके हेडर जुड़ते जाएंगे। ओके, ट्रांसपोर्ट लेयर की डेटा यूनिट सेगमेंट होती है। ओके, इसमें एप्लीकेशन लेयर से आने वाला मैसेज को सेगमेंट में डिवाइड किया जाता है। ट्रांसपोर्ट लेयर की डेटा यूनिट क्या होती है, सेगमेंट होती है। ट्रांसपोर्ट लेयर में पोर्ट नंबर का यूज किया जाता है और वो कितने नंबर का होता है, सोलह बिट का होता है। अब सोलह बिट का है तो इसकी रेंज क्या होगी, जीरो से पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस और टोटल पोर्ट कितने हो गए, पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस। तो देखिए बच्चों, अभी तक हमने क्या देख लिया, हमारे पास जो एड्रेस है वो तीन तरह के हैं। एक है हमारे पास मैक एड्रेस जो डेटा लिंक लेयर के ऊपर वर्क करता है, दूसरा है आईपी एड्रेस जो नेटवर्क लेयर के ऊपर वर्क करता है, और तीसरा है पोर्ट एड्रेस जो ट्रांसपोर्ट लेयर के ऊपर वर्क करता है। ठीक है, तो देखिए बिल्कुल क्रीम आपको पढ़ाया जा रहा है और अगर आपने पढ़ रखा है तो ये तो समझिए कि आपके लिए बिल्कुल ज़बरदस्त रिवीजन है। नहीं भी पढ़ रखा है तो भी आपको यूँ देख लीजिए कि आज इस क्लास को देखने के बाद आपके बहुत अच्छे नंबर आने वाले। पोर्ट नंबर सोलह बिट के होते हैं, तो यहाँ पे इसको तीन कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया जाता है। जीरो से एक हज़ार तेईस को हम फिक्स पोर्ट बोलते हैं, प्री डिफाइंड पोर्ट बोलते हैं, यूनिवर्सल पोर्ट बोलते हैं या वेल नोन पोर्ट बोलते हैं। ये सारे नाम आपको पता होना चाहिए, fix port, pre defined port, universal port या वेल नोन पोर्ट। एक हज़ार चौबीस से उनपचास हज़ार एक सौ इक्यावन को हम बोलते हैं रजिस्टर्ड पोर्ट और रिजर्व पोर्ट। ठीक है, रजिस्टर्ड पोर्ट और रिजर्व पोर्ट। उनपचास हज़ार एक सौ बावन से लेके पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस को क्या बोलते हैं, डायनामिक पोर्ट, एक्सपेरिमेंटल पोर्ट या जनरल पब्लिक यूज। ठीक है बच्चों, ओके। अब देखिए यहाँ पे एक और टर्म आती है यहाँ पे ट्रांसपोर्ट लेयर के अंदर, सॉकेट। तो ध्यान रखना आईपी के साथ अगर पोर्ट नंबर हम ऐड करते हैं, अगर एक साथ देखते हैं तो उसे हम क्या बोलेंगे, सॉकेट बोलेंगे। जैसे ये आईपी एड्रेस लिखा हुआ है और कॉलन लगा के ये है आपका सॉरी पोर्ट नंबर, तो ये पूरा क्या हो जाएगा, सॉकेट बन जाएगा। ठीक है, और क्या रोल है ट्रांसपोर्ट लेयर के, फ्लो कंट्रोल करना। बेसिकली इसके अंदर एसआर प्रोटोकॉल का यूज किया जाता है। एरर कंट्रोल करना जिसके अंदर इसके अंदर चेक सम का यूज किया जाता है। एनकैप्सुलेशन डीकैप्सुलेशन करना हमने देखा अभी, और कंजेशन कंट्रोल करना। तो देखिए यहाँ पे कंजेशन कंट्रोल की अलग अलग टेक्निक्स है किसके अंदर, ट्रांसपोर्ट लेयर के अंदर। अब देखिए कंजेशन का क्या मतलब होता है, सबसे पहले बच्चों आपको ये समझ में आना चाहिए। जब भी नेटवर्क के अंदर बहुत सारे पैकेट्स आ जाते हैं तो नेटवर्क के अंदर क्या हो जाता है, कंजेशन हो जाता है। ठीक है, तो ज़्यादा पैकेट आ गए तो क्या होगा, पैकेट्स क्या होंगे, डिस्कार्ड होते रहेंगे कंटिन्यूसली, क्योंकि राउटर के पास उनको लेने की क्षमता रहेगा नहीं। पैकेट डिस्कार्ड हुआ तो वो एक्नॉलेजमेंट किसके पास जाएगा, वापस सेंडर के पास जाएगा। ओके, नहीं आईसीएमपी पैकेट जनरेट होगा तो वो कहाँ जाएगा, सेंडर के पास। सेंडर को लगेगा कि भाई पैकेट तो पहुंचा ही नहीं रिसीवर के पास, फिर से वो पैकेट क्या करेगा, ट्रांसमिट करेगा। इस तरीके से ये पूरा प्रोसेस चलता रहेगा और ट्रैफिक क्या रहेगा, हाई हो गया। हाई हो गया जैसे हम क्या बोलेंगे, कंजेशन, क्योंकि फिर ऑब्वियसली बात है पैकेट मूवमेंट नहीं हो पाएंगे। इसको हैंडल करने के लिए टीसीपी कंजेशन कंट्रोल मेथड का यूज किया जाता है। किसका, टीसीपी कंजेशन कंट्रोल मेथड बोलते हैं स्पेशली इसे।
और इसके देखिए यहाँ पे क्या स्टेप्स होती है। फर्स्ट होती है स्लो स्टार्ट फेज जिसमें एक्सपोनेंशियल ग्रोथ होता है। सेकंड होती है कंजेशन अवॉइडेंस फेज जिसके अंदर एडिटिव ग्रोथ होता है। थर्ड होती है आपकी कंजेशन डिटेक्शन जिसमें आपका रीट्रांसमिशन होता है। ठीक है, स्लो स्टार्ट फेज को exponential growth, congestion avoidance additive और कंजेशन डिटेक्शन क्या हो गया आपके रीट्रांसमिशन। ठीक है बच्चों, चलिए अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ पे क्या है हमारे पास। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम होती है सिली विंडो सिंड्रोम की, कहाँ पे, ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल के अंदर। इसके अंदर क्या होता है, जैसे ये सेंडर है या रिसीवर है, देखिए यहाँ पे जब सेंडर स्लोली डेटा जनरेट करता है या रिसीवर स्लोली डेटा कंज्यूम करता है, या तो ये डेटा बहुत धीरे धीरे भेज रहा है या ये डेटा बहुत धीरे धीरे खा रहा है, ले रहा है इसके पास, तो इसे सेंडर एंड रिसीवर के बीच में डेटा ट्रांसफर कम होता है। भाई ऑब्वियसली बात है इन दोनों के बीच में डेटा ट्रांसफर कम होगा, तो इसे क्या बोलते हैं, सिली विंडो सिंड्रोम बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, सिली विंडो सिंड्रोम। तो सेंडर अगर स्लोली डेटा जनरेट करता है तो इसका सॉल्यूशन दिया आपके नेगल्स ने, और रिसीवर अगर स्लोली डेटा कंज्यूम करता है तो इसका सॉल्यूशन दिया आपके क्लार्क्स ने। ये ध्यान रखना आपका, सेंडर साइड का सॉल्यूशन दिया नेगल्स ने और रिसीवर साइड का सॉल्यूशन दिया आपके क्लार्क ने। ठीक है, चलिए अब एक और फंक्शन क्या है आपके पास टीसीपी का, मल्टीप्लेक्सिंग एंड डीमल्टीप्लेक्सिंग। देखिए यहाँ पे इसका क्या मतलब है बच्चों, देखिए मल्टीप्लेक्सिंग डीमल्टीप्लेक्सिंग क्या मतलब है। अब जैसे आपका ये पीसी है और आपके अंदर ऐसा तो हो ही नहीं सकता एक बार में आप एक ही चीज़ सर्च करते हो। आपने एक टैब खोल दी कुछ और सर्च कर रहे हो, फिर दूसरी टैब खोल दी कुछ और सर्च कर रहे हो, तीसरी टैब खोल दी कुछ और सर्च करते हो। तो जो भी आप सर्च करते हो, जो भी टैब खोलते हो, उसके साथ क्या होता है, सभी के पोर्ट नंबर बाइंड रहते हैं। ठीक है बच्चों, तो अब इन सबको एक साथ क्लब करके और क्या किया जाता है, आउटसाइड लिंक के ऊपर भेजा जाता है। इसे हम क्या बोलते हैं, मल्टीप्लेक्सिंग। क्या बोलते हैं इसे, मल्टीप्लेक्सिंग। और फाइनली जब मान लीजिए कि भाई इसका जवाब आ जाता है, है ना, और मान लीजिए यही सेंडर है और ये दूसरी इसकी मिरर इमेज है, फाइनली अगर जवाब आ जाता है या अगर तीन अलग अलग जगह से इसका रिप्लाई जाता, रिक्वेस्ट जाती है, तो इसे हम क्या बोलेंगे, डी मल्टीप्लेक्सिंग बोलेंगे। ठीक है, और मान लीजिए यहाँ से वापस जवाब आ जाता है तो ये वापस मल्टीप्लेक्सिंग हो गया और इधर से वापस क्या हो जाएगा, डी मल्टीप्लेक्सिंग हो जाएगा। तो मल्टीप्लेक्सिंग और डी मल्टीप्लेक्सिंग किसमें होती है, ट्रांसपोर्ट लेयर के अंदर, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए अब देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है हमारे पास। यहाँ पे टीसीपी थ्री वे हैंडशेकिंग का यूज करता है, ये ध्यान रखना आपको। जो थ्री वे हैंडशेकिंग के अंदर ये क्या स्टेप्स यूज करता है, कनेक्शन एस्टेब्लिशमेंट, डेटा ट्रांसफर और connection terminate. Connection establishment, data transfer और कनेक्शन टर्मिनेट करता है। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं यहाँ पे बच्चों ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल की बात करते हैं। हम्म ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल्स। देखिए ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल के अंदर कौन कौन से प्रोटोकॉल होते हैं, देखिए यहाँ पे टीसीपी, एचटीटीपी और UDP, transmission control protocol, stream control transmission protocol और यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल। तो ये हाल फिलहाल ही देखिए यहाँ पे जब से आ, आ, बहुत ज़्यादा ऑनलाइन चीज़ें चल गई है और जैसे वीडियो कॉलिंग या वीसी वीसी उन सभी के लिए आपके एक यूट्यूब चैनल चलाने के लिए स्ट्रीम कंट्रोल ट्रांसमिशन प्रोटोकॉल का यूज़ किया जाता है। ठीक है, चलिए अब देखिए यहाँ पे टीसीपी और यूडीपी। तो मेन जो रहता है आपके टीसीपी ट्रांसपोर्ट लेयर के अंदर वो होता है आपके पोर्ट नंबर। तो देखिए टीसीपी के अंदर क्या पोर्ट नंबर यूज किया जाता है, छः, और यूडीपी का पोर्ट नंबर क्या है, सत्रह। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर ये पोर्ट नंबर पूछे जाते हैं और स्पेशली सूचना सहायक ऐसे एग्जाम में तो पूछे जाते हैं। टीसीपी क्या रहता है, छः, और यूडीपी का सत्रह। अब इन दोनों के अंदर हम डिफरेंस देखने वाले हैं वन बाय वन, समझिए। टीसीपी होता है वो आपका कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस प्रोवाइड करती है। हमने देख लिया कि भाई कनेक्शन ओरिएंटेड क्या होती है, जहाँ पे बैंडविड्थ रिजर्व रहती है, सीपीयू रिजर्व रहता है, बफर रिजर्व रहता है। कहाँ पढ़ा हमने, स्विचिंग के अंदर पढ़ा। कहाँ पढ़ा, सर्किट स्विचिंग के अंदर पढ़ा। यूडीपी कनेक्शन लेस रहती है, जहाँ पे बैंडविड्थ रिजर्व नहीं रहती है, सीपीयू रिजर्व नहीं रहता है, ना ही बच्चों बफर रिजर्व रहता है। ओके, सेकंड देखिए रिलायबल, ऑब्वियसली बात है कनेक्शन ओरिएंटेड का यूज कर रहे हैं तो पैकेट कंसर्न डेस्टिनेशन पे पहुंचने की निश्चितता, सुनिश्चितता रहती है। ठीक है, सुनिश्चितता रहती है मतलब जो पैकेट है, मैसेज है, वो पहुंचेगा ही पहुंचेगा और रिसीवर के पास। यहाँ पे ये नॉन रिलायबल रहता है, अनरिलायबल रहता है, किसके अंदर, कनेक्शन लेस यूडीपी के अंदर। थर्ड देखिए error control, error control mandatory रहती है टीसीपी के अंदर, जो मेनली चेकसम का यूज किया जाता है। एरर कंट्रोल ऑप्शनल होती है यूडीपी के अंदर। हेडर साइज 20 बाइट से 60 बाइट होता है, इसका हेडर साइज 8 बाइट होता है। तो देखिए यहाँ से डायग्राम के थ्रू आप समझिए, यहाँ पे हेडर साइज, हम्म हेडर साइज देखिए यहाँ पे बच्चों, ये है हेडर और ये इसका डेटा। तो हेडर साइज रहेगा आपका 20 बाइट से 60 बाइट, ये सेम I P V four का साइज है हेडर साइज। और टोटल जो साइज रहेगा हेडर प्लस डेटा का वो रहेगा पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस। क्या रहेगा, पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस। देखिए यहाँ पे ये रहा इसका हेडर और इसके फील्ड से सोर्स पोर्ट रहता है 16 बिट, डेस्टिनेशन पोर्ट रहता है यहाँ पे 16 बिट, सीक्वेंस नंबर रहता है 32 बिट, एक्नॉलेजमेंट नंबर रहता है 32 बिट। फिर हेडर लेंथ रहती है 4 बिट, जो वापस स्केल ऑफ 4 के अंदर काम करती है। अगर आपको हेडर लेंथ दे रखा है तो आपको क्या करता है, उसको इंटू 4 से मल्टीप्लाई करना है। रिजर्व बिट 6 बिट की होती है। Urgent, acknowledgement, push, reset, SYN और फिन, ये इसके बिट्स है, फ्लैग्स है। विंडो साइज 16 बिट की रहती है। इसके अंदर विंडो साइज का कंसेप्ट रहता है टीसीपी के अंदर।
चेकसम आपका 16 बिट और अर्जेंट पॉइंटर आपका 16 बिट। ऑप्शन और पेडिंग जीरो से लेकर 40 बाइट का यूज किया जाता है, ठीक है। तो और अगर मैं यूडीपी की बात करूं तो पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस बाइट है, एट बाइट का होता है यूडीपी हेडर। और एट बाइट के अंदर देखिए क्या क्या है, source port, destination port, length और checksum. Source port, destination port, length और चेकसम। सोर्स पोर्ट आपका 16 बिट का होता है, डेस्टिनेशन पोर्ट 16 बिट, लेंथ 16 बिट और चेकसम 16 बिट। यहाँ पे देखिए बच्चों आपको क्या ध्यान रखना है, जो आपका चेकसम है वो आपका ऑप्शनल होता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना। चेकसम ऑप्शनल होता है। एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है कि यूडीपी हेडर के अंदर कौन सा फील्ड ऑप्शनल होता है, ध्यान रखना चेकसम आपका ऑप्शनल फील्ड होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कैटेगराइजेशन कर रखा है किसका, प्रोटोकॉल्स का। तो मैं आपको स्पेशली बता दूं, यहाँ पे जो ये प्रोटोकॉल्स लिखे हुए हैं ये किसी भी लेयर के हो सकते हैं, ये और ये, ओके। मैंने इसलिए यहाँ पे लिखे हैं ताकि इनके पोर्ट नंबर आपको ध्यान रहे और स्पेशली ध्यान रहे कि भाई कौन सा प्रोटोकॉल टीसीपी का यूज़ करता है, कौन सा प्रोटोकॉल यूडीपी का यूज़ करता है, कौन सा प्रोटोकॉल टीसीपी का यूज़ करता है और कौन सा प्रोटोकॉल यहाँ पे यूडीपी प्रोटोकॉल का यूज़ करता है, क्योंकि यहाँ से एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस आते हैं। सबसे पहले देखिए एफटीपी फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ये टीसीपी का यूज़ करता है, ठीक है। लेफ्ट साइड वाले सारे टीसीपी का यूज़ करते हैं। ये इक्कीस और बीस पोर्ट का यूज़ करता है, ध्यान रखना। टी फाइव एफ टी पी बच्चों आपका दो पोर्ट का यूज़ करता है, इक्कीस और बीस। और जो भी प्रोटोकॉल दो पोर्ट का यूज़ करते हैं उन सबको हम आउट बैंड प्रोटोकॉल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आउट बैंड। तो देखिए इक्कीस से ये कनेक्शन एस्टेब्लिश करता है और बीस से डेटा ट्रांसमिट करता है। यहाँ से भी क्वेश्चन आता है एग्जाम के अंदर कि कनेक्शन एस्टेब्लिश कौन करता है, इक्कीस या बीस, कौन करता है? इक्कीस। डाटा ट्रांसमिट कौन करता है? बीस। एसएसएच की बात करूँ, सिक्योर शेल, इसका पोर्ट नंबर बाईस होता है, टेलनेट का तेईस होता है, एसएमटीपी का पच्चीस होता है, सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल ये मैसेज को पुश करने के काम आता है। एचटीटीपी का पोर्ट नंबर अस्सी होता है, hyper text transfer protocol. POP का पोर्ट नंबर एक सौ दस होता है, पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। एचटीटीपीएस का पोर्ट नंबर चार सौ तैंतालीस होता है। और इसका मतलब क्या है बच्चों यहाँ पे, सिक्योर। ये सारे जो प्रोटोकॉल मैंने अभी आपको बताए हैं वो सारे के सारे बच्चों टीसीपी के अंदर आते हैं, ठीक है। अब यूडीपी के अंदर देखिए डीएनएस तिरपन इसका पोर्ट नंबर होता है, डोमेन नेम सिस्टम। डीएचसीपी सतसठ और अड़सठ दो बैंड दो पोर्ट पे काम कर रहा है। मैंने बोला एक से ज्यादा बैंड पे काम कर रहा है वो क्या होगा आपका आउट बैंड प्रोटोकॉल। तो डीएचसीपी भी आपका आउट बैंड प्रोटोकॉल है। Dynamic host configuration protocol TFTP sixty nine port पे काम करता है, ट्रिवियल एफटीपी। एनटीपी एक सौ तेईस नेटवर्क टाइम प्रोटोकॉल, ये सारे एग्जाम के अंदर आए हुए हैं। आरआईपी राउटिंग इंफॉर्मेशन प्रोटोकॉल पाँच सौ बीस, बूट टीपी अड़सठ पे काम करता है, बूट स्ट्रैप प्रोटोकॉल, ठीक है। और एनएनटीपी एक सौ उन्नीस नेटवर्क न्यूज ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है। ये प्रोटोकॉल आया हुआ है एक एग्जाम के अंदर ही, है ना।
अब देखिए यहाँ पे ऐसे कौन से प्रोटोकॉल है दोनों का यूज कर सकते हैं, टीसीपी का भी और यूडीपी का भी। वो है बच्चों आपका इको, और इसका पोर्ट नंबर क्या है, सात। इको प्रोटोकॉल है जिसका पोर्ट नंबर क्या है बच्चों, सात इसका पोर्ट नंबर है, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैंने आपको दी है यहाँ पे इस सीट के अंदर, जो मैंने अभी बताई आपको ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल की, और एक एक चीज बताई कौन कौन से प्रोटोकॉल यूज करते हैं, उनके बीच में डिफरेंस क्या है, हेडर साइज क्या यूज करते हैं, कहाँ से एग्जाम के अंदर आपके क्वेश्चन फंसता है ये भी मैंने बताया, कौन कौन से इंपॉर्टेंट है, अलग से कौन से प्रोटोकॉल है वो भी मैंने आपको बताई है, है ना। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे सेशन लेयर, देखिए सेशन लेयर प्रोटोकॉल की हम बात करें बच्चों यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट फंक्शन क्या है सेशन लेयर का, सेशन एस्टेब्लिश करना, मेंटेनेंस करना और टर्मिनेट करना। जैसे यहाँ पे ये दो एप्लीकेशंस है, उनके बीच में सेशन मैनेज करेगा, मेंटेन करेगा और टर्मिनेट करेगा। यह दो प्रोसेस के बीच में सेशन को एस्टेब्लिश करने, मेंटेन करने, एस्टेब्लिश करने, मेंटेन करने और टर्मिनेट करने में हेल्प करती है। कौन? सेशन लेयर प्रोटोकॉल, ठीक है। नेक्स्ट देखिए सिंक्रोनाइजेशन करना। देखिए बिट सिंक्रोनाइजेशन अलग है और सिंक्रोनाइजेशन अलग है। फिजिकल लेयर बिट सिंक्रोनाइजेशन करती है, ध्यान रखना। Synchronise session layer data synchronization के लिए चेक पॉइंट का यूज करती है। किसका? चेक पॉइंट का। चेक पॉइंट में अगर कनेक्शन डिस्कनेक्ट हो जाता है तो डेटा वापस शुरू से डाउनलोड नहीं होगा, चेक पॉइंट से रिज्यूम होगा। जैसे एग्जांपल देखिए बच्चों, ये आपकी एक जीबी की फाइल है और ढाई सौ ढाई सौ ढाई सौ ढाई सौ एम बी के अंदर इसको डिवाइड कर देगा ये आपका कौन सा, ये सेशन लेयर, और यहाँ पे चेक पॉइंट लगा दिया। जैसे क्या हुआ, ये ढाई सौ जी बी पूरा डाउनलोड हो गया तो यहाँ पे चेक पॉइंट लगा दिया, फिर यहाँ से डाउनलोड चालू हुआ, ये पूरा डाउनलोड हो गया तो फिर यहाँ पे चेक पॉइंट लगा दिया। अब यहाँ पे देखिए यहाँ से डाउनलोड होना चालू हुआ और किसी कारण यहाँ पे हमारा कनेक्शन क्या हो गया बच्चों, डिस्कनेक्ट होगा। तो वैसा नहीं हुआ कि पूरा यहाँ से शुरू से डाउनलोड करना चालू करेगा, नहीं, इसका नियरेस्ट चेक पॉइंट कहाँ है ये, तो अब डाउनलोड कहाँ से रिज्यूम होगा, यहाँ से जाके आगे से आपका डाउनलोड बच्चों क्या हो जाएगा, रिज्यूम हो जाएगा। इसे क्या बोलते हैं हम, चेक पॉइंटिंग। देखिए चेक बना दिए यहाँ पे हर जगह, ठीक है। हम्म नेक्स्ट क्या है हमारे पास, डायलॉग कंट्रोल। देखिए यहाँ पे डायलॉग कंट्रोल के अंदर इसमें दो सिस्टम आपस में हाफ डुप्लेक्स या फुल डुप्लेक्स मोड में कम्युनिकेट कर सकते हैं। ये क्वेश्चन आया था, आ, हाँ UGC NET के अंदर आया हुआ है क्वेश्चन है ना। ये हाफ डुप्लेक्स फुल डुप्लेक्स कहाँ यूज हम कौन सी लेयर के अंदर करते हैं, ध्यान रखना सेशन लेयर के अंदर, और कहाँ करते हैं, डायलॉग कंट्रोल के अंदर, ठीक है। ऑथेंटिकेशन और ऑथराइजेशन, देखिए यहाँ पे ऑथेंटिकेशन और ऑथराइजेशन, हु द यूजर, और तो कैसे आइडेंटिफाई होगा ये? आईडी और पासवर्ड से। और ऑथोराइजेशन मतलब उनको क्या क्या परमिशन आपने दे रखी है। Given user permission to access the resource, read दे रखी है, राइट दे रखी, रीड दे रखी है, राइट दे रखी है, या दोनों दे रखे हैं, है ना। तो ऑथेंटिकेट करना और ऑथोराइज करना कौन करता है? आपके सेशन लेयर। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्या फंक्शन है इसका, टोकन मैनेजमेंट। जैसे कंप्यूटर वन है, कंप्यूटर टू है, कंप्यूटर थ्री है और ये आपका सर्वर है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो सर्वर सर्वर सब पहले किसको डील करेगा, यहाँ पे क्या हो जाता है आपके टोकन मैनेजमेंट के थ्रू इसको डील किया जाता है। Token one, token two, token three. देखिए session layer uses remote procedure call, ये भी इंपॉर्टेंट है। किसका यूज करता है? ये आरपीसी का यूज करता है, रिमोट प्रोसीजर कॉल का यूज करता है। कौन करता है? आपके सेशन लेयर, ठीक है, रिमोट प्रोसीजर कॉल का यूज करता है। ठीक है बच्चों, तो देखिए क्विक रिवाइज कर लेते हैं हम यहाँ पे सेशन लेयर के अंदर। हमने सेशन एस्टेब्लिशमेंट पढ़ा, मेंटेनेंस और टर्मिनेट, सिंक्रोनाइजेशन के बारे में देखा जहाँ चेक पॉइंट का यूज करता है, daily dialogue control, half duplex, full duplex, authentication, authorization और टोकन मैनेजमेंट, और फिर आरपीसी का ये यूज करता है। चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पे प्रेजेंटेशन लेयर। प्रेजेंटेशन लेयर की मैं बात करूँ, यहाँ पे देखिए इससे ट्रांसलेशन लेयर भी बोला जाता है, इंपॉर्टेंट है। प्रेजेंटेशन लेयर को बच्चों ट्रांसलेशन लेयर भी बोला जाता है, ये एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आया हुआ है। अब इसके फंक्शन क्या क्या है देखिए, फर्स्ट ट्रांसलेशन, एनकोडिंग और डीकोडिंग करना। अब आप कंफ्यूज, सर फिजिकल लेयर के अंदर भी बताया था आपने, देखिए वहां पे एनकोडिंग डीकोडिंग बिट सिंक्रोनाइजेशन के लिए यूज की जाती है, जहाँ पे हम मैनचेस्टर और डिफरेंशियल मैनचेस्टर एनकोडिंग का यूज करते हैं, पर एनकोडिंग का यूज करते हैं, वहाँ डिकोडिंग का नहीं करते। यहाँ पे आपका एनकोडिंग डिकोडिंग दोनों का करते हैं, इसको ट्रांसलेशन भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं देखिए यहाँ पे डेटा नेटवर्क प्रोटोकॉल के अकॉर्डिंग ट्रांसमिट करती है कौन, एप्लिक सॉरी प्रेजेंटेशन लेयर। देखिए जैसे ये सेंडर है और इसका डेटा एस्की कोड के अंदर है, एनकोड किया हुआ। अब ये यहाँ पे आया फिजिकल लेयर, डेटा लेयर घूमा, एप्लीकेशन लेयर, प्रेजेंट लेयर यहाँ आया। इसको पता चला कि जो अगली वाली नेक्स्ट जो हमारे पास नेटवर्क है उसके अंदर जो लेयर है वो एब्सिडिक सपोर्ट करती है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये एनकोडिंग और यहाँ पे इसका डीकोडिंग हो जाएगा एब्सिडिक के अंदर। ठीक है बच्चों, इस तरीके से ये ट्रांसलेशन परफॉर्म होता है किसका, आ, आपके ये कोड का। American standard code for information interchange सात बिट और आठ बिट। अच्छा ये आस्की की फुल फॉर्म लिखी हुई है यहाँ पे, ठीक है। American standard code for information interchange, ये आपकी सात बिट की भी होती है, आठ बिट की भी होती है। अगर यहाँ पे ऐसे लिखा हो एक्सटेंडेड आस्की, एक्सटेंडेड, अगर ऐसे लिखा हो बच्चों एक्सटेंडेड आस्की, तो यहाँ पे एट बिट का यूज करता है। Extended binary coded decimal interchange, ठीक है, ये एट बिट का यूज करता है आपके। और फंक्शन क्या है सर यहाँ पे प्रेजेंटेशन लेयर का? एनक्रिप्शन करना और डिक्रिप्शन करना। अब हम जानते हैं अच्छे से एनक्रिप्शन डिक्रिप्शन मतलब सिक्योरिटी। अगर ये आपका प्लेन टेक्स्ट है, इसको हम एनक्रिप्ट करेंगे, ये सिफर टेक्स्ट जनरेट करेगा। इंटरनेट के अंदर ये सिफर टेक्स्ट कोई पढ़ नहीं पाएगा, बहुत मुश्किल है। सिफर टेक्स्ट को फिर वापस डिक्रिप्ट करेंगे, प्लेन टेक्स्ट मिलेगा, तब जाके रिसीवर क्या कर पाएगा बच्चों, इसको पढ़ पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सेंडर था, इसने मैसेज भेजा रिसीवर को, ये मैसेज ऐसे ट्रैवल करता गया और आया रिसीवर के पास। किसके थ्रू? एनक्रिप्शन और डिक्रिप्शन के थ्रू। इसकी जरूरत कहाँ है? ये सेंडर है, ये रिसीवर है, ये आपका नेटवर्क है। तो यहाँ रास्ते के अंदर कोई भी इंट्रूडर, चाहे आप इंट्रूडर बोलो, चाहे आप हैकर बोलो, चाहे आप मेलिशियस पर्सन बोलो, ठीक है, वो क्या करता है, बीच में आपका मैसेज पढ़ सकता है, ठीक है। इसके लिए हम किसका यूज करते हैं? एनक्रिप्शन डिक्रिप्शन। आजकल आप व्हाट्सएप में देखोगे कि सारे के सारे जो कॉलिंग वॉलिंग सब होती है वो एंड टू एंड एनक्रिप्टेड होती है। और क्या काम करता है? कंप्रेशन का करता है। जैसे देखिए one zero one zero one one zero one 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 zero one one, ये आपके ओरिजिनल मैसेज है। नंबर ऑफ बीट्स क्या, ये इसको क्या कर देगा, कंप्रेस करके इस पूरे मैसेज को one zero one zero one one में भेज देगा, है ना, बिल्कुल स्ट्रेंज। तो ये क्या करता है, नंबर ऑफ बिट को क्या करता है बच्चों, कम कर देता है। कौन? प्रेजेंटेशन लेयर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे आपके पास है एप्लीकेशन लेयर। अब एप्लीकेशन लेयर क्या काम करती है, देखिए यहाँ पे physical layer, data link layer, network layer, transport layer, session layer, presentation layer और लास्ट है हमारे पास एप्लीकेशन लेयर। इसको डेस्कटॉप लेयर भी बोलते हैं, यूजर लेयर भी बोलते हैं, एंड टू एंड लेयर भी बोलते हैं, एंट्री और एग्जिट पॉइंट भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं यूजर लेयर? क्योंकि यूजर के क्लोज होती है। और एंट्री और एग्जिट पॉइंट क्यों बोलते हैं? यहीं से तो भाई डेटा आपका आएगा और यहीं से आपका जाएगा। सर्विस प्रोवाइड क्या क्या करती है? ईमेलिंग, सर्फिंग, कॉल, वीडियो, ये सारी कौन डील करता है? आपके एप्लीकेशन लेयर डील करता है, ठीक है बच्चों। तो देखिए यहाँ पे बहुत सारी लेयर हम पढ़ चुके हैं। यहाँ पे बहुत सारी, मतलब जो आपके आईएसओ के अंदर है सात layer, physical layer, data link layer, network layer, transport layer, session layer और प्रेजेंटेशन लेयर। अब लास्ट हमारे पास जो हमने लेयर कौन सी पढ़ी, एप्लीकेशन लेयर। और अब हम इसके क्या देखने वाले, प्रोटोकॉल देखने वाले हैं, किसके, एप्लीकेशन लेयर के। देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन लेयर के protocols DNS, HTTP, FTP, SMTP, POP, IMAP. DNS की फुल फॉर्म क्या है? Domain name system. One by one हम सबको पढ़ने वाले हैं। HTTP web based services provide करता है, एफटीपी फाइल्स अपलोड डाउनलोड करने का काम आता है, एसएमटीपी और पॉप ईमेल के लिए, आईमैप भी ईमेल के लिए, ठीक है।
चलिए वन बाय वन करके हम इनको पढ़ते हैं। सबसे पहले देखो बच्चों क्या है डोमेन नेम सिस्टम। और जैसा कि हमने एग्जांपल के अंदर देखा था शुरुआत में, अब ये कैसे वर्क करता है। जैसे देखिए ये आपका सिस्टम है पीसी ए और ये है पीसी बी। अब मान लीजिए कि आपने कुछ भी डाला है, ठीक है, मान लीजिए पीसी बी कहीं पे भी है और ये जो है वेब सर्वर है जो ये गूगल की सर्विस प्रोवाइड करता है। तो आप जैसे ही डालोगे W W dot Google dot com, तो क्या ये एज it is search करने के लिए चला जाएगा नेटवर्क के अंदर? नहीं जाएगा। ये क्या होगा, सबसे पहले अपनी रिक्वेस्ट किसे भेजेगा, आईएसपी के पास भेजेगा। किसके साथ? आईएसपी के पास भेजेगा, ठीक है। और आईएसपी के पास क्या रहता है, उसका लोकल डीएनएस रहता है, डोमेन नेम सिस्टम। वो क्या करेगा, इस आईपी एड्रेस को किसमें कन्वर्ट कर देगा, आ, ये आईपी एड्रेस को क्या कर दे, सॉरी, जो आपका डोमेन नेम है उसको किसमें कन्वर्ट कर देगा, आईपी एड्रेस के अंदर कन्वर्ट कर देगा। क्या करेगा, आईपी एड्रेस के अंदर कन्वर्ट कर देगा। जैसे ये गूगल है, इसका आईपी एड्रेस मान लीजिए दस डॉट बीस डॉट तीस डॉट चालीस, तो ये कन्वर्ट करके वापस सप्लाई कर देगा ये को। फिर क्या करेगा, यहाँ पे हम जानते ही हैं ये क्लास है, तो ये हो जाएगी इसकी नेटवर्क आईडी और ये हो जाएगी इसकी होस्ट आईडी। तो अब ये नेटवर्क के अंदर जाएगा, सर्च करेगा कि दस वाली आईपी कौन सी है, वहाँ जाएगा, फिर ये होस्ट सर्च करेगा कि ये कौन सा है। ठीक है बच्चों, ये किसका काम है आपके domain name system. IP main ये है आपका आईपी एड्रेस को डोमेन नेम में कन्वर्ट करना या डोमेन नेम को आईपी एड्रेस में कन्वर्ट करना। चलिए देखिए यहाँ पे map domain name with IP address, port number तिरपन के ऊपर वन करता है डीएनएस, और डीएनएस यूजेज यूडीपी, और ये सर क्या बच्चों क्या होता है आपके कनेक्शन लेस होता है। कौन? Domain name system. चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पे सेकंड कौन सा है हमारे पास, H T T P, hyper text transfer protocol. देखिए यहाँ पे H T T P uses T C P transport layer, और ये सारी की सारी चीजें हम अभी देख चुके हैं बच्चों कि एफ टी पी आपका sorry H T T P T C P का यूज करता है। यह इनबैंड प्रोटोकॉल है, that is both command and data uses same connection. H T T P is a stateless protocol, ये ध्यान रखना है आपको। पुरानी प्रोसेस का यूज ना करना, एग्जाम्पल वीडियो देखना, ब्राउजिंग देखना। ये आपका स्टेटलेस प्रोटोकॉल है, कोई कुकी की सेव नहीं करता है। आपने चाहे कुछ भी सेव सर्च किया हो ब्राउजर के अंदर, ये हिस्ट्री ट्रैक नहीं करता है। ठीक है, अब देखिए एच टी टी पी आपके दो तरीके से वर्क करती है, H T T P one point zero और H T T P one point one. H T P one point zero आपकी नॉन परसिस्टेंट कनेक्शन होती है और ये नॉन कंटिन्यूस होती है, जैसे बैंक में, I R T C website के अंदर। तो देखिए कैसे वर्क करती है आपकी यहाँ पे बच्चों।
हाँ, इसके लिए प्रत्येक रिक्वेस्ट और रिप्लाई के लिए एक नया कनेक्शन बनाना पड़ता है। जैसे मान लीजिए ये आप ये सोर्स है और रिसीवर है, तो यहाँ पे क्या किया, सबसे पहले इसने रिक्वेस्ट भेजी और इसका एक्नॉलेजमेंट आया कि हाँ डेटा भेज दो। फिर देखिए इसने डेटा भेजा और डेटा का एक्नॉलेजमेंट आया, फिर से इसने यहाँ पे क्या कर दिया, डेटा भेज दिया। ओके, और फाइनली क्या हो गया, ये कनेक्शन यहाँ पे ख़त्म हो गया। ठीक है, तो ये आपका कनेक्शन वन है और सेम इस तरीके से है कि दूसरा डेटा चाहिए तो दूसरा कनेक्शन आपको बनाना पड़ेगा। ये रिक्वेस्ट वन है और रिक्वेस्ट टू है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे अगर मैं H T T P one point one का यूज़ करता हूँ तो क्या होगा, ये प्रेजेंट कनेक्शन परसिस्टेंट कनेक्शन है, कंटिन्यूस कनेक्शन है और जीमेल अमेजन इनके अंदर यूज किया जाता है। तो देखिए बच्चों, आपको पता है जीमेल आईडी अगर आपने खुली रख रखी है तो खुली रहेगी, चाहे दो दिन बाद, चार दिन बाद और पाँच दिन बाद। ठीक है, ऐसा नहीं होगा कि आपको बार बार उसको लॉगिन करना पड़ेगा। पर जबकि अगर आप I R C T C website access की है ट्रेन की तो वहाँ पे ऐसा नहीं होता। अगर आपने इनकम टैक्स वाली वेबसाइट एक्सेस की है तो वहाँ पे भी ऐसा नहीं होता। चाहे आपने आपके ऑफिस की जो वेबसाइट है उसको एक्सेस करोगे तो भी वो ज़्यादा समय तक पेज खुला रख के अलाउ नहीं करते हैं। ठीक है बच्चों, तो H T T P one point one के अंदर क्या होता है यहाँ पे कि कितनी भी देर तक, दिन तक आप उस पेज को खुला रख सकते हो। जैसे एक बार इन्होंने रिक्वेस्ट मांगी और इन्होंने एक्नॉलेजमेंट दे दिया। अब देखिए यहाँ पे रिक्वेस्ट वन के ऊपर ही बच्चों यहाँ पे डेटा ट्रांसमिट कर दिया। देखिए ये रिक्वेस्ट टू के ऊपर दूसरा डेटा ट्रांसमिट कर दिया, रिक्वेस्ट थ्री के यहाँ पर तीसरा डेटा ट्रांसमिट कर दिया। कुल मिला के यहाँ पे हर एक रिक्वेस्ट के लिए अलग अलग कनेक्शन एस्टेब्लिश करने की जरूरत नहीं है, जबकि यहाँ पे 1.0 के अंदर हर एक रिक्वेस्ट के लिए अलग अलग रिक्वेस्ट आपको भेजनी पड़ेगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पे इसमें प्रत्येक, ओके नेक्स्ट बच्चों कौन सा आपका file transfer protocol. F T P uses T C P at network layer. Okay, F T P is a outbound protocol. कौन सा प्रोटोकॉल है? आउटबैंड। ये किस पे कनेक्शन एस्टेब्लिश करता है और डेटा कंट्रोल पोर्ट का यूज करता है और बीस पे क्या करता है, ये डेटा ट्रांसमिट करता है। ध्यान रखना, चाहे मैं कनेक्शन एस्टेब्लिश बोलूँ या डेटा कंट्रोल बोलूँ, एक ही बात है, डेटा कंट्रोल और एस्टेब्लिशमेंट। स्टेटफुल प्रोटोकॉल है ये, आने वाली नेक्स्ट प्रोसेस पिछली प्रोसेस पर डिपेंड करती है। वाह, एफ टी पी आपका बच्चों स्टेटफुल प्रोटोकॉल है। ठीक है, हाँ चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पे ये कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल है। नेक्स्ट फोर देखिए S M T P, POP, I MAP और M I M E. Simple mail transfer protocol S M T P, post office protocol POP, internet message access protocol I MAP और multipurpose internet mail exchange protocol M I M E. अच्छा ठीक है, तो देखिए यहाँ पे अब देखिए ये आपका कंप्यूटर है, यहाँ से अगर आप मैसेज को पुश करना है तो आपको एस एम टी पी का यूज़ लेना पड़ेगा, ये सर्वर है। अगर आपको मैसेज को पुल करना है तो आपको पोप या आई एम एफ का यूज़ करना पड़ेगा। S M T P and POP both are text based protocol, ध्यान रखना ये दोनों टेक्स्ट बेस्ड प्रोटोकॉल है। For non text based protocol audio video या एम आई एम ई का यूज़ करना है, multi internet mail exchange protocol. ठीक है बच्चों, देखिए यहाँ पे अगर आप दोनों करना चाहते हो यहाँ पे तो आपको क्या करना पड़ेगा, एम आई एम ई प्रोटोकॉल का यूज़ किया जाता है। S M T P and POP uses T C P at transport layer. S M T P और पोप क्या करता है, ट्रांसपोर्ट यूजेस टी सी पी का यूज़ करता है। S M T P and P O P both are inbound protocol. Obviously बात है इनबाउंड ही है क्योंकि दो पोर्ट का तो यूज़ कर नहीं रही है। ठीक है बच्चों, चलिए अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्विक रिवीजन के हिसाब से बहुत ही शानदार मैराथन है बच्चों। आप प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, एम करते हैं हम कम से कम एक हज़ार लाइक इस वीडियो के अंदर आने चाहिए, और शेयर करो कम से कम सौ जनों को। ठीक है, डीएचसीपी क्या होती है, डायनेमिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल। ये पोर्ट नंबर सतसठ अड़सठ पे काम करता है, ये आपका आउटबैंड प्रोटोकॉल है। प्राइवेट आईपी एड्रेस असाइन करता है कौन, आपका डीएचसीपी। जैसे देखिए यहाँ पे बच्चों हमने नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेशन की बात की, वहाँ पे मैंने डीएचसीपी का यूज नाम लिया था। डीएचसीपी क्या करता है, देखिए प्राइवेट आईपी एड्रेस असाइन करता है। मान लीजिए ये आपका इंटरनेट है और यहाँ पे ये आपके सिस्टम है, तो इनको डीएचसीपी क्या करता है, प्राइवेट आईपी असाइन करता है। ये प्राइवेट आईपी का पूल है आपका, जहाँ से क्या करता है डीएचसीपी प्रोटोकॉल उठाता है और ये जो पीसी है उनको असाइन कर देता है, किसके थ्रू, नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेटर की हेल्प से। ठीक है, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे प्रोटोकॉल की बात करूँ यहाँ पे तो boot TP protocol, telnet protocol, mail based protocol और browser based protocol. Mail based कौन से होते हैं, S M T P, POP, I MAP और एम I P. Okay, और ब्राउजर बेस्ड कौन से होंगे, D S C P, telnet, F T P, D N S, H T T P और एच टी पी एस। ठीक है बच्चों, तो ये सारे के सारे मैंने यहाँ पे टाइप ऑफ प्रोटोकॉल बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे समझा दिए हैं। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो Computer Network की मैराथन यहाँ पे पूरी की पूरी खत्म होती है। ठीक है, हाँ नेटवर्क सिक्योरिटी वाले पार्ट है वो मैं आपके यहाँ पे अलग से लेके आ जाऊंगा। ओके, तो क्या करना है आपको, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है और अपने दोस्तों से ज़रूर सब्सक्राइब करवाना है। क्विक रिवीजन देख लीजिए, डीएनएस पढ़ लिया हमने, एचटीटीपी पढ़ लिया और एफटीपी पढ़ लिया, एसएमटीपी, पॉप, आईमैप, एमआईएमई पढ़ ली और हमने डीएचसीपी पढ़ लिया। और आपको डीएचसीपी और नेट के अंदर भी मैंने आपको डिफरेंस समझा दिया है। ठीक है।